तो इस चेप्टर में, कॉस्स रिकंसलेशन में आपको क्या-क्या चीजे पता होना चाहिए, थोड़े बहुत कॉस्स शीट की पूरे फॉर्मेटिंग पता होना चाहिए, उससे रिलेटिड आएगा दूसरा अगर आपको 11th क्लास का भी आरे सियाद है तो बहुत अच्छा है, इस चेप्टर को स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ आपको बाते बता दूँ जिसका आपको ध्यान रखना है, मैं जो कोश्चन कराऊंगा, इस कोश्चन को करने के बहुत सारे तरीके हैं, बहुत सा समझ में नहीं आएगा, तो पहली बात, आप इस बात से सबसे पहले अपने आपको कंवेंस करिए, जो हम यहां पे क्लास में कर रहे हैं, यही फॉलो करेंगे, कॉलेज में जो टीचर बता रहा है, वो पता नहीं किस तरीके से और भुक के अंदर जो इलिस्ट्रेशन का सोल रिकंसलेशन, सर रिकंसलेशन का मतलब होता है ठीक करना, रिकंसलेशन का मतलब होता है ठीक करना, सर क्या ठीक करना कॉस्ट, अब मैं आपको ध्यान से समझना, यह चेप्टर क्यों बनाया गया, यह चेप्टर था ही नहीं, इसे बनाया क्यों गया, ऐसा क्या समस्या आई के बनाये गया एक होता है हमारा profit and loss और एक होता है हमारा profit and loss इसका मतलब सर एक होता है profit and loss as per finance और एक होता है profit and loss as per cost sir finance वाला तो आपने इतने question की है ना जिसकी कोई limit नहीं है आप 11th class से सबसे main chapter यहीं बना रहा है जिसके अंदर आप क्या बनाते थे कुछ इस तरीके से आपका scenario चलता था trading account और नीचे का part P&L यहां से आप gross profit निकाला करते थे और buy GP लिखके और finally आप सब कुछ काम किया करते थे यह finance का cost का P&L अभी recently हमने खतम किया लेकिन जिन बच्चों की first class है उनके लिए मैं बता दू के cost का P&L कैसा होगा cost का P&L इस तरीके से define होगा एक statement type से होता है जिसको हम cost sheet भी बोलते है चप्टर नंबर वन का part है सर इसके अंदर हमारे कुछ बाते होते हैं जैसे कि हमारा सबसे पहले निकलता है सर prime cost उसके बाद क्या निकलता है factory cost उसके बाद क्या आता है सर cost of production इसके बाद क्या आता है सर cost of good sold फिर आता है हमारा cost of sales तो कुछ इस तरीके का बनता है हमारा P&L मैं बहुत detail में तो नहीं जा रहा लेकिन हाँ मैं यह जरूर बताऊंगा कि इस तरीके का हमारा बना करता है अब दिक्कत यह आता है कि इसके अंदर हमारा चाही cost है वेक्ती है वो मारूती कंपनी मारूती कंपनी समझते वैसे मारूती कंपनी का ओनर है तो सर इसका काम क्या मारूती कंपनी का ओनर manufacturing कर रहा है जी सर manufacturing कर रहा है तो उस कंपनी के अंदर दो तरीके के accountant है दो तरीके के accountant है जो उसका accounting कर रहा होगा एक कर रहा होगा हमारा जो कोर्स करते हैं CMA CMA Cost and Management Account जिसे ICWA भी कहते हैं और इसको बना रहा होगा हमारा CA Chartered Accountant और मालिक को तो भाईया पता चलना चाहिए कि उसका Profit क्या है बड़ी सीरी सी बात है मालिक को पता चल जाए कि उसका Profit क्या है तो CM में अपने हिसाब से Profit निकल के बताता है और Finance वाले CA अपने हिसाब से Profit बताते है मालिक के दिमाग में क्या इडिया रहता है कि भाईया हमने दो Accountant इसलिए लगाया है कि ये दोनों हमें ये बता दे तै करके Profit क्या है इससे हम Cross Verify भी कर लेंगे यानि अगर ये बोलता है मेरा Profit 5 लाग है तो अगर CA भी बोल दे के हमारा Profit 5 लाग रुपे ही है तो फिर ये चेप्टर ही ना बने तो तो इस चेप्टर का कोई मतला भी नहीं बनता लेकिन CA बोले के हमारा Profit सर 4 लाग है और CA में वाला बोले नहीं सर ये 5 लाग है तो मालिक को थोड़ी सी Tension हो जाती है भी या दोनों अलग अलग बाते कैसे कर रहा है काम तो बिजनस नहीं किया लेकिन दोनों अलग अलग बातों को क्यों रख रहा है हमारे सामने यानि कहीं न कहीं हमारे Company के अंदर Fraud तो नहीं हो रहा बहुत सारे विचार आने लगेगा मालिक के पास तो फिर हमारा फिर आएगा बीच में कौन हमारा बीच में आएंगे ये CMA CMA वाले बोलेंगे सर मैं आपको या फिर CA बोलेंगे मैं आपको बता देता हूँ के CA साव के और हमारे Profit में Difference क्यों आ रहा है कुछ चीजे ऐसी है जैसे कि मैं Interest की बात करूँ यहाँ पे Interest को दिखाया जाता है लेकिन Interest यहाँ पे नहीं दिखाया जाता तो इसके वज़े से फरक तो आएगा ही जैसे Good Will Return Off यहाँ दिखाया जाता है Good Will Return Off यहाँ नहीं दिखाया जाता तो फरक तो पड़ेगा सर यहाँ पे closing stock का valuation कुछ और तरीके से होता है तो फरक आएगा ही आएगा सर यहाँ पे हमारा income tax के उपर दिखाया जाता है या फिर हमारा dividend receive होता है तो dividend receive यहां दिखा देते हैं इसमें dividend receive की कोई जगह ही नहीं है यानि कुछ खर्चे और कुछ income ऐसे हैं जो कि इसके अंदर तो exist कर रहा है लेकिन यहां पे वो exist नहीं कर रहा तो इस वजह से हम दोनों का profit differ हो जाता है तो यही बात मालिक को समझाने के लिए हमें एक statement बनाना पड़ता है तो यहां पे एक chapter का नाम आता है cause reconciliation statement cause reconciliation statement यानि इन दोनों में क्यों differences आ रहे हैं इन दोनों topic में क्यों differences आ रहे हैं उसको एक statement में करके हमें अपने मालिक को समझाना होता है इसी को बोलते हैं cause reconciliation statement यानि सर इस chapter में हमें पी एंडल का भी knowledge होना है बिलकुल आपको profit and loss का भी knowledge होना बहुत जरूरी है सर इस chapter के अंदर हमें क्या cost sheet की भी knowledge होनी चाहिए definitely आपको cost sheet की knowledge होनी चाहिए लेकिन मैं यह नहीं पढ़ाऊंगा क्योंकि आपने यह पढ़ रखा है और इतनी detail knowledge भी नहीं चाहिए बस simple सी चाहिए इधर आपका salary, salary आता है और इधर हमारा wages वगरा और purchase वगरा आता है इतनी knowledge काफी है इतना detail knowledge नहीं चाहिए cost sheet का आपको थोड़ा सा detail knowledge लेना होगा तो cost reconciliation statement क्यों बनाया और क्यों किया जा रहा है क्या आपको ये concept clear हो रहा है आपको base clear हो रहा है कि हम क्यों cost reconciliation statement कर रहे है तो इसका जवाब एक ही है कि cost reconciliation statement सिर्फ और सिर्फ इसलिए किया जा रहा है क्योंकि हमें दोनों के profit में जो differences है वो क्यों है उसको match कर करके दिखाना है करेक्ट हम किसी को भी हम करेक्ट नहीं अब कुश्चन है कि सर करेक्ट कौन सा होगा हम इसके profit को लेके समझा दे कि सर इसका profit difference इसलिए हो रहा है यह यह चीज़ जोड़ा है हम यहां पे P&L नहीं बना रहे दोनों ही correct है CA भी correct है अपने आप में क्योंकि CA बोलेगा भईया P&L में interest ना दिखाएं क्या हम दिखाना है cost accountant बोलेगा भईया interest cost का part ही नहीं है finance का part है तो आप वहाँ दिखाओगे दोनों correct है लेकिन मालिक को इससे मतलब नहीं है कि कौन correct है हमारी को तो वह न चीए कि दोनों में difference आ रहा है तो क्यों आ रहा है मुझे बता दिया जाए same situation होता था हमारा bank reconciliation statement में भी तो वही चीज़े यहां पर apply करेंगे तो हम देखते हैं sir कैसे करना है इसको कैसे करना है simple सा format follow करेंगा और simple तरीके से करने वाले है तो हमारा chapter है cost reconciliation statement जिसको मैं cost reconciliation CRS के नाम दे दूँगा short form में sir CRS मेंने हमें दो profit given हो सकते हैं examiner से sir दो profit examiner दे सकता है या तो आपको दे सकता है cost का profit या तो दे सकता है आपको किसका profit sir और सिर्फ profit नहीं देगा sir loss भी हो सकता है आप सिर्फ profit में मज जाए और या दे सकता है आपको finance का finance का क्या हर बच्चे को समझ में आ रहा है finance का profit मतलब finance का profit या loss तो finance का profit मतलब समझ पा रहे हो क्या क्या होता है तो simple सी बात है sir finance का profit मतलब P&L और finance का कौन बनाएगा sir यह हमारा एक CA तयार करता है हमारे एक्जाम में यह कभी नहीं पूछा जाएगा कौन कौन तयार करता है हमें तो सर्फ एक situation दिया जाएगा और highly important मैं कहूंगा cost sheet आए ना आए भरोसा नहीं है लेकिन यह chapter आपके एक्जाम में जरूर आएगा cost sheet का भरोसा नहीं कर सकते क्या आए या ना आए क्योंकि इस chapter के अंदर cost sheet को भी तो incorporate कर लिया उसने तो इसलिए वो इस chapter को ज़्यादा priority देते हैं सर हम एक बार cost sheet का profit दे दे तो उसके हिसाब से honor को कैसे answer बताएंगे एक finance का अगर profit पता हो तो कैसे बताएंगे तो हम पहले क्या करते हैं सर हम पहले करते हैं हम ले लेते हैं cost का profit base मान लेते हैं सर cost का profit base मानने का मतलब हमने ले लिया cost का profit cost का profit ले लिया तो हमें कुछ ना कैसे सोचना है अगर आपको cost का profit दे रखा है तो आपने सोचना जो है आपने सोचना है यानि आपको दिमाग लगाना है वो लगाना है सर finance के profit पे को दिमाग लगाना है finance के profit पे सर फाइनेंस के profit पे दिमाग लगाना है जी हाँ अब मान लीजिए statement बनाया मान लीजिए मैंने आपके सामने ये statement बना दिया ठीक है सर statement ये statement बना दिया statement कुछ हैसा बनता है हमारा मैं बस example ले रहाँ भी पूरा format भी बनाऊंगा हम ये वाला topic अभी नहीं उठारे सिर्फ एक पार्ट को करेंगे इधर plus होगा इधर minus होगा point number one पता ही क्या लिखना point number one या फिर हमें काम करते हैं क्यूं हम अपने दो दो बार मेहनत करें एक ही बार में कर द देता हूं कि अगर चलिए जो मैंने बोला उसको हम प्रूफ भी करेंगे हम बना लेते हैं स्टेट्मेंट बस आपको ना हां या ना मैं बड़े सारे सवाल पूछूंगा आप बताते जाएंगे इसका यह होगा इसका यह होगा चैप्टर खतम चैप्टर में कोई जाननी है लेकिन ध्यान रखिएगा अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो यह चैप्टर फिर बहुत भारी पड़ता है बच्चों के उपर तो दोनों बात है इस चैप्टर में मैं कहूंगा आसान भी है और मुस्किल भी है यहां लिखा ह आपको जो पॉइंट नंबर ने वान लिखना है वो लिखना है प्राफिट गुंग है पहले हम प्राफिट वाले सवाल करेंगे as per as per cost क्योंकि हम ये वाला कर रहे है cost का profit तो जो पहले दे रख़ा है profit as per cost उसे इस column में लिख देना है अब transaction या तो minus में जाएगा या plus में जाएगा अब आपको सोचना है finance के बारे में अगर finance के बारे में सोचना है तो SIR क्या सोचे finance के बारे में अगर finance का profit हमारा increase होगा तो हम plus कर देंगे statement में और finance का profit अगर decrease होगा तो हम minus कर देंगे statement में जैसे मैं बूलू कि मैंने interest जो है profit and loss में दिखाया हुआ है लेकिन cost sheet में नहीं दिखाया तो आपको cost sheet के बारे में बता के हमें कोई लेना भी नहीं है, हम किसके बारे में सोचेंगे, finance के बारे में, तो अगर मैंने interest finance में दिखाया है, तो interest क्या है, खर्चा है, और खर्चा दिखाओगे तो profit क्या होगा हमारा, जैसे जैसे खर्चा दिखाओगे तो profit पर फरक पड़ेगा, तो profit क्या होगा, minus ह हो जाएगा तो हम इंट्रस्ट को कहां लिखेंगे सर माइनस में ठीक है ना बड़ी सिंपल से मैं कुछ एक पॉइंट पूछूँगा बताईएगा आप बताते जाईएगा मैं कुछ पॉइंट पूछता जाऊँगा मैंने कहा डिविडेंट हमने रिसीव किया और डिविडेंट रिसीव करके हमने प्रॉफिट एंड लॉस में दिखा रखा है तो बताईए प्रॉफिट एंड लॉस के प्रॉफिट पर क्या इंपक्ट आएगा बढ़ेगा या घटेगा चल्दी जवाब दिजिए ऑफ लाइन वाले संपल सी बात है हम कहां लिखेंगे स्टेटमेंट में प्लस वाले कॉलम में ऐसा ही मैं बूलूं मैंने इंकम टेक्स अपने प्रॉफिटल लास में दिखाया हूए है टेक्स प्रॉफिटला लस了 संए थालक तुठ तो दूसरा जवाब दिघेगा कि अगर हमारा सब्सक्राइब को जवाब दिया है ऐसे ही मैं यह और बूलू कि मैंने जो परचेज है फिर मैं बोली ओपनिंग्डिंग्स को और कि में धिखाights रखेंगे तो हमारा खर्चा जाता हो रहा है, तो इसका मतलब profit क्या होगा, फिर से minus हो जाएगा, तो फिर से statement में कहां लिख देंगे, minus में लिख देंगे, फिर से minus में लिख देंगे, minus में लिख देंगे, इसके साथ फिर एक और point देखिए, सर अगर मैं बोलू closing stock मैंने जादा दिखा रखा है, तो closing stock कहां होता है, दिमाग लगाओ, credit side होता है, तो उससे क्या हो जाएगा, हमारा profit बढ़ जाएगा, तो उससे क्या हो जाएगा सर, add भी हो जाएगा, बिलकुल सही, काफी बच्चों ने, लगवग सभी बच्चों ने सही जवाब दिया, तो आपको समझ में आ रहा है, आ मैंने बोला interest paid finance में सीधा सोचों के profit minus, minus column में डालेंगे बात खतम, मैंने बोला dividend receive सीधा सोचों के profit up plus, मैंने बोला interest receive profit up plus, समझ में आ रही है बात आपको, तो इसी तरीके से हम करेंगे, तो सर क्या क्या कर सकते हैं, ये तो मैंने बताया आपको finance के बारे में, लेकिन examiner भी अलाग है, वो आपको finance के बारे में कई बार बहुत सारी बाते नहीं बताएगा, और वो बताएगा किस के बारे में, cost के बारे में, cost के बारे में बाते बता देगा वो, जब cost के बारे में बताएगा वो, तो आपको दिमाग double चलाना है फिर, यानि मैंने बोला, कि मैंने cost का किसी वजह से भी cost का profit मैंने बढ़ा रखा है तो sir cost का बढ़ा रखा है तो मतलब finance का घट गया होगा ये दिमाग लगाना है क्यों sir मैं बोल रहा हूँ दो चीजे parallel है मैंने बोला cost के profit को बढ़ा दिया है तो finance तो कम अपने आप ही हो गया न समझ रहे बात closing stock होगा न closing stock closing stock इसको treat करना है as a income क्योंकि closing stock कहा होता है sir closing stock होता है credit side में तो उसको as a treat करना है income नमबर दो sir opening stock अगर होगा न तो उसको क्या treat करोगे बताओ simple सी बात है as a treat expenditure expense है नहीं लेकिन आपको सिर्फ इस chapter के लिए मान लेना है कि वो हमारा क्या है खर्चा है क्या हमारा खर्चा है तो उसे मान लेना है हमें as a expense ये दिमाग में लेके चलना है दिमाग में लेके चलना है ठीक है sir दिमाग में लेके चलना है sir finance में profit and loss ज़्यादा show हो रहा है तो ये reverse क्यों नहीं करेंगे नहीं अभी आपको देखो मैं सवाल करूँ हां सारे चीजे क्लियर हो जाएगी अब एक शब्द कुछ शब्द ना कॉस्टिंग वाले ले लेते हैं बड़े भारी शब्द को ले लेते हैं जैसे क्या क्या सर कुछ वर्ड ले लेते हैं कॉस्टिंग वाले का सर costing वाले का क्या क्या word ले लेंगे सर जैसे ले लेंगे वो under recover under recover under recover under recover का मतलब और सर यह कम कहां पर यह कम cost में है कम कहां दिखाया cost में और दूसरा बोल देगा over recover ओवर रिकवर ये भी कहा है ये जादा है ये जादा है तो जादा कहा है सर ये भी कॉस्ट में है अगर मैं आपको बोलू कि भी या कॉस्ट में खर्चे जादा दिखा रखें मैंने मैं बोलू मैं cost में खर्चे दिखा रखे हैं तो आप मुझे सोचना अगर cost के खर्चे दिखा रखे हैं तो cost का profit पे क्या है बेटाएगा अगर cost में खर्चे ज़्यादा दिखा रखे हैं cost का मतलब क्या cost sheet अगर cost sheet में खर्चे ज़्यादा दिखा रखे हैं सोचो आ रहा हम से, cost sheet के profit पे क्या फरक पड़ेगा, cost sheet का profit कम आ रहा होगा, अगर cost sheet का profit कम है तो उसका opposite reaction कहां पड़ जाएगा, तो finance का बढ़ जाएगा, समझ में आ रही है बात आप पो, finance का क्या होगा, बढ़ जाएगा, यानि कुछ-कुछ point मैं format में तो लिखी दूँ, मै interest, interest मैं सारे points लिख देता हूँ, मैंने बोला interest, interest credit in finance account, एक्पे लिख रहा हूँ, interest credit in finance account, तो sir, finance account में credit हुआ, तो profit finance का बढ़ गया होगा, तो यह plus वाले column में आएगा, नमबर 3, depreciation charge, depreciation charge, extra, extra कहां पे, finance account में, तो sir, finance में अगर आप extra depreciation लगा रहे हो, तो आपका profit क्या होगा, सोचो, minus होगा, तो हम कहां लिखेंगे, minus में, नमबर 4, dividend receive, dividend receive, तो dividend आपने receive किया, तो dividend receive finance का ही पार्ट है, और finance का profit बढ़ जाएगा, तो इसका मतलब plus, income tax, income tax, income tax, in finance, F.A., तो sir, ये क्या हो जाएगा sir, minus हो जाएगा, ओके, point number 5, 4, 4 कितनी बढ़, दो बढ़ लिखते हैं मैंने, ये 5 हो गया, point number 6, मैंने बोला, expense, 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 under recover, under recover, sir, आपने बताया expense under recover, तो under recover हो या over recover, ये किसके बारे में बताएगा, cost के बाते में बताएगा, तो expense में under recover, यानि expense आपने कम दिखा रखा है, cost में, तो cost में अगर आपने expense कम दिखा है, तो उसका profit तो बढ़ गया होगा, तो उसका profit बढ़ गया, तो हम तो सोच रहे हैं, किसके बारे में, finance के बारे में, तो finance का profit क्या हो रहा होगा, compare to घट रहा होगा, तो ये कहाँ आजाएगा सर, minus में, साथ number, मैंने बोला, expense, expense, over recover, over recover या over absorb भी बोल देते हैं, over absorb भी बोल देते हैं, over recover, यानि सर, expense ज़्यादा दिखा दिया गया, अगर ज़्यादा दिखा दिया गया, expense, तो हमारा cost का profit, cost में ज़्यादा दिखा है, तो cost का profit क्या हो रहा होगा, कम हो रहा होगा, तो finance का क्या हो रहा होगा बढ़ रहा होगा तो इसको कहा दिखा देंगे sir plus में दिखा देंगे point number 8 point number 8 sir interest minus में नहीं आएगा interest receive है वो credit का मतलब plus में interest payment वाला नहीं receive वाला यानि credit side में ठीक है चलिए come इसके बाद point number 8 sir point number 8 point number 8 और क्या ले और हम ले लेते हैं कुछ ना कुछ ले लेते हैं closing stock ले लेते हैं closing stock closing stock extra extra in fa finance account जवाब दीजिये क्या करेंगे तो ये closing stock को treat करना as a income ये क्या हो जाएगा हमारा add हो जाएगा point number 9 point number 9 sales sales एक्स्ट्रा sales एक्स्ट्रा है finance account में हलाकि normally होगा नहीं लेकिन मैं तो आपको check कर रहा हूँ sales extra है fa में तो बताईए क्या होगा तो simple सी बात है sales एक्स्ट्रा है तो sales एक्स्ट्रा है तो profit भी जादा ही आएगा इसका total कर लेंगे इसका total कर लेंगे है ना और अब balancing figure इधर निकलेगा तो अब जो balancing figure निकालेंगे वो लिखेंगे profit profit as per as per ये cost से शुरू किया था हमने तो हमारा आएगा fa यानि finance account profit as per finance account बताईए आपको समझ आया तो एक question भी testing कर लेंगे आपके साथ depreciation charge depreciation extra in finance ओके टोली ने बता दिया sir minus sir depreciation charge minus होगा depreciation minus होगा बत्चे कह रहे है depreciation extra तो minus ही लिखा है ये depreciation है ये depreciation है ठीक है sir सही से नहीं आया sir cost में finance से relate करेंगे yes cost sheet को finance से relate करना है sales वाला समझ में नहीं आया बता रहे मैंने बोला sales finance में ज़्यादा है तो finance का मतलब P&L बढ़ा हुआ है जब P&L बढ़ा हुआ है तो कहां जाएगा हमारा P&L जब आपका बढ़ा होगा तो credit होगा तो credit का profit बढ़ेगा तो हम भी plus कर देंगे ठीक है अभी एक सवाल भी देख लेते हैं चिंता मत करो तो यानि overall अगर मैं इस chapter को बताऊँ फटा फट से तो sir ये chapter है cost reconciliation statement इसके अंदर दो basis पे हमें question को करना होता है एक करना होता है balance as per cost sheet और एक करना होता है balance as per finance balance as per अगर cost sheet करते हैं हमें क्या करना होगा सोचना होगा finance के profit के बारे में अगर finance का profit किसी भी reason से increase हो रहा है तो statement में plus कर देंगे और finance का profit किसी भी reason से decrease हो रहा है तो क्या कर देंगे minus कर देंगे कितने reasons है कुछ एक reasons मैंने यहां पे लिख दिये चलिए एक सवाल देखते हैं आपके सामने एक सवाल है बड़ा छोटा सा सवाल है और हम हमारे पास दोनों बाते यहाँ पर गीवन है तो हम देखते हैं क्या कर सकते हैं और मुझे उम्मीद है कि इस सवाल में काफी बच्चे तो जवाब मुझे दे ही देंगे बहुत सारे धेर सारे स्टूडेंट को इनका आंसर पता होगा और वो दे देंगे मैं इतना मानता हूँ च्योंकि इतना आसान चेप्टर ही है अब मैं आपसे ही पूछूँगा और धीरे धीरे करेंगे कोई जल्दवाजी नहीं है पहला कुश्चन है बागी कॉलम बहुत बड़े बड़े कीच लिया है मैंने काम का है नहीं इतना प्लस और माइनस प्लस और माइनस ओके ये तो लॉस वाले नहीं लॉस वाला बाद दो है पहले प्रॉफिट वाला देख लेते हैं क्या ये प्रॉफिट वाला हाँ ये प्रॉफिट वाला है त लॉस वाला भी करेंगे, कुछ फरक नहीं है लॉस में, वहाँ पे नेट लॉस दे रखा था, इसलिए उस पेज को स्किप कर दिया, कोई बात नहीं है। क्या आएगा सर, CRS, मैं short form use कर रहा हूँ, आप नहीं कर सकते, नमबर कर जाएंगे exam में, चलिए सर, क्या कहता है, profit दे रखा है, और cost के नीचे दे रखा है, profit दे रखा है, cost के नीचे, question कुछ बच्चों को ना दिख रहा हो, अब दिख जाएगा, सर, profit दे रखा है, किस के नीचे, cost के नीचे, अरे, हाँ, अच्छा, यह उपर आ गया, मैं कहूँ, profit कहां चले गया, यह रहा profit, यह रहा profit, पचास अजार, तो हम लेंगे, profit as per, profit as per, as per, cost, और लीजिए जी, पचास अजार लिख दिया, पचास अजार लिख दिया, अब कहता है, marketing overhead, marketing overhead, cost में 8000, और finance में 8000, मतलब दोनों जगे 8000 लिखा है, तो profit पे तो impact ही नहीं आ है, तो इसलिए, इसका कोई काम नहीं है, यानि सर ये भी सोचना पड़ेगा, कि अब बिलकुल, अगर cost और finance में दोनों चीजे खर्चे या income बिलकुल सेम है, तो profit तो differ हुआ ही नहीं होगा, जैसे कि यहां पे बोला marketing overhead 8000, 8000, मैंने बोला भी ये किसी काम का नहीं है, प्रोविजन फॉर बेड़ेट्स, सर प्रोविजन फॉर बेड़ेट्स, cost में नहीं आता, सिर्फ finance में आता है, और प्रोविजन फॉर बेड़ेट्स क्या है, सोचो, दिमाग लगाओ, मैं लिख रहा हूँ, आप सोचो, आप भी comment में भी जवाब दो, प्रोविजन फॉर बेड़ेट्स क्या होता है? बच्चे ने बताया, प्रोविजन फॉर बेड़ेट्स सर खर्चा है, तो चलो खर्चा तो पता चला, लेकिन उससे profit पे क्या फरक पढ़ा होगा? प्राफिट पर क्या फरक पड़ा होगा बता दीजिए फटाफट प्राफिट शुरूती जो अंदर रिकावर जो भी है डाउट तो वो चीज़े समझा देंगे तो सर बच्चे कह रहे हैं कि सर प्रोविजन फूर बेट डेट हमारा प्लस बता रहे हैं बच्चे ध्यान से सुनिए प्रोविजन फूर बेट डेट इस एक्स्पेंस सर क्या बात कर रहे हो यह एक्स्पेंस है और एक्स्पेंस कहां पर दे रखा है हमें एक्स्पेंस दिखा रखा है कहां finance book में ये भी चेक करो तो finance में अगर हमने खर्चा दिखा रखा है तो finance का profit घट रहा होगा तो हम भी statement में minus कर देंगे that is गया गया हमारा 5000 5000 किसी को doubt इसमें बताइए एक एक point पूँछ के करेंगे profit minus होगा minus होगा minus होगा minus होगा minus होगा सभी कोई ये समझ में आया एक बच्चे ने तो पूरा answer ही निकाल के दिखा दिया दिया आपने तो answer ही निकाल दिया फिर रुख जो हम भी चेक करते हैं क्या answer आया चलिए factory overhead overhead खर्चा यहाँ पे cost में 85 यहाँ 7000 इसका मतलब यहाँ compare करेंगे factory overhead factory factory overhead कहता है सर कॉस्ट में जो है कॉस्ट में जो है 85 यहाँ दिखाया है लेकिन finance में 7000 दिखाया है तो हमें तो सोचना किसके बारे में है और difference से फरक आ रहा होगा तो finance में हमने यह खर्चा कम दिखाया हुआ है और खर्चा कितना कम दिखाया हुआ है 1500 रुबे तो 1500 अगर आपने finance में कम खर्चा दिखाया है तो उसके profit पे सोचिए दिमाग से क्या फरक वा है तो profit बढ़ रहा होगा तो हम भी बढ़ा देंगे कितने से बढ़ रहा होगा 1500 से सोच पा रहे हैं मैं सोच रहा हूँ आपको ऐसे ही सोचना है director fees कहता है भाईया director fees एक खर्चा होता है जो कि सिर्फ finance में है ये मैं बच्चों से पूछूँगा director fee director fee कहां जाएगा बताइए director fee add हो by 1500 बच्चों ने बताए add by 1500 बिलकुल ठीक director fee director fee होता है खर्चा और कहां है सिर्फ finance में तो finance के profit घट गया और उससे हमारा statement भी क्या होगा घट जाएगा सर कितने से 2000 सर ये सवाल ना 10 नंबर का आता है और मुझे समझ में नहीं आता है ये एक तरी से lucky draw है बच्चे के लिए तो income tax 15,000 income tax 15,000 की वजह से हमारा profit कम हो गया होगा तो minus में income tax income tax income tax और minus में कितना 15,000 rent of on premises rent of on premises यानि rent on premises का क्या है हमारा ये हमारा खर्चा है rent of on premises income tax minus ये क्या है हमारा एक खर्चा है तो ये खर्चा सिर्फ और सिर्फ कहा है cost sheet में खर्चा है तो cost sheet में खर्चा का मतलब cost का profit कम और cost का profit कम का मतलब finance का ज़्यादा तो हम क्या करेंगे बढ़ा देंगे rent rent cost में दिखा रखा है यहां नहीं दिखा रखा कितने 6,000 रुपै rent के बाद depreciation depreciation तो चलिए depreciation की बात करते है सर cost के अंदर depreciation है 11,250 और finance में में रहे 12,000 तो दिमाग आपको लगाना है यानि सर 7,500 रुपै का फरक और 7,500 रुपै finance में ज़्यादा है और अगर 7,500 रुपै depreciation finance में ज़्यादा है तो इसका मतलब सर उसका profit कमा रहा होगा कमा रहा होगा 7,500 से तो हम भी माइनस कर देंगे कितना 7,500 चलिए इसके line को थोड़ा increase कर लिया जाए और थोड़ा सा space बना लिया जाए depreciation depreciation वाला point बोला गए एक बार और देखिए depreciation में क्या कहता है depreciation कहता है cost में तो हमने इतना लगाया खर्चा finance में ये लगाया तो मतलब साफ साफ है के हमने finance में खर्चे को ज़्यादा दिखाया है इसका मतलब उसका minus में जाएगा तो इसलिए हमने 7,500 minus में किया जितना ज़्यादा होगा या जितना कम होगा उसी खर्चे से treat करेंगे ठीक है चलिए transfer fee credit यहाँ पर word है credit मतलब income तो share transfer fee share transfer fee share transfer fee जो है वो finance के अंदर आ गया है तो पैसा income हो गया है finance में तो यानि plus हो जाएगा कितने एक हजार रुपे administrative overhead सर यहाँ 5 और यहाँ 8 admin overhead admin overhead सर यह खर्चा है खर्चा है सर admin overhead सर कहता है सर भहिया cost के अंदर ना 5000 खर्चा दिखाया लेकिन finance में 8000 इसका मतलब क्या इसका मतलब finance में ज़्यादा खर्चा दिखा दिया गया है यही बात हुई और finance में ज़्यादा खर्चा दिखा दिया मतलब profit कम हो गया 3000 से तो हम भी क्या कर देंगे minus बस अब कुछ नहीं बचा अब कुछ नहीं अब तो हमें एक काम करना है total total तो total करते हैं फटा फट से total करते हैं सर फटा फट चलिए 50,000 पंदरा सो छे हजार एक हजार तो यह आगया 58 58,500 और यही total इधर लिखना है 58,500 यही total इधर लिखना है अब जो difference आएगा इधर लिखेंगे profit as per profit as per सर किसके हिसाब से cost से था यह finance से होगा finance से होगा minus कर देते हैं सर 5000, minus 2000, minus 15,000, minus 750 minus 3000, यह आगया 32,750 32,750, आपके किताब का ही सवाल है यह 10.2, आप देखिए आपके किताब का ही सवाल है, ऐसा नहीं कि मैं अलग करा रहा हूँ, मेरा main purpose है डियू को साथ में और किसी भी university का बच्चा हो तो सवाल तो सवाल होता है और मैं सारे सवाल कराऊँगा जो किताब के, जैसे हमने contract में किया, फिर बाद में मैं सोच रहा हूँ 10 year एकी बार में नेप्टा दूँआ, जैसे जैसे समय मिलेगा, वो कर लेंगा इस सवाल में किसी बच्चे को दिक्कत है तो बता दे सर, factory overhead repeat कर दे factory overhead, तो सर, factory overhead कहता है cost में था 85,00 और finance में 7,000 मतलब सर, finance में, finance में हमारा कम खर्चा है, कम खर्चा है, कितने से कम खर्चा है 1500 रुपे से कम खर्चा है, तो finance में अगर कम खर्चा है, तो profit अप होगा, तो इसलिए तर वीडियो वॉफर हो रहा है चलिए इसको k hill कर देते को दिक्कत नहीं है सथर लास्ट पंहें हमने देखा था क्या देखा था कॉस्ट्री कंसलेशन क्यों बनाया जाता है कॉस्ट्रीकन स्लेशन बनाने का पर्पस यह होता है के हमारा प्सक्राइनेंस का तो आप things bạn क relevance के आ है बेस बारा होगा तो हम भी statement में plus कर देंगे और घट रहा होगा तो हम भी minus कर देंगे कुछ बाते और भी थी याद रखने वाली सर क्या था कुछ बाते closing stock को as a income treat करना है opening stock को as a expense treat करना है over आपका recover का मतलब होता है कम ज़्यादा दिखा दिया cost के अंदर under recover मतलब cost में कम दिखा दिया अगर मेरे से पूछोगे सर over recover में फरक क्या पड़ता है तो मैं यहाँ पर add on करना चाहूंगा सर फरक क्या पड़ता है अगर over recover है न वो under recover है तो इसका profit जो है cost का profit की बात कर रहा हूं मैं cost का profit less हो जाएगा कम हो जाएगा और over recover में cost का profit क्या होगा सर cost का profit जादा हो जाएगा comparison के लिए थोड़ा सा याद रखने के लिए मैंने कर दिया कुछ सवाल भी देखे थे इसके बाद हमने और उस सवाल को हमने done भी कर लिया था दो सवाल आज हम और भी इससे related सवाल देखे finance वाला भी आज part खतम करने वाले हैं हम तो चलिए सर आज सवाल तो लगा दिया है slide पर एक हम loss वाला question करने वाले हैं चलिए आपके सामने सवाल है करते हैं start कहता है देखिएगा आप कुछ फरक नहीं है कहता है net loss as per finance net loss as per cost तो हम यहाँ लिखेंगे net loss as per हम cost का लेते हैं हमेशा cost तो loss वाले section को just minus में लिखना है तो net loss कितना as per cost 172 इदर ध्यान दिजिए 172 400 172 400 यानि सब loss वाला question होगा ना तो बस हमें कुछ नहीं करना जो हम positive से start करते थे उसको कहां से start करेंगे हम negative से बस यही देखना होगा यहां पर जबकि बोलोगे sir दोनों का दे रखा है तो हमने अभी यह वाला सीखा है तो इसलिए इसको base man care कर रहे हैं exam में कभी भी ऐसा question नहीं पूछा जाएगा जहां पर दोनों दे दे क्योंकि दोनों देगा तो आपको answer ही पता चल जाएगा फिर तो exam में जो है न हमेशा एक देगा इस type का question हो सकता है लेकिन देगा एक ही यह ध्यार दखना है देगा एक ही सभी को visual है clear तो बताइए आगे बढ़ जाते है very very good evening चलिए sir अगले point पे work overhead sir खर्चा है work overhead sir क्या है खर्चा है work overhead खर्चा है कहता है work overhead under recover in costing यानि work overhead under recover आप इसका impact बताएंगे work under recover मतलब sir मतलब cost का profit बढ़ गया होगा finance का माइनस होगा तो माइनस कर देंगे that is 8120 रुपए ठीक है admin overhead over recover अब बताइए admin overhead sir admin overhead over दे रख़ए तो cost के अंदर ज़्यादा दिखाए है cost के अंदर ज़्यादा दिखाए है तो profit कम आएगा लेकिन जब cost का profit तो finance का ज़्यादा होगा अब आजाते है admin overhead के बाद क्या है depreciation कहता है depreciation यहाँ पर ये charge था और costing में ये charge था तो आप देखो के finance में depreciation कम charge है आप ध्यान से देखो depreciation की बात कर रहा है आपको बताता है depreciation ये किर ले लिए आपको बताता है depreciation क्या बताता है depreciation के बारे में कि सरक cost में जो depreciation था ना वो that is 12500 था और F.A. यानि finance में ये सारा finance चल रहा है ये सारा finance है और इधर वाला सारा cost है ठीक है और जो cost में depreciation था ना वो cost नहीं नहीं यह ऐसे कैसे finance यह finance cost नहीं है जी डिरेक्टी चल रहा है जैसे जिसके सामने वो मान लीजिए तो कहता है जो finance के अंदर जो cost था depreciation का finance के अंदर वो था सर 11,200 रुपए इसका मतलब हमने finance में depreciation को कम दिखाया है जिससे profit बढ़ जाएगा कितने से कम दिखाया है हमने 300 रुपए से कम दिखाया है जिससे profit क्या होगा बढ़ जाएगा तो simple सी बात है हम यहाँ पर क्या लिखने वाले है और depreciation depreciation बढ़ जाएगा किस से 300 रुपए चलिए depreciation के बाद आ जाते है interest receive but not include in cost interest receive क्या cost में नहीं था interest receive करने से क्या होगा बढ़ यह interest receive करोगे तो फाइदा ही होगा profit होगा यह आ जाएगा हमारा 8000 रुपए आप बस amount का ध्यान रखेगा आगे पीछे हो सकता है मुझसे absolute loss charge in finance वह यह loss 57 फाइनेंस में चार्ज कर दिया तो loss charge loss charge आपने finance में किया बस तो finance का profit कम हो जाएगा कितने 5700 रुपए इसके बाद income tax in the books यह भी finance में दिखाया हुआ है income tax यह भी कहा जाएगा minus में चला जाएगा कितने रुपए है 40300 इसके बाद कहता है bank interest credit आ गया sir bank interest credit क्या होगा यह bank interest credit कितने रुपए है 750 अब आज आते हैं sir bank interest के बाद कहता है store adjustment credit sir store adjustment credit चेखे कम नहीं पढ़ा अभी अरे इंसर देते हैं लीजिये अरे चलिए store adjustment sir store adjustment की बात कर रहे थे तो store adjustment credit है तो फाइदा हो जाएगा 472 रुपए इसके बाद कहता है depreciation on stock charge finance तो depreciation से नुकसान है सब यह तो कितने 3650 अब जिदर का total उधर का काम हमें total इधर का ज्यादा दिख रहे हैं इसका answer पता है क्या आएगा आपका loss आना चाहिए यह अगर यह उत्तर आ गया finance का क्योंकि जो नीचे लिखेंगे वो क्या लिखेंगे तर नीचे नीचे हम लिखने वाले हैं loss as per finance तो पहले से दे रखा तो वही answer match होना चाहिए तो 172 एक बहत्तर चाहिव सो पला सिकक तिससो बीष पला सतावन्स हो जर फोर जिरो थे हूंड़िद्स किस्टिसवढ़ तरी यागए double टू 8 to 7 0 double to 8 to 7 0 minus में 1700, minus 1300, minus 8000, minus 750, minus 400, 75, तो ये 216, 0, 45 216, 0 तो क्या लगता है ये सवाल आपको examiner देगा? जिसमें answer भी दे रखा हूँ? नहीं, फिर तो बच्चा करी लेगा इधर उदर करके तो ये वाला part आपको नहीं देगा बाकी देगा? तो पहले बताईए इस तवाल में किसी को doubt अरे भाई, आज ही start हुआ है आदी chapter अभी चलेगा दो से चार दिन और चलेगा भी तो आज तो start किया है हमने मतलब दो दिन हो गए start किसी को दिक्कत interest वाला repeat कर दो, यहाँ दो interest है एक bank interest credit है, तो finance में credit हो गया तो इसलिए plus में आगया, दूसरा पहले ही कह रहा है, sir, interest receive but not include in the costing, कहीं से ब्याज आया होगा मेरा, ब्याज आया है तो P&L के credit में दिखाया है, P&L किसका होता है finance का होता है, finance के credit में यानि profit को आप कर दिया, इसके plus में लिख दिया हमने, ठीक है, अब हम ये वाला question करने की कोशिस करते है, आँ, चलिए, चलिए, चलिए सवाल आपका ऐसा आएगा, और ये question पूरे पंदल नंबर का बनता है, ये question मार क्यों? नहीं, देना चाहिए, दिया क्यों नहीं? या तो कोई amount यहां से missing हो गए है, कितने है रुपीस? अच्छा, यहां पर रुपीस का symbol है, वही को? question mark तो होगा नहीं? चलिए सर, चलिए ये रुपीस है, है ना? चलिए सरी, ऐसे सवाल कैसे करना है, आपको जो दे रखा है, ध्यान से देखिए, क्या दे रखा है सर, profit and loss, कुछ बच्चों को साइद ना दिख रहा हो, मैं इसको side कर देखा हूँ, ठीक है, चलिए, आपको दे रखा है profit and loss, बड़ी सीधी सी overhead, to be recover 50% of the direct wages, admin overhead 10% यानि factory, यानि cost sheet बना के नहीं दिया, लेकिन cost sheet से related information दे दिया, तो आपको finally क्या करना है, prepare the statement, यानि आपको cost sheet बनाना है, सर, ये सवाल तो है, ये साथ के साथ आपको reconciliation भी करना है, यानि दो सवाल पूछ लिया इसमें, तो आपको पहले क्या करना है, cost sheet बनाना है, तो पहले हम फटा-फट से cost sheet बना लेते हैं, और cost sheet आपको पूरा वही format, मैंने इस chapter को इसलिए बोला, कि भाईया, जिसे cost sheet नहीं आता, वो नहीं कर पाएगा ये chapter, क्यों नहीं कर पाएगा, देख लीजिए अब आगे न cost sheet, तो उसे पता ही नहीं होगा, तो वो परिशान हो जाएगा, नैसेसरी, cost sheet के heading सारे याद होने चाहिए, सर चलिए फटा-फट से cost sheet के सारे heading जो याद है, मुझे मैं लिख लेता हूँ, और आपको भी याद होना चाहिए, आपको भी याद होना चाहिए, चलिए लिख लेते हैं, सबसे पहले लिखते थे हम prime cost, अब इसके अंदर देखिए, work in progress है, तो क्या हैगा, gross, gross factory cost, सर, gross factory cost के बाद आता है हमारा, net factory cost, net factory cost, सर, इसके बाद आता है, cost of production, उसके बाद आता है, सर, cost of sales, नहीं, cost of goods sold, फिर आता है हमारा, cost of sales, और, last में आता है हमारे पास, sales, last में आ जाता है, सर, sales, ये color गलत ले लिया है, मैंनों नहीं, पिर आता है हमारा, cost of sales, last में आता है सर, sales, ये heading तो हमने, बहुत पहले पढ़ लिया था, ठीक है, ये heading जो है, ये काफी पहले देख लिया था, यहां पे नहीं आएगा ये, चलिए, और भी इसमें अभी काम बाकी है, सर, यहां पे क्या आएगा, यहां पे आएगा हमारा, factory, overhead, और यहां क्या आएगा हमारा, और यहां क्या आएगा हमारा, admin, overhead, और यहां क्या आएगा सर, FG, और यहां पे क्या आएगा सर, selling, and distribution, और last में यहां बीच में क्या निकलेगा, profit, यह सारी बातें आपको याद होनी जरूरी है, अगर याद नहीं है, तो फिर आपको मैंने बता दिया, याद होना चाहिए, चलिए सर, पहला कहता है, cost street में, सबसे पहले बात, हम क्या लेंगे, purchase direct material, direct material के बारे में कुछ नहीं बोल, पहले जो जो information दे रहा है, वो उसी को ले लेते हैं, जो जो information जानकारी दे रहा है, उसको ले लिया जाए, सर, बिलकुल, कहता है, cost account manual state factory overhead, यानि, are recover 50% of direct wages, जितना direct wages है, ये है direct wages, उसका 50% है, factory overhead, factory overhead ले ले लेते हैं, overhead, तो ये सर 20,000 है, तो ये आएगा 10,000, पहले point सबको समझ में आया है, हाँ या ना बोल दीजिए, समझ में आया, सर question ठीक से show नहीं हो रहा है, अब देख लिजिए एक पार, नहीं हो रहा है, थोड़ा और बढ़ा कर देते हैं, मेरे पास तो space है, ये लेजिए, maybe अब show हो रहा होगा आपको, यहां तक किसी बच्चे को doubt, सर हमें कैसे पता चलेगा, कौन सा लेना है दोनों में से, भाईया जिस जो profit दे रखा होगा, वही लेना होगा, दोनों कभी examiner देगा ही नहीं, चलिए, अगले point को पढ़ते हैं, क्या और कह रहा है, और क्या कह रहा है, यहां पर color जो चलने वाला है ना, यह color दिखेगा नहीं बच्चों को, तो यह ले लेते हैं, यह भी पहले use कर लिया हमने, चा ले ले फिर, red लेते हैं, ready use नहीं किया, और अगर मैं blue लू तो blue दिखेगा क्या, blue तो दिखेगा यह नहीं, ready लेते हैं, चलिए, अब आगे क्या कहता है, आगे कहता है, factory overhead के बाद, direct wages का, admin expense, overhead 10% of work cost, sir, that is work cost, इसे बोलते हैं work cost, इसको बोलते हैं हम, work cost, तो इसका 10%, तो पहले यह आएगा, उसी के बाद यह निकाल सकते हैं, चलिए sir, selling and distribution expense, वन रुपीज पर यूनिट सोल, जितने यूनिट बेचा है, उसका एक रुपिया खर्चा आएगा, the unit of product sold, 4000, ओके sir, 4000, तो कितना आएगा sir, 4000 गुना में एक रुपए, यानि sir, 4000 रुपए का यह खर्चा है, 257, respectfully, the unit of product sold and in hand, यानि sir, ये वाला जो stock है, ये closing है, ये closing है, ठीक है, बड़े आसान सी बात है, जो जानकारी यहां से लेनी थी, हमने ले ली sir, अब जो जानकारी हमें, और अलग से लिखना है, लिख लेते हैं, direct material, यानि जो चीज़े यहां नहीं दे रखी, तो यहां तो हो गाई, direct material, direct material, यानि sir, यहीं से उठा उठा के लिखना है वापने, 10,000 रुपए, ये ले लिया जी, इसके बाद direct labor, आएगा बिल्कुल, ये कितने, 20,000, factory expense, factory expense और्डेडी ले रखा है, आपने अब नहीं ले ना आपने, ये नहीं कि ये भी उठा के लिख दो, आपने इसके accordingly, factory overhead को ही तो कहते हैं, accounts में expense होता है, और costing में इसका modern नाम हो जाता है, overhead, समझे बात, तो जो चीज़ें यहां exist कर रहा है, और आपने यहां पे लिख भी लिया तो ऐसा नहीं, ये इसे भी उठा के लिख लोगे, सर लिख लिख लिए है, फरक आ रहा है, तभी तो cost reconciliation करेंगे, आगे कहता है, admin expense सर ले लिया है या नहीं लिया, नहीं लिया, और ये वाला लेना भी नहीं है, हमें अपने वाला निकालना है, admin expense, ठीक है ना, चलिए सर, selling and distribution ले चुकें, इसके वाला कोई काम का नहीं, interest on capital हमारे किसी काम का हुता भी नहीं है, हमारा का का भी नहीं, red marker ले ले से जांएं, interest on capital हमारे किसी काम का नहीं होता, selling and distribution ले चुकें, goodwill, return of sir finance का भी खर्चा है, मेरा क्या काम का है, sales लेना है sir 50,000 रुपए का sale है sales 50,000 का है तो ये लिजिए 50,000 रुपए का sales है ये ले लिया 50,000 का sales working progress in hand यानि closing है closing working progress देखा जाए तो यही सब को working progress बोला जाता है आप जब semester 5 में आएंगे तो समझेंगे working progress होता क्या है तो working progress का मतलब सरिफ stock से related नहीं होता है जब working progress में जाते हैं तो वहाँ पे सारी चीज़े मिल जाता है उसके अंदर labor भी include होता है उसके अंदर overhead भी include होता है उसके अंदर आपके raw material भी include होता है क्योंकि working progress का मतलब क्या होता है sir working progress का मतलब होता है आपने काम को शुरू कर दिया है स्टार्ट कर दिया है अभी खतम नहीं हुआ लेकिन स्टार्ट कर दिया है तो जैसे ही आपने काम को स्टार्ट किया होगा तो मान लेते हैं उसके अंदर labor तो लगी गया जो काम कर रहा था material भी लगी गया जितना लगना था, overhead खर्चे भी लगी गए, तो इन तीनों को मिला के, यानि सर, मुद्दे की बात हमें ये लेना है, यानि सर यहाँ पर दे रखा है 1300, तो WIP क्लोजिंग दे रखा है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ कोई जानकारी नहीं थी, तो 1300 इसको क्या कर देंगे, हम negative कर क्या रहा है कि भाईया ये वाला मत लो, हम बोल रहे हैं वो वाला निकालो, तो हम यहाँ से निकालेंगे finished goods का costing, यह वाला नहीं लेना है हमें, चलिए सर, यानि सर, सीधी सी बात है, यहाँ से निकल गया prime cost कितने का, 30,000 का, यहाँ गया हमारा gross factory cost कितने का, 40, 40,000 में से 1300 minus कर दोगे कितना आ गया, 38,700, यह इसका 10% होगा सवाल खुदी चिला चिला के कह रहा था, तो यहाँ पर पहुंच गया हम सर, cost of production कितने का है, cost of production कितने का है, बस 38,70, 42, 570 रुपे, अब आपको cost per unit निकालना है, कैसे सर, production, cost divided by production, unit, सर, production cost निकाल लिया, 42,570, यही निकाला ना, और unit जो है, production कितना है, वो निकालने की बात है, निकाल लेंगे सर, अब देखिए, sales आपने कितने unit किया, 40,000, और आपने बचा भी लिये, यतने तो बेचे unit, और 257 आपने बचा लिये, तो कितने होगे, 42,57, कहने का मतलब सर है, कि आपने माल जो बनाया होगा, वो 42,57 बनाया होगा, तो एक unit का खर्चा आगया, 10 रुपए, तो closing stock का जो होगा ना, आपका closing stock finished का होगा ना, तो कितने थे हमारे, सर, 42,57, इंटो में 10, तो सर, यह आ जाएगा हमारा 25,70, यह न कोई नई बात नहीं है, जिन्होंने cost sheet कि उनको पता है, well, no, के कैसे निकालते हैं, formula भी लिखवाया है, तो मैं यहाँ पर time नहीं waste करना चाहता है, वहाँ पर याद होगा formula लिखा था, production unit, yeah, sales unit is equal to opening stock unit plus production unit minus my closing stock, ऐसे करके निकाल लिया, और वैसे भी common sense लगाओ ना, आपने, आपके पास शुरू में तो कुछ माल थ ना, आपने जो बनाया बेच दिया और बच भी गए, तो आपने बनाये 40,000 और बच भी गए, तो टोटल कितना बनाया होगा, production तो उसी को कहते हैं, तो जोड ली दिया, आपने कितना बनाया होगा, आपने 42,000, 457 बनाये होंगे, 257 बच गए, बाकी क्या हो गए, बिकी तो यहां पर यह आ गया closing stock तो पटाफट से minus कर लेते हैं 40,000 आ गया 40,000 सर इसको plus कर लेते हैं और हमारी उम्मीद जिसे थी हमें 6,000 रुपए निकाल लिया है बताईए किसी को दिक्त सर 61,68 profit नहीं 68 नहीं आ रहा देख लीजिए आप सर question link से show नहीं हो रहा अच्छा ठीक से ठीक है ठीक है अब तो दिख रहा होगा बताईए कोई दिक्कत यहां अगर कोई दिक्कत नहीं है न तो अब इसके अगले step में हम बढ़ने वाले हैं और इसके step से तब तक बढ़ना फाइदे मन नहीं है जब तक यह समझ में ना आ जाए मैंने इस sales 40,000 unit है यह unit चार हजार ओके 40,000 लिख दिया मैंने 40,000 एक दो zero मेरे से पता नहीं क्यों आगे पीछे क्यों होता रहता है यह लोग काट दिया चार हजार 42,70 अरे दोस्तों वो तो मैंने जोड के लिए था 4000 और यह लिखने में जीरो निकल गया ठीक है कोई दिक्कत है यहां तक clear है अगले पॉइंट पर बढ़ जाएं किसी को दिक्कत है तो बता दो बाई जितने बच्चे लाइव क्लास में है लाइव क्लास में जितने बच्चें कॉस्ट बना दिया आप बता दीजिए फटा फट किसी को दिक्कत है जिनकी फ़र्स क्लास उनको तो बड़ी दिक्कत होगी इसमें तो उनका तो कोई अभी कहने सकता उनको पहले पुरानी क्लास देखने होगी तो समझ में आएगा लाइव क्लास में जो बच्चें किसी को प्राबलम पटा पट कमेंट में लिख दीजिए मैं अभी क्लियर कर दूँगा दुबारा यानि सर एक बार क्विकली बता दू सर इसका मतलब जो information cost sheet से related था वो तो put कर लिए और बाकि हम finance से भी information निकालके costing में लिखेंगे जो finance का purely खर्चा उसे छोड़ देंगे और जो खर्चा आप already लिख चुके हो और यहां और यहां दोनों जगह है तो आपको जो information के according है वो यहां पे आ जाएगा और जो खर्चा आपका दोनों जगह common रहता है वो यहां पे आएगा चलिए सर अब reconciliation करेंगे सबसे पहले तो reconciliation किस किस का किया जाएगा अरे marker तो दूसरा लिना होगा कुन सा marker ले यह देखेगा मेरे साब से यह तो दिख जाएगा हाँ दिख रहा है चलिए अब देखिए जो चीजे match होगा जो चीजे match हो जाएगा उसका cost reconciliation में कोई फरक नहीं है सबसे पहले आप base किस को मानेंगे सर आपकी इच्छ है आप balance as per cost sheet ले ली जिए या फिर balance as per finance दोनों ही सीख लिया मैंने अभी ताजा ताजा हमने यह सीखा है तो यह ले लेंगे ठीक है अब सबसे पहले देखिए material material यहाँ भी 10,000 और यहाँ भी 10,000 तो इसका मतलब इसका कोई role नहीं है कोई मतलब नहीं है हमारा reconciliation बनाते टाइम पे labor यहाँ भी 20,000 और यहाँ भी 20,000 इसका भी कोई role नहीं है reconciliation बनाते टाइम पे इसके बाद factory overhead 10,000 और 95,000 इसको यह बारे में सोचना पड़ेगा जिसके बारे में tick कर रहा हूँ वही comparison में जाएगा जिसके आगे tick cross लगा रहा हूँ वह comparison होके तो zero ही हो जाना है हमारा ठीक है admin expense 52,000 और यहाँ पे admin expense कितना आया था 38,70,000 तर यह भी जाएगा comparison में selling expense 4,000 और 38,000 यह भी जाएगा यह रहा चार हजार देखिए interest लिया ही नहीं यहाँ पे comparison में जाएगा goodwill लिया ही नहीं comparison में जाएगा अब आ जाते हैं sales दोनों जगह पे sales सेम है तो comparison में यह और work in progress दोनों जगह पे सेम है तो यह भी closing stock यहाँ 2700 यहाँ पे 2570 तो बिल्कुल सर comparison में यह जाएगा समझ में आई बात क्या पढ़ रहे हैं चलिए नए पेज पे लेते हैं और reconciliation बनाना start करते हैं हाला कि बनाना तो इसी पेज पे जाएगा तब जगह है नहीं फिर congested हो जाएगा वैसा सोच रहा हूँ इसी पेज पे बनाऊ तो क्या दिखता है नहीं दिखेगा फिर है ना आराम से कर लेंगे थोड़ा सा पढ़ पढ़ के इस टाइप का सवाल आपके exam में आएगा पूरे पंदरा नंबर का क्योंकि examiner ने आपसे सब कुछ पूछ पूछ लिया ना दो चप्टर कवर कर लिया examiner ने अब एक चीज़ ध्यान रखिएगा तर क्या ध्यान रखना है कि अगर cost seat गलत हुआ ना अपने अगर आपका cost seat गलत हुआ ना तो फिर कुछ नहीं है आपका ये भी गलत ही आएगा cost seat गलत हुआ तो ये भी गलत आएगा तो मैं recommendation करूँँगा exam में वैसे देखो मैं exam के time पर trick बताता हूँ जब ऐसे question आजाए तो इसको ऐसे solve करना मैं भी बता देता हूँ अगर exam में आया तो कभी भी आप ये वाला profit उठा के मत करना क्यूंकि इसके अंदर गलती के chances करते हूँ आप कर दोगे गलती इसके अंदर अगर ये profit उठा लिया तो definitely पूरा ही बनाया हो तो तो आपको अगर exam में profit पिक करना हो तो sir simple सी बात है हम finance का पिक करके देख करेंगे और जल्दी easily हो सकता है और हमने cost चलो हम भी finance का ही कर लेते हैं क्योंकि अभी तो finance का सीखा है मेरे दिमाग से निकल गया कि cost का सीखा है हमने finance का profit लेके cost का निकालना तो सीखा है हम ये भी अभी ले ले लेते हैं ठीक है तो profit as per profit as per profit as per profit as per finance सर कितने दे रखे हैं मैं आपको दिखा करे लिखूँगा 3000 रुपे 3000 रुपे 3000 रुपे कितने दे रखे हैं 3000 रुपे 3000 चलिए सर 3000 के बाद अगले point पर आ जाते हैं आगे जिसके आगे cross लगाया उसको तो देखना भी नहीं है cross लगा दिया नहीं देखेंगे अब जिसमें tick लगाया वो factory expense हमें ये वाला base ले लिया तो profit किसके बारे में सोचना है cost यहाँ पे खर्चा 95 और यहाँ पे खर्चा 10,000 यानि यहाँ पे खर्चा क्या है जादा है तो जिसकी वज़े से इसके profit पे क्या impact आ रहा होगा कम आ रहा होगा तो हम भी minus कर देंगे किस नाम से ताम आ रहा है ये factory और कम कर देंगे सिर्फ 500 रुपे सर 500 क्यों लिया आप देखो न 95 और 10,000 तो 500 ही तो ज़्यादा दिखाया तो इसलिए कितना ले लिया हमने 500 ले लिया चलिए सर आगे चलते हैं admin overhead टिक लगा लिया था बावन सो admin और यहाँ पे 3870 यानि admin overhead देखा जाये तो बावन सो और 3870 सर कम दिखाया है सर कितना कम दिखाया हमने 1330 यानि इसके अंदर 1330 कम दिखा रखे हैं इसमें अगर हमने 1330 कम दिखा रखे हैं तो खर्चा कम दिखा रखा है तो profit बढ़ जाएगा तो statement में हम भी बढ़ा देंगे admin expense और इसको style में लिखना चाहते हो होगे अंडर recover 1330 रुपे चलिए अरे कहां आ गया आगे चलते हैं सर इसके बाद क्या आ जाते हैं selling 3800 और 4000 सर 3800 और 4000 कौन बच्चा बताएगा क्या treatment होगा यानि हमने इसके अंदर 200 रुपे जादा दिखा रखा है जल्दी बताईए फटाफट comment में 200 रुपे जादा बता रखा है सबी बच्चे फटाफट comment में बताएग 200 रुपे जादा दिखा रखा है क्या होना चाहिए हम profit किसके बारे में सोच रहे हैं cost के बारे में profit सोच रहे हैं ओपर लिख भी देता हूँ cost sheet कोई बच्चा ये ना सोचे working note ये cost sheet बच्चों ने जवाब दे दिया का सबसे पहले answer minus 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 बिल्कुल सही जवाब minus होगा यानि sir कितने रुपे minus होगा मैं भी भूल गया 200 रुपे minus होगा तो चलिए क्या था हमारा selling and distribution 200 रुपे minus का चलिए sir आ जाते हैं अब इसके बाद ये भी हो गया हमारा ये हो गया sir अब interest on capital यहाँ पे खर्चा है यहाँ है ही नहीं खर्चा अब यहाँ पे भाई खर्चा ही नहीं दिखाओगे तो इसके profit तो बढ़ेगा तो हम क्या करेंगे add कर देंगे interest कितने रुपे 1,000 मैंने देखा नहीं आपने बता दिया देख लेते हैं 1,000 रुपे चलिए ऐसे goodwill यहाँ खर्चा है और यहाँ खर्चा नहीं है भाई सोचना cost तेरे बारे में यह है तेरे इसके पास खर्चा नहीं मतलब profit बढ़ रहा होगा तो बड़ी सीरी सी बात है profit बढ़ रहा होगा तो goodwill goodwill return of sir goodwill return of कितने हैंगे पंदरा सो रुपे से बढ़ गया आ जाईए net profit को नहीं लेना भाईया ठीक लगा रखा है लेकिन ऐसा मैं सोचना compare करूँगा वो तो करी रहे हैं sales को नहीं लेना closing stock closing stock को क्या मानते हो as a income closing stock sir 2700 और यहां पे income 2570 तो यानि cost के अंदर income कम है और cost के अंदर कितना कम है 2700 वहां दिखा रखा है यहां पे 2570 मतलब sir 130 30 कम है तो हमारा भहिया 13 profit भी तो कमा रहा होगा कितने से closing stock closing FG 100 अब इसको जब हम पूरा करेंगे तो हमारा आंसर कितना आना चाहिए sir हमारा आंसर 6000 आना चाहिए अगर 6000 आ गया तो ठीक है नहीं आया तो फिर हमने कहीं ने कहीं कुछ ना कुछ मिस्टेक कर दिया है तो 3000, 1330, 1500, 1500 यह अरे 3000, 1330, 1000, 1500 6830 अब आप सोचो कि एक एक इकवल आजाए माइनस 500, माइनस 200 माइनस 130 लो जी लो आगया 6000 तो हमारा यह आगया profit profit as per as per cost profit as per cost चलिए सर बताइए कोई दिक्कत कोई दिक्कत किसी को कोई परिशानी उपर देखे मैंने खाली छोड़ा हुआ है आपको इतना तो पहले first class में लिखता हूँ cost reconciliation statement लिखना है और particular वगएरा वो चीज़ आप exam में ध्यान दोगे ही दोगे जो बच्चा बोल रहा है easy है बहुत easy chapter मैं भी कहता हूँ बस illustration के answer को मत देख लेना मैं आप सभी से बोलने चाहता हूँ आप एक बार देखोगे मैं मना कर रहा हूँ नो तो बच्चे जान बूच के दिखते हैं ऐसा क्यों मना किया था तो फिर जादा दिक्कत होगी third semester का result कब आएगा hopefully next month के 15 तक आने की उम्मीद है आपका sir interest बता दो interest बता देते हैं अब देखिए यहाँ पे interest आपका debit में है यानि खर्चा है finance में आपको सोचना cost के बारे में cost में interest दिखा नी रखा अगर cost में interest नहीं दिखा रखा that means क्या that means sir इसका profit जो है वो ज़्यादा आएगा क्योंकि खर्चा था खर्चा यहाँ नहीं दिखा है तो profit ज़्यादा होगा तो इसलिए मैंने interest यहाँ plus कर दिया देखिए यहाँ interest हमने plus कर दिया है ठीक है एक और सवाल हो जाए सर आंसर तो मैच होगा ना हाँ आंसर तो बिल्कुल मैच ही होगा क्या दिक्कत है आप एक बार ऐसा करिएगा ना खुद की तसल्ली के लिए ना एक बार base मान लीजिएगा इसका profit और इसको compare करके कर लीजिएगा चलिए सर सर हम क्या देख रहे थे एक concept करने जा रहे हैं और concept मैं starting से ले लेता हूँ क्या concept कर रहे थे और क्या समझ रहे थे हमारे पास finance होता है और एक cost होता है ठीक है कुछ बातें जो सीखेंगे जो कि हमारे आगे concept में use होगा मान लो यहाँ पे हमारा जो है न वो fix cost है fix cost है suppose 27 अजार ठीक है अब मैं unit produce चाहे मैं एक लाग करूँ चाहे मैं डेड़ लाग करूँ जो हमारा fix cost है वो कितना रहने वाला है सर 27 अजारी रहेगा लेकिन cost का थोड़ा सा trend अलग होता है cost कहता है क्योंकि हम per unit cost पे विश्वास करते हैं cost वाले बोलते हैं भाईया हम तो per unit cost भी find करके देते हैं तो अगर हमने आप सबसे पहले यह बताओ 27 अजार रुपे कितने unit बनाने का है मैंने बोला भाईया 27 अजार unit जो है वो 2,25,000 unit बनाने का है यह लो अब मैं 5,000 unit बनाऊ चाहे 4,000 unit बनाऊ लगना तो 27 है यह finance वाले बोलते हैं लेकिन cost वाले बोलते हैं कि हम per unit cost निकालते हैं इसलिए अगर हम 10,000 unit बनाएंगे न तो हमारे लिए जो fix cost होगा कुछ और होगा और अगर हम 4,000 unit बनाएंगे तो हमारे लिए जो fix cost होगा कुछ और होगा क्योंकि यह per unit पे करेंगे तो sir अगर यह 10,000 unit बनाते हैं suppose करो यह मान लो मैं बोलता हूँ कि 1,500,000 unit बना रहे हैं तो 1,500,000 unit अगर यह बनाते हैं तो कितना होगा fix cost तो sir fix cost होगा हमारा 27,000 यह तो 27,000 किस पे है sir यह 27,000 है पूरे finance पे मतलब के पूरे कितने unit पे हम इस fix cost में maximum maximum जो है न वो 2,25 बना सकते हैं तो यह 2,25,000 unit बनाओगे तो खर्चा कितना हैगा 27,000 इस से उपर बना ही नहीं सकते यानि यह capacity है sir कितना capacity है sir यह 100% capacity एक तरीके से लेकिन cost sheet में हम ऐसे नहीं चलते capacity base पे अगर cost sheet में हमने एक ही unit बनाया suppose करो cost sheet में मैंने unit 1 बनाया तो ऐसे तो बोलोगे sir unit 1 का खर्चा आपका 27,000 और आपका variable cost मान लेते हैं 20 रुपए तो 27,000 20 रुपए का समान बेच दो तो कोई खरीदेगा ही नहीं नहीं खरीदेगा क्योंकि costing में तो एक unit का cost निकालके फिर कितने का बेचना यह सारा अंदाजा लगाए जाता है तो मैं बड़ी simple सी बात करूँ सर कुछ नहीं दिख रहा सर दुबारा मैं repeat करता जाओगा जब तक सभी बच्चों के मैं concern नहीं ले लेता का answer 2-3 नहीं निकलवा लेता जब तक मैं concept नहीं बदलूँगा मैं चिंता मत करिये जो late join हो पाए तो मैं क्या कह रहा था कि हमारा cost है और एक finance है finance के अंदर आपका total खर्चा जाता है fix cost का हम बात कर रहे हैं fix cost का लेकिन cost के अंदर total खर्चा fix cost का नहीं जाता है per unit के हिसाब से निकलता है यहाँ पे जो निकलता है निकलता है per unit के हिसाब से तो बड़ी बेसिक सी बात है मैं कहूँ यहाँ पे अगर मैंने बनाया एक लाक यूनिट तो बोलूँगा सर खर्चा आएगा सर 27,000 फिक्स कोस्ट का मैंने बोला अगर मैं डेड़ लाक बनाऊँगा तो बोलोगा सर 27,000 आएगा मैंने कहा 2,25 बनाऊ तब भी सर 27,000 आएगा यानि यहाँ पे यूनिट चेंज होने से हमारा फिक्स कोस्ट नहीं बदल जाता लेखिन पर यूनिट कोस्ट क्योंकि कोस्ट किसके उपर कंसीडर करता है पर यूनिट कोस्ट पे तो यहाँ बदल जाएगा अगर मैं यहाँ कहूं कि भीया मैं 10,000 यूनिट बना रहा हूं तो मैं फिक्स कोस्ट कैसे निकालूँगा 27,000 जो है न यह खर्चा यह तो 2,25,000 यूनिट पे है टोटल देखा जाए 27,000 जो एक्सपेंस है वो कितने यूनिट पे है 2,25,000 अब मैं पूछ लूँ कर दस अजार यूनिट का बताओ तो मैं multiply क्या कर दूँगा 10,000 तो मेरे पास एक result आ जाएगा that is हमारा कितना fix cost लगेगा cost sheet के अंदर तो जवाब आगे सर 1200 रुपे तो जितना fix cost का component लगता है ना cost के अंदर उसको बोलते है absorption करना absorption और finance के अंदर जो होता है वो लगता है actual actual मतलब जितना हुआ वह या पूरा दिखाना है लेकिन cost sheet में absorption के basis पे absorption का मतलब क्या होता है सोखना के इतना part ही fix cost का ले पाया है वो ठीक है एक और example मैं आप से पूछूँ आपको जवाब देना है जितने बच्चे लाइफ देख रहे हैं जिन बच्चों को समझ भी नहीं है सभी कोसिस करेंगे मैंने बोला कि मैं एक लाक यूनिट cost के according बनाऊँगा एक लाक यूनिट बनाऊँगा तो मुझे बताईए fix cost कितना होगा मुझे बताईए fix cost कितना होगा cost के according बताना है कितना होगा जल्दी बताईए फटाफट काजल, सिंग, हिमान्शू, काजल असरफ जितने बच्चें बता के बताईए कितना होगा बारा देखते हैं, कौन बच्चा देता है, सबसे पहले जवाब गौतम ने दे दिया जवाब Sun शॉरी गुन गुन ने दे दिया जवाब दिवेज ने भी बारा हजार कर किरन ने भी बारा हजार और भी बच्चों ने 12,000 रुपए जवाब दिये हैं तो सर ये 12,000 रुपए सभी का जवाब 12,000, 12,000 आ रहा है यहां तक समझ मैं है चलो और भी सवाल पूछ लेते चलो आपने बता दिया एक लाख पे खर्चा आएगा सर 12,000 आपने जो बताए लिख लिया फाइनेंस में भी बता दो फिक्स कॉस्ट क्या होगा और कॉस्ट में भी बता दो फिक्स कॉस्ट क्या होगा जल्दी जल्दी बता दो मैं डेड़ लाख यूनिट बनाना चाहता हूँ तो कॉस्ट के अकॉर्डिंग फिक्स कॉस्ट क्या होगा और finance के according fix cost क्या होगा बता दो एक जवाब आगे है मेरे पास offline वाले बच्चों का वन्सिका ने बोला सर कॉस्ट होगा अठारह हजार वन्सिका ने बोला finance में 27,000 वन्सिका का सबसे तेज अंसर आया है यहाँ पर यानि सर अठारह हजार अठारह हजार अठारह कॉस्ट में अठारह ठीक है यानि सर यहाँ पर आएगा अठारह हजार आप कहना चाह रहे हैं और यहाँ पर आएगा 27,000 एक और सवाल बताईए अगर मैं यहाँ पर बनाओं manufacturing 2,25,000 अगर manufacturing करूं मैं 2,25,000 तो मुझे बता दिए यहाँ का fix cost कितना होगा और यहाँ का भी बताईए fix cost कितना होगा क्या दोनों जगह सेम रहेगा दोनों जगह सेम रहेगा कुरुर ने finance का बता दिया एक बार फिर से मैंने कहा कि यहाँ पर अगर मैं unit manufacture करता हूँ 2,25,000 और यहाँ भी मैं unit manufacture कर रहा हूँ 2,25 तो बताईए finance में कितना fix cost होगा और cost में कितना fix cost जाएगा सेम बच्चे बोल रहे हैं सेम सेम का मतलब 27,27,27 बिल्कुल ठीक यानि 27,000 यानि आपको एक बात तो समझ में आ गई कि finance के अंदर जो fix cost होता है वो total basis पे होता है और costing के अंदर जो fix cost होता है वो per unit के basis पे होता है यह बात समझ में आए कि आपको clear है फिर सवाल पर बढ़ जाए सभी बच्चों ने सत्ता ही दे दिया या एक और question पूछ लेते है चलिए एक और सवाल पूछते है जब तक concept पका नहों जाए तो मजा नहीं आएगा मान लो ये मैं आपके सामने एक पीएंडल दे रहा हूँ मान लो आपके सामने एक पीएंडल है ये बनाया पीएंडल अब मैं आपको जानकरी ऐसे नहीं दूआ थोड़ा सा मैं सोच देखता हूँ आप कितना दिमाग लगाते हूँ मैंने कहा मैंने कहा selling expense selling expense ये है हमारा 9000 selling expense है 9000 नीचे लिखा मैंने selling expense constant constant up to 3000 सर कॉंस्टेंट का मतलब क्या होता है कॉंस्टेंट का मतलब होता है fix कॉंस्टेंट का मतलब है fix मैंने बोला 3000 रुपे तो हमारा selling expense क्या है fix balance balance variable यानि सर जो ये 9000 रुपे आपको दिख रहा है इसमें दोनों है इसमें fix भी है और इसके अंदर variable cost भी है दोनों है ठीक है अब मैंने साफ साफ लिखा है कितना fix है और कितना variable है जो हम ये जो fix दिया जा रहा है आपको जो ये fix दिया गया है अगर 100% capacity पे रखें तब के बारे में बताये जा रहा है और अगेन मैं बताऊंगा 2,25,000 2,25,000 के unit से दिया जा रहा है लेकिन हमें cost sheet जो तयार करनी है जो हमें cost sheet तयार करनी है वो करनी है हमें सिर्फ मातर 1,5,00,000 unit का हमें 1,5,00,000 unit का करना है तो मुझे बताईए cost sheet में fix cost कितना दिखाऊं cost sheet में fix cost कितना दिखाऊं क्या सवाल समझ में आया आपको सवाल समझ में आया मैंने कहा कि मेरा ये 3000 रुपे खर्चा constant है, total खर्चा 9000 था और 100% capacity जो है वो 2,25,000 है costing में मैं fixed cost दिखाना चाह रहा हूँ और मेरा जो manufacturing unit है 1,50,000 है एक बच्चे ने जवाब दिया एक हजार 999 रुपे 99 पैसे 2,000 2,000 अभी लेंगे doubt डिविज अभी लेंगे doubt 2,000 2,000, 2,000 हाँ बिल्कुल 1999.99 को round figure कर देंगे 2,000, तो सभी का जवाब आगे है 2,000, यानि अब मुझे समझ आ चुका है कि आपको ये concept समझ में आ गया मैं ये costing में और वहाँ पे कुछ थोड़ा अलग-अलग मामला होता है fix cost को लेके चलिए सर एक सवाल इसी पे हो जाए और ये बहुत important है become owners में भी है program में भी है कई बार question पूछा भी जा चुका है और हर जगाँ पे लगबग इसी type के सवाल है इसको करने के बाद मैं बोल सकता हूँ कि हमने सारे concept लगबग लगबग cover कर लिया अब आपको practice करना रह जाता है इस सवाल को करने के बाद चलिए सर क्या कहता है पहले सवाल पढ़ लेते है सवाल पढ़ लेते है कहता है from the information और जितने भी questions मैं करवा रहा हूँ जितने भी सवाल मैं लेता हूँ आपकी किताब के ही है आपका महेश्वरी मित्तल book है उसी के सारे सवाल मैं करवा रहा हूँ जिसमें आपको कोई दिक्कत नहीं हो तो जिन बच्चों के पास नहीं हो बुक बाई करके उसमें से देख सकते हैं चलिए सर prepare a statement showing cost loss another statement showing यहाँ पे कुछ information है कहता है trading and profit and loss account बता रहे हैं माग को material वगएरा etc दे दिया कहता है कि the normal output of 2,25,000 यानि सर normal output का मतलब क्या समझे normal output का मतलब समझे कि हमारा जो capacity है ना बनाने का वो capacity बनाने का है मातर 2,25,000 ठीक है सर कहता है factory expense जो है हमारा fixed nature 27,000 यानि जो factory का खर्चा है वो 27,000 का है यानि सर यहाँ पे तो factory का खर्चा 45,000 दे रखा है इसका मतलब 45 में से 27,000 तो fix है ओके सर office expense और all practice purpose constant office expense तो सारा ही fix है office expense तो सर सारा का सारा fix है यानि यह सारा fix ही fix है यह तो fix ही fix है selling and distribution expense constant 3,000 यानि यह वाला part fix है and balance जो है vary है वो variable है balance अच्छा सर क्या बनाना है statement reconciliation तो भईया statement reconciliation हम तब तक नहीं बना पाएंगे जब तक हमें cost sheet ना मिले तो हमें pndl तो दे दिया तो अब सबसे पहले हमें क्या तयार करना होगा cost sheet तो आईए cost sheet तयार करते हैं पहले cost sheet cost sheet तयार करते हैं तो आईए साथ में करते हैं तयार cost sheet दो कॉलम तो नहीं होता cost sheet में amount यह आगया हमारा cost sheet सबसे पहले आएगा heading heading लिख ले prime cost क्योंकि WIP है नहीं सवाल में तो factory cost इसके बाद cost of production इसके बाद cost of goods sold और सबसे लास्ट में sales चलिए सर बनाते हैं material कहीं भी material की कोई चर्चा नहीं है तो सर material यही आएगा material यही आएगा wages यही आएगा और wages कितने का है wages है हमारा 75,000 75,000 चलिए सर और क्या है indirect factory cost सर indirect factory cost तो यहाँ होगा factory cost में है न लेकिन सर यहाँ थोड़ा दिमाग लगाना होगा सर factory cost तो 45,000 है जो factory cost है वो है सर 45,000 और कहता है fix cost 27 है मतलब सर इसका मतलब यहाँ पे दो बाते हैं इसी के अंदर fix cost भी है और इसी के अंदर variable cost भी है fix cost कितना है सर 27,000 तो variable कितना होगा 18,000 सर variable तो आपका जो यहाँ पे होगा वो भी किस basis पे होगा unit के basis पे ही होगा क्योंकि variable तो हर जगह ही किस basis पे होता है और यहाँ भी मैं बोलू तो unit के basis पे ही होगा तो variable cost अकर मैं बोलू तो कितने होगे सर 18,000 variable cost बोलू तो कितना होगा 18 लेकिन जो ये 27,000 होगा fix cost यहाँ पे जो डला हुआ है 27,000 क्योंकि ये खर्चा बता रहा है इसके बारे में इसके अंदर जुड़ा हुआ है तो जो 27,000 यहाँ पे incorporate है ये total production के base पे होगा ठीक है और हमें जो बनाना है वो कितना बनाना है सर क्योंकि हमने 150,000 यूनिटी sold किया है ना ही कोई opening है और ना ही कोई closing है इसका मतलब सर 150,000 यूनिट बनाए और 150,000 यूनिट हमने क्या करे बेच दिए तो production भी 150,000 होगा तो अब मुझे निकालना है ये 27,000 का कितना हिस्सा इसमें ले जाए जाए तो 27,000 का मुझे 150,000 यूनिट के इसाब से ले जाना जाएगा तो आप मुझे जवाब दे दिजिए तो थोड़ा तसल्ली मिल जाएगा कि आपको समझ में आ गया यहां बताइए fix cost क्या लिया जाए आप मुझे जवाब देजिए मैं तो लिख लूँगा आप बताईए कितना लिखना है fix cost कितना लिखना है क्या आ रहा है बताईए जितने बच्चे हैं बटना दे फटा फट एक ने जवाब दे दिया सर क्या जवाब दिया सर अठारा डिविज ने कहा सर बारा असरफ ने अठारा और भी बच्चे जवाब दे फटा फट ऐसे नी बनेगी बात जवाब देना होगा तभी आगे क्लास बढ़ेगी आप बताईए कितना होगा आफ लाइन वाले बच्चे भी बोल रहे हैं अठारा वन्सिका भी अठारा सूरज भी अठारा यानि सभी बच्चे बोल रहे हैं सर अठारा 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 पिंकी कहा रही है सताई 27 तो टोटल फिक्स है हमें उसके बेसिस पे लेना है सर सही जवाब क्या है सही जवाब है सर, fix cost को हमें convert करना होगा यानि 27,000 तो 100% capacity पे है that is आपका 2,25,000 और हमने बनाए कितने 1,5,5,000 that is इसका खर्चा आएगा वो 18,000 क्या आप सभी agree है इस से 18,000 से इसका मतलब सर ये क्या आएगा 36,000 यहाँ पे costing कर लेंगे और यहाँ पे भी costing कर लेंगे चलिए सर, ये भी done और ये भी done, अब आजाते हैं office कहता है office expense तो सभी fix है यानि सर office expense जो है वो तो 13,500 पूरा fix है भहिया इसके अंदर office expense डला है तो ये तो 2,25,000 पे दे रहा होगा है कि नहीं और हमारा cost sheet तो विचारा बन रहा है डेड़ लाग के इसाब से तो हमें इसके अंदर बताईए office expense कितना दिखाना चाहिए office expense कितना दिखाना चाहिए 13,500 दिखाना चाहिए या 13,500 को convert कर लेना चाहिए convert कर लेना चाहिए 1.5 lakh कितने आ गया 9,000 रुपए आ गया और भी बच्चों ने अगर जवाब दे दिया हो पहले से 9,000 तो बहुत बढ़िया है सबीन 18,18 तो दे दिया यहां तक किसी बच्चे को doubt है तो बता देजिए हिमानशी ने जवाब दे दिया यहां तक किसी को doubt है तो बता देजिए यहां तक किसी को doubt है तो क्योंकि यह बहुत major challenge होता है कई वार ऐसा लगता है कि मैं इस सवाल इसलिए मैंने पहले थोड़ा concept कराया बच्चे यह समझने को तयार नहीं होते है सर कैसे आये 9,000 अगर आप निकाल पा रहे हैं इसका मतलब आपको समझ में आ रहा है चलिए सभी बच्चों ने लगबग लगबग सभी ने बोल दिया 9,000, 9,000 ठीक है चलिए यहां तक तो कामियाब हो गए अब यहां पे आ जाएगा selling and distribution expense सर सेलिंग and distribution कहां आता है cost of goods sold तो fall to में बन गया सर यह तो fall to में बन गया fall to में इसको तो delete मार दो ठीक है यह रहने दे format अच्छा लग रहा है चलो अब selling and distribution opening stock और closing stock 0 यही आ जाएगा अब यहां पे क्या आएगा selling selling distribution selling distribution में क्या कहता है selling distribution में कहता है 3000 fix है सर 9,000 का खर्चा है सर खर्चा कितना है सर 9,000 का खर्चा है जिसमें से 3,000 तो fix है तो बाकी के 6,000 क्या होंगे बाकी के 6,000 क्या होंगे बताइए variable और variable तो finance हो चाए cost हो हर जगा तो सही calculation होगा तो यहां पे भी variable cost डाल दूँ तो कितने बन रहे हैं सर 6,000 fix वाला आपको निकालना है मुझे plus करना है fix वाला तो fix वाला कितना बन रहे हैं बताइए देखते हैं live class में जितने बच्चें कितने जवाब देते हैं fix वाला कितना बन रहे हैं बता दीजिए फटा-फट fix वाला दो हजार दो हजार दो हजार बिलकुल सही जवाब ये बन रहे हमारा दो हजार तो ये बन गया हमारा कितना सर 8,000 चलिए अब फटा-फट टोटल कर लेते हैं और sales value दे रखा है सवाल में भई आमने बेचा कितने का है समान 3,000,000 का तो यहां से फटा-फट से profit वगरे निकल जाएगा इसके निकलने के बाद 15,000, 75,000 90,000 अच्छा टेड़ लाग है यह टेड़ लाग प्लस 75,000 दो पच्चिस और यह प्लस 36 261 प्लस 9,000 270 एकदम आराम से हो रहा है यह तो 270 प्लस में 8,000 278 माइनस में 3,000,000 22,000 22,000 क्या है profit है सर 22,000 profit है ऐसे सवाल में मैंने आपको सला दी थी क्या आप जब भी होंगे तो आप profit किसका consider कर ले finance कर ले क्योंकि इसमें गड़ बड़ी होने के chances हापके कम रहेंगे तो finance वाले profit को ले लेते हैं उससे पहले मैं mark कर लेता हूँ यहाँ पे क्या mark कर लेंगे किसका हमें क्या करना है नहीं करना है टेली करना है वो देखेते हैं देखो यह भी 15 पर यह ह्या बी 50 पर यहाँ पे सेलिंग एकशेंज बमी desse यहाँ पे कुछ और है यहाँ पे कुछ और कम आएगा Selling expense भी यहाँ पे कुछ और है यहाँ पे कुछ और काम आएगा बाकी तो सब कुछ हमारा हुई रखा है तो हम क्या करें सर हम कर लेते हैं cost sheet तयार इसी पीच पे कर लेते हैं cost sheet कहा रहा है sorry reconciliation तयार reconciliation तयार कर लेते हैं चलिए plus minus यहीं पे कर रहा हूँ थोड़ा कुछ बच्चों को दिखेगा नहीं तो मैं इधर कर देता हूँ जिससे कि बच्चों को आसानी से दिख जाए चिक है चलिए सर यहाँ plus यहाँ minus हम लेगे profit as per finance और सर finance का profit कहता है पिछ सत्तर सो यानि इसका आंसर हमें पता है क्या हैगा 22,000 क्योंकि दोनों निकाल चुके हूँ अब सबसे पहले हम क्या करेंगे सर material लेंगे नहीं factory expense तो सर सिंपल सी बात है finance का profit लिया तो सोचना cost के बारे में अब देखो factory expense यहाँ दिखा रखा था 45 और यहाँ पे factory expense है 36 यानि cost में खर्चा कम है cost में खर्चा कम होने की वज़े से हमारा profit cost का ज़्यादा आ रहा होगा तो हमें cost के बारे में ही सूचना है तो हम भी plus कर देंगे कितने रुपे ज़्यादा आएगा 9,000 तो जी 9,000 plus इसके बाद अगला आ जाते है office expense सर office expense यहाँ तेरा 500 है सर office expense यहाँ पर कितना है 9,000 रुपे यानि again cost के अंदर कम खर्चा दिखाए जिससे profit क्या होगा बढ़ जाएगा कितने से 4500 से आगे आ जाते है last selling and distribution 9,000 और 8,000 तो बताईए selling distribution क्या होगा ये भी 1000 plus तो सब कुस तो plus ही आ गया आगे 22,000 तो लीजिए सर 22,000 जो चाहते थे वो आ गया यहाँ जाएगा balance ये profit as per profit as per profit as per cost किसी बच्चे को इतना सा भी doubt है थोड़ा सा भी doubt है तो comment में बता दिजिए थोड़ा भी doubt है किसी बच्चे को इस सवाल में तो बता दिजिए honors के अंदर खूब सारे सवाल ऐसे मिल जाएंगे देखने के हमारा एक बहुत simple और आसान चप्टर जैसे मैंने बोला material material नाम इस chapter का material है और मैं इस chapter को material को ही पता है किस नाम से जानते हैं ठीक है material कोई किस नाम से जानते हैं इस टॉक नाम से सर हम इस chapter के अंदर क्या-क्या cover करने वाले हैं और क्या-क्या पढ़ने वाले हैं सारी चीजे हमें अच्छे से clear होना चाहिए start करने से पहले और इसमें से question कितने number के exam में पूछे जाएंगे और किस type के पूछे जाएंगे सभी बातों पर हम discuss कर लेंगे पहले start करने से पहले दो मिनट लगेंगे बस patience रखिए सर इसमें से सबसे पहले हमें सिखाया जाता है एक theory का portion होता है हमारा सर theory के अंदर क्या आज ही बिलकुल बच्चे ना बार-बार बोलते हैं सर theory कब कराओगे तो मैं हर बच्चों को बोलता हूँ कि जब chapter start होता है मैं तभी theory cover कर लेता हूँ बाकि अलग से भी मैं करा देता हूँ theory इसके बाद इसके अंदर हमें सिखाया जाता है economic order quantity economic order quantity सीखेंगे जिसे हम E O Q भी बोलेंगे और इसी को हम R O Q भी बोलेंगे reorder quantity भी बोला जाता है तो हम discuss करेंगे अभी तो बस सिर्फ chapter का नाम लिख दे है न तो जितने बच्चे नए जोईंग है जितने बच्चे नए जोईंग है वो बिल्कुल tension ना ले उनका slavus और exam में कई बार मैंने देखा है भाई इस chapter में से तो 30 number का भी सवाल आया हुआ है तो बहुत important chapter है आसान है तो इसका मतलब हलके में नहीं लेना level of inventory और stock को हम inventory भी बोलते हैं इसलिए इसमें inventory chapter का बहुत discussion हुआ पड़ा है और last है हमारा store laser last है जी हमारा store laser ठीक है हम इन chapter के अंदर ये सारी बाते पढ़ने वाले हैं material के अंदर और इसके अंदर से theory भी बहुत important role play करेगा theory तो मान के चलो इस chapter में से आना ही आना है मैं थोड़ा सा अगर point बताऊ सर theory में क्या आएगा इस chapter में तो theory में आएगा bin card क्या होता है theory में आएगा आपका store laser क्या होता है और bin card में क्या difference है तर theory में आएगा ABC analysis क्या होता है तो इसमें से कुछ एक theory है जो कि examiner का fix है कि बच्चों से हमें पूछना है पूछना है तो theory section हम करने वाले हैं कब इसे सबसे last में करेंगे जब हमें chapter का थोड़ा knowledge हो जाएगा तो मैं connect कर पाऊंगा इस chapter को ठीक है तो last में करेंगे हम theory section को पहले आज हमारा agenda ये रहेगा ये एक से दो दिन आज मैं कुछ questions कराऊंगा और कुछ homework आपके होंगे आज ये खतम हो जाएगा अगली class में ये खतम और उससे अगली class में ये खतम तो बहुत छोटा सा chapter है और last class में theory करेंगे हम इसके बाद चलिए सर हमारा पहला point है सर EOQ Economic Order Quantity Economic Order सर इसका मतलब क्या है Economic Order Quantity इसका एक और नाम जैसे कि मैंने बताया Re Order Re Order Quantity ठीक है न हमारे सवाल में और मेरा ये मानना है कि भाई chapter ना subject ना बड़े आसान होता है लेकिन इसके जो technical word बना बना के ना उसको मुश्किल कर दिया जाता है मैं simple सी बात कहता हूं Economic Order Quantity और Re Order Quantity इसका मतलब ये होता है बड़ा simple सी बात है कि हम इतने समान को खरीदे जिसमें हमारा समान wastage ना हो क्योंकि अगर हमारी दुकान है और जादा समान अगर हम खरीद लेंगे तो उससे क्या होगा सर जादा समान खरीदने से wastage बढ़ जाएगा सर किस टाइप का wastage की बात कर रहे हो बढ़ जाएगा जैसे अगर समान जादा ले लोगे तो शायद preferred मतलब मान लेतने के अगर पर्चून की दुकान है तो वहाँ चूहे वगेरा समान को खा सकते हैं यानि wastage हो जाएगा और कम समान खरीदना भी नुकसान है सर कस्तमर वापस चला जाएगा ज्यादा समान खरीदने में एक फाइदा है कि आपको आने जाने का खर्चा बच ज जाएगा जब हम समान खरीदते हैं न तो क्या दिमाग में चलता है जब हम समान को खरीदते हैं न तो हमारे दिमाग में बहुत सारी चीजे होती है जिसको हमें ध्यान रखना है और यहां पर यही चीजे इंपॉर्टेंट है जो कि आपको समझना है एक तो हमें पर करद लाने ले जाने का कि लाने ले जाने का लगाद आजेंगे हम लाने का खरचछा कि इसी को थोड़ा मूडनाइस word में बोल दिया गया ordering सर जैसे कि एक यह आप Amazon से समाने करीते हो ba स्करिश ओकर कामवाना डुलीवरि चार्ज लगता है तो समाने को लाने का खर्चा आपको ही वीर करना पड़ता है आपने भी देखा होगा कभी order करोगे ना तो आप सोचोगे एक बार मंगाएंगे तब इतना खर्चा होगा दो बार मंगाएंगे तब भी तो आप ज्यादा quantity मंगाने की कोशिस करोगे मान लेते हैं आपको जमेटों से कुछ order करना ह और जमेटों से आपको कोई भी खाने पीने का समान मंगवाना है तो आपको चार प्लेट मंगवाने है तो चार बार जब order करोगे तो चार बार delivery चार्ज लगेगा और एक बार अगर उसी दुकान से same restaurant से order करते हो तो delivery चार्ज वही रहेगा बागी के delivery तीन के बच जाएंग भाई आप समान को लाओगे तो उसको store करने का भी खर्चा होगा कि बहुत सारा समान लिया होगे तो ऐसे खुले में अगर आपने छोड़ दिया तो बरवादी हो जाएगा उसको अच्छे से pack करके एक अच्छे जगह पर रखोगे तो यानि इसको बोला जाता है carrying cost carrying cost, modern नाम सीख लो आप इनके, modern नाम यानि समान delivery वाला जो खर्चा होता उसे कौन सा cost बोलेंगे, ordering cost और समान को जो रखोगे लाके उसको कौन सा खर्चा बोलेंगे, carrying cost और per unit cost का मतलब होता है एक quantity कितने का पड़ेगा, तो sir, EOQ क्या है, simple सी बात बता दो na EOQ, तो बोला जो accounts के जिन्होंने invent किया इस EOQ को और जो समझा, उन्होंने कहा कि EOQ तब हो जाता है, जब हमारा order का cost और carrying cost दोनों समान होता है, तो हम मान लेते हैं कि हमारा EOQ best होता है, एक यह assumption रहता है, ऐसा नहीं कि हर बार best होता है, अब ध्यान दो, आपको क्या क्या चीजों से बत इसी बात है, आप जब bulk में समान खरीद होगे, तो per unit cost कम हो जाएगा, तो आपके mind में एक लालत चाहेगा, कि हम क्या करें, ज्यादा समान खरीद लेते हैं, लेकिन per unit cost कम होगा, यहां दो फाइदे होंगे, देखो, एक तो per unit cost भी कम हो जाएगा, और एक आपका ordering cost भी कम हो एक यह खर्चा भी reduce होता है, और एक यह खर्चा, लेकिन यह खर्चा बहुत speedily बढ़ जाता है, यह खर्चा क्या होता है हमारा, क्यूंकि समान ज्यादा लाओगे तो रखने का खर्चा होगा ही होगा, तो economic order quantity वो quantity होता है, जहां पे ordering cost और carrying cost क्या होता है, equal होता है, सीधी भासा में, economic order quantity वो quantity है, जहां पे हमारी बरवादी नहीं होती समान की, समान का wastage नहीं होता, मतलब ठीक है, ना तो customer वापस जाएगा, नहीं तो बरवादी होगे, इसलिए इसका नाम होगा है, reorder, इतनी quantity रखो दुकान में कि दुबारा order कर दो, क्या quantity, इसका नाम इसलिए पढ़ गया, R-O-L, R-O-Q, reorder quantity, और इसी का एक modernized name हो गया, एक मतलब के हो गया ना, ऐसा, E-O-Q, तो बहुत सारे बच्चे पूछते हैं, यार, सर, E-O-Q क्या है, economic order quantity का भी है, कुछ भी नहीं है, वो समान, दुकान में खतम हो जाए, जाके लिया हैंगे, that is, economic order quantity रहेगा, सर, इसके लिए कोई formula भी है, बिल्कुल, इसको जैसे जैसे हमें पढ़ना है, एक formula के way में पढ़ना है, तो आपको यहाँ पे clear होना चाहिए, क्या क्या सर, लाने ले जाने के खर्चे को क्या बोला जाएगा, लाने ले जाने के खर्चे को, यानि delivery के खर्चे को क्या बोलें और्डरिंग कॉस्ट बोलेंगे समान को लाकर जब रखेंगे वहां पर खर्च होता है तो क्या बोलेंगे केरिंग कॉस्ट बोलेंगे यह चीज़ आपको ध्यान रखना है क्योंकि यह बहुत यूज होने वाले हैं हमारे आज की क्लास में चलिए सर आ जाईए यानि सर यहां पे एकनॉमिक ओर्डर क्वांटिटी क्या कहता है यानि इओ इसको मैं शॉट फॉर्म में बोल रहा हूँ यह जैसे मैं बोल रहा था बारबार और यह क्यों बोलता है कि यह क्यों क्यों इस इकल टू टू ए ओ का अंडर रूट डिवाइड बाई सी बोलता है अगर आप इस समझाओ तो डेट इस आपका केरिंग कॉस्ट या पहले ओर्डरिंग ले देते हैं और इंग कॉस्ट कि और इंग कॉस्ट कि इस इकल टू केरिंग कॉस्ट देखो इसको बड़े आसान से समझ लेंगे हम कोई दिक्कत नहीं होगी आप इसके कुछ एवरिब्रेशन जो लिखे हैं वो देख लेते हैं तू को तो टू ही बोलेंगे सर यह होता है हमारा एनुवल डिमांड एनुवल डिमांड सिंपल सी बात करें तो पूरे साल में कितने किलो खरीदोगे तो पूरे साल में कितना खरीदना है कितना खरीदना है सिंपल सी बात है आपको अंदाजा लगाना होगा 1000 किलो खरीदोगे 10,000 किलो खरीदोगे सीडी सी बात उसे बोलेंगे annual demand O मतलब ordering cost ordering cost तो आपका लाने का खर्चा आपका लाने का खर्चा लाने का खर्चा है सरी है सिंपल वर्ड में बोले तो सी का मतलब caring cost caring cost ये समान रखने का खर्चा समान रखने का खर्चा समान रखने का खर्चा तो सर ये बाते हैं यहां पर चलिए सर ये कुछ बाते आपको abbreviation जो यहां use किया गया formula कैसे बना है हम एक एक चीज़ को discussion करने वाले है ऐसा नहीं है कि हम बीच में ही छोड़ देंगे पहले पूरी चीज़े समझेंगे फिर question करना तो just एक formalities रह जाएगा आपको पहले से ही आता होगा ठीक है अब सर हम पहले annual demand की बात कर लेते हैं आप से कुछ सवाल पूछूँगा आप बताईएगा मान लेते हैं simple सी बात है हमें पूरे साल में यानि ए जो है वो ए मेरा 5000 है 5000 किलो है इसका मतलब पूरे साल में खपत जो है पूरे साल में usage जो है वो 5000 किलो का है सर पूरे साल में अगर usage 5000 किलो का है और आप एक बार में यानि one time में कि वण टाइम में आप हजार किलो लेके आओगे एक बार में आप हजार किलो लेके आते हो तो मुझे सबसे पहले कुशिन का जवाब देजिए कि हाव मेंनी टाइम हाव मेंनी टाइम आप order करोगे कुण जवाब देखा देखो ये तो बहुत simple सा question है और मैं उमीद करूँगा कितनी बार order करेंगे सभी comment में जवाब दीजिए और per order cost per order cost जो है वो 100 रुपय का है तो मेरे दो सवाल है how many time orders आप कितनी बार उस समान के लिए order करने वाले हो एक बार में आप करोगे 1000 किलो ले के आते हो और per order और total cost कितना है ordering cost क्या है मैं ये पूछना चाहता हूँ ordering cost ordering cost आप से सवाल ये पूछा गया बताइए सभी बच्चों ने बताया 5 बार 5 बार 5 बार 5 बार ठीक है और ordering cost भी बता दिया आपने सर 500 रुपय होंगे आपने पता है कैसे बोला आपने पहले लिखा निकाला number of order number of order number of order number of order आपने निकाला number of order 5 और निकाला कैसे भाई number of order 5 ये भी समस्या है समझते हैं आपके मन की बात को तो number of order निकाला आपने कि annual demand कितना था उसको divide करा आपने one time जो खरीदेंगे that is E.O.Q एक बार में जो खरीद के लाए उसे E.O.Q ही बोलते हैं एक बार में जो खरीद के लाएंगे समान को उसे क्या बोलेंगे सर E.O.Q बोलेंगे इसका मतलब divide किया आपने E.O.Q से इससे आगया number of order और सर आपने total खर्चा कैसे निकाला इन में से जो answer निकलके आगया इसको multiply कर दिया आपने ordering cost से ordering cost से के एक बार का क्या खर्चा है क्या बताईए आपके दिमाग में ऐसे ही चला था formula तब आपने निकाला तो हम आगे बढ़ें एक सवाल और पूछ लें ऐसा ही एक सवाल और पूछ लिया जाए चलिए यहां तक समझ में आया कि आपने जो order का खर्चा निकाला सबसे पहले मैं थोड़ा से यहां पर number of order लिखा है मैं थोड़ा चेंज कर दूँ confusion ना हो जाए किसी बच्चे को मैं थोड़ा चेंज कर देता हूँ चेंज क्या करना है number of order था और आपका पर order cost तो आपका जो total cost आया ना यानि मैं बोलू ordering cost जो आया ना ordering cost जो आया ना आपका पता है कैसे आया आपका ordering cost ordering cost आया सर आपका a divided by e o q into में o o stand for ordering cost o stand for ordering cost लाने का खर्चा चलिए एक सवाल और देते हैं आप मुझे बताईएगा दो बाते पूछूँ आप से ठीक है आप से मैं पूछना चाहता हूँ मेरा जो a है और मुझे पूरे साल का जानना है मन्थली मन्थली uses है मेरा हजार किलो और मैं one time में one time नहीं अब technical word लिखूँगा मैं economic order quantity है मेरा वो है माल लेते हैं दो हजार मन्थली uses हजार किलो है और economic order quantity दो हजार है और ordering cost OC लिखे देते हैं ordering cost 20 रुपए है या 200 रुपए है बताईए आपका 200 पर order पर order आप मुझे जवाब देजिए total total ordering cost मुझे जवाब देदें फटाफट से total ordering cost कौन बताएगा total ordering cost बच्चे के सुरू से दोबारा एक बार कर रहे हैं बहुत सारे example कर रहे हैं विश्णू सुनल ने बताया बारा सो रुपए आदी ने बताया च्छे प्रियंका ने बारा सो आदी ने भी बता दिया बारा सो सभी बच्चों का लगबग लगबग बारा सो सूरज का भी बारा सो तन्वी का भी बारा सो खुश्बू का भी बारा सो और निदी का भी बारा सो सभी बच्चों ने 1200 जवाब दिया एक बार चेक कर लेते हैं किसका सही है मेरे हिसाब से सबका common जवाब है तो सही होगा तो ordering cost is equal to ordering cost is equal to total ordering cost बोल देता हूँ इसको total ordering cost total ordering cost is equal to annual demand divided by EOQ into में ओ यही फॉर्मूला था अब यह monthly है सर तो annual demand बनाना पड़ेगा annual के क्या निकलेगा सर 1000 गुना में 12 that is आपका 12,000 1000 गुना में 12 that is 12,000 तो चलिए formula में put करते हैं उपर आगया 12,000 और यह formula क्या logical बात है आपने पहले मुझे बिना formula की सारी बाते बताई थी EOQ हर बार कितना order लाएंगे 2000 और एक बार का कितना खर्चा है 200 तो गुना में 200 तो जवाब आगया सर 1200 सभी बच्चों को समझ में आगया 1200 और भी बहुत बच्चों ने जवाब दिया डिवेज ने भी 1200 आरती ने भी सुधा ने भी और लोकेंदर ने भी गुनगुन ने भी सभी ने बारक क्या यहां तक आपको समझ माई के ordering cost कैसे निकाला जाता है हम आगे बढ़ें थोड़ा सा अगर आपको यहां तक समझ में आ गया हो तो हम आगे बढ़ेंगे एक और खर्चा है दो ही खर्चे ordering cost और carrying cost यहां तक clear है हर बच्चो को चलिए clear सर चलिए ordering cost के बाद आपको यानि कुछ जानकारी दी जाए यह सारी तो आप ordering cost निकाल सकते हैं आराम से चलिए सर अगला point हमारा क्या आता है सर अगला point आता है next point आता है carrying cost carrying cost अभी बाद में इस्तमाल करेंगे मैं simple से बात करता हूँ कि जब हमारा रखनी का खर्चा होता है ना मुझे जवाब दीजिएगा मान लीजिए मुझे milk रखना है मुझे milk रखना है एक और दो fridge यह fridge है fridge एक फर इजड़ी होता है क्या होता है जड़ यह fridge है अब ऐसा ही fridge है देख लो आप और हमारा काम जो है वो है milk का सर आप बताईए milk को fridge में store करना पड़ेगा नहीं करना पड़ेगा और एक fridge की capacity जो है वो मैं बता रहा हूँ इसमें ना सिर्फ और सिर्फ 500 किलो fridge milk रहेगा और 500 किलो यानि लीटर और इसमें हम भी घर पे बोलते ही दो किलो लियाओ एक किलो लियाओ ऐसे थोड़ी बोलते है दो लिटर लियाओ और इसमें भी capacity क्या है 500 यानि सर यहाँ पे 500 500 लिटर की capacity है और इसका किराया जो है किराया क्योंकि यह मेरा fridge नहीं है मैं क्या करता हूँ इसको जब लूँआ तो किसी पे किराये पे लूँआ एक फल को मानके चलते है इसका किराया एक दिन का हजार रुपे है एक दिन का हजार रुपे है अब मुझे बताना मैंने क्या करा अगर मैंने 1000 किलो खरीदा मिल्क तो मुझे कितने फ्रिज लेने पड़ेंगे 1000 किलो खरीदा तो मुझे कितने फ्रिज लेने पड़ेंगे दो फ्रिज लेने पड़ेंगे 500-500 अब 1000 किलो मिल्क को स्टोर करने के लिए मेरी कॉस्ट क्या होगी कौन बच्चा बताएगा 1000 किलो मिल्क को स्टोर करना है उसके लिए मुझे फ्रिज क्राये पे लेना है तो मेरी कॉस्टिंग कितनी आएगी कितना खर्च आएगा बताओ मुझे तो बच्चों ने बता दिया 2222 अब कॉस्टिंग की बात कर रहे हैं कितना आएगा बताइए 1000 किलो मिल्क को स्टोर करने के लिए कॉस्टिंग क्या आएगी 2000 सबी बच्चों ने जवाब दे दिया 2000 तभी ने अपने अपने हिसाफ से जवाब दे दिया बिल्कुल सही बोला 2000 और 2000 आपने पता है कैसे बोला मैं बताता हूं आपने बोला भाया दो फ्रिज चाहिए ठीक है क्योंकि हजार किलो है पांसो यहां रख लेंगे और हर किसी का किराया हर फ्रिज का हजार है तो इंटू में एक हजार तो आपने जवाब दे दिया दो हजार अब मान लेते हैं कि मुझे दो दिन यह काम करना है ठीक है दो दिन मुझे यह काम करना है पहले दिन मैं सेल बताता हूँ मैं दो दिन का मुझे खर्चा बताना दो दिन का खर्चा तो दो दिन का खर्चा बताना डे वन में में मेरी सेल डे वन में में मेरी जो सेल है ना वो है मेरा 600 किलो का और day two में मेरी sales बाकी की है 400 किलो का तो मुझे पहले दिन का खर्चा बता दो कितना आ रहा होगा मैंने total 1000 किलो खरीदा था day one में sir 600 किलो बेच दिए समझ रहे हो तो यानि sir day one में अगर आपने 600 किलो बेच दिए तो day one में 600 किलो बेचे होंगे तो आपका day 1 का तो दोनों फ्रिज किराया लग गया होगा क्योंकि 1000 किलो रखा होगा तो day 1 का कहर्चा आपका हो गया होगा 1000 प्लस 1000 यानी 2000 लेकिन day 2 का कहर्चा 2000 नहीं रहेगा तो day 2 का हर्चा क्या होगा 1000 मुझे आप इतना simple सी बात बताइए कि जो हमारा खर्चा है केरिंग कास्ट क्या ये कॉंस्टिंट है या नहीं है केरिंग कास्ट कॉंस्टिंट है या नहीं है पहले ये जवाब दीजिए बच्चों ने बता दिया एक हजार, एक हजार, तीन हजार येस क्या carrying cost हमारा बदल रहा है day 1 में कुछ होर day 2 में कुछ होर और day 3 में कुछ होर तो इसका मतलब यहां से proof हो जाता है कि carrying cost हमारा fluctuate होता रहता है कभी कम कभी ज़्यादा इस से agree करते हैं कि carrying cost हमारा fluctuate होगा क्योंकि जितना हमारा store करेंगे उतना ही हमें carrying cost करेंगे तो जब कोई चीज fluctuate होता है न तो उसका एक अनुमान value निकालने के लिए हमें average का सहारा लेना पड़ता है मान लेते हैं आज की कमाई 600 कल की कमाई 500 फिर 600 तो बोलेगा महिने में कितना कमा लेता है तो आप क्या करोगे सारे income को जोड़के तीस से carrying cost carrying cost fluctuate होने की वज़े से हम क्या करते हैं EOQ क्योंकि हम समान रखेंगे क्या जो समान लाएंगे वही तो रखेंगे और order quantity में EOQ का मतलब समान लेके आया और into में carrying cost carrying cost कितना है और average करने के लिए divide कर देंगे two क्योंकि समान जो लेके आया है वह constant तो नहीं रहा ना उसको average कर दो तो उसको divide किस से कर दिया हमने two से और carrying cost क्या होता है एक store का जैसे हमारे fridge का किराया था वो भी क्या था हमारा carrying cost प्रीज का किराया जो था वो क्या माना था हमने carrying cost माना था ठीक है ना तो सर carrying cost का एक तरीके से यह formula कहलो और एक तरीके से बोलो यह तो common बाते हैं सर अभी तो देखी थी हमने अब carriage जो होता है नै carrying cost carrying cost आपको always percentage term में given होगा सर percentage term में given होगा जब सर हमें carrying cost को percentage term में given होगा तो हमेशा यह per unit cost पे निकलेगा हमेशा किस पे निकलेगा per unit cost का मतलब सर मतलब जैसे मैंने बोला कि मेरा annual demand annual demand हजार किलो का है और per unit cost per unit cost 200 रुपए का है और carrying cost CC लिख रहा हूँ carrying cost 20% है और मेरा EOQ अब carrying cost मैंने क्या बोला 20% है और EOQ economic order quantity EOQ जो है हर बार का वो मान लो मैं बोल देता हूँ के 500 आया आप मुझे निकाल के बताईए total रखने का खर्चा total carrying cost कौन बच्चा बताएगा मैंने आपको सारी जानकारी दे दी के carrying cost 20% अभी बताया के carrying cost 20% percentage मैं देगा तो किस पे निकला जाएगा पार unit पे आपको बताना है total carrying cost कितना है कौन बता देगा सर दो बार carrying cost क्यों लिखा दो बार carrying cost क्यों लिखा अच्छा ये भी बोल रहा है मैं बोल रहा है ये total ये total है ये total है अब खुश आप दोनों बदल गए एक जगा total carrying cost है और एक जगा सर्फ carrying cost है बताईए सर बताईए बताईए कौन बताता है ओफलाइन वाले भी बता दो भाई साथ ओफलाइन वाले भी बताओ क्या आया कितने आये ओफलाइन वालों ने जवाब दे दिया है सर आ गया है 10,000 ओफलाइन वालों की एक बार सुन ले हम ओनलाइन में भी सभी बच्चे बोल रहे हैं तुशार, कनीका, सनेहा, गौतम, पिंकी, सभी का जवाब आ रहा है दस अजार, दस अजार, दस अजार, वेरी वेरी गुड, दस अजार सही आंसर, कैसे निकाला होगा, सर टोटल कैरिंग कॉस्ट इस उकल टो, सर, टोटल कैरिंग कॉस्ट इस उकल टो, कैसे था सर, फॉर्मुला कहता है, EOQ अपन में two, यानि सर, EOQ है 500 divided by 2 into में carrying cost तो carrying cost निकालने का formula C C का मतलब per unit cost तो C is equal to होगा 200 का 20% that is आपका 40 और यही 40 आप यहां रखोगे तो that is आपका आजाएगा यहां पे 10,000 आपने भी ऐसे ही निकाला होगा ठीक है सभी ने जवाब दे दी आपने भी ऐसे ही निकाला होगा चलिए back to point सर back to point में कहा जा रहे हैं हम फिर से starting पे आ गए कि सर economic order quantity कहता है हमारा क्या 2 AO upon me C और ordering cost ही क्या कहा जाता है हमारा अगर ordering cost और carrying cost दोनों equivalent हो जाए तो वही हमारा economic order quantity होता है चलिए इसको प्रूव कर लेते हैं इसको प्रूव कर लेते हैं चलिए सर प्रूव करने में आपने बोला सर जहां पे और रिंग क्यूश्ट एक्वल होता है कैरिंग कास्ट इसे देखें नोटिंग बड़े आराम से करियेगा आप बाद में ordering cost is equal to carrying cost होता है इसी को EOQ बोला जाता है तो prove करते है ordering cost का formula अभी अभी देखा आपने ordering cost का formula होता है A divided by divided by EOQ into में ordering को O बोल देते है इसको बराबर रख देते है carrying cost का ये था EOQ divided by 2 into में C अब इस equation को solve करते है ठीक है इस equation को solve करें तो क्या आएगा सर ये आजाएगा A O ये आजाएगा A O divided by EOQ और is equal to ये क्या आजाएगा EOQ और into में C अलग ही रहने वाला है और divided by क्या रहेगा 2 multiply करते हैं तो इसको जब multiply करेंगे तो क्या आजाएगा EOQ का square multiply हो गया और ये क्या आजाएगा 2 थोड़ा सा और detail जाएगा और ये वाला क्या होगा इसी से multiply हो जाएगा है ना multiply by C और is equal to अगर करें तो क्या आजाएगा 2 multiply हो जाएगा 2 A O ठीक है अब इसको और solve किया जाए तो C को इसके नीचे ले जाए जासकता है यानि E O Q का square और C को 2 A O divided by C को ले जाए जासकता है जिसको mathematics देखो कभी भी examiner नहीं पूछेगा कि इस formula का कैसे बनाया गया है आप बता दो मुझे कब भी नहीं पूछा जाएगा ये सिर्फ knowledge के लिए कुछ बच्चों कि अगर मान लेते है mathematics थोड़ी सी week है अगर नहीं भी समझ में आता तो कोई बुरी बात नहीं है उसके अंदर बस मैं चीजों को बता रहा हूँ explain करके ये formula बना कैसे इसको solve किया जाए तो इस square को जब हटाया जाएगा तो आपको पता square हटाने के लिए under root होता है ultimately हमें जो result मिल गया वो क्या मिला साथ 2AO और C और ये वाला square हटा के इधर हम square लगा सकते तो formula तो हमारा ये ही बन गया 2AO upon में C कई जगह पे A को किसी और abbreviation से दिखाय जाता है O को किसी और abbreviation से दिखाय जाता है और C को किसी और abbreviation से दिखाय जाता है नाम वही होता है वो कुछ और word लगा देते हैं उसमें घवराने की कोई अवशकता नहीं है सबका ठीक है अलग-अलग book वाले कुछ और मान लेते हैं तो आपको बिल्कुल भी परिशान नहीं होना चलिए आपको क्या मैं सभी से पूछना चाहता हूँ क्या आपको ये formula बिल्कुल clear है तो हम आगे बढ़ जाए ये formula clear है तो हम आगे बढ़ जाए फटा-फट जवाब दीजिए तो हम कुछ practical question कर ले ये formula clear है चलिए कुछ some practical questions पर जाते हैं इस chapter का पीछे के chapter से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है मैंने second chapter start किया कुछ बच्चे नहीं है first chapter नहीं किया कोई लेना देना नहीं है अभी से जो chapter हम लेके चलेंगे purpose ही ये है कि जो exam oriented है पहले उन chapter को cover करा दे ताकि आपके tension खतम हो जाए सर उसका formula समझ नहीं आया किसका formula समझ बने है सर 40 कैसे आएगा सर 40 कैसे आया 40 कैसे आया पता नहीं आप पूछ के आ रहे हो 40 कैसे आया पीछे आले question का 40 अभी बच्चे ये पूछ रहे है 40 कैसे आया है ये वाला पूछ रहे हो शायद तो 40 आया ना इसको solve करो ना 2-0 से 2-0 कट गए और 20 को इससे मैंने बोला ना कि carrying cost हमेशा किस पे होगा per unit cost पे per unit cost कितना है 200 तो 200 का ही 20% निकालना है आपको आपको बताया है नहीं जाएगा कि किस पे निकालना है लेकिन आपको निकालना ही उसी पे होगा ठीक है क्लियर है आगे बढ़ जाए 40 से आगे बढ़ जाते है चलिए एक सवाल आपके लिए है सामने आप जितने भी सवाल होंगे ये बीकॉम के अंदर पूछे गए सवाल करेंगे maximum चलिए सवाल में कहता है from the following calculate the economic order quantity और exam में आया हुआ question है आपको लगे है सर ऐसा question आएगा तो देखो आया हुआ है मैं इसमें कुछ नहीं कर सकता annual demand तर यानि ए दे दिया ए दे दिया 32 unit unit cost 6 रुपे per unit cost रुपे इसके बाद carrying cost 25% यानि carrying cost अब आप दिमाग लगाओ 25% किसका होगा 25% इसका होगा cost of one procurement procurement मतलब लाने का यानि ordering cost कई बार आपको न अलग-अलग शब्दों में बोलेंगे date so find EOQ करिए बड़ी simple सी बात है सर यह क्या बात कर दिया इन्होंने EOQ तो यू निकाल देंगे हैं EOQ EOQ निकलवाना है तो EOQ फॉर्मूला लिख देते हैं पहले 2AO divided by C root 2 क्या है कुछ नहीं यह तो रहता ही है A क्या है annual demand 32 तो multiply by 32 O क्या है ordering cost तो ordering cost देड़ सो divided by C C carrying cost यह निकालना पड़ेगा सर तो C is equal to 6 रुपय का 25% That is कितना आएगा 1.5 1.5 अब इन सभी को under root कर देते हैं कुछ बच्चों को हो सकता under root ना निकालना है calculator में तो बता देता हूं ध्यान देजिएगा 2 इंटू में 32 साथ के साथ multiply कर देजिए तीनु को multiply कर दिया एकी बार में इंटू इंटू करके divide कर देंगे 1.5 ठीक है क्या है अच्चा 15100 मेंने ज़्यादा लिख दिया यह 1500 है यह 1500 है चलिए 2 इंटू 32 इंटू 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 अगया और इसी के बाद ना एक आपके अंडरूट का होगा मेरे में कहा है इधर है अंडरूट 800 आ गया तो जवाब आ गया सर 800 यूनित पहला आंसर डन और इस तरीकी के सवाल 5 नमबर 4 नमबर में कई बर पूछे जा चुके है एक्जाम के अंदर 2000 में पूछा गया था हाला कि सवाल पुराना है लेकिना आया है काफी बच्चों ने जवाब भी दे दिया था तुशार ने दे दिया मैक्सिमम बच्चों का जवाब आ गया था एक और सवाल सारे कोश्चन करेंगे आज हम इस बेसिस पे आज का पॉइंट यह एजिंडा इस पे कोश्चन खूब सारे में बना के लाए हूँ आपके लिए कहता है फेक्टरी रिक्वाइड पंद्रा सो यूनिट आइटम पर मन्त यानि एक आइटम है जिसकी पंद्रा सो की रिक्वाइर्मेंट है इच कोस्टिंग हर किसी का रेट है 27 रुपिया दा कॉस्ट ओर्डरिंग डेड़ सो रुपिया इन्वेंटरी केरिंग कौस्ट वर्क 20 परसंट आफ दा एव्रेस इन्वेंटरी कई बच्चे सवाल चकर आजाता है तो अब्रेस इन्वेंटरी का कह रहा है बीसपरसंट लेकिन भहिया मतलब यही है कि कोस्ट पर यूनिट है उसी का कि यहां पर देखते हैं टू ए क्या होगा यह मंथली है तो इसको 12 से मुल्टिप्लाई करना होगा तो 500 इंटू में 12 यह बन गया पंदरा सो अच्छा पंदरा सो इंटू 12 तो यह जो है देख सकते हैं डिवाइड़ बाई सी केरिंग कॉस कहता है बीस परसेंट आफ 27 तो बीस परसेंट आफ 27 क्या मतलब हुआ सर इसका तो 27 रुपए का इंटू 20 परसेंट यानि कितने होगे 5.5.4 निकाल लेजिए इसका अंडर रूट तो ऐसे सवाल तो कैल्गुलिटर पर हो जा हजार और इधर भी काफी बच्चों का जवाब आगया तन्वी का भी जवाब आगया और आरती का भी जवाब आगया तुशार का भी जवाब आगया हजार चलिए जवाब आपको समझ में आ रहा है वेरी वेरी गुड और दूसरा क्या पूछा number of order बताईए तो economic order quantity होता है कि एक बार में कितना लाओगे आपको पता है कि आपको पूरे साल में लगेंगे कितने 15 into 12 क्या रहोगे तो कितने 18,000 आपको पूरे साल में 18,000 किलो चाहिए पूरे साल में आपको 18,000 किलो चाहिए और एक बार में कितना लाओगे that is EOQ एक बार में लाओगे आप 1000 तो कितन कितनी बार लगेंगे number of order number of order कितनी बार आप delivery को मंगवाओगे तो जवाब है number of order is equal to a divided by e o q अगर cost पुछ लेता है तो into o कर देते हैं हम क्या करते हैं ओर्डरिंग cost तो अठारा हजार divided by thousand यानि सर अठारा पहला सवाल का दूसरे सवाल का भी आंसर आ गया काफी बच्चों ने दे भी दिया था ठारा एक और सवाल किया जाए हम फटा-फट सवाल कर रहे है चलिए कहता है आर रेफिजरेटर मैनिफेक्चरर परचेश सोला सो यूनिट ऑफ सर्टेन कॉंपोनेंट्स फ्रॉम भी इस एन्युवल यूसेज इस सोला सो यूनिट ठीक है भाईया तुम सोला सो यूनिट एन्यूल है यानि सवाल में बोल रहा है कि ए है सोला सो दा ओडर प्लेसिंग कॉस्ट यानि ओडरिंग कॉस्ट ओभी बता दिया सर सो रुपए दा कैरिंग कॉस्ट पर येर आठ रुपए अब तो यहां बताई दिया आठ रुपए अब देखो दो चीज़े पूछा नंबर ऑफ ओडर बता दो और दो ओडर के बीच में कितना ग्याप होगा अब बड़ी सिंपल सी बात है मजे की बात आगए अभी करके देखने पहले हम और ऑफ ऐटम है इसिकर टूए उप्ल टूए अ डिवाइड़ वाइड़ बाइड़ बाइड सी तू나리 क्या है यह में दोटोही है इन्टू सोला सो इन्टू में सो डिवाइड़ बाइड बाइड बताईए दोस्व आया मल्टिप्लाई करके डिवाइड करके क्या आ गया दोस्व आगे आप सब जो बता रहे हैं उसी को मैं लिखता जा रहा हूँ अब पूछ लिया number of order अभी formula लिखा था A divided by E O Q that is आपका आजाएगा 1600 divided by 200 यानि 8 यानि पूरे साल में आप 8 बार जाओगे तो बोला गया अब मैं बोलता हूँ कि पूरे साल में आपको 12 बार जाना है जनवरी में गये तो फिर कब जाओगे परवरी में बारा बार जाओगे तो पूरे साल में आपको हर एक महिने जाना पड़ेगा, समझ रहे हो बात, बारा बार जाओगे तो हर एक को कितना जाना पड़ेगा, हर महिने जाना पड़ेगा, अगर मैं बोलू, पूरे साल में छे बार जाना है आपको, छे बार ओर्डर करना है, तो बोलोगा सार दो-दो मेहने बाद जाएंगे हैं, ठीक है ना, तो तभी तो छे बार हो पाएगा, तो आपने क्या करा यहां पे, क्या पूछा इसने, कि two order के बीच में gap कितना है, जैसे दो-दो मेहने बताया, तो पहला दो मेहने, फिर दो मेहने ऐसे बताया, तो number of order अगर कालरों पता है आप, आप रख रहे हो उपर 12 और divided by, 12 पूरा साल है, और divided by रख रहे हो number of order, number of order, अगर मैंने बोला 6 है, 6 बार जाने है, तो 12 डिवाइट 6, आपने बोला 2-2 मेहने, तो ऐसे यहां निकल जाएगा, सर क्या, 12 divided by 8, कितने आ रहेंगे, 1.5 यह मन्त है, सर, यह म बताओ, तो उपर 365 रखना है आपने, उपर कितना रखना है, 365 और 60 मर्जी आपकी, 1.5, 1.5, very, very good, सभी बच्चों को समझ में आ रहा है, और यहां तक आ भी गया, जिसका doubt होगा, मैं पीछे back करके definitely ले लूँआ, चलिए, अगले सवाल पर चलते हैं, अगले सवाल पर, पिहां हुआ हैं, अगले सभी हैं, थाव गया जर निर सकते हैं, वह सा अर्ईर हुआ हैं, जिए बिखां आप दकाह में देगे, तुर यह समय सबस्केस करना है। हमने एक क्वेशन कर लिया था लास्ट क्लास में तू भी कंटीनियू नेक्स क्वेशन करने वाले इसके आगे हम डिसकाउंट वाला टॉपिक फिर से आएगा मैंने कहा सारे टॉपिक मैं करवाऊंगा खुद हलाकि होमवक में दिया था लेकिन कोई बात नहीं आज खतम कर लेते हैं यह भी डिसकाउंट वाला ही है चिंता ना करें चलिए सर पढ़ लेते हैं कोश्चन कहता है योर फेक्टरी बाइज एंड आपका यूसेज कॉंपोनेंट प्रोड़क्ट रुपीज 10 रुपीज पर यूनिट यानि सर पर यूनिट कॉस्ट मिल गया हमें 10 एनिवल रिक्वाइर्मेंट 20,000 ए मिल गया 20,000 कैरिंग कॉस्ट 10% पर रैनम सी मिल गया 1 रुपीज कैसे आया है इसका 10 परसेंट इसके बाद आगे कहता है ओर्डरिंग कॉस्ट 400 रुपे ओ मिल गया 400 रुपे ओ के बाद क्या कहता है दब पर्चेज मेनेजर आर्ग्यू देट ओडर कॉस्ट हाई बोलता है ओर्डर कॉस्ट हाई है यानि सर हम एक बार में दो हजार बीस अजार यूनिट बंगवाएंगे और can get 10% discount from the supplier, evaluate the product. 3% discount मिलेगा, evaluate the proposal, make your recommendation. तो भाई साव, अभी यहाँ पे समस्या ये है, कि एक manager है, जिसने सारा खेल बिगाड दिया. अगर ये manager नहीं होता, तो हम costing के सिध्धान पे चलते, costing के rule पे चलते, कि भाईया, जो मंगाना होता है, हमें order वो मंगाना होता है, as per EOQ, और EOQ क्या कहता है, 2AO, और divided by C, rule हमें ये कहता है, और rule के इसाफ से देखा जाए, तो 2 इंटू में A हमारा 20,000, ordering cost हमारा 400 और C हमारा कितने रुपिया, और इसको अगर हम solve कर लेते हैं, तो क्या आता है, 4000 unit आ गया, rule ये कहता है, कि 4000 unit भंगाना जाए, चलो, rule के इसाफ से total cost भी निकाल लेते हैं, तो total cost कैसे निकलेगा, last class में करा था, चार हज, आपका total, आपका कितने unit है सर, आपका unit है बीस हजार, और 10 रुपे का होगा, ये हो गया, plus ordering cost, ordering cost का क्या होता है, annual demand, बीस हजार, divided by 4000, into में, पिछली classes को अगर आप ध्यान से पढ़ रहे हैं, और ध्यान से note कर रहे होंगे, तो जो मैं लिख रहा हूँ, वो बिल्कुल समझ में आ रहा होगा, into में क्या करें, और plus 4000, divide 2 into में, 1, तो ध्यान से देखें आप, 2,00, और plus 2,00, और plus, यानि से दो लाख, तो भईया कहता है कि मैंनेजर की बात भी एक बार देख लो करके बता दो क्या होगा, तो मैंनेजर की बात अगर हम मानते हैं, तो हमारा total cost क्या आएगा, से टोटल cost, मैंनेजर की बात मान लिया जाए, बोला 4000 यूनिट ठीक है, भाई, 20,000 यूनिट है, बोलता है, rate तुमारा कम होगा, तो जब भी discount होता है, तो दो बातों पर फरक पड़ता है, तो total cost पर जो हमारा product का cost है, उस पर फरक पड़ जाता है, तो सर, 2000 एंटू में, जो हमारा 3% का discount लग जाएगा, जो पहले हमें 10 रुपे का मिला करता था, अब new जो product मिलेगा, हमें 3% का discount मिलके 9.7, कितने का? 9.7, तो 9.7, प्लस, EO की अगर देखा जाए, ordering cost तो भाईया, single order लगने वाला है, आप वैसे भी देख सकते है, annual demand divided by, आपका EO की single order 400 रुपे, इससे ज़्यादा नहीं लगेगा, carrying cost क्या होगा सर, 20,000, divided by आपका, 2, और into में, carrying cost बदल जाएगा, क्योंकि carrying cost depends on this price, इसका कितने percent सर, 10%, that is, आपका क्या होगा, 0.97, 0.97, चलिए जी, कितने costing आती है, 20,000 into 9.7, यह आगया, एक लाख 94,000, यह 400, 1000 into में, 0.97, 970, 10,000, टोटल कॉस्ट आ जाएगा, एक लाख 94,000, प्लस चार सो, सर, अब आ जाए रहा है, जो लाख, एक तालिस सो, तो भाई साब, मेनेजर जीत गए, हमारे accounts के costing के rule के according देखा जाए, तो वहाँ पे total cost क्या रही थी हमारी, दो लाख 4,000, नहीं, मेनेजर हार गए, मेनेजर हार के भाई साब, उसके हिसाब से देखा जाए, मेनेजर के अपसे, तो भाईा, दो लाख 41,100 रूपे से हार गए हूँ, यानि मेनेजर कह रहे थे, आरग्यू कर रहे थे, भाईा, तुम ना बार बार जाते हो, तो फिर लाते हो तो इससे ordering cost जादा है आपका खर्चा ज्यादा बैठेगा साल में फिर मैंने एक बाद देखा भई आपने rule के इसाब से लगा के मतलब must be rejected उसे reject कर दिया जाए क्लियर है सर यह आपको पहली क्लास देखने पड़े लिए चलिए चलिए सर एक यह सवाल भी ले लेते हैं इस type का सवाल last year honors के paper में आया था क्या लिखाएं अरे आया था इस type का सवाल कोई बात नहीं कहता है आप firm able to obtain material following अब थोड़ा सा ना यह format typing में थोड़ा से इधर उधर हो गया आपके किताब में मैं समझा देता हूं कहता है price अगर आप 200 unit से कम का order करोगे तो 6 रुपिया का देंगे और 200 से 800 के बीज का order करोगे तो थोड़ा सस्ता दे देंगे और 800 से लेके बाद 2000 तक करोगे तो और सस्ता देंगे अगर 2000 से लेके 4000 तक करोगे तो और सस्ता देंगे और 4000 से उपर करोगे तो और सस्ता देंगे यानि सस्ता ही सस्ता हर जगे कहता है annual demand annual demand material का 4000 है हमारा हर साल का 4000 हमारा annual demand है stock holding 20% of cost मतलब जो भी हमारा carrying cost होगा वो price का होगा the delivery cost order 6 रुपए का है तो पूछा गया कि able obtain quantity discount on order आप बताईए इसको सला दीजिए कि भाईया हम कौन सा level मतलब क्या करें हम 2500 से 300 ये यानि सर इस सवाल के अंदर आपको different different level पूछ लिया उसमें यानि कितने एक दो तीन चार पांच पांच discount है तो यानि पांच बार total cost निकालेंगे इसका और पांचो बार और एक अलग तो छे बार total cost निकालना है चे बार में से जो सबसे कम आ रहा होगा उस plan को हम क्या कर लेंगे accept कर लेंगे तो छे बार अलग अलग करने में time लगेगा तो इसको ना एक tabular form में कर लेते हैं जो कि हमारे लिए थोड़ा सा easiest पड़ेगा और फटा फट से हो जाएगा सर्थ पुस्टन तो समझ में आगे इसलिए मैं थोड़ा इधर कर देता है कितनी बार करना है इसको छे बार पहले तो पांच बार कर लेते हैं EOQ भी निकाल लेंगे कोई बात नहीं EOQ लास्ट में निकाल लेंगे ऐसी कौन से आफ़त है सबसे पहले देखिए हम यहां निकालेंगे total cost मतलब material का इसके बाद यहां ordering cost चलिए यहां order का cost ले लेंगे यहां carrying cost ले लेंगे और यहां total कर देंगे हम काम वही करने वाले हैं बस थोड़ा सा समझ ले लिए हम पहले निकालेंगे material का cost cost किसका material का फिर निकालेंगे order का cost फिर निकालेंगे carrying का cost फिर निकालेंगे total total कैसे होगा अगर मान लो इसको a मानते हों इसको b मान रहे हो और इसको c मान रहे हो तो a plus b और plus c अब कहता है सर धाई सो से कम तो धाई सो से कम कुछ भी हो सकता है आपका 249 भी हो सकता है कि मैं धाई सो से कम कितना मान लेता हूं 200 मैं मान लेता हूं आप 1500 भी मान सकते हों मैं कितना मान रहा हूं 200 ऐसा नहीं है सर हमें कैसा पता चलेगा आप 200 से पर मान के देखना या सो से मान के देखना अंसर सेम ही आएगा अब 200 लेने जा रहे हो इसके बाद क्या कहता है 200 से 800 यानि सर धाई सो से उपर जाओगे लेकिन 800 से कम इसके बीच का कोई भी डिजिट मान सकते हो ठीक है ना 300 400 500 लेकिन हम क्या मान लेते हैं 200 मान ले उसने 200 रखा है ना 200 मान लिया उसके बाद 800 से उपर 2000 से कम 800 मान लेते हैं बड़े सिंपल से बाद आप कुछ भी मान के देख लिजिएगा एक बार आंसर वही रहेगा उसके बाद 2000 4000 तो कितने और लास्ट वन सर यहां पे कॉस्ट जो आएगी ना साब धानी से एकदम देखना है यहां पे कॉस्ट आएगी कितने हमारे सर छे रुपे का हिसाब पड़ेगा कितने यूनिट है 4000 तो यहां पे कॉस्ट आएगी 4000 गुना में 6 डेट इस और यहां पे जो आएगी ना 4000 रेट यहां पे अलगी है साब 5.9 आप बताएंगे यह सब और यहां पे आएगा 4000 5.8 यहां पे 4000 यहां पे 4000 बताएगे 22,000 अब आ जाते हैं ओर्डरिंग कॉस्ट सर अगर आपके 4000 कॉंटिटी है एक बार में 200 लोगे और एक बार का 6 रुपया खर्चा है तो बतादो 4000 कॉंटिटी है एक बार में 200 लोगे और एक बार का 6 रुपय तो बतादो 4000 कॉंटिटी है एक बार में 800 लोगे 6 रुपय तो बतादो 4000 कॉंटिटी है एक बार में 2000 तो 6 रुपय फिर बतादो 4000 quantity है फिर लाओगे आप पूरे 4000 और एक बार का 6 रुपए तो ये तो मैं बता देता हूँ और ये और ये और ये 90 और ये 120 चलो carrying cost का है सर एक बार का 200 divided by 2 in 2 में carrying cost किस पे निकलेगा सर इस rate पे यहाँ पे rate का है सर 6 रुपए नहीं 6 है हाँ 6 है 6 के उपर कितने percent carrying cost क्या रहा है 20 यानि 1.2 यहाँ पे कितने unit है 200 divided by 2 और यहाँ पे इस पे निकलेगा किस पे निकलेगा carrying cost 590 पे तो दूसरे category का carrying cost क्या होगा 5.9 का कितने percent 20 percent 1.18 तीसरे का क्या है सर 800 unit divided by 2 average के हिसाब से और अब निकलेगा हमारा third वाले point का 5.8 पे 20 percent 1.16 1.16 इसके बाद क्या है सर 2000 divided by 2 into में 1.14 फिर आएगा चार हजार डिवाइड़ बाई 2 इंटू में 1.1 अब सबका निकाल देता है चलिए बताइए अरे क्या दिख्या है यह तो लिखना ना लिखना बराबर है अब सर बढ़ता जाएगा यह 464 क्योंकि समानी खटा ला रहे है चार सो जार सो चार सो और अब टोटल कॉस्ट निकाल पाओगे बताओ टोटल कॉस्ट निकाल पाओगे निकाल पाओगे निकाल लेंगे सभी बच्चे जवाब भी दे रहे हैं 96,120 सभी बच्चे जवाब दे रहे हैं कुछ एप्लिकेशन की थोड़ी दिर पहले दिक्कत आई थी लगता है सभी बच्चे जोईन है नहीं है पता नहीं चलिए चलने देते हैं साथ कोई बात नहीं बताओ टोटल कॉस्ट A प्लस B प्लस C 24,200 अगला बताओ 23,800 मेरे को इस से बढ़िया तो यही लग रहा है अगला बताओ 23,000 बताओ बताओ 23,000 694 अरे तो वही तो बोल रहा हूं है 694 इसके बाद 30,000 23,000 952 देखो अब यहां पर कम होता गया अब इसका बढ़ने लग ज़िए इसका बिकार है सब कितना है 24,646 तो आप अंदाजा लगाओ मैं आप से पूछूँगा मैं नहीं बता रहा कौन सा बढ़िया लेवल है बढ़िया लेवल सर बढ़िया लेवल जहां पर सबसे कम कॉस्टिंग आई यह तो इनके हिसाब से अब एक EOQ के हिसाब से भी निकाल लेते हैं आठ सो बता दिया बच्चों ने अब एक किसके हिसाब से निकाल लेते हैं EOQ तो चलिए सर EOQ के निकाल लेते है EOQ क्या कहता है 2AO divided by divided by C का अंडरूट दो इन्टू में एन्वल डेमांड 4000 O कहता है हमारा 6 रुपया और केरिंग कॉस्ट में हैं पंगा सर केरिंग कॉस्ट क्या लोगे अब छे ले कितना ले 5 ले कुछ नहीं पता चल रहा क्योंकि अगर हमें एक यूनिट पता चल जातो तो लिखते है या तो कुछ पता ही नहीं चल रहा कि केरिंग कॉस्ट किस पे ले तो अब आपके इच्छा है कि आप इस प्राइस पे भी ले सकते हो आप उसके बाद वाले प्राइस पे भी ले सकते हो तो हम ऐसा कर सकते है देखो केरिंग कॉस्ट है ना 4000 पे अरे क्या होगे मेरे मारकर को 4000 टन है और 20% कॉस्ट पर एनम तो भाईया ये सारे कॉस्ट है अब आप यहाँ पे थोड़ा सा अगर हमें बता देता के इतने यूनिट आ रहे तो उस पे अब आपकी इच्छा है मैं चाहूं तो इस पे ले लू अजमसन लूँगा के भाईया हम मान के चल रहे थे कि हम 200 यूनिट लाएंगे और इसके उपर नॉर्मली हमारा 4000 यूनिट ओडरिंग है तो हम इसके उपर भी मान सकते हैं पिछली बार मैंने इस सवाल कराया था एक बार तो मैंने इस पे मान लिया था इस बार मैं इस पे मान लेता हूं खीक है 5.6 पे एक बच्चे ने पूछा भी था मैंने बोला था इसमें अलग नहीं हो सकता 4000 से ओडर है तो मैं 5.6 पे मान लेता हूं तो 5.6 पे 1.12 का अंडर रूट दो यह आ गया बहुत ज़्यादा आ गया मेरा था दो इंटू में 4000 इंटू में 6 डिवाइड़ेट वा 1.12 इसका अंडर रूट करना तो भूली गया अरे मेरे में अंडर रूट कहा है कितना के 207 207 पॉइंट पॉइंट को भूल जाएं के रपया करके यह था एक सवाल जो कि एक्जामनेर का फेवरेट कोश्चन बनता है 10 नंबर के एप्रॉक्स में यानि इसके अंदर एक्जामनेर ने आपसे बहुत सारे वेरियस डिसकाउंट पॉइंट पूछ लिए इसमें पहले हमने छोटे छोटे डिसकाउंट करें EOQ इसके अंदर बहुत सारे डिसकाउंट पॉइंट पूछ लिए गए किसी को क्या समस्य दिक्कत है आप छेपे भी ले सकते है और वैसे भी ले सकते है एक बार थार दुबारा ये कोशन 4 बता दो दुबारा देखो अब न एकापको होमवक दिया जा रहा है और ये होमवक आपको खुद एक्सपकरिमेंट करना है आपको यह कहता है धाई सो से लेश देन तो एक आप लेना सो और उसके गाद कहता है धाई सो से उपर ले लो आप तीन सो आठ सो से उपर ले लो नो सो और यह कहता है दो हजार से उपर ले लो पच्चिस सो और यह कहता है चार हजार तो यह तो खतम ही कान ही होगे वह चार हज दुबारा से आप वीडियो देखोगे तो बहुत क्लियरिटी हो जाएजी बाकी मैं कहूंगा इसके अंदर मैं दुबारा एक बार बता देता हूं कोई बात नहीं एक कुश्चन था हमारे पास जिसके अंदर एक्जामरन ने क्या कहा कि बोला कि आप ना ब्रैकिट दे दिया इतने क्वाणिटि एक पार में खरीद के तो इतने का पड़ेगा इतने इतने कंटी की इतने कहा इतने का इतने कर अपको अगर 200 से उपर खरीद लो 800 तक खरीद होगे तो रेत आपको पड़ेगा 5.90 800 से 2000 तक खरीद होगे तो क्या पढ़ेगा 5.80 2000 से उपर 7 4000 से उपर 5.6 ऐसे पढ़ने वाला आपको सर अगर ऐसे पढ़ेगा तो फिर costing इसने बोला कि आप बताईए कौन सा obtained quantity करोगे कौन सा discount बहतर है तो सबसे बहतर वही discount जहां सबसे तस्ता है तो यहां पर देखो 207 आ रहा है EOQ तो 207 का मतलब देखा जाए तो कुछ ना कुछ धाई सो लेस दें धाई सो पहले वाला ही quantity आके निकल के आया यहां तो उसके उपर जाने तो EOQ पर नहीं हमने इसके उपर निकाला तो यहां पर बेस्ट रेट क्या निकल के आई सा 800 तो हमने यहां पर बताना है नीचे comment में लिखना है comment नहीं नीचे note में लिखना है कि best जो हमारा है choosing discount offer is 250 sorry 800 to 20,000 यानि between 800 to 2000 800 to 2000 between हम अगर product को buy करते हैं तो हमारे लिए beneficial है because इस level पे that point पे हमारा lowest cost determine किया गया है point find किया गया है आपको ऐसे लिखना है ordering cost is equal to carrying cost होता है बच्चे कहने है सार यह तो वही होगा न अरे भाई ordering cost is equal to carrying cost यह एक unit का नहीं आपका total unit का देखना है आपको किसका total unit का आप गलत ले गए इसको ordering cost is equal to carrying cost ऐसे तो आप पिछले वाली सवाल में भी कह दोगे सर कहां गया आप बोल दोगे सर यहाँ पे आप carrying cost देखो यहाँ पे carrying cost क्या है और यहाँ पे ordering cost क्या है फरक है न तो वह total पे इस level पे देखो इसको जब solve करते हैं न इस category को तब हमारा समान आता है unit को multiply करने के बाद जो कि यहाँ आया है यहाँ पे नहीं बात कर रहे हैं बच्चे थोड़ा सा गलत ले जा रहे हैं आप यहाँ पे देख लो ordering cost क्यारिंग cost समान नहीं आएगा आप multiply करके देखो इसको पहला था theory हमने बुला लास्ट में करेंगा साथ EOQ खतम खतम EOQ अब अगला क्या है हमारा inventory level of inventory पढ़ने वाले हैं अगला हम पढ़ेंगे level of inventory अगला है अगला हमने इसको आएगा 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 अगला है अगला हमने पढ़ेंगे तो हान जी आगे बढ़ा जाए बिल्कुल सर आगे बढ़ा जाए level of inventory सर होता क्या है सर level का मतलब क्या है एक हद हद की बात करते हैं अब यहां पे अगर level और हद की बात करें तो यहां पे हमें सिखाया जाता है इस वाले टॉपिक में कि आपको कब नया order कर देना चाहिए कब आपको समान मंगवा लेना चाहिए कब आपको समान नहीं मंगवाना चाहिए यानि मतलब की simple सी बात है आपको जब दुकानदारी करते हो ना जब आप दुकानदारी करते हो तो एक चीज आपको clear होता है कि आपका daily का sale क्या है मैं exact number नहीं clear लेकिन फिर भी tentative पता होता है कि दिन बर की कितने विक्री होती है आपके और ये भी पता होता है कि कौन से unit कितना विक्रीगा जैसे for example एक चाई की दुकान की बात करते है तो चाई की दुकान वाला सुभ़ ही दूद लेके जाता है हमेशा अब ऐसा तो नहीं है कि पहले आदा लिटर लेके आएगा फिर लेके आएगा फिर लेके आएगा नहीं वो सुभ़ ही लेके आता है और एक ही quantity सटी खरीटता है वो हमेशा एक ही quantity अगर 30 दिन महीने में जा रहा है नहीं दुकान खोल दें और उसकी 5 किलो दूद की यानि 5 लिटर दूद की खपत है तो डेली मदर डेली से वो 5 किलो ही लाएगा चाहे जहां से भी दूद ला रहा हो 5 किलो लाएगा जिस दिन बच गया उस दिन अगले दिन थोड़ी quantity कम कर देगा और अगर लगातार दो दिन उसके customer जा रहे हैं शाम को लोट लोट के तो अगले दिन क्या करेगा वो quantity को बढ़ा देगा तो बड़ी सिंपल सी बात है उस चाहे वाले दुकानदार को लेवल ओफ इंवेंटरी समझ में आता है तो हमें नहीं आएगा क्या सिंपल सी बात है तो सर लेवल ओफ इंवेंटरी का मतलब एक होता है री ओडर एक होता है री ओडर सर री ओर्डर का मतलब क्या होता है अब सर री ओर्डर की बात करें तो री ओर्डर का मतलब क्या होता है री ओर्डर मतलब जैसे चाई की दुकान है अब चाई की दुकान जो है न मैं पांच किलो दूद लेके गया चाई बेचने के लिए अब दूद लेके गया अब दोफेहर तक वैसे साम को पांच बजे तक चलता था वो और पांच बजे मैं दुकान बंद करके आ जाता था और छे बजे तक दुकान बंद हो जाता था था है प्रॉक्स चाहिके दुकान लगवगवगवग़ जो भेसे नह Müंद सब्सक्रिकल बधं हो जाते हैं? तो 6 नहीं होत जाते हैं, तो 6 नहीं हो उयुक्त बजे के से उमाख एया, two-twoанти घृषप, तुस्या जाते हैं उनला, जाते हैं, जाते हाल ही केले जाती हो मैं नहीं ऐसा आप, कि जाते ही सबस्तार नहीं हो, तो वो चार बजे किसी को ढूंडेगा या अपने घर पर किसी को फोन करेगा या किसी को बोलेगा भाई एक काम कर मदर डेरी खुल गया है तू एक किलो दूद लिया वो एडवांस में मंगवा लेगा इसका है री ओर्डर लेवल एक बार तो लेके आया था पांच किलो सुबह सुबह दूद और उसके बाद ये री ओर्डर लेवल रियालिटी है ये इसके बाद बात करते हैं हम आगे री ओर्डर लेवल के बाद आता है आपका मिनिमम लेवल मिनिमम लेवल सार minimum level क्या होता है कि मान लोग कभी-कभी ना दुकानदार को दिन में दुकान बंदगर के जाना पड़ जाता है तो अगर वो दुकानदार है तो दुकान पर जाएगा जरूर ऐसा थोड़ी खाली आज चला जाएगा थोड़ा तो ले लेते हैं अंदाजा यानि इतनी क्वांटिटी तो विखी जाएगी वो लेवल है minimum level यानि अगर मैं दूसरे टर्म्स में बात करूँ तो minimum level का मतलब है आपके दुकान में अगर इससे level कम गया ना समान का इससे क्वांटिटी कम गया तो आपके कस्टमर वापस जाएंगे इससे कम तो रखना ही नहीं है यानि इतना हमेशा स्टॉक में रखना है और ये वाले जो formula format कहां कहां काम आता है hotel में काम आता है दुकानदार का use मिलाता है हर जगए काम आता है जैसे माल लो simple सी बात है मैंने तो चाई की दुकान का example लिया अगर किसी पर्चून की दुकान का लेके बाद चलो तो अगर वो पेपसी बगरा बेच रहा है तो उसे पता है कि दिन भर के 20 पेपसी बिखते है और उसके दुकान में दो पेपसी है इसके बाद एक होता है सर maximum level इससे ज़्यादा अगर आपने मंगवा लिया ना दुकान में समान तो वेस्टेजी जाएगा इससे ज़्यादा मंगवा लिया तो क्या जाएगा वेस्टेजी यानि सर ये आपको दुकानदारी के अंदर कितना समान होना चाहिए स्टॉक में ये सिखाता है ये बड़ी सीधी सी बात है एक री ओर्डर लेवल कि भईया समान मंगवा लो यानि मिनिमम लेवल जैसे जाएगा ये एक्टिव हो जाएगा कि भईया जल्दी जल्दी समान मंगवा लो इसके बाद maximum level इसके बाद तो कई बाद दुकानदार पर आता है बोलता है पिछला माल तो पड़ा हुआ है मैं नहीं लूँगा ये माल उसको पता है कि level access जा रहा है बाई अब नहीं लूँगा मैं समान इसके बाद एक होता है average level average ली कितना रखना है माल लो मैं दुकानदारी किसी के उपर छोड़ के जा रहा हूँ बोलता भाई इतना तो रखी हो तू समान ठीक है ना इतनी तो खपत होती है किसी के उपर छोड़ के जा रहा हूँ तो उससे बोलेंगे average level एक होता danger level customer वापस भाग के जा रहा है तो वह हो गया danger level तो हमें ये different different level पढ़ने है इसके अंदर तो level of inventory का thought point बताओ तो level of inventory क्या है कि हमें अपने go down में कितना समान रखना चाहिए कि कब मंगवा लेना चाहिए कब नहीं मंगवाना चाहिए average ली कितना होना अच्छी है चीज़े सीखेंगे इसके अंदर तो चलिए सर स्टार्ट करते हैं एक बहुत ही आसान और बहुत ही simple topic और मुझे लगता है कि EOQ में से सवाल आई चाहिए ना है इसमें से सवाल पक्का आता है चलिए सर देखते हैं जैसा कि आप देखोगे यहाँ पर बात करें तो inventory control करने का जो है कितने level है अगर उसकी बात करें तो यही सारी बाते मैंने बता दिया अरे यह लिखा वह मज़ा नहीं आता मैं लिखी देता हूँ लिखे वह मज़ा नहीं आता चलिए सर level of inventory level of inventory सर कितने level है वैसे हाला कि मैं formula और मुला लिखके रखा था फिर मैं को क्या करूँ उसमें ज़्यादा बढ़िया नहीं लगता लिखा हुआ है ठीक है सर लेकिन छोड़ो उठाओ इसके अंदर level of inventory में होगा एक होगा reorder level सर reorder level कैसे निकालोगे आप बहुत आसाने reorder level कैसे निकालेंगे maximum use into में maximum time इससे निकलता है हमारा सर reorder level उसके बाद आता है एक सर minimum level या maximum level सर maximum level का क्या formula r o l ये नई चीज आ गई r o l तो यही वाला आ गया plus r o q तर r o q को हम e o q को भी बोल दें ठीक है minus minimum use into में minimum time minimum time समझ रहे हो बात को इसके बाद सर minimum level minimum minimum यहां पे आएगा r o l r o l minus average use into में average time हाला कि पहले भी कुछ बच्चों ने किया होगा यह लेकिन मैंने तभी कहा था कि दुबारा मैं करूँगा अच्छे से पहले बहुत बच्चे थोड़ी चुट्टी उट्टी पड़ गई थी बीच में तो इसलिए थोड़ा सा बिगड़ गया था अब आएगा average सर एवरेज का मतलब आपको पता ही है divided by two average average level सर एवरेज लेवल जो आएगा वो आएगा आपका minimum level प्लस maximum level यानि सर इसका answer और इसका answer दोनों को जोड लीजिए और divide two कर लीजिए इसका एक और formula है और इसके दोनों formula से answer अलग आता है क्या formula है सर minimum level प्लस one by EOQ इन दोनों से अलग अलग answer आएगे लेकिन दोनों ठीक माना जाता है ठीक है ना ROL क्या है हमारा reorder level ROQ क्या है हमारा EOQ जो कि हम सीखते हैं economic order मतलब इतना हमें समान हर बार लाना चाहिए और order कर देना चाहिए तो दोनों जुड गए हमारे इतना समान लाना चाहिए इतना reorder maximum level का मतलब क्या होता है इससे ज़्यादा नहीं मंगाएंगे तो एक बार में हमें इतना लाना चाहिए इतना हमें लाना चाहिए तो यानि EOQ और इससे ज़्यादा नहीं मंगाएंगे मतलब order कर दो maximum order कर दो तो ROL हो गया इन दोनों को जोड दिया है इनोंने उसके बाद minimum use minimum time कम से कम कितने दिन में use होंगे दिन में और कितने time लगेंगे इसको minus कर दिंगे तो वो level निकल के आएगा इससे उपर का समाना में नहीं मंगवाना है सर एक और है danger label और in fact इसके भी एक दो और formula हैं जो कि हम देख लेंगे तो danger level हमारे exam में बहुत rare पूछा जाता है लेकिन honors में पूछ लिया गया था तो हम अभी इसके formula देख लेंगे तो यह है level of inventory इसको कैसे apply करेंगे वो भी देखने वाले है तो बड़ी seriousी बात है सर मैं वही बता रहा था सर हमारे यह है कुछ point जो कि पहले यह रहा यह रहा यह रहा यह रहा यह रहा मुझे बताने की जुरत नहीं है कहता है के pre order level का reorder level का मतलब क्या है when to order जब आप order करेंगे reorder quantity how much order कितने quantity order करेंगे maximum up to how much stock कितना stock आप रखेंगे maximum at least how much keep कम से कम इतना तो रखो average stock normally इतना रखो भाई यह तो रहेगा ही रहेगा danger keep for emergency requirement भाई जाओ जल्दी से जल्दी कहीं से माल लेके आओ customer दुकान पर खड़ा है समझ मैं यह कौन सा हो गया हमारा danger लेगा मतलब customer वापस ही चला जाएगा आप तो तो इसके कुछ meaning है और theory में भी आ सकता है भाई आ क्या सकता है तो theory वाले तो last में देखेंगे कुछ formula यहाँ पे वहाँ लिखे थे यहाँ पे थोड़ा सा printed form में दे दिया थोड़ा colorful में दे दिया आपको तो अच्छा लगेगा देखने में बस और इसमें कुछ और भी एक्स्ट्रा formula add-on कर दिये गए है sir sir क्या बात कर रहे है बिलकुल देखिए reorder stock level that is maximum level और maximum usage एक तो यह हो गया एक और formula और में ROL minimum stock level average rate consumption average reorder periods तो एक यह भी हमारा है level of inventory का part पर इसको याद रखना यह मैं लिख दूँ आपे लिख देंके वहाँ पर क्या है हमारा minimum stock level average consumption average reorder यानि average use into my average time क्या था हमारा minimum level कहा गया एक और formula लिख दिया जाए हाँ बिलकुल सर एक और लिख दो क्या है सर minimum level plus plus था न यानि यह फॉर्मूला भी इस्तमाल हो सकता है हाला कि देखा जाए ना तो आप इसको देखो यहीं से बनाया है आप minimum level को इधर दख दो आप इसको उठा के इधर उधर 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 करो तो बात वहीं आ जाएगे तो यह बता दिया वैसे और वैसे है नहीं है फॉर्मूला आप अगर दिमाग लगाते तो खुद भी बना लेते है सर EOQ को define कर दिया सर EOQ ऐसे निकलता है तो इसमें मुझे कोई बतानी कि मेरी हवशकता ही नहीं है चलिए सर minimum stock और maximum stock और बता चुके हैं आपको तो कोई दिक्कत नहीं आपको जैसे समझ में आता है वैसे कर सकते हैं वही सेम लिखा है आप देखना maximum में क्या लिखा है reorder quantity level average consumption वही लिखा हुए कोई बात में अगला आगया हमारा यहां पर दो formulae लिखे हुए although और यही चलने वाले हैं और एक बात और मज़े के सुनना जो हमारा यह chapter चल रहा है इस chapter के उपर हमारे accounting standard भी apply होते हैं 2, as2 के according भी चलता है और हमारे slaybers के अंदर कुछ costing के भी standards आए है जो की cost sheet पे apply हुआ है तो cost sheet नए आ गया है बच्चे परिशान रेसर नए वाला cost sheet कराओ एक point जो उपर आता था ना हमारा admin expense उससे थोड़ा नीचे shift कर दिया गया और कुछ changes नहीं है किसी तिर में format दिखा दूँआ बस उसमें और कोई बड़ी बात है नहीं या किसी पर किताब होगी तो किताब में देखोगी तो पता ही चल जाएगा inventory turnover rate ये कई बार पूछा जाता है एक सर और ये inventory turnover rate आपको बच्पन की याद दिलाएगा यानि class बारवी की जब आप निकालते थे ITR inventory turnover ratio क्या होता था COGS मैं थोड़ा simple format में divided by average stock बस और इसका उत्तर हमेशा निकलता था time ठीक है न है तो cost of material consumed during the period जिसको बोलते हैं COGS average stock held during the year तो COGS का formula क्या होता है sir COGS is equal to opening stock plus purchase minus closing stock या सर ये भी कह सकते हो COGS is equal to sales minus में GP और सर average stock क्या होता है average stock होता है opening stock plus में closing stock divided by two that's it बहुत rare point एके देखने को मिले आ जाता है कई बार चलिए सर इसी पे एक सवाल अगर इसी पे एक सवाल कर लिया जाए तो फिर हमारा काम थोड़ा असान हो जाएगा जो हमने देखा है उस पे सवाल देख लेते हैं चलिए सर करें start एक सवाल मैं भी यही बोल रहा हूं और किसी का लेवल पे नहीं है लेकिन सर टोटल वाले केस में तो दो सो यूनिट पे ओसी एसी है सर टोटल वाले कोस्ट में दो सो यूनिट पे ओसी इस इकल टू एसी है आप दो सो साथ पे निकालना वो एफ रॉक्स आएगा कोई दिक्कत नहीं है बच्चे कह रहे हैं के सर वहां पे ना दो सो यूनिट पे आ रहा है तो डेफिनेटली उस पे कोई दिक्कत नहीं है कोई परिशानी आप एक पर बैस से निकाल लेना ऐसी बात नहीं है मैंने कोई ऐसा हार्ड और फास नहीं करा कर यही होगा इससे पुरानी वीडियो जो बच्चे देखेंगे ना तो जो आप बोल रहे हो ना छे पर ही निकाला था मैंने लेकिन किताब में देखोगे तो उस पर निकाल रखा है किस पर तो वो चीज़ जो मैं समझाना चाहरा हूँ बस चलिए कोई बात नहीं कोई बात नहीं हो जाता है कभी पढ़ें सर कहता है टू कंपनी है आँ सॉरी टू कंपोनेंट ए और बी समझिएगा बात ए और बी का मतलब एक समान को तयार करने में कुछ ए का समान लगेगा कुछ बी का तब जाके एक समान तयार होगा कहने का मतलब यह है आगे देखते हैं इससे यह मारकर दिखनी रहा मेरे को लगता है वाइड जादा बहतर दिखेगा यह ब्लैक दिखेगा चलो कहता है नॉर्मल यूसेज फिफ्टी यह दो देखी नहीं रहा नॉर्मल यूसेज जो है वो फिफ्टी यूनिट पर वीक है तो सर पचास यूनिट पर वीक का मतलब एन्वल कितना होगा सर पचास यूनिट इन्टू में साल में बावन हफ्टे तो एक बार एन्वल निकाल लेते हैं 26 सो यूनिट कंजम्शन होगा कहता है सर मिनीमम यूसेज 25 है पर वीक मैक्समम यूसेज 75 है री ओर्डर क्वांटिटी पताएगा कोई बच्चा यह क्या है सर यह EUQ है इसके बाद री ओर्डर टाइम नहीं री ओर्डर क्वांटिटी EUQ हो गया री ओर्डर टाइम दे रखा है री ओर्डर प्रियएट हाँ हाँ वो मैं देख रहा हूँ टाइम कोई बात नहीं चलिए सर पूछा क्या है सवाल में Reorder Level निकालो Okay, R.O.L R.O.L बोलता है सर, Maxi into Maxi Maximum into Maximum सर, Maximum देखा जाए तो क्या है सर, Maximum देखा जाए तो है 75 और समय कितने 6, 400, तो भाई B कभी तो निकालना पड़ेगा उसका लग निकालना है, कोई बास ने अब इसमें बताया है नहीं किसका निकालना है A, B, C, D कर दिया है दोनों का निकालना है, कोई बास ने 75 into में 6, भाई साब, यह A का है A का 450 सर, आजाओ अब B के लिए कितने इंटू यह B के लिए 300 चलो जी Minimum Level R, O, L है या R, O, Q है L है Average इंटू Average Time अब याद रखना है, देखो Average न, Normal को भी Average कह देते हैं यही Average होता है Normally Average होता है Average का मतलब कहता है, नॉर्मल ही इतना यूज़ करना है तो वही होता है, ठीक है न तो सर, R, O, L किसका पहले हम A के लिए Minimum Level निकाल लेका चार सो पचास Minus पचास इंटू में पांच है कहा है हमारा Average अच्छा, चार प्लस छे दस पांच कुछ बच्चों के दिमाग से उपर चला गया यह तो सर, Average Time जो निकालेंगे ना Average Time आप A के उपर फोकस करिए Reorder Time के उपर A के उपर तो चार है और प्लस छे है Divide 2 That is 5, यह ऐसे निकला है तो 200 माइनस करो सर, अब B का निकाल लो B का क्या है सर 300 माइनस यह तो पचास ही रहेगा इंटू, यह कैसे निकालेंगे सर 2 प्लस में 4 divided by 2 यानि 3 तो देड़ सो, देड़ सो, देड़ सो तर 2 के जवाब दे दी हैं अब मैक्सिमम पे आ जाते हैं अगले पेज का इस्तमाल करना पड़ेगा मैक्सिमम का फॉर्मूला इस इकल टू, R, O, L, प्लस में E, O, Q, माइनस में मिनिमम यूज, इंटू में मिनिमम टाइम, समझे बात सर, R, O, L, ये निकाल रहा हूँ मैं A के लिए कलर चेंज कर देते हैं A के लिए R, O, L, 450 E, O, Q, कितने 300, मिनिमम 25, मिनिमम 4 तो सर, 750 माइनस में 100 650 अब निकालते हैं, B का B का सर, B में क्या है? ये question पता है, क्या practice question है, बस और कुछ नहीं है R, O, L, क्या था? 300, और 500 2 800 माइनस average level अब average level भी दो निकलेंगे, चार निकल जाएंगे, सर, average और वाला भी तो करेंगे अब सर, A का average level निकालते हैं, पहले A का क्या होता है, minimum level plus maximum level divided by 2, minimum क्या आया? A का maximum 650 और minimum A का minimum भाई या 200 और divided by 2, 850 divided by 2 400 and और EOQ, सरी, minimum level minimum level कितने हैं? plus EOQ 300 into 1 by 2 300 सर, कौन सा आणसर सही? का पहले वाला, दूसरे वाला सर, दोनो और दोनों के अंसर अलग हैं आपकर दोनों के अंसर अलग आते हैं और दोनों ही valid होता है किताब में भी given होता है टीचर भी यही बताएंगे आपको हाँ दोनों करके दिखा तो ने, क्या दिखा था सर इसके बाद आपका B वाला जो है ना, part B वाला part भी कर लेते हैं, आपको क्या hom work दें सर B वाला part भी कर लेते हैं, क्या hom work दें आपको B की बाद सेम फॉर्मूला है तो मिनिमूम कितना है सर बी वाले के लिए साथ सो पचास प्लस डेड़ सो डिवाइड बाइ टू डेट जेज आपका आठ एक नौ चार सो पचास इसका और वाले क्या लगेगा आपका क्या था मिनिमूम हमारा मिनिमूम लेवल एक सो पचास अरे ये गलत कैसे बता दिया आपने बी का तो एक सो पचास आपने क्या लिखवा दिया सही लिखवाएं प्लस वन बाइट टू यो क्या है पांसो सर धाई सो चार सो सर कौन सा ठीक दोनों ठीक किसी को डाउट सभी बच्चों ने जवाब बता दिया आपके क्याब का ही कोश्चन है सर ये आप देख सकते हैं आपके भुक का ही कोश्चन है एक कोश्चन मैंने कहा था मैं नेक्स प्लास में कराऊंगा देट इस कोश्चन ये था तो हम फटा फट चलिए आपके साथ मिलके इस सवाल को खतम करते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं ज्यादा हम टाइम बातों में ना लगा के इस पर आजाते हैं कोश्चन में क्या कहता है देख लेगे हाला कि पहले ही करवा देता मैं लेकिन मुझे लगा दूसरा कोश्चन है इक कोश्चन इसमें चलिए एक कोश्चन करते हैं जा कहता है कोश्चन में इस पर आज बच्चे नए जोइन हो रहे हैं उनको आज वाली क्लास समझ में नहीं आएगी उनको स्टार्टिंग से पहले मटीरियल देखना पड़ेगा या कॉस्चिट देखना पड़ेगा तो समझ में आएगा ठीक है ना और अभी जो बच्चे कंटीनिव थे इसमें जब से बैच ये वाला स्टार्ट किया था हमने ये चेप्टर वहाँ से सभी को समझ में आ रहा होगा तो फर्स्ट अफ़ पहले एक सवाल सवाल में क्या कहता है आपको यहां पे एक One-Twint-वाइब क्यों गीवन है त्री मथ सप्लाई के लिए तो कहता है थ्री मथ सप्लाई अगर हम सप्लाई की बात करें तो साल में चार बार थी मन्त होते हैं तो 4 इंटू में 125 यानि साल का annual demand एक हजार है एक हजार है कहता है cost जो है box का वो 125 है ordering cost यानि ओ वो है हमारा 250 carrying cost कहता है 20 तो इसका 20% होगा तो 125 इंटू में 20% that is आपका 50 पच्छास होगा, पच्छास होगा, पच्छास, that is पच्छास हो जाएगा, यू आर रिक्वाइड असर्टेन टोटल कॉस्ट एक्जिस्टिंग इन्वेंट्री पॉलिसी, अगर आप एक बार में एक सो पच्छिस ही लेके आओ, तो टोटल कॉस्ट क्या होगा, अगर हम एकनॉमिक ओर कॉवाइड गॉन्टिटी के साथ काम चलाएग, तो क्या होगा, तो पहले एक्शिस्टिंग में आ जाते हैं, एक्शिस्टिंग पॉलिसी के हिसाब से, टोटल कॉस्ट, तो सब टोटल कॉस्ट एक्जिस्टिंग के हिसाब से हमारा EOQ जो है न वो है चार क्योंकि चार बार चक्कर लगेंगे ना 125 हमारा एक तरीके से तो हजार यूनिट इंटू में एक यूनिट कितने का है 125 का ये तो हो गया कॉस्ट प्लस आपका क्या होता है प्लस होता है आपका ओर्डरिंग कॉस्ट यानि एन्वल डिमांड एक हजार डिवाइट 125 इंटू में धाई 100 प्लस केरिंग कॉस्ट 125 डिवाइड बाई 2 और इंटू में क्या आएगा 25 सर्फ सॉल्व करते हैं इसको यह आ गया एक लाग अगला पॉइंट अगला पॉइंट इयो क्यू के हिसाब से नियू के हिसाब से है न तो इयो क्यू क्या होगा सर्फ तू ए ओ डिवाइड बाई सी तू इंटू में ए क्या है एक हजार ओ कितना है हमारा पच्चेस का अंडर रूट निकालेंगे तो कितना आ गया सौ कितना आ गया यह एक हजार इंटू तू धाइसो यह ना ओटरिंग कॉस्ट अर्व कितना ग्मार इक मार्र ओ कितना इंट धूप्सटी जिवाइड प्रटसर्णंग उड और च उग्या आट्रऌ कितना लगड 2010 तू 1600 यह वरक्षछ आट्रिंट कितना है जो अनिख आटरिंट व कितना था नाटट्ठी URL ऑ्रटरिंट एक जंट अच्छा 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 गरबड़ गरदी यहां से भी गरबड़ हो गया से एक सो अस्ते इंटू पांच पांसो होगा सुरू से इगरबड़ हो गया चलिए फटा फट करेक्ट कर लेते हैं ज्यादा करेक्शन नहीं है यह बासट बासट पांसो है ना च्छासट अच्छासट अच्छा सब्सक्राइब फांसो अब सौ के इसाब से ले लो नहीं मैंने चेंज कर दिया वो अब सौ के इसाब से कॉस्ट ले लो तो सर हजार फिर हजार करना पांसो एंटू में तो एकसो पच्चिसी रहेगा प्लस सर ये भी गड़़ हो गया ना फिर था एक हजार आएगा ये क्यों वो तो ठीकी है उस पर फरकने पड़ेगा सर यहां पर ओर्डरिंग कॉस्ट क्या होगा ओर्डरिंग कॉस्ट एन्वल डिमांड पांसो डिवाइड़ वाइड़ सौ इंटू में दो सो पचास प्लस केरिंग कॉस्ट क्या होने वाला है सौ डिवाइड़ वाइड़ टू इंटू में पच्चिस तो sir ये कितना जाएगा बासट पान सो ये कितना जाएगे बारापचास प्लस ये भी बारापचास तो आ गया हमारा प्लस बारापचास और प्लस बारापचास 65,000 तो sir ये वाला accepted होगा, यहाँ पर कम cost आरहा है यहाँ पर देखे ज़्यादा कॉस्ट आ रहा है इस कुश्चन में यही बताना था आपको पेज नंबर 118 कुश्चन नंबर 3 भी करवा दो पेज नंबर देखना 118 पर कुन सा है इसके अंदर एक आंथर साइद गलत है मेरे साब से लास्ट वाला यह कोई तो गलत है यह सेम ही है 1999 क्या आप यह वाला कुश्चन कह रहे हूं जिसमें मिनिममम आपका 600 यूनिट है और मैक्समुम 100 यूनिट है यह वाला बोल रहे हूं डेंजर स्टॉक लेवल भी करेंगे अभी कुश्चन तो मिल जाए उस टाइप आप मुझे बताईए क्या यह कोईश्चन कह रहे हूं मैं इसका solution ही आपको provide कर दूँआ बिल्कुल simple है अभी मैं यहाँ पर करवाता हूं कुश्चन यह और अभी मिल जाएगा आपको उसके चिंदा ना करें मैं एक आगे इस चेप्टर में न जब हमने स्टार्ट किया था चेप्टर और तो इस चेप्टर को हमने बाटा था कि कितने पार्ट में हम इस चेप्टर को cover करने वाले हैं यह देखिए मैंने कहा था एक तो हम theory का portion रहेगा जो कि हम last में cover करेंगे mid में क्योंकि मेरा यह मानना है अगर मैं practical समझा दू तो ज़्यादा समझ में आता है EOQ done हो चुका है level of inventory भी पूरा done हो चुका है इसमें आपका stock inventory turnover कई वार पूछ लिया जाता है stock turnover जिसका formula भी मैंने लिखवाए कि stock turnover क्या होता है और एक है हमारा store laser store laser पता है कि हमारा वही लीफो फीफो जिसकी हम बात कर रहे है लीफो एंड फीफो जिसकी हम चर्चा कर रहे है तो सर आज आते हैं मैंने formula तो लिख दिया था शायद inventory turnover ratio यह मैंने समझाया था honors के अंदर काफी popular मैंने देखा दो से तीन बार आया हुआ सवाल लई है जिसके अंदर देखा जाए ना तो बार भी का ही है inventory turnover ratio और same questions होता है बस आपको उल्जा के पूछा जा सकता है तो इसको memorize रखिएगा inventory turnover ratio इसका हमेशा जो answer आएगा मैंने बताया था किसमें आएगा सर answer इसका time में answer आएगा turnover ratio cost of material consumed during the period मतलब COGS इसके बाद cost of average stock held during the period यानि कितना average stock है जिसको मैंने average stock नाम दिया था short में भी लिखा था हमने COGS का formula क्या होता है opening stock plus में purchase minus में closing stock जो की पहले था वो ही है formula नहीं बदलने वाला एक ये भी कह सकते हैं हम यहाँ पे लेकिन यहाँ पे पता है समस्या कब आ जाता है मैं बताता हूँ और average का formula ये है चलिए इस पे सवाल कर लेते हैं इस पे सवाल कर लेते हैं मैं last में करने वाला हूँ इसके सवाल फिर खतमी हो जाएगा ये चलिए सर्थ inventory टर्ण ओवर रेशियो क्या होता है सर COGS डिवाइड वाइड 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 एवरेज स्टॉक सर COGS क्या होता है COGS इस इकल टू प्लस माइनस क्लोजिंग सर एवरेज स्टॉक क्या होता है opening स्टॉक प्लस ये नॉर्मल है अब देखे सवाल मेरा मैं खुदी बना लेते हैं उस सवाल को लिख लेते हैं ऐसे एक्जामपल बुक में तो साइद ओनर्स में साइद गीवन है लेकिन आप धूढ़ना पड़ेगा इससे बेटर है कि मैं लिख लेता हूँ मैंने का सेल्स 10,000 जी पी आर 25% अन कोस्ट ओपनिंग स्टॉक ओपनिंग स्टॉक एक हजार लोजिंग स्टॉक जी आर ओपनिंग स्टॉक जी एक हजार 3,000 साही से लिखलता closing stop more than 3,000 opening find stop turn over ratio चलिए सर इस सवाल का जवाब simple वाला formula लगाने वाला सवाल दिया जाए तो मैं जानता हूँ कर लोगे formula लगाना है लेकिन यहाँ थोड़ा complicated कर दिया और यह सवाल पूछोगे सर क्या है यह material chapter का है मैं बोलूगा नहीं बस कहीं नहीं material word यूज हो रहा है इसमें जादा से जादा इसलिए डाल दिया गया है सबसे पहले formula लगाते है COGS तो COGS is equal to यहाँ use होगा sales minus GP क्योंकि यहाँ कहीं भी सवाल में आपको purchase नहीं दे रखता अगर आपको purchase दे देता तो हम opening minus में closing लगा लेते हैं तो sales minus में GP तो sir COGS नहीं पता sales पता है sir 10,000 और GP कहता है cost के उपर और यह न हमारा cost ही होता है यह हमारा एक तरीके से cost ही होता है इस बात का ध्यान दखना है आपको कि यह हमारा cost ही होता है तो क्या करेंगे हम x का कितने percent xy4 इसको solve करेंगे x plus में xy4 is equal to 10,000 x की value निकाल देंगे x की value निकल के आएगा कितना sir 8,000 सीधा मैंने निकाल दिया x की value क्या आगई और x क्या है हमारा cost है अब हमें निकालना है opening stock तो given है closing stock क्या कहता है घुमा के के closing stock जो होगा वो ज़्यादा होगा 3,000 किस से तो sir यहां opening stock होने वाला है 1,000 और closing stock होने वाला है 4,000 अब सारी बाते मिल गई आपको अब formula लगा दो ITR मैं short form में लिख रहा हूँ 8,000 divided by average stock average stock तर average stock क्या होगा 1,000 plus में 4,000 divided by 2 यानि पच्चस सो अब जो भी आ जाए है 3.2 तो लो जी एक इस टाइब का भी सवाल कर लिया बताईए कोई doubt अब नहीं एक बड़ा interesting point होता है बच्चे भूल जाते है एक word होता है more than एक होता है word time अगर मैं यहाँ पर लिख देता इसी sentence की जगह पर क्या लिखता मैं लिखता क्या closing stop two time off opening two time का मतलब है दो गुना यानि सर closing stop इस सवाल के अंदर आएगा हमारा 2000 तो time का मतलब होता है multiplication और more than का मतलब होता है plus कर देना और कई बार सवाल के अंदर time more than दोनों का इस्तमाल कर लेता है two time one thousand more than तो two time तो 2000 हो जाएगा एक हजार और जोड़ेंगे वो काफी complication में चला जाता है तो बड़ा basic सा देखो मैं दुबारा एक बार explain कर देता हूं मेरे सवाल में क्या था सर्थ sales दे रखा था और GP कहता है 25% on cost और ये है sales तो directly इस पे 25% नहीं निकाला जा सकता GPR लिख दिया मैंने GPR मतलब gross profit ratio अगर होता सिर्फ 25% तो मैं directly इस पे 25% निकाल लेता अगर sales पे होता तो साड़े 700 रुपय आ जाता COGS लेकिन यहां पे cost कह रहा है अब COGS निकालने का formula एक होता है हमारा opening stock, purchase और closing तो opening तो है और closing भी है लेकिन purchase दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा सवाल में तो ऐसे situation में हम दूसरा formula यूज करते हैं क्या sales minus GP तो हमने एक और formula यहां लगाया COGS is equal to sales minus में GP सर अगर हम sales में से GP को घटा दे तो sales क्या है सर दस अजाद और GP कहता है कि जो भी तुमारा cost होगा और सचाई यह है COGS का मतलब ही cost है तो बोलता है जो भी cost होगा उसका 20% तो let assume कर लिया हमने COGS को X इतने % कहा 25 तो मैं अगर इसको explain करूँ तो explain में जाओगे तो आप X का 25% निकालोगे that is 25 बटे 100 करो गया जो कि आपका यही बनेगा ultimately calculation जमागटा करके इसके बाद हमने X का value find किया that is हमारा X थाक COGS COGS यानि cost आ गया अब opening stock और closing stock निकाल लिया closing stock को कहता है कि more than 3000 opening कहने का मतलब है closing stock जो है वो opening से 3000 जादा है तो भाई या opening 1000 तो उससे 3000 जादा कर दो यानि 4000 तो closing आगया 4000 अब simply हमने formula में put कर दिया बताईए कोई doubt purchase को लेट नहीं किया मैंने cost को लेट किया है clear अब lifo fivo हम अगली class पे लेके जाते हैं lifo fivo लेकिन आप पहले सुन लेजिए lifo fivo का topic को हम अगली class पे लेके जा रहे हैं क्यूंकि वो आदे गंटे में नहीं हो सकता नहीं तो हम अभी cover करते हैं ugly class में lifo fivo करके हम खतम करेंगे और उसके slide भी लग जाएगा और साथ के साथ कोशिस रहेगी कि हम theory भी कर ले सर theory में क्या कराओगे आप इस chapter में से सबसे ज़्यादा theoretical question पूछा जाता है जैसे की ABC analysis क्या है एक है ABC activity based costing वो नहीं ABC analysis क्या है A category, B category और C category है क्या costing में यह समझेंगे, एक store laser और bin card के बीच में क्या फरक रहता है यह समझेंगे, बहुत most, आपका frequently asking question है एक पूछा जाता है के JIT क्या है आपका JIT JIT just in time बोला जाता है, इससे क्या समझते हो, यह समझेंगे उसके साथ साथ आपके level of inventory के जो फॉर्मूले देखे, उसी फॉर्मूले को theoretical में कैसे explain करना यह देखेंगे, इसको करने के बाद हमारा यह portion हो जाता है, खतम इसके बाद अगला जो chapter हम start करेंगे, इसको खतम करने के बाद, इसी week start कर लेंगे, that is आपका होगा process accounting process accounting बड़ा simple सा chapter है, हलाकि मुझे contract के बाद करना था, लेकिन यह बीच में रह गया था, तो इसके मैंने करवा दिया, internal की वजह से, उसके बाद हम process करेंगे, मैं अपने chapter कराने के बता दूँ, पहले कोई कौन-कौन सा करेंगे, कुछ बच्चे अगर सोचेंगे कि दिक्कत हो जाएगे, इसके बाद मैं जो chapter कराने वाला हूँ, वो है process, तर इसमें से 15 नंबर का सवाल पूछा ही पूछा जाएगा, और आगे पीछे से कोई ले ना दे ना लिए, यानि मैं जो अब आगे chapter लेके चलने वाला हूँ, क्योंकि daily basis पे बहुत बच्चे enroll होते हैं, तो उनको मैं समझा दूँ, कि जो भी chapter आगे नया start होगा, आपको intimation मिल जाएगा और साथ के साथ, आपको उस chapter में बिल्कुल भी यह नहीं सोचना कि पिछला तो कुछ नहीं रह गया, connected तो नहीं है, कोई connection नहीं रहने वाला पीछे से, इसके बाद number 2 पे, इसके बाद अगला जो chapter हम start करेंगे, वो करेंगे हम overhead, या labor कर लेंगे, labor काफी बच्चों की सिकायत रहती हमेशा, तो labor करेंगे, labor के बाद हम करेंगे overhead, और सर, overhead में से, एक होता है machine hour rate, और एक होता है distribution, और एक होता है rate, overhead को basically तीन chapter में बाटा गया है, जिन बच्चों का internal है, वो बार-बार पूछते हैं, सर, जो previous year के lectures हैं, उसमें overhead पूरा नहीं है, तो मैं उन बच्चों को कहना चाहूँगा, उसमें मैं इन chapter wise कराता हूँ, मैं overhead को, यानि एक मैं कराता हूँ machine hour rate, अलग chapter, overhead का ही पाट है, और एक overhead distribution, उसे अलग separately लेके चलता हूँ, बड़ा chapter है यह, इसके बाद हमारा चार नंबर पे start होगा service cost, चार नंबर पे start होगा हमारा service cost, service cost के बाद जैसे ही हमारा यह खतम होगा, कितने chapter रह गए, एक, दो, तीन, चार, और क्या रह गया, हाँ, क्या, अब इसके बाद कुछ ऐसे chapter है, जैसे a, b, c, activity-based costing, और ऐसे ही है, integral known, एक बाद दिखाना है, new book में है भी है, हटा दिया यह, प्रोग्राम में तु नहीं है, cost control and known integral account, ओके, एक है cost control, बस, आप मान के चलिए, जो बच्चे scare हो रहे थे, कि कैसे करेंगे, जो बच्चा in chapter, देखो हमारा लेवर्स इतना ही pending है, ज्यादा नहीं है, इसमें pending, क्योंकि हमने cost sheet कर लिया, हमने reconciliation कर लिया, हमने contract account कर लिया, और हम material खतम करने के stages पे हैं, चार chapter done हो चुके हैं, और एक, दो, तीन और चार chapter यह pending है, जिसमें से समय भी मैं बता दूँ, इसके अंदर मुझे लगने हैं दो दिन, labor costing में, process थोड़ा लंबा जाएगा, इसमें मैं one week से plus लूँआ, यानि two week माल लूँआप, और बाकी इसमें आपका लग सकता है two week plus, और इसके अंदर लगेगा आपका four class, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं, मेरा target यह है कि आपका 15 में से exam है, मैं 15 तारिक, 15 या 25 तारिक तक अपरेल में खतम कर दूँगा, costing तो at least, अब इसके बाद सर, जो कुछ chapter मन में आ रहोगा सर, आपने single output का नाम नहीं लिया, सर आपने job batch costing का नाम नहीं लिया, सर आपने joint product और by product का नाम नहीं लिया, सर ये दो chapter भी इसका नाम नहीं लिया, फिर दो दिन में भी तो ये तीन चार चप्टर करें जा सकते हैं, बड़े chapter ये हैं जिसके अंदर हमारा ज्यादा समय जाने वाला है, ठीक है ना, तो next class में हम material to be continue रखेंगे, सर, new schedule भी हम join कर सकते हैं, बिलकुल, इसी के according चलना है, बाकी मैं कल दुबारा से एक आप लोगों को time table की basis पर बना के दे दूँगा, मैं, मैं महेश्वरी मित्तल के सारे question करवाता हूं maximum, अब इसके बाद 10 year जैसे आ जाएगा, 10 year के भी कराने लगूँगा, सर, share capital, अरे share capital कहां सा आ गया, मैं डलवा दूँगा, कल सबसे पहला, आज ही करता हूँ, आज डल जाएगा, आपका अब है, पर पेज नमबर 158 प्रोग्राम नहीं आया, इस question को मैंने दे दिया बच्चों को होमवग में करके solution आएगा, आपको सीरा भेज दूँगा, या मैं ही करके दे दूँगा, आप corporate का 10 year तो ले सकते हो जाके market में, आज day जैसे मैंने बताया के कल, या most probably पर सो, मैं कल नमबर ही लिख दूँगा, जो कि corporate का सारा 10 year sold out करते हैं, मैं नमबर कल दे दूँगा, अभी दूँगा तो आप परिशान करोगे उनको, तो मैं नमबर ही दे दूँगा, जिससे कि आप easily contact कर पाऊगे, बिल्कुल, नोट्स, नोट्स बिल्कुल, ये सारे जितने भी upload हो जाएंगे आपके, चीक है, good night, कॉस्ट के 10 year में one week और लगेंगे, arrange हो रहे हैं question, पुरानी हो, चीक है, येस, revision तो one short revision रहेंगे वो सारे, चल ये ठीक है, good night, मैं चेक कर लूँगा, मैं कल से सारे जितने भी वीडियो में उपर नीचे हो गया हैं नए application के विए से, उसको ही मैं कल से देखना है, start कर रहा हूँ, ओके, good night, की कारो, आए जुट्ट धिए अए, ज तो डाइवा, कि अरते शुट्ट कि आते एक वी वीडियो दो ऊख गपर और एक राल, कि आते, तो ओकना है, कि तो खिए, वेरी वेरी गुड एवनिंग वेरी वेरी गुड एवनिंग वोईस चेक करिये क्लियर है तो हम आगे बढ़ें आज आज की क्लास थोड़ी सी लंबी और इंपॉर्टेंट आगे यह दोड़ियर सक्षिए लग्वियर दोड़ी टोड और दोड़ी क्लियर बाएट यह दुड आगे अवचे प्रेम एवनिग चलिए सर इस्टार्ट करते हैं ध्यान से देखते जाईएगा आप कि कैसे करना है नहीं करना है सारी चीज एक बहुत सिंपल सा चप्टर है चप्टर का नाम है हमारा material कहलो या inventory कहलो इस चप्टर के बारे में थोड़ा सा मैं बता दू ये आपके semester one में और एक semester four में यानि दो semester है एक है semester one और एक है semester four ये same concept semester one में भी पूछा जाता है और semester four में भी पूछा जाता है अगर मैं बात करूँ semester one और semester four की तो date sheet आगई तो मैं कह रहा था semester 1 और semester semester 1 जो है ना हंजी voice आ रही है रुख जो एक मेंट semester 1 के अंदर इसको inventory के नाम से और semester 4 में इसे material के नाम से जाना जाता है लेकिन semester 4 के अंदर ये inventory वाला part तो रहता ही रहता है इसके साथ कुछ extra भी होता है यानि ये chapter 2 हिस्से में semester 4 में बाट दिया जाता है एक तो जो आप में आज करेंगे ये और plus में extra और semester 1 के अंदर ये inventory वाले नाम से जाना जाता है और मज़े की बात है semester 1 में भी ये 10 नंबर का सवाल पूछा जाता है और semester 4 में भी 10 नंबर का मैं हर बार बताता हूँ बच्चों को semester 1 में भी और जब semester 4 में होता है तब भी मैं बताता है भी ये important है पढ़ लो जैसे कि आपका share capital बारवी में भी पूछा जाता है और semester 4 के अंदर भी पूछा जाता है तो same कुछ न कुछ link रहता है तो आज हम इसको detail में समझेंगे और इतना बड़ा chapter नहीं है कि इसके लिए हम 2 से 3 दिन लगाएं मैं अगर सिर्फ एक question कर दूँ ना इस chapter का 1 से 2 question तो clear हो जाता है कि भाई या इसी के अंदर ये chapter समझ में आ जाता है बड़ा simple सी बात है बच्चे कह भी रहें सर लीफो फीफो एवरेज बिलकुल सही जवाब दे रहें बच्चे तो inventory बिजनस का न सबसे बड़ी trends हैं और ज़्यादा से ज़्यादा जो business है वो survive नहीं कर पाते है सरिफ inventory management ना होने की वज़े से सर inventory का मतलब क्या है सर सर stock सर stock का मतलब क्या है जो आप माल लेके आते हो ना तो माल जब लेके आती हो तो इसे manage करना थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है manage करना थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है और especially जहां पर बहुत बड़े quantity के अंदर deal किया जाता है जैसे सर मैं बात करता हूँ chemist की chemist की chemist की market ऐसे है ना जो दबाई वगर बेचते है chemist उनकी market ऐसे है कि उनके medicines के उपर expiry date ना बहुत जल्दी की होती है medicine पर कुछ पर जादा दिनों की भी होगी कुछ पर जल्दी और कुछ medicine उनके ऐसे भी होते हैं जो कि बिक नहीं पाते जैसे कि माल लेते हैं कि कोविड के टाइम पे आप suppose example कोविड के टाइम पे आप देखो तो कुछ medicines ऐसे थे जो कि बहुत बिक रहे थे या फिर कुछ equipment ऐसे थे बहुत बिक रहे था बिक नहीं बंद होगे क्योंकि लोगों को ज़रूरत ही नहीं है तो chemist के दुकानदार में अगर एक गलती कर दे तो अभी के अभी कुछ एक mistake कर दे ना उनका ये पूरा जो chemist का दुकान का एक system होता है ना वो थोड़ा सा rack बना के रखते हैं हर सी जो का ठीक है ना तो जैसे हमने एक समान खरीदा माल लेते हैं एक समान एक तारिक को खरीदा एक समान दो तारिक को खरीदा एक समान चार तारिक को खरीदा सेम समान है हमारा ये जो हम बेचते हैं regular basis पे तो अब एक तारिक को खरीदा दो तारिक को खरीदा तीन तारिक को खरीदा चार तारिक को खरीदा इनको क्या करना होता है सबसे latest वाला कुन सा है जो मैंने कौन सा खरीदा होगा सर चार तारिक को जो खरीदा होगा, वो सबसे latest होगा, क्योंकि मैंने इसे अभी recently चार तारिक में खरीदा हो, सबसे पुराना कौन सा होगा सर, एक तारिक तो अब expiry जल्दी किसकी आ सकती है, एक तारिक वाले की आएगी या फिर चार तारिक वाले की पहले expiry एक तारिक वाले की आएगी, चार तारिक वाले की बाद में आएगी, जब हम counter के अंदर समान रखते हैं, तो समान कुछ हम यहां रखते जाते हैं, तो जो पुराना वाला माल होता है, वो पीछे जाता जाता है वो पीछे जाता जाएगा short out करने के लिए ये method बनाये गया है कुछ organization के अंदर ऐसा रहता है कि भाईया पुराना माल हम बाद में बेचेंगे पुराना समान ज्यादा महंगा बिख सकते आगे चल को तो उसको बाद में बेचेंगे कुछ दुकानदार ऐसा करते हैं कि भाईया पुराना समान पहले बेच दो खराब हो सकता है हम पहले नए वाले को रख लेते हैं और पुराने वाले को बेच देंगे और कुछ दुकानदार बोलते हैं भाईया नए और पुराने में कोई फरक नहीं है हम daily basis पे बेचेंगे तो तीन तरीके के दुकानदार होते हैं तो उसके अलग-अलग नाम है इस चप्टर में हम क्या सीखने वाले हैं पहले हम चप्टर का कूर थीम देख लेते हैं चप्टर के अंदर क्या सीखेंगे हम मान लेते हैं एक हमारा factory है ध्यान देना आप, इस चप्टर के अंदर क्या सीखेंगे, मान लो हमारा फैक्टरी है, बिलकुल ध्यान दीजिए आप, एक फैक्टरी है और फैक्टरी के अंदर समान बन रहा है, और यहाँ पे एक हमारा गोडाउन है यहां पर एक गोडाउन है या वेर हाउस कहलो गोडाउन या वेर हाउस और इसके बाहर यहां पर आपका क्या है सर यहां पर शोरूम है या फिर दुकान कहलो जहां से समान को आप पब्लिक को बीच होगे यह चेंड चलता है यहां पर जब कभी भी क्या करते हैं यह फैक्टरी से समान खरीद के यहां पर लेके आते है फैक्टरी से समान खरीद के यहां लेके आए और यहाँ पे बहुत बड़ा एक store होता है जहाँ पे समान को store किया जाता है बड़ी simple सी बात है मैंने तो इसका real example देखा हुआ है real example मैंने देखा है आप भी देखोगे चांदनी चौक वगरे पे जाओगे न तो यह एक wholesale market है आप देखोगे दुकान इतनी इतनी सी है आपको sample रखते हैं सरफ दुकान पे तो यह एक तरीके से माल लो यहाँ पे दुकान पे sample go down है यहाँ पे अब इस go down पे यह क्या करते हैं phone करते हैं यहाँ पे so room से के भाया हमें इतना माल भीज़ दो तो यह go down के उपर जो बैठा है ना accountant जो go down पे accountant बैठा है इसकी जिम्मेदारी बनती है कि इसको कौन सा समान भीजना है नए वाला पहले समान भीजना है या पहले पुराने वाला समान भीजना है या चलेगा दोनों में से कोई भी भीज़ दो पहले फटा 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 आया order तो यहाँ पर जो वेक्ती काम कर रहा है, जो यहाँ पर वेक्ती अकाउंटिंग कर रहा है इसकी अकाउंटिंग को basically हमें समझना है और जो यहाँ पर वेक्ती बैठा होता है वो register के अंदर entry करता है आप कई बार देखोगे ना तो कई बार go-down से जब समान आता है ने रखे ट्रक आपने कई बार मूवी बगएरे में देखा हो या रियल लाइट में देखा हो जब go down के अंदर समान आ रहा होता है तो वहां का जो go down के बाहर guard होगा या फिर go down को जो पूरा समालता होगा वो register लेके उस guardi का number और normally आप कहीं अच्छे कहीं भी society हमें accounting इसकी करनी है तो इसका मतलब जब ये factory से समान आएगा तो ये खरीद नहीं रहा ये क्या कर रहा है receive और जब ये समान यहां भेज रहा है तो ये बेच नहीं रहा, ये क्या कर रहा है issue कर रहा है कई बार ऐसा भी हो सकता है कि हमारा मतलब के मान लेते हैं कि इतना ज़्यादा हम busy हैं या फिर हमने ध्यान नहीं दिया हमने गलत माल भीज़ दिया हमाँ पे showroom में बोलेगा यार ये तुने क्यों भीज़ दिया ये तो पहले से पढ़ा था तो वो समान क्या होगा हमारे वापसी आ जाएंगे जिसको बोलते हैं रिटन आ गया ठीक है ना कौन सा रिटन आया जो इसू किया था वो क्या आ गया हमारा रिटन हो गया कई बार क्या होता है कि showroom वाले ना showroom वाले डील कर लेते हैं customer से phone आया showroom में कि भी या मुझे इतनी quantity चाहिए समान क्या मिल जाएगा ऐसे situation के अंदर आगर आपने बोला इतनी quantity समान चाहिए मिल जाएगा showroom वाले ने बोला कि showroom वाले ने customer को बोला जी मिल जाएगा showroom वाले ने यहाँ पर पूछा किस से इस accountant भाई हजार quantity भीज दे इसने बोला सर अभी भीजवा रहा हूँ दोनों तरफ से ओक्ये ये भी बोल रहा है भीजवा रहा हूँ इसने भी बोल दिया दे दूँगा लेकिन दुकान में देखा तो सिर्फ कितने quantity थे इसके पास 900 quantity ऐसा भी possible होता है तो जब कभी भी हमारे पास समान नहीं है लेकिन हमने आगे promise कर दिया कि हम आपको दे देंगे ऐसा नहीं है कि उसे नहीं देंगे देंगे जरूर कहीं और से arrange करके चाहे देना पड़े तो जब हमारे go down में समान नहीं है लेकिन मैंने बोल दिया मैं दे दूँआ तो उसको बोलते है shortage उसको क्या बोलें कि हम क्योंकि shortage पढ़ गया हमारे पास समान का simple सा देखो word जो बनाय हुआ है अगर आप सही से पढ़ाई करते हो ना सही से study करते हो ना तो जो शब्द बने हुए चाए इंग्लिश का हो चाए हिंदी का daily uses में accounting में तो use करते हो लेकिन उसे connect नहीं कर पाते है बिल्कुल अच्छे तरह कैसे normally अगर मैं बोलू ना shortage तो आपको पता है shortage का मतलब क्या है लेकिन अभी मैं आपको बता रहा हूँ कि भाईया समान था नहीं लेकिन मैंने किसी को promise कर दिया तो वो किसका part माना जाएगा हमारा shortage का बाद तो यहाँ पर हमने दो बाते सीखी हम accounting किसके लिए करना है हम समान बेचने वाले भी नहीं है और हम समान खरीदने वाले नहीं है कही न कहीं हम एक mediocre हैं जो कि हम समान को क्या करने वाले हैं manage करने वाले हैं जिसको समान का मतलब क्या stock को manage करने वाले हैं और stock कहीं न कहीं एक material होता है और इसको कहीं न कहीं क्या बोलते हैं inventory accounts के अंदर accounts के अंदर इसको govern करने की जिम्मेदारी AS2 थाता है accounting standard 2 कहता है कि भाईया इसकी देखरेक मैं करने वाला हूँ accounting standard 2 कहता है हमें जिसके उपर apply होता है तो हमने क्या देखा सर अब सर ये कैसे करेगा maintain ये साधारन वेक्ति अगर आपको इदिया जाए तो आप बिल्कुल register में एक maintain करोगे तो register में कैसे maintain करोगे कोई भी column हो सकता है मान लेते हैं कि एक column दो column और तीन column बना लिए मैंने suppose करो बना लिए यहाँ पे जो मेरे पास receive होगा उसको लिखता जाओंगा मैं यहाँ पे जो मेरा issue होगा उसको लिखता जाओंगा और यहाँ पे मैं लिख दूँगा कितना balance है मानलो मैंने रिसीव किया 100 यूनिट बेचे मैंने भेजे कितने यूनिट अस यूतिक बच कितने गए पीस यूनिट तो हमें यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ यूनिट का हिसाब नहीं रखना यूनिट के साथ साथ हमें उसके अमाउंट का भी ध्यान रखना है ताकि हमारा अकाउंटेट जो है एक्चुल फिगर आउट कर पाए क्योंकि हमने बोला कि भीया तुझे मैंने न 100 रुपे वाला समान दिया है तो यह तभी प्रॉफिट मार्जन करके आगे बेचेगा कई बार दुकान पे ऐसा होता है बोलता कि भी यह दो तरीके के स्टॉक है एक पुराने MRP वाला एक नए MRP वाला है पुराने वाला स्टॉक पढ़ा हुआ है आपको थोड़ा सस्ता पढ़ जाएगा और नए वाला स्टॉक है वो आपको अन MRP मिलेगा ऐसा कई बार आपको दुकान पे देखने को मिलेगा तो सेम वही तरीका होता है क्यूकि इनके पास स्टॉक का सारा का सारा क्या रहता है अपडेट रहता है सर आपने कॉस्ट अकांटिंग की टाइमिंग दिया था पता नहीं क्या बाते कर रहे हैं भाई जो भी है ना आपका अभी जो भी है कॉस्ट अकाउंटिंग का माल लो आप जो भी है अभी आपकी क्लासिस चलेगी जब तक ये चप्टर पूरा भी खतम नहीं हो जाता आप सरिफ देखते जाईए समझते जाईए फिर सारे टाइमिंग वगरा जो भी जो बच्चे है नियू जोइन होते हैं तो मैं उनको बोलना चाहूंगा का भीया आप आज जोइन हुए कोई फरक नहीं पड़ता पिछला चप्टर आपको आता है या नहीं आता ये किसी से लिंक नहीं है आज आप आए हो तो बस तसल्ली रखो कि आज जो भी सीखोगे अच्छे से समझ में आ जाएगा तो यहां पर हमारा सबसे पहली बात हमने क्या देखा सर हम जो अकाउंटिंग करने वाले हैं किसके लिए अकाउंटिंग करने वाले हैं गो डाउन के लिए और गो डाउन वाले क्या बनाएंगे एक रजिस्टर बनाएंगे सर रजिस्टर में कितने कॉलम ख से माल आया हुआ हमें कहीं पास स्टॉक कितने का पड़ा हुआ है जो बच्चे टैली वगरा करते हैं लाइफ में accountant वगरा की बोलते हैं job करेंगे tally करेंगे तो उसके अंदर अच्छा खासा inventory management का stock inventory एक tally के अंदर होता है option inventory management भी करना पड़ता है तो वो यहीं से management करना होता है same ऐसा वो computerized format में बन जाता है और ये वाला same हमारा क्या बन जाता है एक manual format में जो हम सीखेंगे manual के computerized तो अभी हम कर नहीं सकते sir अगर हम receive करेंगे ना तो तीन बातों का ख्याल रखना है एक sir कितने quantity आया ये ख्याल रखना है एक किस rate का आया ये ख्याल रखना है और एक total cost कितने की पड़ी हमें ये ख्याल रखना हमें क्योंकि उनके साथ ना bill भी आता है मान लेते हैं मेरे पास 1000 quantity आया तो मैं 1000 के इसके नीचे लिख दूँगा दो रुपे वाला था तो मैं किसके नीचे लिख दूँगा इसके नीचे लिख दूँगा और फिर total कितने का हो गया 1000 इंटू में 2 total हो जाएगा हमारा 2000 जब हम बेचेंगे तो तब भी तीन बातों का ख्याल रखना है सर बेचेंगे तो कितने quantity हमने बेच दिया किस rate का बेचा और फिर हमारा पास total कितने का बिका ये रियाद रखना है जब balance होगा तो balance में भी तीन बातों का ख्याल रखेंगे क्या-क्या quantity rate और total कितने का बचा है तो कुछ-कुछ format ये basically कोई ऐसा statement का format नहीं है मैंने बोला नहीं कि एक तरीका है बनाने का जिससे कि हमारा काम आसान हो जाता है सर इसको इसके अंदर ना कुछ-कुछ methods भी है काम करने का मैंने बोला नहीं कि पहले वाला पहले बेज़ देंगे बाद वाला बाद में बेचेंगे तो इसमें ना कुछ methods है तो कितने methods है इसके अंदर वो भी हम देख लेते हैं फटा-फट कि inventory में कितने method हैं inventory के अंदर inventory में कितने method है inventory के ऐसर chapter बोलो material बोलो कुछ भी बोलो आपके इच्छा है कितने method है हाला कि बहुत सारे method होते लेकिन purely हमारे लिए और जो सबसे ज़्यादा popular method है ना वो तीन method माने जाते हैं और हम तीनो method को ऐसे नहीं लिखेंगे पहले मैं लिख दूँ समझा दूँ फिर उसके बाद चलेंगे हम उस method से सर कौन-कौन से तीन method है example देखिएगा example देखिएगा मान लेते हैं हमारे पास एक तारिक को समान दो तारिक को समान तीन तारिक को समान और पांस तारिक को समान इस दिन मैंने 100 unit, 200 unit 300 unit और 400 unit यह हमारे पास समान पड़ा हुआ है यह stock है हमारे पास ठीक है न अब हमने क्या करा यह stock है अब इसके बाद मैंने कहा कि भाईया इसमें से कुछ stock को ना भीजने कर ताहिम आ गया है, मेरे पास phone आया और बोला भाईया समान भीज दो मेरे पास phone आया और बोला समान भीजो भीजने का मतलब क्या कर दो issue कर दो अब मैं यहाँ पर ऐसा कर सकता हूँ कि मैं यह वाला समान भीज सकता हूँ या फिर यह वाला समान दो option है मेरे पास available rate के इसाफ़ से मैं register में entry देखूँँगा कौन सा समान भीजना है अब मेरे go down के अंदर एक तारिक को समान आया दो को आया तीन को आया और पांच को आया सबसे पहले कौन सा समान आया मेरे go down में एक तारिक वाला तो मैंने क्या करा एक बार को यह वाला समान मैंने भीज दिया यह वाला समान मैंने भीज दिया उसके बाद फिर से फोन आया भी या और 50 यूनिट भीजो, 100 तो भीज दिया और 50 भीजो, मैंने उसके बाद कौन सा भीज दिया, ये वाला, फिर मैंने क्या करा, 8 तारिक को और 800 यूनिट खरीद लिये, फिर मेरे पास फोन आया तो मैंने ये वाला भीज दिया, यानि मेरा ट पहले आ रहा है, उसको हम पहले भेज देते हैं, यानि अगर इसमें से मैं बात करूँ कि भीया, एक, दो, तीन, पाँच, आठ में से पहले कुन सा है, तो जवाब है सर, एक वाला पहले हमारा आया, तो यानि जो पहले आया, उसे पहले भीज देंगा, थोड़ा सा इसको इंग्लिश में हम बात करें ना, इंग्लिश में कैसे ट्रांसलेट करेंगे, ट्रांसलेट करेंगे, जो पहले आयेगा, यानि फॉस्ट, फॉस्ट आया का मतलब क्या होगा, इन, और भेजेंगे भी कौन सा, फॉस्ट, और गया का मतलब आउट, तो इसको प्यार से हम शॉर्ट कट में अगर लिखें, क्या बोलेंगे, फीफो, एक्जामनर भी जानते हैं कि भीजा, लंबा नाम हो जाता है कॉश्ट पेपर में, तो वो इस नाम को क्या इस्तमाल करते हैं, फीफो के नाम से बोलेंगे, फीफो का मतलब यही सिंपल सी बात है, पुराने वाला समान भाईया, पहले बेचा करो, जो पहले गोडाउन के अंदर आए, उसे पहले बेचो, तो इसका फुल फॉर्म क्या होगे हमारे, फुल फॉर्म क्या है, फॉर्स इन, फास्ट आउट, पहले नाम में देख लो क्योंकि बहुत बच्चे नाम में कन्फ्यूस रहते हैं कि क्या करना है, फास्ट इन, मतलब गोडाउन में पुराने, मैं लिख देता हूँ, कौन सा माल, इस वाले सिचुएशन में, अगर यह करना है, इसके बाद माल लेते हैं, एक और मैं टिंडिंसी आपके सामने लेके आया, एक और लेके आया मैं आपके सामने सिचुएशन, सर क्या सिचुएशन लेके आया, कि माल लेते हैं, आपके पास डेट हैं इतने सारे, और डेट इतने सारे, मैंने कहा, मिर मिर पास फोन आया यहं pen scion को देखिएगा मैं issue करने जा रहा हूं मिर पास phone आया विए एक ऐसम कर कर लो 200 unit भीज दो मैंने क्या कर यहां से 200 unit उठा के भीज दिया फिर phone आय अब भीए एक काम कर लो 700 unit और भीजो मैंने यहां से फिर से उठा के भीजा की तने सर 600 यहां तो और मैंने 100 यूनिट यहां से उठा के भीजा तो अब मेरा जो काम करने का तरीका है वो थोड़ा सा अलग है सर मैं पहले कौन सा भेज रहा हूं नए वाला पहले भेज रहा हूं अब इन में से अगर मैं बोलू के भीया इन में से सबसे लास्ट में कौन सा हमारे गोडाउन के अंदर एंट्री ले रहा है तो आप बोलेगे सर आठ तारिक वाला जो है सबसे लास्ट में गोडाउन में एंट्री ले रहा है आठ तारिक वाला सबसे लास्ट में एंट्री ले रहा है मैं सिंपल सी बात करूँ तो सर फॉस्ट इन फॉस्ट आउट और लास् को हम लिखक चांगे लास्ट और आया का मतलब इन और बेचेंगे कब कि फ़र्स्ट और आउट में बेचेंगे इसलेए इस्तमाल कर रहा होँ यह Thição समझ में आता है बीचेंगे यानी जा रहा है हमारे 성 अनि सर यहां पर देखा जाए तो हमेशा आप क्या करोगे new वाले को issue करोगे new वाले को issue करें सर यहाँ पर कौन सा stock issue करोगे सर new वाले को issue करोगे exam में देखो सवाल आएगा बहुत आसान है कई बहुत आसान लगती है और हमें विश्वास भी नहीं होता कि exam में question इतने number का आ सकता है लेकिन आता है तो आता है उसमें कुछ कर नहीं सकते है कुछ organization ऐसा है अब ये तो तारीक वाइस था ठीक है ना तारीक वाइस था इसका काम अब कुछ organization ऐसा है जिसका pricing इतना sensitive होता है हर एक time में change हो जाता हर एक time में एक दिन में वो माल लेते हैं एक तारीक को समान खरीदता है एक तारीक को कैसे खरीदता है सुबह 8 बजे खरीद रहा है 9 बजे खरीद रहा है 10 बजे खरीद रहा है 11 बजे खरीद रहा है 12 बजे खरीद रहा है फिर 2 बजे यानि एक दिन में ही कई वार समान को खरीज रहा है और फिर इसको supply कर रहा है कुछ ऐसा काम है कि एक दिन में मैं कई वार समान को खरीजता हूँ और फिर मैं क्या करता हूँ supply कर रहा हूँ तो ऐसे situation में ये market काफी sensitive होता है sensitive होने का मतलब कि सर हम एक दिन के प्राइज में ये डिसाइड नहीं कर सकते हैं कि पहले कुन सा भीजना है अब इसके अंदर ऐसा नहीं है यहाँ पे तो लास्ट इंट फर्स्ट आउट या फर्स्ट इंट फर्स्ट आउट इसलिए हो गया क्योंकि तारिक था हमारे पास एक बार समान आये हम आराम से बेठी हुए है उसके बाद हमने क्या कर रहा है उसको भीज दिया भाई फिर दुबारा समान आया फिर देखेंगे यहाँ पर तो फटा फटा आ रहा है हम अब कौन सा समान पहले देए यह तैल करना बहुत मुश्किल होता है तो यहाँ पे क्या करते हैं, average का सहारा ले लेते हैं, कि हम क्या price पे बेचेंगे उसको, average पे, हम उसको बेचेंगे किस price पे, average पे बेचेंगे, तो average पे जब बेचेंगे, तो उसका नाम हो जाता है हमारा सर, weighted average, यहाँ पे क्या है, simple average भी syllabus का पार्ट है, लेकिन weighted average, weighted average, method, थर्ड, वेटेज का मतलब सर, ये उनके लिए पॉसिबल होता है, जो फ्रिक्वेंटली खरीदते हैं, और ये सारा काम पता है कौन करते हैं, वैसे ये करते हैं, जैसे कि money exchanger है, money का price जो होता है, वो बहुत जल्दी जल्दी फ्रिक्वेंटली क्या होता है, सर, change हो जाता है, ग पही बार जाना, parents से पूछना, कि gold लेने जा रहे हैं, तो आप जब gold लेने जाओगे ने, तो बोलोगे कि भाईया, ये तो पसंद आ गया, दो दिन बाद ले जाएंगे, तो वो तुरत बोलेगा, भाईया, दो दिन बाद ने, इसका price change मिलेगा, हो सकता है, बढ़ जाएं, और हो सकता है, तो हर second में उनका price change होता रहता है, तो वो क्या करते हैं, सर पिछले दिन का जो average price है न वो आज बताएंगे, आज वाला price नहीं बताएंगे, आप चाहे तो चेक कर लेना, share market पे आप जाओगे न, आप Google पे लिख लेना, gold price today, वहाँ पे दिखा रहा है 55,000, और weighted average method, तो सर हमारे पास total मिला के कितने method होगे, तीन, जो main method है, इसके इलावा भी बहुत method है, हमारे average price method है, सुर्फ average method है, लेकिन हमारा total मिला के तीन method है, एक है first in, first out, एक है last in, first out, एक है weighted average है, सर अब यहाँ पे काम करने के दो तरूके हैं, दो तरीके कैसे हैं हमारे काम करने के अब काम करने के तरीके भी देखो यहाँ पर दो है सर दो तरीके कौन-कौन से हैं काम करने के जैसे सपोस करो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो की जैसे ही आया समान जैसे ही लिया फटाफट से हमने क्या कर रहा उसका entry कर लिया कुछ लोग जो होता है फटाफट entry करता है यानि instant entry करेगा वो instant अपने register के अंदर क्या कर लेगा entry कर लेगा और कुछ लोग ऐसा होता है कि भीया पहले समान खरीद लेते हैं पूरा और Sunday वाले जिस दिन छुट्टी होता है उस द काम करता था तो दो तरीके के tendency होगी एक quickly काम कर रहे हैं और एक कुछ time के बाद तो इसको भी record करने के दो इसके अंदर process होता है एक होता है हमारा perpetual system perpetual system का मतलब instant record करना जो instant record करेंगे उसे बोलेंगे perpetual system और जो कि हम थोड़े time बाद इखटा ही record करेंगे उसे क्या बोलेंगे प्रियोडिक system का मतलब सर जैसे कि मान लेते हैं कि मैंने पूरे हफ्टे समान खरीदा Sunday वाले दिन free होंगे और उस दिन क्या करेंगे इसको हम लिख या फिर Sunday वाले दिन free होंगे जितना issue किया उसको लिख लेंगे अब periodic system कौन follow करता है periodic system वो follow करता है जिसके दुकान पे दुकानदारी बहुत कम चलती है जिसके दुकान पे customer का इतना rush नहीं होता वो कौन सा system follow करेंगे periodic लेकिन जिसके दुकान पे बहुत ज़्यादा customer होता ह आज नहीं लिखा तो कल तो भूल जाएंगे हम तो वो कौन सा follow करने वाला है हमारा perpetual system तो कितने system हो गए आपके inventory system को manage करने के लिए एक होता है periodic system periodic system में क्या होगा एक खटा एक बार करेंगे और perpetual system में क्या होगा हमारा रोजादा काम करना होगा regular काम करना होगा तो simple सी बात करता है inventory के अंदर क्या चल रहा है अए सर थीन methods ह machstario है एक कौन सा है हमारा last in first out जिसे लिफो बोलते हैं एक first in first out जिसे फीफो बोलते हैं और एक weighted average और इनको भी maintain करने के दो system है एक कौन सा है हमारा perpetual system और एक कौन सा है हमारा periodic system दो method है हमारे तो अगर हम देखें यहां पे तो अगर हम यहां पे देखें तो simple सी बात है सर inventory में क्या कहा गया है देखते हैं हम क्या लिखते हैं कहा गया कि recording the आपका pertaining the quantity हमें quantity record करना है value record करना inventory आपका head can be maintain जो stock है उसको maintain किया जा सकता है according to the following two system दो system है एक है सर periodic inventory system और एक है perpetual inventory system थियोरी भी पूछा जा सकता है कि inventory maintain करने के बताओ कितने system है तो मैंने देखा जाए तर बच्चे बोल देते हैं लीफो फीफो वेटेड डेवरेज तो यह गलत जवाब है system हमारे दो है और method हमारे तीन है इस चीज़ को आपको ध्यान रख जब पूछा जाए तो तीन से जादा भी method है तो हम basically ना simple सी बात है हम सवाल करेंगे और सवाल करने के बाद हमें समझ में आ जाएगे कि काम कैसे होने वाला है और किस तरीके से हम काम करेंगे पहले हम कुछ questions देखेंगे एक छोटे मोटे question है और मैं एक ही सवाल लेके तीनो कूँ मिलेगा आपको कुछ बच्चों को मैं बता दूँ आ लास्ट में अभी आप समझते जाएगे और कि और के रहे हैं बच्चे हैं मैं अभी फिलाल के लिए बच्चे पूछे हैं सी ए इंटरमेडियेट में भी है फानेंशल सेम में बच्चे क्या क्या पूछना है आपके मैं सिंपल सी बात कह रहा हूँ देखो यह बहुत जगह है सेमेस्टर वन में है सेमेस्टर फोर में है सी ए इंटरमेडियेट में है सी ए में में है तो लेकिन हम अभी क्या कर रहे हैं सीधी सी बात है हम एक concept सीख रहे हैं जिसको आता है अच्छी बात है जिसको नहीं आता वो एक बार देखेंगे क्योंकि यह आगे चलके थोड़ा सा है वी होने वाला है जो की confusion create कर सकता है तो वो सारी बातों को देखेंगे मैं एक सवाल लूँगा उस सवाल को मैं एक बार आपको लीफो से फीफो से करके दिखा दूँगा उसी सवाल को मैं एक बार वीटेट तो एक सवाल से जब मैं तीनों method करूँगा तो आपको clearly अंदाज हो जागा है भी है actual differentiate क्या है सेम ऐसे मैं बात करूँ तो यह चैप्टर ना semester 1 के अंदर तो बस यहीं तक रहता है मतलब यह चैप्टर आ है इसमें से question आ है लेकिन जब semester 4 के अंदर जाते हैं तो यह चैप्टर आने वाले costing के कई चैप्टर में incorporate हो जाता है तो ऐसा नहीं है क जो बच्चे semester 1 में हैं उनको भी यह बहुत अच्छे से समझना चाहिए आगे काम आता है जो बच्चे semester 4 में है उसको भी समझना पड़ता है क्यूंकि आगे उसके लिए काम आता है बस मैं यह कहूँगा और इस सवाल को हम जितने भी method है ना उन सभी method से करने की कोशिस करेंगे मैं एक format बना लेता हूँ इसको नीचे करना बेटर है noting वगएरा भी आपने कुछ नहीं करना इसका format थोड़ा सा unique कई बच्चे किताब में से भी करते हैं तो मैं पहले बता दूँ किताब का format और मेरा format थोड़ा सा लग रहता है मैं थोड़ा एक दो detail ना फालतू डॉल देता हूँ इसमें date का आप एक बार देख लीजिएगा format समझ में आ जाएगा आपको हम अनुआ चूचचिए अनुआ पालतू जाएगा अनुट लीजिए किता लीजिएगा मैं तो झालतू तो यदएगा मैं गजिए जाएगा मैं जाएगा इसकी अनुट पालतूल सबसे पहले लिखेंगे डेट फिर लिखेंगे मैं पर्टीकुलर फिर मैं लिखूंगा रिसीव फिर मैं लिखूंगा इशूड और लास्ट में क्या लिखें कि और इसको ना एकनाम से जाना जाता है एक्जाम में कई बार बोलते हैं कुछिठन लिफफ़sung पैचांच जाते हैं इस टोर लीजर भी बोलते हैं लेजर क्या होता है सब्सक्राइब लीजिस्टर जैसे आपका अटेंडंस होता है तो आटेंडंस इसके उपर जो लिखना है ना आपको स्टोर लेजर लिखना है क्या चीज़ लीफो फीफो हाँ एक्जाम में क्या आता है आपके कुश्चन तीनो मेथड भी दे देंगा बोलेंगे तीनो से करके दिखाओ तो जाद मार्क्स बढ़ा देंगे एक मेथड भी आ सकता है दोनों भी हाला कि इसमें लीफो फीफो बोला गया है तो आप इन पे ध इसके बाद सर तीन कॉलम सर तीन कॉलम किस किस चीज़ के है है सर तीन कॉलम होगा एक क्वांटिटी एक रेट एक टोटल का सर इसमें क्या क्या लिखना है क्वांटिटी किस रेट का आया और टोटल क्वांटिटी क्वांटिटी किस रेट का आया टोटल क्वांटिटी किस रेट का आया टोटल अब ध्यान से देखिए आपके सामने एक कुश्चन गीवन है हलाकि बुक के अंदर ना दो कॉलम नहीं देते वो लेकिन मैं दो कॉलम एक्स्ट्रा लेके चल रहा हूँ उसमें कोई चिंता नहीं करना कोई टेंशन होना नहीं चाहिए मैंने सबसे सिंपल सी बात है डिटेलिंग के लिए कर रहा हूँ इसको जो बना रहे हैं ये कौन सा ह कर लेता हूं पहले मैं कर लेता हूं आपका लीफो कर लेते हैं पहले फिर लीफो कर लेते हैं फिर लीफो कर लेते हैं फरक क्या पढ़ता है कोई भी मेथड करें हमें एक समझ जाएंगे तो दूसरा समझ में आ जाएगा फीफो के अंदर देखा जाए तो डेट हमारे पास काफी सारे गीवन है तो फीफो के अंदर क्या होता है सर फीफो के अंदर जो सबसे पहले first in यानि पुराने वाले समान को पहले बेचेंगे तो देख लेते क्या है सबसे पहले कहता है एक जनवरी 2003 में तो सर डेट है यहाँ पे एक जनवरी मैं सिर्फ एक जनवरी लिख रहा हूँ तीन वगेरा नहीं लिख रहा और आपने क्या करा सर रिसीव किया है रिसीव किया है सर कितने रिसीव करें है कहता है हजार यूनिट रुपे का यानि एक हजार क्वांटिटी एक रुपे के हिसाफ से तो आपने समान रिसीव किया सर जब एक हजार करा सेल्स तो हुआ नहीं तो हमारे पास बैलेंस कितना बचा सर हजार ही बचा है और एक रुपे का ही कितने बचे हैं हमारे पास हजार बनाए बड़ी सीधी सी बात है इसके बाद मैं यहाँ पे फिर से जनवरी दस में फिर से रिसीव किया दो सो चब्विस दस जैन को दस जैन को फिर से रिसीव किया सर कितने रिसीव किया हमने दो सो साट मैंने दो सो चब्विस बोल दिया था कितने रुपे वाला एक रुपे 1.05 एक रुपे पांच पैसे अब आपको multiply करना पड़ेगा इसको कितने आ रहे 200 273 now 273 के बाद अब देखते हैं किया सर sale हुआ इस date पे तो कोई selling नहीं है तो इसे dash लिख रहा हूँ अब हमारे पास दो परकार के stock आगे यह पुराने वाला तो है ही है सर यह तो है ही है 1000 और एक और खरीद लिया 260 और यह आगया एक रुपे 05 के हिसाब से और total आगया 273 का total आगया 273 का अगले पे चलते हैं सर तीसरा 20 January को इसने क्या कराए सर इशू कर दिया है 20 January को क्या कराए इशू कर दिया है तो 20 January को इसने करा इशू तो सर इशू में ये वाला कॉलम खाली रह जाएगा क्योंकि इस दिन हमने क्या करा है बेचा है अब बेचा है तो इशू वाले में चले जाएंगा अब मैं बेचना वर्ड जरूर इस्तमाल करता हूं ताकि समझ आए बाकि हम बेच नहीं रहे हम सो रूम में भेज रहे हैं सिर्फ कितने इशू की हैं 700 यूनिट की हैं तो भाई या समस्या यह है हम मैथड कर रहे हैं फीफो तो पहले हजार में से निकाले या 260 में से निकाले तो जवाब है हजार में से तो हजार वाले में से निकालेंगे और एक रूपे वाला हजार ही मैंने लिख दिया है यहां कितने चाहा हमारा 300, एक रुपे वाला, यानि 300, और ये 260 को तो अभी हमने हाथ भी नहीं लगाया, बेचा ही नहीं है, चलिए सर, अगले पॉइंट पे चलते हैं, पॉइंट नंबर 21 जैन, 21 जैन को क्या करा है सर, फिर से हमने 21 जैन को खरीदारी कर ली है, 21 जैन को मैंने खरीदारी करी है 400 यूनिट, तो 21 जैन, मैंने रिसीव कर लिया, कितने यूनिट सर्फ 400 यूनिट रेसीव कर लिया 400 यूनिट कितने रुपे वाला था रेट बताना है अब रेट था हमारा 1 रुपे 15 पैसे कितने का होगा 460 नाव इशू वाला कॉलम रह जाएगा खाली अब तीन तरीके कितने के वराइटी हो गए मेरे पास तीन सो और चार सो ये रुपे वाला है तीन सो ये एक रुपे पचास पैसे पांच पैसे वाला ये हो गए 400 60 रुपे ठीक है मैं कुश्चन को उपर नीचे जरूर कर दूँगा क्योंकि स्पेस मेरे पैसे कुश्चन दिखाने के लिए नहीं होगा मैं उपर कर दूँगा जो मैंने लिखे हुए चलिए अगला पॉइंट क्या है सर अगला हमारा 22 को फिर से रिसीव हो गया ये लो कितना रिसीव करेंगे ये 22 जैन को रिसीव हुआ 22 जैन को जो रिसीव हुआ ना वो रिसीव हुआ 300 यूनिट और रुपे क्या भाव का था ये एक रुपे तो कितने हो गया 300 पिछादर अब मैं बात करूँ ना अमाउंट वगेरा की तो मैं इसे उपर कर देता हूँ थोड़ा यहां तो देखने की जुरत नहीं है सरिफ यहां तक देख रहे हैं आपने तो अगर हम बात करें बैलेंस की तो बैलेंस के केस में हमारे पास चार तरीकी के वराइटी हो गए 300 260 400 यह तो पुराना है एक एक रुपे पंदरा पैसे सर एक रुपे पंच पैसे 05 और एक रुपे पंदरा पैसे इसके बाद एक और वराइटी आ गया सर 300 यूनिट कितने वाला 1 पॉइंट यह आ गया 300 375 375 अब आगे क्या कहता है 23 जैन के 22 जैन के बाद 23 जैन को 23 जैन को कहता है इसू 620 यूनिट 23 जैन को क्या कर दिया इसू कर दिये सर कितने कर दिये 620 तो यहां तो ब्लैंक रह जाएगा अब 620 करें मैथट चल रहा है फीफो तो पहले तो भाईया यह वाला बेचो तो 300 यह वाला बिकेगा रुपे वाला अब भाईया यहां पर हमें टोटल कितने बेचने बेचने टोटल हमें 600 तो अभी और चाहिए 320 तो 260 यह भी बेचो अब ऐसा नहीं कि 300 यहां से उठा लेंगे हमें सीक्वेंस से ही चलना होगा एक रुपे पांच पैसे अब और भी चाहिए हमें और कितने चाहिए सर 60 यूनिट और चाहिए 60 अब 60 यह भी निकल गया आब इसमें से लेंगे तो कितने रुपे 1 रुपीज 15 पैसे अगर इसको मल्टिप्लाई करेंगे तो कितना आएगा यह 300 इसको मल्टिप्लाई करेंगे तो पहले से कर रख है 273 और इसको करेंगे तो हम क्या आएगा 69 अब बैलेंस की बात करते हैं भी यह तो बचा नहीं यह तो बचा नहीं यह बचा है लेकिन इसमें से भी 60 बेच चुके हैं तो बचा कितने 300 340 कितने वाला 1 रुपे 15 पैसा यह पूरा इसकी बचा हुआ है इसको मल्टिप्लाई करेंगे 3 और यह वाला आजाएगा 375 मेरे इसाब से आपको थोड़ा थोड़ा आइडिया लगेगा अभी काफी कोश्चन करेंगे हाला कि हम तो थोड़ा थोड़ा आइडिया लगेगा कि कैसे होगा इसके बाद फिर बेच दिया 24 तारिक को यानि सर 24 को फिर से इसने इशू किये और कितने यूनिट इशू किये इसने सर अब 240 भहिया यहीं से आ जाएगा 240 कितने रुपे वाला 1.15 कितने बनते हैं 276 276 यहां बचा कितना 100 कितने रुपे वाला 1. multiply करेंगे तो 115 यह 300 भी तो बच रहा है 1.25 that is 375 चलिए सर इसको थोड़ा सा साइज कम कर दे चलिए अगले पॉइंट पे चलते हैं अब कहता है भाईया फिर से इसने रिसीव कर लिया तो रिसीव जब किया इसने कब किया रिसीव 25 तारिक को बोड़ पे ध्यान दीजिए रिसीव किया आमने कब 25 को सर कितने रिसीव किया पांसो यूनिट क्या रेट का था एक रुपे दस पैसे कितने का पढ़ गया पांसो पचास का अब देखा जाए बैलेंस में पहले से ही हमारे पास दो वराइटी था अब एक तीसरा रिट वाला भी आ गया 1.25 कितने वाला आ गया यह उठके आ जाएगा पांसो वाला यह उपर आ जाएगा एकसो पंदरा और यह आजाएगा 550 चलिए सर अब जैन को 26 को इसने इशू कर दिया 26 जैन को इसने इशू कर दिया 26 जैन को इसने क्या करा इशू कर दिया 26 जैन को इसने इशू कर दिया सर जब इशू किया इसने तो कितने यूनिट इशू करा 380, 380 में तो पहले 100 यह जाएंगे अब 280 चाहिए तो इसी में से 280 लेंगे यानि 1.15 115 सर 280 वाला देखा जाए तो 1.25 मल्टिप्लाइ करेंगे तो कितने आ रहे हैं 350 अब यहाँ पे 300 में से 280 गए तो बच गए थे 1.25 वाले और 500 आपके बच गए 1.10 तो सर 550 और इसको मल्टिप्लाइ करेंगे क्या बनता है 25 रुपे आपसे सवाल पता है क्या पूछा जाएगा सवाल पूछा जाएगा नमबर वन भाईया क्लोजिंग स्टॉक का वेल्यू बताईए क्लोजिंग स्टॉक का वेल्यू क्लोजिंग स्टॉक का क्या बताना है वेल्यू तो इसका आंसर क्या निकलेगा हमारा सर क्लोजिंग स्टॉक का वेल्यू क्या होगा इसका टोटल कर लो टोटल करोगे तो क्या आएगा सर 575 575 रुपे टोटल आ गया तो या आप ये पॉसिबल ही नहीं है कि आप एकदम से closing stock का value पूछे आपको पूरा करना पड़ेगा आपको क्या बोला जाएगा कि हमने कुछ खर्चे किये है expense किये है direct मान लेते हैं 2000 रुपे या 200 रुपे का आप बताईए cost of goods sold यानि आपने कितने रुपे का समान बेचा है ये सवाल पूछा गया आप से तो सर cost of goods sold के लिए पता है क्या करना होगा आपको बड़ी सीधी सी बात है ये वाला column issue का total है ये वाला जो total है issue का तो आप सुरू से end तक जितना भी आपने issue किया है मैं इसको हटा देता हूँ आपको दिखा देता हूँ ये इधर आजाओ भाई question की कोई जरुरत नहीं है एक मिनट मैं इसको मिटा भी दो अगर मैं इसको मिटा हूँ चलिए मैं इसको अठा देता हूँ ठीक है तो यहाँ पर total किसका करेंगे हम issue वाले का total कर लेंगे करिए कितना बनता है 2083 बना ठीक है तो मेरे से पूछा गया है cost of goods sold तो COGS is equal to आपका 2083 plus direct expense direct expense direct expense कितने का है 200 का तो इसका आगया 2283 रोपे यह आगया हमारा cost of यानि plus कर देंगे जितने का समान था और जितना खर्चा हो गया तो यह क्या हो गया COGS अगर सवाल में देखा जाए पूछा जाए कि आपने total unit कितना बेचा है यह बताओ total unit कितना इशू किया है तो आप से अगर मैं पूछू total unit बताओ इशू का सवाल पूछ लो मैं total unit तो बड़ी सी बात है इशू वाले total quantity में जाएंगे अगर हम इसे दो रुपे के हिसाब से बेच दें तो प्रॉफिट बताइए कितना होगा अगर हम इसे दो रुपे के हिसाब से बेचें तो प्रॉफिट बताइए तो दो के हिसाब से अगर बेचते हैं तो sales का value क्या आएगा सर 1940 into में 2 यानी 3880 और आपका खर्चा कितना हो रहा था 283 तो इनके बीच का जो difference होगा उसे gross profit बोल दो या कुछ भी बोल दो तो यह तो मैं अलग से बोल रहा हूँ कि examiner ऐसा एक point डाल सकता है तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है घवराना नहीं है यार हमने तो leafo FIFO सीखा exam ने तो GP पूछ रहा है बेचके तो simple सी बात आपको quantity total करना है और उसके इसाफ से बता दोगे यहाँ पे जो है आपका पूरा simple सा एक format किया यह किस से किया हमने FIFO से इसमें किसी को doubt है भी तक तो बताओ फिर हम इसी सवाल को same सवाल को leafo से करेंगे फिर same सवाल को weighted average से भी करने वाले हैं पहले इसमें किसी को doubt इसमें कोई doubt है तो बताइए फटा फट देखिए झाल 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 जी बताइए सर डारेक्ट एक्समेंस दोस्तों कहां से आया ओहो ये मैंने अपने मान लिया था ये जितने भी मैंने question लिखे न ये मैंने माने है सवाल के part नहीं था question में कहीं given नहीं था cogs please repeat cogs होता है cost of good sold जो आपने समान बेचा है उसका cost कितने का पढ़ा हम आगे पढ़ने वाले हैं cogs तो cost कितने का पढ़ा सर simple सी बात है एक तो cost और plus direct expense cogs का formula होता है आपका total cost और plus में direct expense उसे क्या बोलते हैं cogs बोलते हैं एक तरीके से तो बस जो भी आपका cost होगा उसमें direct expense जोड़ेंगे तो cogs हालाकि cogs का formula थोड़ा अलग होता है क्या होता है opening stock plus purchase minus में closing stock plus direct expense होता है लेकिन यहाँ पर ऐसा होगा नहीं कुछ opening और कुछ closing तो finally हमारा total करके यह निकाल सकते हैं चलिए इसी सवाल को noting एक बार ही कर ले ना ठीक है इसी सवाल को किस से करके try करते हैं एक बार आप भी format बनाईए और मेरे साथ साथ करिए मैं भी देखो मैं चाहूँ तो copy कर सकता हूँ लेकिन मैं फिर भी आपके लिए यहाँ पर करके दिखाऊंगा ताकि आप भी format बनाए आप भी एक बार format बनाईए साथ के साथ इस कर दो हमता बनाईए साथ कर सकते हैं किस साथ एका बनाईए साथ इसको स्केल से बनाना करेंगे करेंगे इस पर डिसकर्स बाई जल्दे बनाईए मेरा फॉर्मेट बनने वाला है ऑफ लाइन में जितने भी बच्चे बैठें सबका रेजिस्टर जरूर चेक करूँ आज फिर बेज मुझादर अजयर गॉर्मेट बेज बनाईए मेन जितने बनाईए में ते बनाईए जितने जितने एक राई लादर झाल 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 पहले हमने किया था फीफो अब कर रहे हैं लीफो ठीक है ना पहले फीफो कर लिया था अब लीफो करते है चलिए कर लिया फॉर्मिट तयार अब देखिये पहला पॉइंट कहता है एक जैन को रिसीव किया कहानी एक बात ध्यान रखियेगा बैलेंस भी कह सकता है एक जनवरी को हमारा बैलेंस पड़ा हुआ है तो balance पड़ा रहेगा, तो ये भी blank रहेगा, ये भी blank रहेगा, सिर्फ balance वाले column में हम लिख लेंगे, ठीक है, जरूरी नहीं है कि हर बार यहीं से start होगा, कई बार सवाल में उपर कह सकता है balance है, तो balance वाला हमारे क्या होगा, starting एक date को हम यहाँ पर क्या लिख देंगे balance bd, और ये सारा हमारा blank रहेगा, बस balance वाले column में आ जाएगा, ठीक है, चलिए, receive एक जैन वन दो हजार तीन, तो एक जैन, फिर से हमने receive, तर कितने quantity, एक हजार, एक रुपे वाला, हजार बचा, तर इश्यू में कुछ नहीं होगा, एक हजार, एक रुपे यानि हजार, जैन दस को भी receive किया है हमने, जैन दस को receive, सर, कितने रुपे का receive किया, दो सो साथ यूनिट, एक रुपे पांच पैसे, टू सेवेंटी, ठी, ये हाइफन रह जाएगा, अब दो तरीके के समान होगे हमारे पास, सर, कुछ फरक तो है नहीं, पहले जैसा ही है, अभी फरक दिखेगा, अगले पॉइंट पे चलते हैं, जैन 20 को इशू कर दिया, 20 जैन को इशू कर दिया, सर, जो 20 जैन को हमने इशू किया है न, कितने यूनिट इशू किये हैं, 700, तो ये खाली रह जाएगा, 700 इशू किया, method of leafo, leafo का मतलब जो सबसे last में आया है, सबसे last में आया है का मतलब नहीं वाला, तो आपके सामने दो तरीके के stock है, एक पुराने वाला, एक नहीं वाला, तो हमें कितने यूनिट इशू करने हैं, सर, 700, तो अगर हमें 700 करने हैं, तो 700 में सर पहले नहीं वाला निकालो, सर, तो नहीं वाला कितना निकलेगा, 260, और रुपे 105, 273, और बाकी और कितने करने, 700 में, 340, 440, क्यों, अच्छा, 440, तो अब करने हमें 440, यह आ गया, 440, अब हम देखेंगे balance, तो balance यह वाला थोड़ी बचेगा, यह तो बिग गया, यानि निकल गया, इसी में से बचा होगा हमारा कितने, 560, और यह एक रुपे वाला है, 560, मैं फरक भी दिखाता जाओंगा, कि आप देखेंगे, पहली दो entry में यहां भी same था, लेकिन जब हमने यह वाला issue किया था, तो यहां पे दो तरीके के variety बचे थे, और दोनों का amount भी अलग-अलग था, लेकिन यहां पे सिर्फ एक तरीके के variety हमारे पास बचा होगा है, तो major difference जो आता है न, जो method change होता है, वो लीफो और फीफो चाहे वेटेड हो, वो आपको receive में कभी भी नहीं दिखेगा, हमेशा दिखेगा कहाँ पे इसका impact, issue price के अंदर, चीक है न, इसका price का impact दिखेगा issue में, चलिए सर, अगले date पे आ जाते हैं, फिर से 21 January को receive किया, 21 Jan को आपने receive किया, कितने receive किये हैं, 400 unit, कितने रुपे वाला, 1.15, कितने हो गए, 460, कितने हो गए, 460, सर ये तो blank रह गया, अब मेरे पास दो variety हो गए, एक 560, एक रुपे वाला, एक 400, 1.15 वाला, इसका कीमत हो गया 560, इसका कीमत हो गया 460, मैं इसको थोड़ा उपर कर देता हूँ, क्योंकि यहाँ कोई जुरत है नहीं, हाला कि, इसको मैं उपर कर देता हूँ, चलिए, हमने कहां तक कर लिया, सर 21 तारिक तर, 22 तारिक को भी रिसीव किया है हमने, 22 जन, कितने रिसीव किया है, सर रिसीव किया हमने 300 यूनिट, कितने रुपे वाला, 1.25, कितने रुपे का 375, अब हमारे पास 3 तरीकी के वराइटी, 560, 400, 300, एक रुपे, एक रुपे, पंदरा पैसे, एक रुपे, पच्छिस पैसे, तो 375 रुपे का, 460 रुपे का, और 560 रुपे का, जिसको दिक्कत हो ना, रोग ले ना, यहां पे, चलते हैं, सर, अब इशू किया है, अब फरक दिखना चालू हो जाएगा, इशू जो हमने किया है, कब किया है, सर, यह किया है, जैन, 23, तो 23 जैन को इशू किया है, कितने यूनिट की हैं, सर, इशू आप देखिए, यह 620 यूनिट, तो अगर हमने 620 यूनिट इशू किये हुए है, तो उस सिचुएशन में यह तो रह गया, ब्लैंक, नहीं, हाँ, अब इशू वाले में आ जाते हैं, तो हमें कौन सा पहले बेचना है, पहले 300, क्योंकि हमारा कौन सा चल रहा है, लीफो, तो पहले नहीं वाला बेचो, 300 वाला 1.25 गया, करना 620 है, अब 400 में से बेचो 320, कितने वाला 1 पॉइंट, तो यह तो 375 हो गया, यह कितने हो गया, बताओ, 368, बैलेंस जो बचा ही है, तो बचा ही नहीं, 400, पहले हमारा 560 तो पढ़ा हुआ ही है, एक रुपए, और 400 में से भी 320 चला गया, तो 80 पढ़ा हुआ है, एक रुपए 15 पैसे, तो यह 560 और यह कितना हो गया, 92, 23 तारिक के बाद 24 को 240 और इशू कर दिये, 24 जैन को 240 और इशू कर दिये हैं हमने, सर जो 240 इशू किये हैं हमने, तब हमारे पास दो तरीके के स्टाउक हैं, अब पहले तो 80 यह निकालो, एक रुपए 15 पैसे, 240 में और कितने चाहिए सर हमें, 60 चाहिए, 100, तो 160 उपर वाले में से निकालो, रुपए वाले में से, तो 160 और यह हो गया, 92, अब यहाँ पर जो बचे हैं हमेरे पास 400 यूनिट, वो सरफ एक वाला बचा है हमारे पास, 400 रुपए का, अब इसके बाद फिर हमने रिसीव किये कितने, 500 यूनिट, हमने रिसीव कर लिए 500 यूनिट, थोड़ा, रिसीव कर लिए 500 यूनिट, रिसीव कब किये हमने, 25 को, सर कितने यूनिट, कितने रुपए वाला, कितने रुपए हो गए, ये तो खाली हो गया, अब हमारे पास दो परकार के वराइटी हैं, और एक है हमारे पास 501 रुपए 10 पैसे, यानि सर 400 रुपए का समान और 550 रुपए का समान, अगला आ जाता है 26 जन्वरी को, 26 जैन को आपने क्या कर दियें, सर 26 जैन को आपने, इशू कर दियें, 26 जैन को क्या इशू कियें सर, एक तो आपने ये किया है, 500 कर दियें, कितने इशू कियें आपने, 200, नहीं सर, तीन सो, तो इसी में से निकल जाएंगे, एक रुपए 10 पैसे, कितने बनते हैं, 400, अरे मैंने गलत जगे ले लिया, हाँ, 380, 380, अब जो मेरे पास बच्चा है, 400, पुराने वाला एक रुपए के हिसाब से, और 500 में से 380 चले गए, तो 120, एक रुपए 10 पैसे के हिसाब से, ये भी एक इस्टप पीछे चले गए, अच्छा, कोई बात नहीं, ये तो हो जाएगा, ये कितना हो गया, 132, अगेर मैं आपसे पूछता हूँ, closing stock का value बताईए, तो कितना बनेगा, 532, जो सवाल पूछा गया, पिछले सवाल में देखिए, closing stock कितने का था, इस वाले में कितने का है, तो आपका method बदनने से, unit भी देखिए, चलिए, पिछले बार unit कितने थे, unit कितने थे, इस बार unit कितने है, तो unit में थोड़ी फरक होगा, पहले भी unit इतने थे, अब भी unit, लेकिन price में फरक हो जाता है, क्योंकि हमने जो बेचा ना, वो बेचने का strategy क्या था, हमारा, अलग था, क्या यहाँ पे, cogs same रहेगा, नहीं, अगर मैं आपको पूछूँ कि कितने unit, कितने का भी चाह, बताइए आप कितने unit issue है, total तो unit तो same रहने वाला है, लेकिन आपका जो यह total करोगे न, जो unit वाले column का, वो क्या आएगा, completely अलग आ जाएगा, समझ में आ रहे बात, आपको differentiate किया है, तो चलिए आपके लिए, मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ, हम, हम, किसी को doubt इस सवाल में बताईए, यह दो method हमने कर लिए, यह line और नीचे खिश देता हैं, जिसको दिक्कत होगी, दो method कर लिए हमने, selling and distribution expense, इसमें किसी को doubt है, तो बताईए, नहीं doubt किसी को, सारा समझ में आ रहे हैं, हमने leafo का भी देख लिया, और fifo का भी देख लिया, इसके बाद हम एक सवाल और देखेंगे, weightage का, weightage के अंदर क्या फरक रहेगा, अभी हमें पता चल जएगा, weighted average, last method है, हमारा weighted average, फिर इसके अंदर shortage वगेरा, या फिर आपका sales return, purchase return, pre-o-dic, सारा आज हमें से आज खतमी करना है, इसको कैसे भी करके, ठीक है ना, क्योंकि, अभी तक देखो ना, तो अगर मैं बताऊ ना, तो मुझे सिर्फ format बनाने में, और एक-एक चीज करने में time लगा है, बाकि learning वाला ना, इसमें 15 मिनट का काम था, बहिए एक बार समझ मैं है, फिर हम फटा-फट उसको क्या कर सकते हैं, खुदी कर सकते हैं, ठीक है ना, चलिए, वेटेज वाले की बात करेंगे अब, चलिए एक बार और format बनाईए, नोटिंग आपको PDF मिलेगा आज सारे बच्चों को, format जो मैं बोल रहाँ ना, बनाईए, ये देखूँगा मैं, कुछ बच्चे समेस्टर फोर में कहते हैं, कि सर ये तो पहले करा था हमने समेस्टर वन में, क्या सेम वही है ये, तो मैं कहता हूँ जी बिलकुल सेम वही है, बस इसका एक सेकिंड पार्ट है, वो एक्स्रेंशन हो जाता है, मतलब वो तो टापिक ही अलाग हो जाता है, मतलब वो तो टापिक ही अलाग हो जाता है, झाल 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 झाल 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 बिल्कुल question practice के लिए मिलेंगे definitely ऐसा नहीं के नहीं मिलेगा? question practice के लिए भी मिलने वाला है अब करेंगे वेटेड एवरेज से अब जो करने वाले हैं वो है वेटेड एवरेज कहानी वही सवाल वही अब वेटेड एवरेज में देखना क्या होगा? लीफो और फीफो से बिलकुल अलग होता है हमारा वेटेड एवरेज जैन वन में हमने रिसीव किये हजार यूनिट फर्स जैन को हमने रिसीव किये हजार यूनिट और बैलेंस में भी बचा एक हजार यूनिट बैलेंस में भी आएगा फिर से हमने जैन 10 में खरीदा हमने 260 यूनिट ध्यान दीजिएगा 10 जैन को फिर से रिसीव 260 यूनिट 1 रूपीज 05273 अब बिलकुल ध्यान दीजिएगा परक यहां हैगा अब हमें एवरेज करना है यानि ना तो लीफो चलेगा ना तो फीफो चलेगा लीफो फीफो में हम हर स्टॉक को अलग अलग इसलिए लिखके चलते थे क्योंकि हमें फ्राइजिंग यह देखना था कि पुराने वाले को पहले बेचना है या फिर नए वाले को बाज में बेचना है ऐसे करके चलते थे आप यहां पर ऐसा नहीं है भाई या जो एवरेज प्राइज हाएगा बेच दो तो सबसे पहले जो अब यूनिट होने वाला है ना बिलकुल ध्यान से देखना एक हजार और दोसुसाठ तो पहली बात तो 1260 यानि यहां पर यह नहीं पता चलने वाला कि कौन से यूनिट कितने रुपए में खरीदा गया था और तो आप यहां से तो पता कर सकते हो लेकिन यह बेलेंस से नहीं पता चलेगा लेकिन पिछले वाले सवाल में देखो तो balance से एक और each and everything पता चलता था ये इतने का खरीदा गया ये इतने का खरीदा गया लेकिन इस वाले में ऐसा नहीं पता चलेगा mix हो गया और अब क्या होगा पहले हमारे 273 थे अब हमारे 1000 है तो पहले 273 और 1000 तो ये हो जाएगा 1273 यानि जिस तरीके से unit जुड़ा है वैसे ही price भी जुड़ जाएगा पहली बार यानि unit को भी जुड़ेंगे और price को भी जुड़ेंगे इसके बाद क्या होने वाला है इसके बाद हम divide कर देंगे सर इन दोनों के बीच में डिवाइड जब करेंगे तो क्या आएगा यानि 1273 को डिवाइड कर देंगे 1260 से 1273 को डिवाइड कर देंगे 1260 से तो एक unique rate हमें पता चलेगा सर और rate क्या पता चला हमें 1.01 ये rate आया हमारे पास निकल के पहले देखो अब ये rate ना issue में आपको receive में कहीं भी नहीं मिलेगा ना तो 1 है और यहाँ पे 1.5 है तो यहाँ पे क्या है हमारा 1.0 मल्टिप्लाई करोगे ने तो हमेशा सेम आ जाएगा हाँ मैं कहूंगा अगर आप साइद मल्टिप्लाई करोगे ने तो कुछ का फरक आ सकता है reason being कि friction वाले point को हमने छोड़ दिया तो उसकी tension मतले ना सर गुणा करने पे तो आई नहीं रहा 2.4.5 रुपे का फरक रहेगा वो ओके है ठीक है कोई दिक्कत नहीं है पहला difference आपको दिख गया फिर से हमने क्या खरीदा अरे issue कर दिया फिर से हमने क्या करा issue कर दिया जैसा ही हमने issue किया अब देखिएगा issue में कब करा sir issue हमने 20 तारिक को 20 जैन को sir issue कितने unit किये हैं sir unit मेंने 700 अब देखो tension ही नहीं है sir 700 लिखा और rate 1.01 ध्यान दिजेगा अब multiply कर दिजे कितना आ रहा है 700 707 पहले यहां देखिए लीफो और फीफो इंपेक्टिड होता है issue वाले कॉलम में average इंपेक्टिड होता है balance वाले कॉलम में दोनों में फरक समझ में आ रहा है आपको सर अब balance कैसे निकालेंगे balance में 700 में से निकल गया तो सीधा क्या लिखोगे 560 कितने वाला 1.01 अब मैं यह नहीं कहूँँगा इसको multiply करो फिर mismatch हो जागा आप इन दोनों को difference लो कितने आएंगे 1280-707 566 का आएगा although आप multiply करोगे न तो क्या आ रहा है multiply करने के बाद दे बता न पॉइंट 4 का difference आ रहा है तो भई एक से पांच 10-10 रुपे तक का difference इसमें valid है आएगा इसमें difference आपका कई बाद चलिए अगले point पे चले जैन 21 रिसीव 400 यूनिट अब फिर से रिसीव कर लिया 21 जैन को जब आपने रिसीव कर लिया 400 यूनिट 400 यूनिट कितने वाला point 15 यानि अब देखो बदलाओ यहाँ फिर बदल जाएगा सर 560 और 400 सीथा आएगा आपका 900 अब rate को भी जूड़ेंगे हम 566 और 460 कितने होंगे 566 और 460 प्लस करके बताइए 1026 अब नया rate आपको बताना है कैसे बनाओगे rate इस 1026 को डिवाइड कर दोगे 960 कित क्या रहा rate हमारा 1.06 सिर्फ 7 ले सकते हूं मैंने का point का फरक चलेगा कोई दिक्कत में अगले point में चलते हैं 22 22 ने receive again received हुई कितने कितने रुपे कितने रुपे का अब balance बताईए मैं balance नहीं बताऊँगा आपको balance का rate मैं सभी से पूछना चाहूँगा जितने बच्चे भी live में है जितने भी बच्चे live में है सभी बताएंगे balance का rate क्या है और offline जो बैठे हैं वो भी बताएं balance का rate क्या है 1. पॉइंट एक answer आया 1.22 1.11 देखते हैं और बच्चों का क्या रहता है 1.11 वाई 1.11 तो line लग गई बच्चों गई 1.11 सभी बच्चे 1.11 वाले हैं यहां पर चेक कर लेते हैं कैसे निकलेगा सर 960 और 300 1260 375 और 1026 1401 डिवाइड करेंगे तो तो सर यह सवाल बिलकुल जिसने भी 1.11 बोला उसका answer जिसका आया भी ठीक है उनका answer चलिए इसको उपर कर दे अरे यह लीजिए देखिए यहां देखने की कोई अवशक्ता है नहीं इसने मैंने इसको यहां लिख दिया सिर्फ सवाल ही तो देखना है इससे उपर लेयर पे लिया है टॉप लेयर पे बात खता हूँ यानि मुझे न कई बार न यह वाला आसान भी लगता है लेकिन अगर आपके एक्जाम में कैलकुलेटर छीन लिया जाए तो हालत खराब हो जाएगी इस वाले में ठेक है ना पहले वाला लीफो फीफो तो चलेगा लेकिन इस वाले में कैलकुलेटर ले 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 ना तो फिर मुझेल ले क्यूंकि हर बार हमें रेट निकालना है फिर मल्टिपलाई करना है वो दिक्कत रहेगा चलिए सर हम आगए जैन 22 के बाद जैन 23 की बात करते है जैन 23 में इशू कियें 600 यूनिट ये बड़ा मज़ा आता है इसमें इशू करने में इशू कियें बड़ा मज़ा सीथ कितने कियें कुछ सोचना ही नहीं है 620 लास्ट वाला रेट उठा के फटा-फट कितने आएंगे 688 लिख देता है अब बैलेंस निकालने में इसमें थोड़ा सा है 1260 में से 620 माइनस करेंगे 1260 में से 620 की ये भी कौन्टिटी है 640 1.11 इसके डिफ्रेंस लेके कर लेंगे ये वाला और 1401 के बीच का डिफ्रेंस 700 712 देखो इसका नाम जब आता है ना 13 चलो 12 कर दिया 13 आएगा चलो फिर से इसू सर फिर से इसू इसू के अंदर तो मजा ही कुछ हो और है अब कितने इसू करें 240 1.11 बताईए 266 बचे कितने माइनस कर दो 444 बच रहे हैं क्या बच रहे हैं मैं तो डारेक मल्टिप्लाई कर दिया आप बताईए 47 3 रुपे का फरका रहा है सर अगला 25 रारेक क्या करा है रिसीव रिसीव वाला थोड़ा सा कॉंप्लिकेटेड है 501.1 550 बैलेंस को निकालते हैं सर बैलेंस निकालते हैं और 500 तो 900 और 550 और 447 कितने होंगे 900 97 997 रेट आपको निकालना है बच्चों ने निकाल भी दिये क्या कितने आरे रेट वन पॉइंट वन जीरो वन पॉइंट वन जीरो चलिए अगले पॉइंट पे आ जाते हैं जैन 25 कर लिया न हाँ जैन 26 अब ये कम जगह भी कम ले रहा है मैं देख रहा हूँ यहाँ पे है न वहाँ पे छोटा भी करना पड़े हैं तो जगह बचेगी का उल्टा तो इशू में कितने कर रहे हो सर 380 ये रहा 380 1.10 कितने होंगे 418 अब माइनस कर दो 380 कितने बचेंगे 900 में से 380 के तो 520 1.10 कितने बने 5 579 अगेन आपसे इसमें पूछा जाए क्लोजिंग स्टॉक का वेल्यू बताईए तो 579 यूनिट में बदलाव नहीं होगा यूनिट देखो आप 3 का चेक करते हैं पहले वाले यूनिट में कितना आ रहा था 575 आ रहा था रूपे छो पहले है दूसरे वाले में जी separates 532 और तीसरे वाले में है क्akterेफिनो में रेट क्या हो जाता है क्लोजिंग का अलग हो जाता है तीनो में आपका qausta of sales अलग हो जाएगा तीनों के अंदर आपका profit वगरा कुछ निकालने को बोला जाए तो वो सब अलग हो जाएगा अब यह बताना है यह हम कौन सा system follow कर रहे हैं periodic या perpetual, perpetual system यह वाला जो कर रहे हैं यह perpetual system है क्योंकि हम daily basis पे काम चल रहा है देखो 21-22, periodic में तो हफते में एक बार, महिने में एक बार ऐसे entry होता है periodic में तो आपका जितने भी हैं यह भी आपका perpetual है यह भी आपका perpetual periodic भी अभी करके दिखाऊंगा मैं उतना चलेगा मतलब ऐसा तो नहीं है बागी frequently है periodic में तो एक दिन बान देगा एक, साथ, चौदा, ऐसे वो periodic हो गया है मतलब fixed interval रहेगा यहाँ पर interval ऐसा कोई fix नहीं है कई बार मान लेते हैं कोई छुट्टी उट्टी हो गई होगी तो इसलिए ऐसे कर दिया इसने otherwise आपका यह perpetual ही रहेगा चलिए, यहाँ तक बताइए किसी को कोई doubt का उलब एस दिए लगदा, यहाँ पर रहेगा तो इससे कोई नहीं हो जिए लुट्टी रहेगा तो इससे कर दोगदावोढ़ है पर एसे कर दो दो आँखजगब सिद्टी नहीं हो जाँ, तो आँगजब सिद्ट्टी अवाढ़ ओना立म यहाँ सबी बच्चों का clear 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 कुछ बच्चे आप join हो रहें बताओ देखिए कहा तक चलता है आज चप्टर खतम ने चलिए next part मैं format बना लेता हूँ अब भी format बनाईगा बड़ा चोटा सा सवाल है इसमें last point जो है ने 10 April को कहता है notice the shortage 10 unit तो यहाँ पर shortage वाला पार्ट आ गया अभी तक पिछला question जो था simple था अब shortage को कैसे deal करना है वो देख लेंगे हैं ठीक है न लेकिन shortage वाले में एक बात ध्यान रखेगा shortage किस date पे हुआ वो भी आपको consider करके चलना है तो चलिए shortage को देखेंगे मैं एक format बना लो इसके बाद periodic वाले question करेंगे अभ्या अबे серग है चलिए झाल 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 तो एक अगली क्लास भी है चलो जब तक क्लास नहीं आती तो करेंगे जब बीच में रोक देंगे नहीं तो ओके थोड़ा आ गया प्रोसेस भी येस रिपीट अगें हाँ प्रेक्टिस करोगे तो बिल्कुल आएगा अभी किलियर है यहां तक यांगे चलिए अब अकाउंट बनाएंगे तीन थीन अकाॉं आपके शामने बनाने जारा हाँ मैं तीन अकाउं में थीन एक दम सर तीन ऊकांट तीन क्यूं क्योणि यह अकूंकि तीन तरह कягा काम हो गया न है एक दम छोटा छोटा अकाउंट और आप मैं मान के चल रहा हूं कि आपका पंदरा नंबर का जो सवाल आएगा ना वो यही वाला आएगा इसी टाइप का आएगा बाकि अभी और तो एडवांस कुशन करने बाकी है भाई एडवांस कुशन तो करेंगे हम उपर लिखते हैं नॉर्मल लॉस चलिया इधर एक और ना चलिया इस पेस बहुत है तो अराम से कर रहा हूं है इधर उदर कर रहा हूं एक बनाएंगे एबनॉर्मल गें एक बनाएंगे एबनॉर्मल लॉस ठीक है नमबर वन टू थ्री सीक्मेंस ऐसे ही फॉलो कर ले ना वन नमबर पे ये दो नमबर पे ये तीन नमबर पे आगे पीछे हो जाए कोई फरक नहीं पढ़ता लेकिन समझाने के लिए ये प्रोसेस आना चाहिए सबसे पहले नॉर्मल लॉस सर नॉर्मल लॉस क्या प्रोसेस ए से हुआ तू प्रोसेस ए से हुआ जी हाँ क्या नॉर्मल लॉस प्रोसेस बी से हुआ जी हाँ कितना कितना हुआ भी देखते हैं पीछे पेज़ पलट से सर नॉर्मल लॉस हुआ धाई सो यूनिट धाई सो रुपए का चार सो सतर तेई सो पचार तो धाई सो चार सो सतर यह धाई सो का और यह तेई सो पचास का पहले यहां तक कोई दिक्त बताओ अबनॉर्मल लॉस की बात करते हैं अबनॉर्मल लॉस सर इसके अंदर अबनॉर्मल लॉस था पचास यूनिट का तो तू में आ जाएगा अबनॉर्मल लॉस तो तू में आ जाएगा तू प्रॉसेस किस में बताओ कौन से प्रॉसेस में ए में कितने पचास कितने का साथ सो प जाएगा अकाउंट में? बाई में आएगा, बाई में लिखेंगे बाई प्रॉसेस नंबर बी और यह आगया सतर और कितने का? मैंने कुछ भी नहीं किया, कुछ नहीं सिखाया अभी तक आपको, बस मैंने क्या करा, अकाउंट को पोस्टिंग करना बताया, तू वाले को बाई में, बाई वाले को तू में, यहां तक समझदारी आ गई है, तो हम आगे टेकनिकल पॉइंट करें इसमें, सतर कैसे आया है, निधी मैंने अभी बताया था, सतर अबनॉर्मल लॉस, गेन का, पीछे बताया था, कि सतर कैसे आया था, हमारा, तेर्टालिस सो था, उसमें से माइनस प्लस करके आया था, सिंपल पोस्टिंग करा है, कुछ भी इसमें एक्स्टर नहीं डाला मैंने, एक बच्चा कह रहा है, बारा रुपे कैसे आया, मैं कैलकूलिशन दिखा दूँगा, आप जब दुबारा देखेंगे इसको, तो क्लियर हो जाएगा आपको, जी हाँ, अब काम करें अपना, चल एक पहुपे का, जी हमेंएंजे Спर 2100, कितने इमेंगे कैसे अप कहानी देखो, आप कह रहे हो सर नॉर्मल लास है, 470 का, लेकिन B में ही क्या हो गया, गेंद भी हो गया, कितने का 70 का मतलब actual actual loss only 400 का है आप process B को देखिए ध्यान से देखिए यहाँ 470 का नुकसान यहाँ 70 का फाइदा तो actual loss जो निकल के आ रहा है यहाँ पे वो कितना रहा है scrap में बेचने जाओगे आप तो 470 बेच के नहीं आओगे तो process B का जो बेचने वाले ना बैंक से बेचने वाले का क्या रुपे का रेट था? 5 रुपे का रेट था तो 400 इंटू 5 बेचने 400 इंटू 5 यानि कितने बिखेंगे? 2000 400 इंटू 5 2000 पहले यह देखिए सारा नहीं बेचना 400 इंटू 5 2000 अब सर इसका मतलब सर जी हाँ इसका मतलब पहले यहां तक देख लो फिर मैं दीरे दीरे बढ़ूँगा पहले यह समझ मैं है यहां तक किसी को दिक्कत है तो बताओ एक process मैंने कर दिया किसी को दिक्कत है तो बताईए यहां तक किसी को दिख़गत है तो बता दे जी बताइए किलियर अब कहानी आता है यहां पे बैलिंसिंग फिगर का और कहानी आता है यहां पे क्या करें यहां पे बेचेंगे थोड़ी ना यहां पे बेचना नहीं है सर अब आएगा यहां पे जो भी difference निकल के आएगा वो निकल के जाएगा by side में abnormal gain में कहां जाएगा निकल के ये abnormal gain में चला जाएगा या फिर हम ऐसा करते हैं इसको रुख जाएए बैलेंसिंग फिकर पहले निकाल लेते हैं यह वर्ड ना अभी थोड़ी दिर में यहां तक समझ में आ गया तो इस वर्ड में ज़दा उल्जाऊंगा नहीं यह कितना रहे है साथ सो और यह अब यहां पर कोई एक डिफ्रेंस आ रहा होगा कितना रहे हैं तीन सो पचास साथ इस तीन सो पचास को कहां भेजोगे ए बी जी में और टू साइड में तू नॉर्मल लॉस से निकल के आया हमारा कितना तीन सो पचास और यह सत्तर यूनिट का पहले यहां तक देखो ठीक है यानि आपका गेन कहने को आठ सो चालिस का हुआ लेकिन उसमें से तीन सो पचास तो आपका नॉर्मल लॉस में अडजिस्मेंट लग गया तो एक्चुल में अबनॉर्मल गेन जो हुआ वो हुआ सिर्फ रुपिये का आठ सो चालिस तीन सो पचास और टू कितने का डिफ्रेंस आ रहे हैं चार सो एक्चुल में गेन कितना हुआ चार सो नब्बे जो की ट्रांसफर कर दो एबनॉर्मल लॉस में क्योंकि एक्चुल यहां से सीपी एल में जाएगा कॉस्टिंग प्रॉफिट और लॉस में आपको ओवरॉल यह निकालना है कि आपका घाटा कितने का हुआ तो भाईया यहां से तो घाटा होता ही नहीं हमारा क्योंकि यह कस्टुमर दे देता है पैसे एक रुपे बारा पैसे का बेच रहे थे अंडा तो जो नुकसान भी हो रहा था कस्टुमर से रीकवर कर रहे थे यहां से फाइदा तो हुआ लेकिन इस यहीं पे नुकसान भी हुआ भी के अंदर वह कंपंसेट होके नेट में मेरा फाइदा 840 का नहीं बचा कितने का बच का अब यह वाला जो था यहां कहां से अब जो यह वाला था इसको कहां लेके जाएंगा तू वाले को भाई में भाई ए बी जी कितने 490 यानि सर 750 का नुकसान जिसमें 490 का फाइदा तो असली में क्या हुआ आपके साथ असली में क्या हुआ असली में हुआ आपके साथ CPL नुकसान असली में जो नुकसान हुआ असली में नुकसान वो कितने का हुआ अरे यह मैंने यहाँ पर 400 जब नहीं लिखना था यहाँ पर 750 कितना हो रहा है 260 का यह नुकसान है जो कि हम कॉस्टिंग पी अंडल में डा लेंगा दुबारा समझो सर नौर्मल लॉस तो लौस होता ही destac लेकिन नौर्मल लॉस के अंदर देखा जाए तो प्रोसस ए के अंदर भले ही 200 था तो 2000 बिख गया लेकिन प्रोसस भी में 470 का नौर्मल लॉस हुआ लेकिन वहाँ अब्नौर्मल गेन भी तो एक्चुल में गेन हुआ मेरा 490 का एबनॉर्मल लॉस में देखा तो हमारा लॉस हो रहा था 750 रुपे लेकिन कुछ गेन भी हुआ अगले प्रॉसस के अंदर 490 रुपे का फाइनली मेरा लॉस पता चल के आ पाया कि कितने का हो गया 260 रुपे का इसको अरे हां बेचन तो भूरी यह 50 ओँन होगा यह कहां चा मैं अधर 500 Tut नहीं अधर के बेचना भूल लुकर भाई साथ जाए सिर्क्ट कि यह सो बंकर पने साइरण से कितना बेचेँ को 50 ती sap प्रोसेस ए बाले की रेट से प्रोसेस ए का 50, 50 तो कितना रहे था, 210, अब 210 आए गई, यह देखे, ABL sold होगा, हाँ बिल्कुल कर दिया, कर दिया, 400 इंटू में 5, 2000, बिल्कुल, can you please repeat how we get charge 400 इंटू 5, 400 इंटू 5 कैसे, नुकसान जो प्रोसेस B को ध्यान से देखो, आप प्रोसेस B को ध्यान से देखना, नुकसान 470, और यहीं फाइदा हो गया 70 का, तो actual में नुकसान जो है वो है 400 actual में जो नुकसान है वो है 400 और 400 unit process B के नुकसान को compensate किया जाएगा 5 रुपे के हिसाब से तो इसलिए मैंने process B वाले को बेचने के लिए गया तो सारे 470 unit बेचने नहीं सकता तो सिर्फ 400 unit 5 के हिसाब से मैंने बेच दिया clear? clear? बताईए clear है? तो आपका ना 15 नमर में जो question बनता है ये बनता है जादा जादा क्या बिगाड़ लेगा एक और process डाल देगा process C भी डाल देगा और कुछ नहीं बनता इसके अंदर अब मुझे एक closing stock और opening stock का कराना है पहले यहां तक देख लीजिए बुक दिखाने को ये भी आपकी किताब का ही question इसमें हलाकि दिया तो नहीं था इन्होंने बना रखा है मैंने question करा है नहीं इन्होंने बनाया भी नहीं ये account जो है किताब में बच्चे देखेंगे तो नहीं बना रखा लेकिन सीखाने और सीखने के purpose से ये account मेंने आपके लिए बनाया है ताकि अगले वाले point में हमें कोई दिक्तत ना हो सर ABL 490 है ABL abnormal ABL abnormal loss 490 है ये 490 यहां से निकल के आया ये सर ये वाला निकल के आगया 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 यहां आगया 490 है बाकि अब इस सवाल को आप दुबारा देखिए इस सवाल को दुबारा करिए तो ज़्यादा अच्छे से समझ भाएगा अभी homework के लिए question update हो जाएगा homework में मुझे देना था लेकिन वो CT मेरी update नहीं हो पाई चार-पांच question में देता लेकिन कल आपका update होके मिल जाएगा homework के लिए सर प्रोसेस अकाउंट में कितना रहता है दो क्लास और लेना है प्रोसेस अकाउंट का प्रोसेस अकाउंट finished हो जाएगा दो क्लास के बाद जिसके अदर और कुछ questions और आपके doubt लिये जाएगे उसके बाद प्रोसेस अकाउंट का अगला part start हो जाता है weighted average वाला equivalent method वाला वो अगला start हो जाएगा CPL का अकाउंट नहीं होता बस CPL costing पी एंडल लिखते हैं और लिख के छोड़ देते हैं आगे ट्रेडिंग अकाउंट एक सवाल है बहुत advance वाले में डाल के दिखा देंगे कैसे बनता है ठीक है चलिए सर मिलते हैं हम मंडे वाले दिन और hopefully मंडे प्रोसेस के मैं बड़े बड़े question करके बता दूं और प्रोसेस बहुत जल्दी खतम कर पाए निधि क्रोक कॉर्परेट में सेटेडे और संडे दोनों दिन आपका चलने वाला है फाइनल अकाउंट तीउजडे से नया चप्टर स्टार्ट करेंगे है बताईए क्या डाउट है यस आप क्लास लीव कर सकते हैं और से बता दे क्या डाउट है चार सोनब्बे कैसे आया बैलेंसिंग फिगर चार सोनब्बे anty साहतन तब कर दो यह बैलेंसिंग फिगर ही इसके अठेख हो बता है नहीं किसे नेंस यहां 350 लिख रख रखा है यह 850 है यह 840 यह 840 को सीट का जाव बता दिए कौन सा कुछन है सारे कुछन अरेंज कर दिये अक्षट आपने अगर आज फोल्डर चेक किया हो तो देखिए मैंने सत्रा कोश्चन और सोला कोश्चन बुक्के और तीन कोश्चन टैनियर के सीक्वेंस वाइज लगाए है आप बता दिए कौश्चन नूमर बताईए यह डाउट है मैं बता दूआ आपको कौन सी वीडियो में मिल ज जाता है वैसे यह सवाल करवाया हुआ है मेरे खाल कोश्चन नंबर छे हैं आपका यह आठ है आप उस वीडियो में देखिए स्वाटेज और फिनिस गुट्ट आपका फिनिस गुट्ट में माइनस हो जाता है जाके यह स्वाटेज हमारा नेगेटिव बैलेंस सेल है यह ठीक है ठीक है चलिए तर एक सवाल करने वाले हम यह सवाल बहुत इंपॉर्टेंट सवाल मान के चलिए कोश्चन है हमारा आपके सामने और इस कोश्चन में लगभग लगभग मान के चलो ना अगर जो बच्चा यह वाला सवाल कर लेता है न तो मैक्सिमम काफी हद तक न उस बच्चे का प्रॉसेस अकाउंट क्लियर हो जाता है देखते हैं सभी बच्चे आ गए या नहीं आए चलिए इसे बंद चलिए सर पहले बना ले बाद में पढ़ लेंगे चलो पहले पढ़ लेते हैं क्या कहता है कुश्चन में हमारे कुश्चन में कहता है कि आप प्रॉडक्ट और ये सीच आपका दे रखता है यानि सर नॉर्मल लॉस है यह जो परसंटेज है ना यह नॉर्मल लॉस का ए प्रॉसेस में से 3, B में से 5, C में से 8 वेस्टेज प्रॉसेस ए का 25 पैसे के हिसाफ से बिकेगा यानि इसका जो बेचेंगे वो 25 पैसे के हिसाफ से B का जो बिकेगा वो 50 पैसे के हिसाफ से बिकेगा और process C का जो बिकेगा वो एक रुपे के हिसाफ से 10,000 unit issue process A process A के अंदर हमने introduce किया 10,000 unit और 10,000 unit beginning of the October at the cost 1 यानि एक रुपे का ही unit था जिसे हमने introduce किया other expense दे रखा है process A के expense है process B के expense है same C के है कहता है process A में से हम 9,500 unit बनाने में काम्याब हुए B में से 91,000 और C में से 1,800 prepare process account assume there is no opening closing stock ओके वैसे भी हम मान रहे थे normal way stage abnormal सारी चीजों को बना के दिखाना है मैं मिटा देता हूँ फिर से साफ सुतरा question आपके सामने कर दिया है चलिए सर format बना लेते हैं यानि एक normal एक abnormal और एक abnormal और एक abnormal और एक abnormal गें तीन तो यह loss हो गया है इसके बाद एक बनेगा क्या हमारा process ABC छे column बनेगे यानि छे account बनाने टूटल हमें ठीक है तो फटा-फट से छे account बना लेते हैं बिना डिले किये वे आप भी मेरे साथ साथ account बना लेजिए तो ज्यादा better रहेगा है ना देखे वैं फटा-फट बना लेता हूं छे account भाई ज्यादा detail है नहीं छोटे-छोटे सा account बनेंगे लेकिन मैं ना तीन account यहां बनाऊंगा और तीन पीछे ले जाऊंगा सोचा कल के उपर ले जाऊंगा फिर आप सब आए हो कहीं ना कहीं फिर वो कल कुछ बच्चों का college भी है क्वान प्राव बच्चों का भी है क्वान प्राव बच्चों का भी है क्वान प्राव प्राव प्रावस की दो क्लासिस हो चुकी है बेसिक पॉंसप्ट की तो आप उसे पहले देख लें तो आपको एकदम simple chapter लगीगा अगर directly जो बच्चा देखेगा तो उनको दिक्कत होगी आज की क्लास क्योंकि थोड़ा सा एडवांस क्लास है process A process B process C चलिए सर इसमें यूनिट पर्टिकुलर औरे पर्टिकुलर कहां सर रुपीज यूनिट रुपीज यूनिट रुपीज यूनिट रुपीज यूनिट रुपीज यूनिट रुपीज ठीक है बागी पर्टिकुलर होता ही है पीन अकाउंट बनाते हैं, नॉर्मल वाला हम बाद में बना लेंगे, बहुत एक तरीके से मान के चलो, सब कुछ आ जाता है इस वाले कोशन में, इसके बाद ना इस प्रोसेस में दो कोशन बज जाते हैं, एडवांस वाले, एक ओपनिंग और क्लोजिंग स्टॉक जिसमें ग विज्वल नहीं और बोर्ट पे मैं थोड़ा और स्मॉल कर दो, करीदेता हूं, ठीक है जी, अब आद दिख रहा होगा, टू, इन्पुट, कौन बच्चा बताएगा इन्पुट कितना डाला, दस हजार, और कितने रुपे का, एक रुपे के हिसाब से दस हजार, ठीक है, उसके बाद कहता है, माटीरियल डाला हजार का और, तू माटीरियल, कितने, एक हजार, उसके बाद डारेक्ट एक्स्पिंस, डारेक्ट एक्स्पिंस कितने, एक हजार पचास, कोई बात ने, फिर लेवर लिख देते हैं, लेवर कितने का, पांच हजार, एक्चुल आउटपृट का मतलब ना सर यहां से जो भी आउटपृट निकला है यह जाएगा इसमें समझे इसमें जाएगा प्रोसेस भी में जाएगा तो बाए लिख देते हैं कितने अब कितने का होगा वो तो बाद में डिसाइड होगा नॉर्मल लॉस देख लेते हैं बाई सब है कितना नॉर्मल लॉस चलिए चेक करते हैं हमारा प्रोसेस एक ही कहानी है यह प्रोसेस एक का सारा पार्ट सर हमारा इंपुट था दस हजार सर इसके अंदर से नॉर्मल लॉस सवाल खुद ही कह रहा था कि कितने परसेंट लेना है तीन परसेंट तो तीन परसेंट डेट इस तीन सो तो काईदे से देखा जाए तो 9700 का यूनिट आउटपुट निकलना चाहिए हिसाब किताब देखा जाए तो कितना ओटपुट निकल जाना चाहिए सत तानवे सो लेकिन सवाल खुद कितना बता रहा है तो क्या हुआ ऐसी कहानी दो सो रुपए का एबनॉर्मल लॉस तो लो जी बाई साइड में अब अरे अले नॉर्मल तो लिख लें है या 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 दोनों लॉस इसमें तो कि नॉर्मल लॉस भी है आए आपनॉर्मल नॉर्मल लॉस तर 300 सो एबनॉर्मल दो सो टीन सो बिक्रवाइब पत्चिस पैसे के हिसाब से यानि 75 सर कोई बच्चा पूछेगा तो 0.25 से multiply करो at the point to 5 से multiply करो एबनॉर्मल का रेट निखालना होगा अब बेसिकली अब का रेट नहीं होता, वो रेट होता है, तो रेट निकालते हैं, इफेक्टिव रेट बोलते हैं, इफेक्टिव रेट या नहीं हम पहले करेंगे टोटल कॉस्ट कितने हागे ? 17,000, 50, 17,000, 50, minus 75, 17,000, 50, minus 75, divided by 10,000, minus 300, कौन बताएगा रेट ? कि दो सो एबनॉर्माल लॉस बिल्कुल ठीक नेहा ने जवाब दिया दो सो एबनॉर्माल लॉस कि बता नहीं क्या बाद बताओ कि बताओ भी माइनस प्लस करके आपकी ड्यूटी है यह है कि मुझे वान नहीं बताना कि सत्रा पॉइंट 17.5 तो ये multiply हो जाएगा 17.5 से इंटू 200 35 35 अब मैंने भी डिफरेंस लेगाँ आप इस में से डिफरेंस ले लो 17,050 माइनस में 17,050 माइनस में 75 माइनस भाई लाइव क्लास में जितने बच्चे वो भी चेक करें ऑफलाइन वाले गलत बता देते हैं कि तत्रह जीरो पचास माइनस पिछत्तर माइनस पैंते सो तेरा चार सो पिछत्तर है कि हैं आई यह गलत लग रहा है है एक मिनट गलत बता दिया भी दुवारा लिख रहा हूं कि येस वान पॉइंट सेवन फाइव लाइव मैं सभी बोल रहा है सर 75 लिखने से आया है 1.75 पिछत्तर कहां से आया है और कौन सा पिछत्तर पूछे अच्छा ये 75 कैसे आया है यह मल्टिप्लाई किया भाई ये 25 पैसे को इस पच्छी कह रहा था ना कि नॉर्मल लॉस भिकेगा तो 0.25 को मल्टिप्लाई कर दिया इस से अब समझ लो आबा फ़र 1.75 पहले गलत करवा दिया मैं इसलिए कहता हूं लाइव वाले बच्चे ज़्यादा अलर्ट रहें आफ लाइन वाले बच्चों पर भरोसा किया न 16625 अब यहां एगा टू प्रॉसेस कौन सा एक तर प्रॉसेस एसे निकल के आया 16625 चलिए अब फिर से क्या डालेंगे टू टू आप मुझे बताईए माटीरियल कितना लेबर कितने अधर एक्सपेंस ग्यारा सो यह बड़ा अजीव नंबर देती है नो न चलिए प्रॉसेस बी का हिसाब किताब प्रॉसेस बी इसे करके देखे है प्रॉसेस बी में क्या था इन्पूट इन्पूट सर पिच्चानवे सो कहता है इसके अंदर नुकसान हो सकता है संभावना पांच परसेंट नॉर्मल लॉस चार सो पिच्चतर का नुकसान और माइनेस अगर कर दें तो नो हजार पच्चिस बचना चाहिए सवाल कहता है भाईया हम बनाने में काम्याब होगे एक क्यानवे सो यानि अगर आपने एक क्यानवे सो तो बना दिया तो मतलब क्या समझे पिच्चतर एबनॉर्मल गेन सेविंटी फाइब समझो नौजार पच्चिस ही बनाते ना भाई लेकिन बना के कितना दे दिया एक क्यानवे सो तो पिच्चतर ज्यादा बना दिया तो अबनॉर्मल गेन यहां लिख दे अबनॉर्मल गेन 75 इसका रेट निकालने के बाद ही हो सकता है तो जी रेट क्या निकलेगा रेट टोटल कर लेते हैं तो दो सो चेसो पच्छिस पंद्रह सो आठ हजार जारा सो अठाशी तताइस तीन सो तेरा माइनस नॉर्मल लॉस इधर लिखा नहीं लिख देते हैं बाइ नॉर्मल लॉस कितने थे नॉर्मल लॉस चार सो कितने रुपे के इसाफ से जीरो पॉइंट तो कितने हो गए है 237 पचास 237 पचास मैंने 238 कर दिया राउंड फिजर में ठीक है 238 यह रहना अभी लिखा तो है यहां पर यही तो बता रखा है यहां देखो भी बताते हैं कि नो हजार पच्चिस माइनस करके रेट निकालो यह देखो कितने तीन रुपे हैं ओके सार एम नॉर्मल गें तीन से कर दो 75 इंटू में 3 दो सो पच्चिस यह पिच्चानवे सो 75 पिच्चानवे सो 75 और टोटल कर लेते हैं कितना है तताइस तीन सो तेरह तो पहले ही था दो सो पच्चिस भी तो एड़ करोगें पांसो और टिस वाइस साइड में आ जाएगा प्रोसेस कहां पहुचा हैं सी में कितने यूनिट अब माइनस डिफरेंस ले लो तताइस तीन सो सर यहां जाते हैं टू प्रोसेस बी नाइन्टी वन हंड्रेड सताइस अजार तीन सो तू लग जा माटीरियल कितने माटीरियल लग जा सर पांसो तू लेबर 35 सो तू ओवर हैड डाइरेक्ट एक्सपेंस यानी दो हजार नो हजार यह कैसा डिफरेट है यह कितना था और यह दो हजार नो चलिए इसका यही करते है normal loss कहता है सर नार्मल लॉस इसका 8% होगा 8% किसका 91 सो का 91 सो का 8% 728 और आपको अच्छे से पता है नहीं पता तो देख लो कितने का बिकेगा ये एक रुपए का तो इंटू में वन करेंगे इसको 78 यहां कैलकुलीशन देख लेते हैं कि सर कितना आउटपुट निकला उसे बोलेंगे फिनिस गुड्स सवाल में कहता है जी फिनिस गुड्स हो गए 800 सर अगर 800 फिनिस गुड्स हो गए तो यहां करकर दिखा देता हूं यहां कर देता हूं ठीक है जगह है थोड़ा सा इंपूट यह प्रॉसेस नंबर सी है इंपूट कितना है 91 नॉर्मल लॉस सेवन टू एट नैंटीवन माइनस में 83 बट निकला कितना तो एबनॉर्मल लॉस माइनस एक यहां सी उसा दो सो बहत्तर सर 275 एबनॉर्मल लॉस 272 इसका रेट निकाल लो सर इसका रेट मैं यहां निकाल देता हूं सर इसका रेट टोटल कॉस्ट सब्सक्राइस तीन सो पान सो पैसेट सो दो हजार नो छत्तीस तीन सो नो चत्तिस माइनस साथ सो डेवाइड़ बाए एक्यानवे में से जब माइनस करोगे तो तिरासी सो क्या रेट आया रेट बता दो 4.25 4.25 1156 ठीक है अब 1156 प्लस 728 माइनस 36 309 जा गया 34 चार सो टोटल आ गया 91 इस अकाउंट पे मेरे इसाब से किसी को दिक्कत नहीं होना चीए फिर भी किसी को कोई दिक्कत है तो फटा फट कमेंट में बता दीजिए नहीं तो हम नार्मल लॉस अबनॉर्मल गेन पे चले बताईए जिसको विज्वल नहीं हो रहा है विज्वल करा देते हैं ये लीजिए किसी को डाउट आगे चले नेक्स अगाउंट पर देखते हैं सारे बच्चे वापस आए या कुछ बच्चे चलेगे घूमने पिरने लगबग आ गये चलो करें चलिए सर तीन अकाउंट एक दम फटा फट रफ्टार में बनाते हैं और ज्यादा तर बच्चे ना इसमें दिक्कत होती है क्यों थोड़ा कॉंप्लिकेटिड हो जाता है बाकी ना मैंने यह ऑफ्जर्व किया है जब मैं भी अपने टाइम पर करता था ने इसको तो इसी में लगता था क्या आफट हैं लेकिन दो से तीन वार करने के बाद लग नॉर्मल लॉस तीन अकाउंट बनने एबनॉर्मल लॉस और इसको गेन बोल दो या फिर एक और नाम बताया था याद है या फिर एबनॉर्मल एफेक्टिव भी बोल देते हैं इसको ठीक है ना चलिए सर करने का बहुत आसान तरीका नॉर्मल लॉस को निकाल लो यहां से नॉर्मल लॉस यह बाइ में है तो सब को चूमें उठागे ले जाओ तो नॉर्मल लॉस मेंito process प्रॉसस ए से टू प्रॉसस बी प्रॉसस बी से टू प्रॉसस थी प्रॉसस थी से पहले में 300 था दूसरे में 475 तूसरे में 475 था 75 रुपीज का चार सो पिछसटर था दो सो अड़तिस का और तीसे में साट सो अठाईस था साट सो अठाईस का clear है यह point अभी तो transfer कर देते हैं abnormal loss में ले जाते हैं two process A में भी था और two process C में B में था ले हैं A में कितना था सार 200 C में कितना था सार 300 यद 200 272 और वहां 350 रुपे रेट आये था 350 और यहां 272 कितना रेट आये हैं हाफिर 1156 abnormal effective में buy side में क्योंकि यहां 2 में निकला था तो buy में buy किसे process process B से कितने 75 कितने रुपे का 75 225 का अगर आप बोलोगे ना सर आपने यह कैसे कैसे किया तो मैंने कुछ भी नहीं किया सिर्फ posting किया 2 वाले को buy में buy वाले को 2 में अपटा पड़ बता जीजिए किसी को कोई doubt हो इसमें किसी को doubt नहीं जितने class live class में बच्चे बता जीजिए इसमें किसी को doubt नहीं है doubt अब हम क्या करेंगे अब हम बारी-बारी करके इसको पहले बेच लेते हैं इस क्रैफ्ट करने जा रहे हैं तो भाई आप प्रॉसेस A के अंदर बेचने जा रहा हूँ अलग मार्चर ले लेके तो buy bank A का तो सारा ही बिकेगा तो सर्फ तीन सो बिग्या 75 में buy bank सर B का न हम 475 नहीं बेचेंगे क्योंकि 475 का नुकसान हुआ जिसमें से gain भी 75 का हो गया तो सिर्फ 400 ही बेच पाएंगे इसका जो कि कितने का बिकेगा 200 का और C का पूरा बिक जाएगा 728, 728 और जो भी निकल जाएगा वो कहां पहुँच जाएगा abnormal gain में totaling कर लेंगे अभी 1000 41 यूनिट 153 यूनिट माइनस कर तो 38 और ये 2 आ जाएगा 38 कितने यूनिट आगे 75 यूनिट और कितने रुपे का निकालेंगे 38 ठीक है अब इस अकाउंट को बंद कर दे ठीक है इस अकाउंट को जब हम बंद करेंगे तो इसको भी बेचेंगे बेचो भाई बाई साइड से याद हो का last class में सभी बच्चे ने बोला था यह बिकेगा इस रेड से उस रेड से फिर मैंने ऐग्जामपल लेके समझाया था भाईया स्क्राइब तो स्क्राइस होता है वो सेम रेट से बिकता है process A का 50 पैसे का rate से बिखा है तो यह 200 unit 50 पैसे के rate से बिखेगा कितना नहीं 25 पैसे के rate से किसने का बिखेगा पचास यह process C का है तो process C का 272 था तो यह एक रुपए के हिसाब से बिखा था और यहां से क्या निकलेगा हमारा यहां abnormal में जला जाएगा 75 तू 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 फाइव अड़ तेज़ पिछटर और टू abnormal loss account सर यह कितना बच गया जीरो और यह amount कितना बच आवारा यह 225 आएगा अरे 225 18 तो abnormal में चले जाएगा टू साइड में जाएगा बाई में जाएगा बाई में जाएगा तर बाई में किस नाम से जाएगा abnormal gain कितने 180 अब आएगा जो भी वह आजाएगा costing CPL है ना अब आएगा CPL total करो 472 472 1500 पंद्रासो माइनस कर दो कितने इतने ज्यादा चेक कर लो चेक करिए फटाफर दिखाओ अब कुछ बच्चे बुक को चेक करेंगे तो वो कंफ्यूज हो सकते हैं अब समझ लेना यह नेट है कई बार क्या होता है बुक वालों ने क्या कर रहा है वह भी समझा अब समझा आएगा तो कोई गलती नहीं आंसर अंसर एक दम ठीक है इसको कोई मतलब के टेंशन लेने याली बात नहीं आगे जब मैं कोस्चन कर रहा हूगा सक और इसको कोई दिक्कत कोई किसी को डाउट अब ध्यान से सुनिए आपको कुछ कुछ वोमवक में दिये जा रहे हैं एक यह कुछ वोमवक में होगा समझ लिजिए मटीरियल है कहता है कि भाईया दो ही प्रोसेस है साइद मैंने करा तो नहीं दिया यह करा दिया आप कर लोगे कोई दिक्तत नहीं आएगा इसके बाद यह भी आपको होमवक में करना है ठीक है और यह भी होमवक में करना है और इससे पहले तो हम कराई रहते हैं यह भी होमवक में करना है तो आज होमवक दे देते हैं आपको बागे फिर मैं तो कराऊंगा इसके बाद यह क वैसे तो ये भी होंबख में होगा ये भी हो जाएगा रुक जाओ रुक जाओ ये मुझे करा भाई यहां तक कुछिन करके आना 18 तक मैं लिख देता हूँ आपको ये मिल जाएगा ठीक है चलो आज क्लास ले लिया कल सवेरे आली क्लास नहीं होगी जो बच्चे होंगे उनको अफ्लोडिट हो जाएगा कि किसी का आई नहीं रहा पता नहीं क्या दिखते चलिए चलिए वेरी वेरी गुड इवनिंग लास्ट क्लास में मैंने एक वीडियो अप्लोड किया था और वो वीडियो कंटेंट में डाल दिया था जो की एक सवाल था उसके अंदर हमने क्या तीखा था प्रॉफिट एंड लॉस बनाना ठीक है ना 8.20 आपका इलिस्ट्रीशन था आज एक लास्ट टॉपिक है इस चेप्टर का इस चेप्टर का नहीं जो हमारा प्रॉसेस का इसके बाद हमारा प्रॉसेस में स्टार्ट होगा लास्ट टॉपिक जो की है डबलू आईपी जो बहुत इंपॉर्टंट है तो आज हमारा एक लास्ट कोशन है और ये जितने भी कोशन आपको बोर्ड पे मिलेंगे ना सारे पीडिय अप मिलेंगे और इन कॉ आपको करना है देखो ये वाला जो सवाल था ना मैं बच्चों को दिखा भी दूँ जो हमारा सवाल कौन सा करवाए था लास क्लास में जो ये वाला कोशन था ना ये कोशन मैं और्डेटी डन करवा चुका हूँ मैं मैंने डाल दिया था पूरी वीडियो पूरी वीडियो मैंने डाल दिया है ठीक है तो ये वाला मैंने डन कर दिया है पूरी वीडियो तो ध्यान दे जिन बच्चों ने साइद ना ध्यान दिया हो तो आप जाके देख लीजिए का आपको मिल जाएगा ये पूरा हो चुका है sir आज क्या कराऊचे आजज ये वाला सवाल करेंगे बड़ा सवाल है लेकिन है इंटरस्टिंग ठीक है न है इंटरस्टिंग भॉस आ रही है आप सबी को एक बार ओके कर दींच यह वोइश सर क्लियर है तो मैं आगे बढ़ जाओंगा एक बार OK कर दीजिए, वोईस क्लियर है, तो मैं आगे बढ़ जाता हूँ अच्छा हाँ, मैंने थोड़ी जल्दी class start कर दी है, आज मैं 7 बजे का schedule लगाना भूल गया तो कोई बात ने, दीरे दीरे बच्चे आ जाएंगे क्लियर है, चलिए चलिए, कोई बात ने schedule साड़े साथ का लगा था, तो कोई दिक्कत ने है, पहले हम सवाल को पढ़ लेते हैं बड़े अच्छे से, और फिर हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है ना, मैं एक चीज पहले बता दूँ, कि ये सवाल आपके knowledge को enhance करेगा, इस सवाल में सिर्फ और सिर्फ आपके knowledge को testing किया जा है कि आपको कितना समझ में आता हो और कितना आप कर सकते हो, देखिए, कहता है, the product of, क्या कहता है हमारा, the product of company pass through different process A, B और C, sir इसका मतलब 3 process है, it is a certain expert आपका experience that wasted और इसने अपने अनुमान के इसाब से अपने experience के इसाब से बता रखा है कि भई, आप process A के अंदर ना 2% का नुकसान होता है, B में 5% और C में 10%. कहता है, the percentage wastage each process complete that basis number of unit process concern, जितने number of unit आपका enter होगा, उसी का percentage wastage होगा, जितना enter होगा, उसका wastage होगा, कहता है, the wastage of each process, scrap value, the wastage A and B, एक रुपे के हिसाफ से बिकेगा, and C का बिकेगा, चार रुपे का हिसाफ से बड़ा basic से चीज़े चल रही है अबी था, ठीक है ना, the company give you following information, और क्या information देता है, कहता है, 2000 unit, crude material introduced, crude sir, यह ना, तेल, कच्चे तेल को कहते हैं, तो इसमें मत समझना सर, इससा मतलब क्या है, यह माल लेते हैं, unit है, आठ रुपे के हिसाब से 2000 unit हम process A में लगाएंगा, beside the following, इसके साथ process A के अंदर हमारा material use, labor expense, और process A से हम सरिफ और सरिफ 1950 unit निकालने में काम्याब है, और process 1 के अंदर opening और closing unit भी है, यही एक ऐसा point है, जिसकी वज़े से मुझे यह सवाल करवाना पढ़ रहा है, यही वो point है, जिसकी वज़े से हम यह सवाल कर रहे हैं, अभी तक जितने भी सवाल कियें, किसी में opening और closing stock of under नहीं आया था, ठीक है, तो सरिफ opening और closing इसमें आगे है, इसलिए हम कर रहे हैं यह, चलिए सर, मैं account फटा फट से बना लेता हूँ, सर, इसमें थोड़े number of account ज़्यादा बन सकते हैं, तो tension की कोई बात नहीं है, देखो, मैं फटा फट बना के दिखाता हूँ, कितने बनेंगे, एक process क्योंकि ज़्यादा expensive नहीं है, तीनी है, तो छोटे छोटे process बनेंगे, आप भी मेरे साथ साथ format बना लीजिए, है ना, यहाँ particular, यूनिट, अमाउंट, यूनिट, अमाउंट, यूनिट, अमाउंट, चलिए सर, पहला, दो process, चलिए सर, तीन, कोई बाद, अब मज्ये की बात है, यह बनेगा हमारा process, कौन सा, ए, और यह बनेगा process, अब एक बनाना पड़ेगा process, बी, अब एक बनाना पड़ेगा process, बी का stock, तो हमें अगले पेज़ पे जाना ही पड़ेगा किसी हाल में, ओहो, formating अच्छी रखने है आपको, particular, a unit amount, particular unit amount, ठीक है, चलिए सार, a की आगया, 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 process B का stock account, process C, और process C का stop, abnormal, abnormal loss कहलो, और एबनॉर्मल, देखें, बड़े simple से हैं, आप न, कुछ बच्चे न, ये जज बिलकुल भी ना करें, के इसके अंदर number of account ज़्यादा है, तो सवाल मुस्किल होगा, वो फिर उनका assumption गलत है, मैं कहूंगा, ये सबसे आसान है, अभी तक जितने आपने concept किया, बस filling करना है, और एक एक दो-दो amount आना है, बस आपको posting आना चाहिए, ठीक है, C और stock, कहा है, दो account आप समझिएगा, सर हमें कैसे पता चलेगा, कि ये काम करना है, ये रहेगा, तो सीरी सी बात है, जब कभी भी आपको questions के अंदर opening और closing stock दोनों given हो, तो आपको एक stock account बना लेना चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है, लेकिन सर, एक question याद आ रहा है, जहाँ पे हमारा closing stock था, अगर आपको याद हो, तो सर, ऐसा तो वहाँ पे तो आपने नहीं बनाया था, मैं तो देखो सारी चीज़े लेके चलता हूँ, ताकि आपको ना, जिनको नहीं भी याद हो, उनको भी याद आ रहा था, यहाँ था तो सही, जहाँ एक उर्पे के साफ से बीचा था, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, कहाँ गया भी या, कहाँ गया, एक मटा आगे तो नहीं गया, यह रहा, अब यहाँ पे भी stock है, एक जुलाई करत्यस, लेकिन यहाँ पे जो stock है ना, वो हमारा opening और closing first year से start नहीं है, कहाँ से हमारा, पहला difference, यह हमारा second year से start है, और यहाँ पे आपका closing stock इसी में बच रहा है, यहाँ पे हमने stock account नहीं बनाये था, और जो पिछला question होगा ना, उसमें भी आप बिना stock account बनाये भी कर सकते हो, लेकिन पहले हम stock account बनाके समझ लेंगा, और फिर मैं यहाँ पे आऊँगा आपको difference बताने के लिए, सर, क्या फरक्ता जो यहाँ पे stock नहीं बनाये, जिन बच्चों की पहली class है, मैं कहना चाहूँगा उन बच्चों से, कि आपको यह class नहीं समझ में आएगी, because of, कि यह class काफी हद तक आगे बढ़ चुका है, हाँ, एक दो topic और है, दो classes का, दो topic और है, उसके बाद नए topic में जोड़ जाएंगे, आप पुराने recorded video देखके, अभी complete कर सकते हैं, जो doubt होगा उसके लिए तो है ही है, चलिए सर, अब आजाते हैं, entry करने पर, ठीक है ना, entry करते हैं, फटा-फट सर, entry करो, ओके, सर, two input, process A में 2000 रुपे लगाया, और 8 के हिसाब से कितना, 16 हजार, इसके बाद material, material कितना, 8000, इसके बाद, labor, पर 12,000, इसके बाद, expense, 2000, इसके बाद, stock opening, तो यहाँ पर two opening stock, कितने, 200, बट, समझने वाली बात है, कि सर, यह 200 जो है न, यह 200 हमारा क्या है, सर, 200 सिर्फ unit है नमबर, रुपीज नहीं है, रुपीज हमें खुद पता करना होगा, और buy side में आ जागा, by closing, date so, ठीक है, पहला process पहले done करेंगे, यहाँ पर इसने कह दिया, stock valuation, first July को, वो valuation होगा, एक रुपे unit के हिसाब से, तो सर, लो, यह तो पता चल गया, समझे बात क्या कहना चाहरा है, समझ मैं यही बात आपको, कि जो first July को valuation होगा, वो कितने रुपे के हिसाब से होगा, सर, एक रुपे के हिसाब से होगा, जिसको मैंने यहां mark कर दिया है, stock on 31st July 2000 are valued, assume, कहता है कि जो 31st July को, हमारा जो 2000, 2000 तो है यही नहीं, 31st July are to be valued at cost, so by the month production prepare cost, सॉरी यह तो year है, मैं 2000 unit का मज़ रहा था, 31st March का जो भी आपका, यानि यह वाला जो भी stock का valuation होगा, जितने रुपे में यहां बन के तयार होगा, उसी rate का valuation होगा, अब देखो ना, हमारे तीन method होते है, leafo, fifo, weighted average, stock में आपने सुना होगा, तो हम यहां पे क्या follow कर रहे हैं, देखो, हम क्या कर रहे हैं, कि हम जो इस stock बचा रहे हैं, वो नए वाले में से बचा रहे हैं, यानि इसका कहने का मतलब है, इसकी जगह पे एक शब्द को इस्तमाल कर सकता था, नए वाले stock को बचाना है, नए वाले stock को बचाने का मतलब कौन सा method लगीगा, fifo, कौन सा method लगा रहा हैं ये, fifo, अगर ये fifo word का इस्तमाल कर ले, एक्जाम के अंदर तो घबराना नहीं है, मैं भी apply करके दिखाऊँगा, चिंता मत करो, देखते जाओ बस आप, मैं apply करके definitely दिखाऊँगा आपको, फटा-फट से चलिया आईए, total unit कितने हो गए सर, 2000, और इसका खर्चा कितना हो गया, 18, 6, 24, 24, 24 और 12, 36, और 2, 18, calculation चेक करते रहिएगा, by normal loss निकालते हैं सर, कितने percent बोला है, 2%, that is हमारा, कितने, 40, 2%, 40, कितने रुपे के इसाब से बिखेगा, 1, तो कितने का बिखेगा, 40, तो सर अगर ध्यान से देखो आप, तो सर यहाँ पे 2000 unit था, और आपके 40 नुकसान होगे, तो 1960 बनना चीए, लेकिन सवाल कहता है, 1980 बने, तो यहाँ पे आजाएगा, by abnormal loss, कितने unit है, 50, सरी, 10 unit है, कितने unit है, abnormal loss, 10 unit है, 10 unit का हमें rate निकालना पड़ेगा, rate निकालने का formula क्या होता है, total cost, वही जो सिखा रखता है, मैं directly लिखना हूँ, 38,000 minus में normal loss, 40 divided by आपका 2000 minus में 40, आप बता दिजिए rate क्या आया, 19 point, 19.36 आपने rate बता दिया, तो इसका मतलब इसको multiply करना पड़ेगा, 19.36 से, जो कि आ जाता है हमारा 193 रुपए, 6 को हटा इए, और अब बचेगा buy, अब जो भी stock बचेगा, वो हम कहां transfer करेंगे, सर डाइरेक्ट यहां आ जाएगा, next process में आ जाएगा, तो हमारा किसमें आ जाएगा, next process नहीं, process, stock account में चला जाएगा, सर कितने चला जाएगा, 19.50, difference ले लो आप, वो ज़्यादा better रहेगा, तो सर अगर 38,000 में से 40 माइनस में, 19,193, तो यह 37,667, यह ने थोड़ा बहुतना फरक आ सकता है, 10 रुपे, 15 रुपे, 20 रुपे तक का फरक आएगा आपका, तो इसमें आपको घबराना नहीं है कि भाईया, इतना सारा फरक क्यों आ रहा है, इसका आप देख लीजिएगा बस, सभी बच्चों से एक यही है कि मेरे टोटलिंग को थोड़ा चेक करें, जो आप टोटलिंग बताते हैं, मैं लिख देता हूं कई बार, तो उसको आप चेक करते रहिएगा, लाइव क्लास में जितने भी बच्चे जोईन हैं, वो फटा-फट से देख लिजिएगा, सर इसमें स्टॉक अकाउंट क्यों बनाया, इसका मैं आपको जवाब दूँगा, थोड़ी दिर बाद दूँगा, मैं इसमें स्टॉक अकाउंट क्यों बनाया गया है, ठीक है न, इसका मैं जवाब दूँगा, थोड़ी दिर बाद, चलिए सर, यहां पे आगया टू प्रॉसेस, कहां से आया, ए से कितने आगया, उननिस सो, पचास कितने खा, सर सट, ठीक है, अब सर, कुश्चन रेज होता है, यहां पे, कि सर, आपके पास, ध्यान दीजेगा, कहीं करता हूं, आपके पास 200 यूनिट था, और उननिस सो पचास बनाया, मतलब क्या समझे सर, 2150 यूनिट आपके बन चुके हैं, और आपने कहा कि मैंने डेड सो बचा लिए हैं, मैंने डेड सो बचा लिए हैं, सर, बचा लिए हैं मैंने डेड सो, तो इसका मतलब आप अगले प्रोसेस में भेजने के लिए तैयार कितने हो, 2000 यूनिट आप सेंड कर दोगे, सर कहां सेंड कर दोगे, आगे तो बाई साइड में आ जाएगा बाई आपका आ जाएगा यहाँ पर प्रोसेस बी कितने युनिट दो हजार युनिट और रेट जो रहेगा न इसका सर जो रेट आपने यहाँ निकाला है न इसी रेट से मल्टिपलेशन होने वाला है सारा का सारा तो 2000 इंटू में 19.36 38.720 अल्दो देखो यहाँ पर 37.720 और इसका भी रेट यही रहेगा आपका या फिर इसका आसान तरीका फिर भी फरक आएगा आप मैं करके दिखा दू ताकि आपको भी पता चले अरे क्या होगी असर यह 21,50 और 37,2 37,967 और 21,50 और 37,967 अब डिफ्रेंस जब लेंगे नहीं तो कुछ और ही अमाउंट आ रहा होगा सर्थ मैं अगर डिफ्रेंस लूँ यह कैसे हुआ यह ज्यादा क्यों आ रहा है भाई और यह गलत यह 200 यूनिट है 2000 है तो यह मैंने गलत कर दिया 2000 तो सही कर रहा है यह एक बार चेक करना बुक के अंदर का है सायद मिस्प्रेंट हो गया हो एक रुपे वैल्यूएशन जा रहा है क्या जा रहा है यह वैल्यूएशन एक रुपे पर हां एक रुपे ही है इसका तो यह यहां पर देखो ना नीचे एक लिखा है 19 लिखा है अच्छा अच्छा फिर गडबड़ कर दिया यह डेट है सर जुलाई एक को स्टॉक वैल्यूएशन जिल एस पर यूनिट यहां दे रखा है अरे कहां देख लिया हमने कहां देख लिया भाई यह होती है गलती देखो दे रखा था बच्चे ने कमेंट में दिया होगा मैंन अच्छे साथ सो एक मिनट तेस साथ सो सड़ सट प्लस अड़ पिस सो एक तालेस पान सो सड़ सट अरे मैं पैंतालिस की ज़िए गां एक तालेस पान सो सड़ सट तर यहां भी तालेस पान सो सड़ सट ठीक है डिफरेंस ले लेते हैं अर्टिस साथ सो बीस डैट इस अठाइस सो सेन्टालिस अठाइस सो सेन्टालिस अब कुछ बच्चे कहेंगे सर इसका रेट कैसे डिफरेंस लेंगे कि नहीं इसको मैंने मल्टिप्लाई किया है 19.36 से जबकि आप ज ठीक है ना 29 को क्या रहा है हमारा चार तो डिफरेंस आएगा या तो आप इसको बैलेंसिंग फिगर कवर करिए या इसको बैलेंसिंग फिगर करिए आप बुक से भी कई वच्चे चेक करते हैं आंसर मैं जानता हूं तो यह परक आएगा सौसे डेट सोका तो उसमें बुरा और 38,720 ठीक है अब यहां पर क्या क्या लगेगा सर फिर से लगेगा मटीरियल कितने मटीरियल तीन हजार और क्या लगेगा सर लेबर लगेगा कितने और क्या लगेगा सर एकस्पेंस लगेगा कितने एक हजार और क्या लगेगा सर अब यहां आउट्पुट बता रख हैं सर इस process का भी देखें न मज़े की बात तो इस process का भी बता रखा भाई या तुम्हारा normal loss जो हम बता रहें न वही होगा तो normal loss देखो 5% है तो 5% होता है दो हजार का 100 और इसको बेचना एक रुपए से है तो 100 तो काइदे से देखा जाए तो आपने 2000 यूनिट को लगाया है और जिसमें से आपका 100 का नुफसान हो गया that is 1900 तो आपका बचना चाहिए लेकिन सवाल क्या कहता है 1925 है सर इसका मतलब सर यहां पे gain हो जाता है हमारा abnormal gain और कितने का 25 यूनिट का इसका मतलब हमारा by process या by stock लिख देते हैं by stock अकाउंट में कितना जाएगा हमारा 1925 ठीक है ना अब हमें एक rate निकालना पड़ेगा यहां तक जिस बच्चे को doubt है जो regular classes ले रहे हैं बताएंगे मुझे फिर मैं समाधान आगे लेके चलूँगा मैं थोड़ा pause करके भी एक बार total कर लूँ और फिर इसको total के बाद आप सभी से इसके doubt पूछ लूँगा ठीक है सर रेट निकाल लेते हैं इसका rate नहीं मैं यहां लिखके दिखाऊ ना बच्चों बच्चों 38, 720, 3,000, 8,000, 1,000 सर 50, 720 हमने इसको total कर लिया इस सबको total कर लिया ठीक है न तो 50, 720 माइनस 100 यही सही लिख रहा हूँ ना मैं divided by 19, 2000 माइनस में 100 क्या rate आया था माइनस 100 अरे 50, 720 माइनस 100 और divided by 1900 है ना 26.64 26.64 यानि ठीक है 26.64 तो सर अब हर किसी को multiply कर दो 26 इसको पहले तो 25 को कर देते हैं इंटू 25 सर यह आ गया हमारा 666 अब 660 भी हो सकता है अगर मैं round figure ले लू तो तो सर यह दो हजार 25 और 38, 720 तीन हजार आठ हजार एक हजार और ट्रिपल सिक्स इक्यावन तीन सो च्यासी सर चब्विस दो हजार पच्चिस और इक्यावन तीन सो च्यासी माइनस कर देते हैं 100 तो सर इसका आ गया है क्यावन दो सो च्यासी इसमें भी फरक आ सकता है तो उसमें कोई दिक्तत नहीं है अब यहां तक बताईए किसको समझ में नहीं आया सर वेडनस की class recorded upload नहीं हुई है नहीं हो चुकी है अंशु आपका मैं फिर भी चेक करवा लूँगा सभी के डाल चुका हूँ मैं आप जाके देखेंगे classes हो चुकी upload तर इसमें stock account क्यों बनाया अक्षत मैं आपको clear करूँगा अभी नेहा method of costing मिल जाएगा process account से method of costing में मिल जाएगा process account किसी ने पूछा था 10 year में process account question कौन से unit का है हाँ चलेगा भाई friction हम लेके चल रहे हैं कहां पे कहां पे हाँ तो आप पूरे में तो लोगे तो दिखो amount जाद है तो आजाएगा फरक मैं मना नहीं करा चली किसी बच्चे का doubt है तो आप बताईए कि इसमें सब doubt है नहीं तो हम आगे बढ़ेंगे किसी का भी doubt है तो बताईए नहीं तो हम आगे बढ़ते हैं लास सवाल है ये और कुछ बच्चे ना program और honors वाले बच्चे ना कई बार में इसे सवाल पूछते है सर ये honors में आएगा सर ये program में आएगा तो भईया मैं कर लीजिए जब तक आपको समझ मे आने लगे ना समझ में आता रहे तो आप कभी मत बोलिए कर सर आएक ने आप सीखने के लिए आए हो ठीक है है किसी का doubt बताईए या आगे मैं बढ़ जाओ क्या ठीक वानेगा देखो इसके अंदर जब friction का point है तो examiner वो सब कुछ मतलब के पता है कि friction के वज़े से उसका उपर जा रहा होगा exact answer कभी किसी का नहीं आता सर लास्ट वाला दुबारा बता दो लास्ट वाला दुबारा नी ठीक है सर लास्ट वाला बता दो लास्ट वाले में मैंने क्या बताया ये तो देखो 2000 यूनिट यहां से उठके आ है और सारे खर्चे हमने डाल दिये फिर ना हमने जब calculation किया कि भीया 2000 में से 100 नॉर्मल लॉस हो गया तो 1900 1900 तो हमारा खतम ही हो जाता है इसका stock account बनेगा यह देखो बैने stock में 1925 को ले जाते हैं लेकिन stock account पे सबसे पहले लिख लेते हैं टू opening stock सब है ना टू opening stock टू opening stock और फिर टू process बी ओपनिंग stock कितने का था सवाल पीछे जाना पर ले ओपनिंग stock 300 और closing 400 तो तर 300 और यहां पे by closing opening stock का सवाल में rate दे रखा है opening stock का देखेंगे तो सवाल में rate given है कितने रुपे 27 रुपे तो आप 300 को 27 से multiply करो के आता है इक्यासी 100 रुपे ठीक है ना और process बी से आया था हमारा कितना आप 9,025 कितने आ रहे भाई 1925 और एक्यासी एक मिनट एक्यावन दो बुक से नहीं देखके बताना वाई जो मेरा हंसर वो बता है हाँ करवा देंगे 16 कोई बड़ी बात नहीं अभी कर लेते हैं बिल्कुल चलिए सर अब हमें अगले process में भेजना है तो अगले process में कितना जाएगा नहीं पता सर क्यों क्यों कि आपके पास total कितना है ये हिसाब लगाईए ये total कितना है 19 और 3 2125 टोटल कितना है सर 2125 जिसमें से 400 तो बचाई लिए तो अगले process में बाकी जाएगा process C कितने 2200 और ये लो 2225 चार सो बचाल ये तो अठारा सो 25 है अब सर इसका rate क्या होगा simple सी बात है जो rate आपका यहां पर आया था उसी rate से जाएगा जो कि आपने निकाला था क्या 46 पॉइंट क्या निकाला था कुछ 26.64 इंटू में 1825 48618 48618 अब difference ले लेंगे कोई बात नहीं एक यासी सो इक यासी सो एक यावन टू एट जिस फाइव नाइन थ्री एट जिस फाइव नाइन थ्री एट सिक्स माइनस अड़ तालिस छे सो अठारा और क्या आ गया दस 708 ठीक है अब सर ये वाला मैं प्रोसेस सी में जाने के लिए तैयार है यहाँ पर प्रोसेस बी अठारा सो पच्छिस 48618 अब फिर से लगेगा टू माटीरियल दो हजार लेबर छे हजार एक्सपेंस तीन हजार और नॉर्मल लॉस जो है ना इसमें दस परसंट है 182.5 आ रहे तो मैं 182 ले लू या 183 ले लू परक नहीं पड़ता ध्यान रखेगा चार रुपे के हिसाब से दे रखा है आपको तो 182 इंटू में 4 ये विग्या 708 अब हम हिसाब किताब बनाते हैं तो इसका मतलब देखा जाए तो सर 37 यूनिट का अबनोर्मल लॉस है अबनॉर्मल लॉस है तो तो त्रेपन यूनिट एबनॉर्मल लॉस 53 यूनिट अब इसका रेट निकालना पड़ेगा सर रेट निकाली है रेट क्या होगा टूटल करते हैं तो अड़तालिस छेसो अठारा दो हजार छे हजार तीन हजार उनसट छेसो अठारा उनसट छेसो अठारा 59 618 18 24 18 25 ठीक है ना माइनस कर लेते हैं यहां से और जो होगा हम यह यहां पर देख लेंगे तो यह आगये हमारा फिफ्टी नाइन सिक्स वन एट माइनस साथ सो अथाईस डिवाइड़ बाइ अठारा सो पच्छेस और यह हम पहले सीख चुके हैं इसलिए मैं फटा फट से कर रहा हूं ठीक है बताइए क्या रेट आया तो इसको मल्टिप्लाई करेंगे 32.19 तब चलिए 32.19 इंटू में 35 यह आगे हमारा सत्रा सुच्छे अब लगेगा हमारा बाइब प्रॉसेस स्टाक अकाउंट सर कितने चले जाएंगे उननिस पंद्रा सो नभे यूनिट कितने गए पंद्रा सो नभे यूनिट सर कितने का पड़े का डिफरेंस ले ले लितने हैं कि उन्सट चेसो अठारा माइनस सासो अठाइस माइनस सत्रासो छे सर सत्तावन एक सो चुरासी फिफ्टी सैवन थाउजन वन एटी पॉर रुपेस अब सर देखा जाए ना जो प्रॉसेस सी के अंदर ना देखो जो तीसरा प्रॉसेस है जब हम स्टॉक में जाएंगे तो कहता है इतना ओपनिंग स्टॉक है और ओपनिंग स्टॉक का वैल्यूएशन यह आ स्टॉक का इस्तमाल करेंगे हम तो सबसे पहले आज आधि तू ओपनिंग स्टॉक कितने ओपनिंग पांसो है और उसका रेट भी दे रखा इंपक्ट और टू प्रॉसेस ती प्रॉसेस से आए हमारे पास फंदरा सुनब्दे कि यह देट इस आपका 57 187 184 इसके बाद 18250 मेरे को क्लोजिंग तो है नहीं यहां पर ओपनिंग का क्या है 18250 सर कैसे लिख रहे हो आप यह 18250 यहां रेट जो दे रखा है नहीं 36.5 मैं उसी से मल्टिप्लाई कर रहा हूं बार बार कितने 36.5 कहां गया सर ठीक है अब चलिए टोटल करके बाकी का आपकी इच्छा है इसमें कुश्चन में कहेगा कि बेच दिया तो बिक जाएगा पी एंडल बनेगा अगर बोलता नहीं है कि नहीं बिक है तो हम क्या करेंगे यहां पर हम लिखेंगे सर यहां पर एफजी फिनि नब्बे दो हजार नब्बे और सतावन वन एटी फोर प्लस अठारा दो सो पचांस 75 75 75 और यह आगया 2 0 नॉर्मल लॉस तो यहां होता है यहां कबसे होने लगती है ठीक है सर 29 तारिक की क्लास अपलोड नहीं हुई है मैं भी चेक कर आ लूँँगा दो बच्चों ने बोल दिया बाकी मैंने अपनी तरफ से बोला था कि अपलोड हो जाएगी और कुछ बैच में तो मैंने खुद चेक किया था अब देख लिता हूँ जिन बच्चों को नहीं विज्वल हो रहा वो चेक कर लेंगे ठीक है और उस वाले में रेट गीवन था समझी को यहाँ पर रेट है किया यहाँ पर ओपनिंग प्रूपर इपां रहा है कि 8,000 उनिट इतने से जो可गल नहीं वहाँ पर हमने रेट वही एक पर पर जा और zas यहाँ ऊपर पर अंदर आपको रेट दे रखा था इसलिए हमें यहां पे स्टॉक अकाउंट बनाना पड़ा क्योंकि हम अच्छे से बैलेंज अगर रेट दे देता तो कभी मैच ही नहीं होता आपका इसलिए करना पड़ा आपको और कोई खास वजह नहीं था उसका करने का तो चलिए आपको पता चलिए अगर ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक देता है तो कोई लोचे आली बात नहीं है स्टॉक अकाउंट जरूरी नहीं बनेगा लेकिन हां उसका रेट दे देना केतने का बिकेगा यह तो फिर आपको स्टॉक अकाउंट अलगते सेपरेटली बनाना पड़ेगा और वन में हमारा ना नॉर्मल लॉस भी है अबनॉर्मल भी है तो हम नॉर्मल को और अबनॉर्मल को कहां लिखेंगे टू में टू प्रॉसेस ए और नॉर्मल में भी आएगा टू प्रॉसेस क्या आएगा B A नॉर्मल लॉस कितना था 40 और कितने रुपे का 40 एबनॉर्मल कितना है सर एबनॉर्मल 10 193 10 193 अब सर प्रॉसेस B की बात कर लेते हैं यहीं पे पीछे ही है प्रॉसेस B में एक जगा गेन है और नॉर्मल लॉस है 100 और 25 तो सर नॉर्मल लॉस है हमारा प्रॉसेस B से 100 और विका भी 100 इबनॉर्मल गेन है वो बाई में चला जाएगा बाई बाई प्रॉसेस 25 और रेट है 666 सी प्रॉसेस हमारे सामने ही है तो पीछे जाने की जुरत नही है यहां पे हमारा abnormal loss है, two process, c, कितने loss है, 53, और 1706, और यहां पे normal loss भी है, two process, c, कितना normal loss है, 112, c, और कितने का 728, अब सबसे पहले normal loss account को बंद करो, सब को बेच देंगे हम, सब को बेच देंगे मतलब यहां से बेचना है, by process A का बिकेगा, कितने unit, 40 unit पूरे बेचो, 40 का, by process B का बेचो, सर B के न हम पूरे 100 नहीं बेच सकते, ध्यान दीजिएगा, क्योंकि जिस process के अंदर gain और loss दोनों होगा, तो gain को minus करके बेचते हैं, तो यहां पे 100 बेचना था प कितने रुपए का सर, 75 खा, और process C के अंदर बिकेगा, पूरे हमारे 182, ठीक है, और 708, सब यहां difference आ जाएगा सर, कितने यह difference आ जाएगा, फटा फटा फटा, 400, 182, यह 300, 22, और यह कितने हैं, अब difference जो आ जाएगा, वो चला जाएगा, by abnormal gain, कितने आए, 25, तो यहां जाएगा, to normal loss, कितने रुपए आ गए, तो यहां जाएगा, हमारा 25 रुपए, इसका difference बताईए, 868 minus, हाँ, हाँ, 25 ही आएगा, वही मैं सोच रहा था, यह आगया 25, अब यहां से जो भी होगा, देखो, पिछली class के अंदर मैंने किया था न, इसको भी उठा के मैंने पहले abnormal में भेजा था, फिर net निकाला था, तो कुछ बच्चे सोच रहे होंगे, सर, भुक में तो अलग कर देता हूँ, यहां पर लिख देता हूँ, CPL, यानि profit and loss लिख दो, मैं short form में CPL लिखता हूँ, तो 666, पच्चेस, और पच्चेस, ओहो, 666, इसका मतलब होगा, यहां से हमें फाइदा हुआ, कितने का फाइदा हुआ, 666, माइनस में पच्चेस, 641 रुपे का फाइदा ह अब नुकसान भी देख लो भाई साब, आपको abnormal जो loss है, इसको बेचेंगे पहले, process A का बेच दो, 10 unit 10 रुपे में, process B का बेच दो, 53 unit 53 रुपे में, नहीं, C है, C का तो कितने से बिक रहा था? चार रुपे में, process C का कितने का बिक रहा था सर? चार के साब से, 212, तो सर अब यहाँ पर आ जाएगा by CPL, यह नुकसान, तो 10, 193, plus 1706, 8999, 1900 आ रहा है हाला कि, यहाँ पर मैंने यह ले लिया, कोई डरने वाली बात नहीं है, इसमें के सर नंबर कट जाएंगे, तो 63, और 899, और यह कितना गया, 77, 78, जो भी आ जाए, यह हमारा पूरा सवाल खतम हो जाता है, तो मैंने इस question में आपको clarity दे लिया, कि कब आपको stock account बना लेना चाहिए, और कब आपको stock account नहीं बनाना चाहिए, पहली बात, दूसरी बात, आपने यह वाली चीज़े तो आ प्रिचे नहीं कहारा, उनका upload हो जाएगा, तो वो profit and loss का, वो भी देखना जरूर है आपको वीडियो, सर कोई ऐसा question नहीं, कि समझे, बोले, stock, closing stock का rate भी find करो, नहीं, ऐसा कोई भी question नहीं है, जहां पर बोलेगा कि आपको opening closing का rate find करो, आपने पीछे find कर दे, तो बोलता नह हैं कभी भी, आप जब कुछ questions, एक same type का, मैं question और देदूँ, आपकी किताब में practical problem है, मेरे काल 17-18 के असपास, तो वो भी same type का ही question है, जो बच्चे कह रहे हैं नहीं है, तो एक बार live section में जाके ना देखें, content में जाके देखें, मैं check कर वालू हूँ आभी, content में है या नह सवाल करवा दीजिए, मैंने कौन सा सवाल करवा है, कुछ बच्चे starting में बोल रहे थे, ये सवाल, ये सवाल, ये सवाल हो जाए, हो जाए, हो जाए, 19.16, क्या मैंने slide लगा रखा है, देख लेते हैं, 18, 17, क्या आप इस सवाल के बारे में कह रहे हैं, तो मैं इस सवाल पर आँ आँ आगे, बताइए, क्या आप इस सवाल की बात कर रहे हैं, जिरों ने ये लिखा, निदी का कहना है, हाँ, एक और निक्की, क्या नाम था उस्तार, टिंकी, टिंकी चेक कर लो, क्या यही सवाल है, ये सवाल को पहले पढ़ लेते हैं, पर कर लेंगे, बड़ा छोटा सा सवाल, दो प्रॉसेस अकाउंट है, मैं फॉर्मेटिंग भी कर लेता हूं, पहले पढ़ लेते हैं, रविंद्रा मैनिफेक्ट्रिंग कंपनी प्रोडक्ट पास्ट्रू तू इस्ट्रिंक्ट प्रॉसेस अंडर ए और 5 परसेंट यूनिट एंट्रिंग दा प्रॉसेस बी 10 परसेंट यूनिट एंट्रिंग दा प्रॉसेस, दा स्क्रैब वेल्यू, तो कहता है कि सर, इट इस न कहता है A का बेचेंगे 16 रुपए per hundred कमाल की बात यहां कर दी मतलब हम जो है A का 16 रुपए per unit नहीं रहा होगा 100 unit के 16 रुपए लेगे कोई बात नहीं चली है देख लेगे और B का 20 रुपए बेचेंगे 100 unit का देख लेगे सर यहीं बच्चों को confusion आया होगा जहां तक मैं समझ पा रहा हूँ, यहीं बच्चों का confusion भी रहा होगा, सर material, material दे रखा है, consume wages, wages दे रखा है, यह सब दे रखा है, कहता है 5000 unit A के अंदर डाला मैंने, जिसकी कीमत 5000, रपिये वाला, एक रुपिये वाला 5000 डाल दिया मैंने, कोई बात में, the output process A का 4700 रहा सर, और B का 4150 रहा, prepare process account, showing the cost per unit, आपको output का भी बताना है, कोई बात नहीं, चलिए सर, फटा फट, जल्दी जल्दी सवाल कर लेता है, जो process बनेंगे, छोटे-छोटे से, कई बार मैं सोचता हूँ, कि मैं normal board पे आपकी class ले लूँ, फिर लगता है कि बच्चों को प्यास question नहीं होगा, इसलिए मुझे यहाँ लेना पड़ता है, मजबूरी मैं नहीं, तो मैं normal board पे भी मैंने लगाया है camera, 12 वाले बच्चों के लिए, तो वहाँ भी ले सकते हैं, चलिए, नोट नहीं करते, और बाद का कई वार भाद रह जाता है, सबसे बड़ा drawback जो मुझे लगता है, और पर positive क्या है, कि सर इसके अंदर मैं ज्यादा से ज्यादा questions और concept करा पाता हूँ, बस यह फाइदा है, चलिए इसका भी कोई इंतजाम करेंगे कि मैं आपको पहले बोलू तु भाइया, नोट करो और डन डन लिखो, तब आगे बढ़ेंगे, करने वाले रुकिए, सर प्रोसेस ए के अंदर 5000 यूनिट लगाया, to input, कितने 5000, कितने रुपे का 5000 का, material, 6,000, wages, 7,000, manufacturing expense, 2,000, कहता है, प्रोसेस ए के अंदर जो नुकसान होगा, वो होगा हमारा 5 परतीशत, तो by normal loss, 5 परतीशत कितना होता है, 200, 250, अब मुद्दे की बात देखो, सवाल में कहता है कि भाया, जो हमारा प्रोसेस ए है न, प्रोसेस ए के अंदर, हम न बेचेंगे, कितने का, कितने का, 10 रुपे, 16 रुपे का, 16 रुपे में बेच देंगे, लेकिन हम 100 यूनिट जैसे होगा, हम 16 में बेच देंगे, अब मैं आपसे एक बात जानना चाहता हूँ, अगर मैं 100 यूनिट 16 रुपे में बेच हूँगा, तो एक यूनिट कितने का बेच हूँगा, तो अंदाजा लग गया मुझे सर, ऐसे लिखा लेंगे, पार यूनिट होगा, 16 रुपे में बेचेंगे 100 यूनिट, तो एक यूनिट आ जाएगा डिवाइड करने से, यानि 0.16, यही आएगा न, अब आपको पता चलिए एक यूनिट इतने का बिकेगा, तो बहुत सिंपल सी बात है, 0.16 से इसको मल्टिप्लाई कर दीजिए, तो जाए, कितना आउट्पुट कहता है सर, आउट्पुट 4700, तो मुद्दे की बात देखिए, होना चाहिए था यहाँ पे 4750, लेकिन 4700 ही आउट्पुट हुआ, जो कि हमारा जाएगा कहा, प्रॉसेस B के अंदर, इसका मतलब यहाँ एबनॉर्मल लॉस भी निकल के आया, 50, सर, इसका तो रेट निकलेगा सर, ऐसे बात नहीं बनेगे, रेट निकालो, पटाफट से पूर्ती में रेट निकाली है, 5000, 5 और 6, 11, 11, 11, 11, 12, 20, सर, 20,000, 20,000, माइनस में, 40, divided by, divided by, कितने, 500, माइनस में, 5000, हाँ, रेट क्या आया, 4.2, इसको ना पूरा एक ना बॉक्स में बना देते हैं, ताकि क्लियरिटी नजर आए, कि यह प्रॉसेस A है, यह, चीक है, चलिए, अब इसको मल्टिप्लाई कर देंगे हम, 4.2 से, तो कितने हो गया है, 210, बताइए, कितना अदर है, 210, बाकि बैलेंसिंग फिगार, माइनस, दो सो पचास, उननिस साथ सो पचास, तू, प्रॉसेस A, उननिस साथ सो पचास, इसका, अरे, सेंटालिस सो, उननिस साथ सो पचास, अब माटीरियल लगेगा, तू, माटीरियल, सर, माटीरियल कितना लगेगा, बताइए, तीन हजार, तू, लेवर, चार हजार, सर आपने बोला, चार हजार, और तू, मैनिफेक्चरिंग एक्स्पेंस, सर, दो हजार, नॉर्मल लॉस सवाल कहता है, यहाँ पे जो होगा, वो दस परसेंट होगा, बढ़ के, तो चार सो सत्तर, काइदे से देखा जाए, यह बिकेगा कितने खा, तो प्रॉसस टू की बात करते हैं, यहाँ पे कहता है भाईया, हम जो बेचेंगे प्रॉसस बी के अंदर, वो यूनिट बेचेंगे, बीस रुपे में बेचेंगे, सौ यूनिट, मतलब सर, जीरो पॉइंट टू के हिसाफ से, तो सर सेल जो निकलेगा हमारा, चार सो सतर इंटू में 0.2, मतलब सर, इंटू में 0.2, जो की आता है चार सो सतर पॉइंट टू, 94, अब और हिसाब लगा ले, सर हमारे 4700 यूनिट यहाँ पे लगे, 470 का नुकसान, 4700 इंटू 10%, 4230 बन जाए तो मज़ा आ जाए, सवाल कहता है, नई जी नई, 4150 बनाया है, तो एबनॉर्मल लॉस माइनस में, माइनस में, माइनस में, एबनॉर्मल लॉस, कितने बना, 4150, सर असी, सर इसका भी रेट निकाल दो, ये लो इसका रेट, मैं लिख देता हूँ, मैं लिख देता हूँ, 4700, उननिस साथ सो पचास, तीन हजार, चार हजार, दो हजार, अठाईस साथ सो पचास, 4700, 28, साथ सो पचास, कितना आरा रेट, अब बच्चों ने बताए, ये आ गया, मैं रेट कैसे निकालता हूँ, बार-बार मैं बताता हूँ, 28, साथ सो पचास, माइनस में 94, डिवाइड़ बाइ, 4700, माइनस 470, रेट आ गया, 60, 6.77, रेट आए, तो 6.77, मुल्टिप्लाइ, 80, ये 541, और 2, बाइ साइड में आ जाएगा, अब इसमें एक सवाल और बोला था, पर यूनिट रेट, मैं यही निकाल दूँगा, यही है, पर यूनिट रेट निकाला न, यही है, यही पर यूनिट रेट है, बाकि आप इसके सामने लिख सकते हो, ऐसे इस तरहीके से, तो अब आ जाएगा हमारा 28, 750, माइनस 94, माइनस तो बच्चे का जो डाउट रहा होगा न, नॉर्मल लॉस का रेट निकालने में आता है, इसमें डाउट, सर, बुक 10 यर, 10 यर आपको लेना ही पड़ेगा, क्यों जरूरी है, पास यह कि जब तक कोश्चन नहीं देखोगे, तो आपको टेंटेटिव आइडिया नहीं लगेगा, 28 115, हर्ष ने जवाब दे दिया, बताईए किसी को कोई डाउट इस सवाल में, बताएं फटा-फट किसी का डाउट, क्लियर है आपको यह, मैं सोच रहा हूँ, वो नए NEP के लिए बनाऊँ अभी, फिर अभी बनाके फिर वो स्क्रैपी हो जाएगा, मैं अलग से दे दूँआ, मैं बता दूँगा, यह कोश्चन में डालने वाला था, जो कि, देखते हैं अभी रूखो, मार्केट में आगई क्या, हाँ मार्केट में आप अवेलिबल है, ले लीजिए, नए वाले टैनियर का अभी नहीं होगा, पुराने वाला जो है, बाकी जो मैं कोश्चन सेलेक्शन करवा रहा हूँ, मैं तो बेकेंट से बनवाई रहा हूँ, उसका पीडियाफ मैं शो करके और आप सभी को शो कर दूँआ, ऐसा मत बोलना के सर, हम टैनियर नहीं लेते हैं, आप पीडियाफ दे रहें, पीडियाफ पता नहीं कब आएगा मेरे पास बनने में, टाइपिंग होने में टाइम लगगा, अब मार्केट से अपने अपने टैनियर खरीज लेजिए, आपक सकते हैं, एक मेरे मन में सवाल है, यह सारे कुशन आपने घर में, और यह इतने सारे कुशन कहां से आ गई है, यह आपने ही करने हैं, भाई सब, यह भी आपको ही करने, सिंपल सिंपल टोपिक्स हैं, वही मैं देज रहा हूँ, एक सवाल बस मैं करवाना चाहता हूँ, यह सारा होमवग में रहेगा, एक सवाल फिर भी मेरा मन नहीं मार रहा, तो मैं किताब से करवा रहा हूँ, सीरा, दिखाओ एक बार किताब दिखाओ, एक प्रैक्टिकल कुशन है, उसमें क्या कहता है, वो होना चाहिए आपका, ले आउट निकलेगा, फिर बढ़िया रहेगा, इसमें नहीं नहीं दिखेगा, इसमें प्रैक्टिकल प्रॉब्लम दो या तीन के आसपास है, आपको ना आउट्पुट का यूनिट तो दे देगा, इन्पुट का नहीं देगा, तो कैसे निकालेंगे, ठीक है, होमवग पीड बाकी किताब में दे रखा है, जिन बच्चों ने फटा फट टिक मार लिया होगा, वो ठीक है, तो मिलते हम नेक्स क्लास के अंदर, नेक्स क्लास के अंदर हमारा होगा, डबलू आईपी वाला, इकुलेंट मेथड, जो की मोस्ट, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बड़ा इं इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं है, लेकिन अब आप बोलोगे ना, अच्छे में से भी बहुत अच्छा, सेम इनपॉर्टेंट में से भी बहुत उनपॉर्टेंट, तो वो ये है हमारा, ये हमारे exam में पूछा जाता है, ओनर्स में तो 100% आता, लास्ट यो भी आया था exam के झाल झाल वाइस चेक करी आ रही है वाइस बहुत दुखी कड रहा है माइक ने चलिए नाओ क्लियर है बता दीजिए फटा फट अब क्लियर है वोइस चलिए प्रॉसेस अकाउंट हम पहले थोड़ा सा याद कर लें कि भईया हमने सीखा गया था और बहुत सिंपल टॉपिक है लेकिन बच्चों के लिए बड़ा सरदर्द बन जाता है क्योंकि वो ना इसको समझ के नहीं करते ये रहा हमारा प्रॉसेस अकाउंट सर अभी प्रॉसेस अकाउंटी बनाना पड़ेगा जी हाँ अभी भी न हमें प्रॉसेस अकाउंटी बनाना पड़ेगा ये हमारा प्रॉसेस अकाउंट है अब इस प्रॉसेस अकाउंटिक के अंदर क्या होता था हमारा ओपनिंग स्टॉक भी होता था मटीरियल भी होता था और लेवर भी होता था और ओवर हेड भी होता था ठीक है जो भी X,Y,Z यूनिट आ गया 500 यूनिट आ गया और मान लेते हैं,5000 रुपे का आ गया और इसी के एसाफ से हमारा सारा सारा ये चलता था इसके बाद देखा जाए, बाइ साइड में तो बाइ साइड में क्या आता था हमारा नॉर्मल लॉस और क्या लिखते थे हम अबनॉर्मल लॉस मैं बस बाते याद दिला रहा हूँ why क्या लिखते थे जो next process में जा रहा है why में क्या लिखते थे closing stock भी लिख दिया करते थे हलाकि इसके लिए अलग से stock account भी बनाना सीखा तो रही है और इस तरीके से हमारा done हो जाये करता था अब ये काम हमारे लिए process account बनाना इतना आसान था ना पहले क्योंकि इसका value हमें given होता था कि कितना होगा हमें abnormal का value given होता था या नहीं तो निकाल पाते थे हम next process में जो जाएगा इसका value हम balancing figure निकाल लिया करते थे ठीक है न opening stock का क्या होगा ये value given होता था अब ये value नहीं देगा देगा सही इसका value लेकिन इससे और आपको filter करके आगे निकालना पड़ेगा उसका जरीया देगा अगर मैं बात करूँ चीजों को ध्यान से सुनना एक होगा opening stock sir opening stock का मतलब क्या होता है जो पुराना stock है ना अब opening stock यानि कोई भी stock बनेगा कुछ भी बनेगा माल लेता है मैं यह pen बना रहा हूँ आपके साथ यह pen भी बनाऊँगा तो इसमें material भी लगा है लेवर भी लगा है और overhead भी लगा है तीनों चीज़ें है तो sir कोई भी stock होगा कोई भी चीज बनेगा तो उसमें क्या क्या लगने वाला है अगरे माटीरियल लेबर अट ओवर हैड अगरे मैंने यह यह वर्ड नहीं लिखा ओपनिंग फिनिस स्टॉक सिर्फ लिखा ओपनिंग स्टॉक और opening stock में ऐसा हो सकता है probability कि जो हमें opening दिया हो वो finish गुट सकता हो अगर हमें opening stock वो finish दे रहा है तो तयार माल है बस इसको बेचने की दे रही है है ना इसको बस बेचना है लेकिन opening stock जो मिला है वो आदा कच्चा है मतलब सही से बनानी और end हो गया हमारा साल और उसे हमने opening में डाल दिया जिसे मकान होता है एक जो final मकान बन के तयार होता हो finish है और हर साल roll over होता है तो एक opening stock भी अगर देखा जाए तो कुछ labor अभी नहीं लगा यह नहीं लगा तो हमेशा याद रखना कोई भी हो material तो हमेशा 100% लग जाता है जब हमारा कोई stock आधा कच्चा आधा पक्का देखो पक्का हुआ तो सब कुछ 100% लग गया लेकिन आधा कच्चा आधा पक्का हुआ ना कोई समान तो उसमें material हमेशा 100% लग जाता है अब labor उसमें लगना बांकी है खाई कुछ labor लग गया आटा गूतने तक का labor लग गया उसका पकाने वाला labor नहीं लगा लेकिन कुछ लग भी गया होगा मान लेते हैं 10 रोटी बन गई है तो यह जो होता है ना यह depend करता है कि आपका कितने percent completion हुआ है उसका percentage लगेगा हमेशा यानि सर opening stock हो सकता है आपका कि पूरा तयार मिले आपको और हो सकता है कि इसके अंदर आधा कच्चा आधा पक्का पहले जो opening stock देता था ना हमें इतना दिमागी नहीं लगाना पड़ता था कि इसमें material कितना है लेवर कितना है और सर दिमागी नहीं लगाते थे रियल में यह prepare होता है हमारा तो सर अगर मैं बोलू कि opening stock में 100% material लग गया है तो बताईए अब मैं यह opening stock पिछला है मान लो 2010 है अब हम आगे कहां पे 2000 अब बताओ मुझे और opening stock को तयार करने में material कितना लगेगा जीरो है कि नहीं क्योंकि पहले ही लगा दिया भाई तुमने मैंने बोला यह 70% लग चुका है तो मुझे 2011 में opening stock को सुधार के पूरा लिखूंगा ना भाई मैं तो तो opening stock में अब labor कितना लगाऊ और overhead कितना लगाऊ अगर मैं बोलता हूँ यह 40 है तो पहले आपको थोड़ी थोड़ी concept डेवलब कर रहा हूँ इसमें कुछ सीख नहीं रहे बस समझते जाना है आपको बस यानि सर ऐसा भी possible हो सकता है सवाल में opening stock जो देगा वो आधा कच्छा आधा पक्का दे या फिर पूरा पक्का ही दे दे पूरा पक्का का मतलब फिनिस दे दे पूरा आधा कच्छा मतलब कुछ पार्ट लगे और कुछ नहीं लगा इस तरीके से भी चल सकता है चलिए सर अब opening stock की कहानी material labor इसका तो rate आपको given होगा यानि यहाँ थोड़ा दिमाग लगाने पड़ेगा normal loss abnormal loss ये भी given होगा लेकिन सर जब हमारा normal या abnormal loss होगा न या तो abnormal loss हो या normal loss हो इसके अंदर भी तीन चीज़ों को मिला के loss होगा सर क्या अब हमें न थोड़ा depth में पढ़ेंगे in depth details discussion करेंगे पहले तो उपर उपर से देखा के भी या abnormal loss इतने रुपेक हो गया बात ख़तम अब हम ये भी बताएंगे कि abnormal loss में material कितना नुक्सान हुआ, labor कितना नुक्सान हुआ, overhead कितना नुक्सान हुआ ये सारी बाते हम इसके अंदर देखने वाले हैं तो सर, labor, overhead और material ये सारी बाते हम देखेंगे इसके बाद हमारा क्या है next process next process में जब जाएगा तो always याद रखना जब आपको इस अमान बेचोगे तो हमेशा full तयार होग करके बेचोगे next process का मतलब माल तयार होगा तभी तो next में भेजेंगे और next process में मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि जो हम next process में भेजेंगे जो हम next process में भेजेंगे इसमें material कितना लगा होगा labor, overhead तो जबाब होगा sir material लग गया होगा labor लग गया होगा और overhead भी लगा होगा तो next process बोलो या complete unit बोलो ठीक है same closing stock में भी ऐसा probability है जब opening stock का आधा कच्चा आधा पक्का हो सकता है तो closing का भी तो आधा कच्चा और पक्का हो सकता है तो यहाँ पे भी तो हमें सबसे majorly सबसे पहले तो यह define करना होगा कितने kilo समान यानि कितना unit समान opening में लगा और कितना closing में लगा कितना समान opening है और कितना closing है समझ रहे बात मैं क्या बोल रहा हूँ यानि अब हमें अगर opening stock का यहाँ पे बनाने यही अकाउंट है फाइनली question बोलेगा यह अकाउंट बना लेकिन अब हमें यह तैक करेंगे कि भाईया इसका value कितना होगा इसका value निकालने के लिए आपको material वाला value लेना पड़ेगा जैसे मैं बोलू कि भाईया opening stock में मैं example ले रहा हूँ कि opening stock में 5 kg समान लगा और 2 रुपे के हिसाब से labor लगा मतलब labor लगा हमारा कितना 5 kg समान पे और यह लगा 1 रुपे के हिसाब से और यह भी 5 kg समान पे 1 रुपे के हिसाब से तो भाईया यह तो होगे हमारा 10 रुपे और ये पांच रुपे और ये पांच रुपे अब जाके मैंने decide कर पाया कि opening stock कितना लिखेंगे जो कि यहां हम 20 लिखेंगे लेकिन पहले ऐसे कहानी नहीं थी पहले क्या था कि आपको totally देता था तो अब हमें ये components निकालना पड़ेगा यानि सर हमें opening stock भी निकालना पड़े कितने part material के लगे वो एक statement बनाएंगे उसके बाद हर unit का कितना rate पड़ेगा वो भी बनाएंगे उसके बाद हर unit का total cost क्या होगा वो भी बनाएंगे तो हमारा चल रहा है क्या process account बिलकुल new है पीछे से बस ये account बनाना होता है जादा कुछ लेना देना रहता नहीं है तो हम process म में भी क्या सीख रहे है वर्क इन प्रोग्रेस कॉंसेट है कि साथ वर्क इन प्रोग्रेस में दो मैथड है इसके अंदर वेरी पॉपलर और दोनों में से कोई भी examiner बोल देता है कि इस method से करके दिखाओ और examiner अगर नहीं बोलता कि इस method से करके दिखाओ तब तो आप सर जैसे एक है अमारा फीफो सर यह फीफो तो उसके ही सुना सुना सा है अब मटीरियल के अंदर एक है अमारा वेटेड एवरेज वेटेड एवरेज जिसको डबलू ए बोल दूँआ सर ऐसा मस समझना दिमाग में ऐसा कहानी पिक्चर बिल्कुल भी नहीं बनाना कि वही फिर इतने सारे कॉलम वॉलम कुछ नहीं हो ऐसा फीफो और वेटेड एवरेज ये डिसाइड करता है कि हमारा यूनिट को नेक्स प्रोसेस पर भेजने का क्या प्रोसेस रहेगा बस हमारे नेक्स यूनिट को भेजने का क्या प्रोसेस रहेगा बस इससे ज़्यादा कुछ डिसाइड नहीं करेगा समझे बात तो हम आज ना सबसे पहले ये वाला पूरा करेगा फिर अगले क्लास में ये वाला कर लिया तो ये वाला चुटकियों का काम है बस एक पॉइंट ही मेथट चेंज होता और कुछ नहीं है सर इसके अंदर देखा जाए तो सर ये वाला कराओगे तो इसको सीखने के लिए कि आपको किस चीज से एक working note करना पड़ेगा अरे इसको सीखने के लिए एक working note करना पड़ेगा सर और इस question में मझे की बात है आपसे कभी भी दो process तीन process नहीं बनवाएगा एक बाम सरस एक ही process बना दो काफी है बनेगा भीया पहले आप बना दो मुझे उसने बोला आप बना के दिखा दो process A account बास यही बनाना है process A account लेकिन सर process A account के बनाने के लिए आपको बनाना पड़ेगा working note और इसमें सबसे main working note ही है सर working note के अंदर क्या बनाना पड़ेगा working note के अंदर तीन बातों का ख्याल रखना है आपने मैं अलग से लिख रहा हूं तो इसका मतलब बहुत important है कई बार examiner बोलता है अब अकाउंट ऊकाउंट छोड़ो working note बना के दिखा दो बात खतम पंदर नंबर पूरे दे देने हो इसमें बनाना पड़ेगा एक कितने unit बन रहे हैं यानि equivalent unit equivalent unit production कितना हुआ statement एक तो ये बनाना पड़ेगा तर बड़ा आसान है बड़ा simple सी बाता भी सीख लेंगे कोई दिक्कत नहीं है एक बनाना पड़ेगा हमें per unit cost हर unit के कितनी cost आई और कुछ बनाना है सर बिल्कुल एक बनाना है हमें total unit cost मतलब total cost कितनी आई जिसको cost apportionment भी बोला जाता है ये बनाए अगर WIP का उसमें भी यही बनेगा यानि इसमें देखा जाए तो process account अगर मैं ए process account बोलाने बोलू तो आप तो चार मतलब एक कॉलम खीज़ दोगे चार लाइन खीज़ दोगे यूनिट इंपूट आउपूट सब कुछ कर दोगे यह तो आता ही आपको अगर मैं वर्किंग नोट सिखा दूँ आपको तो यह तो वैसे ही हो जाना है है ना तो आज सबसे main क्या सीखना पड़ेगा हमें इसका वर्किंग नोट और वर्किंग नोट में भी क्या सीखेंगे equivalent unit production एक एकर के बारी बारी सीखेंगे यह बस थोड़ा सा सीख जाओ यह सब तो बस मानके चलो एक calculation है जर्नल Sir equivalent cost production सीखते हैं पहले इसका एक specific मैं format बना देता हूँ जो कि आपके लिए थोड़ा सा easy रहने वाला है और मैं format को बनाने सच्छा मैं पूरा question ही कर लूँ आई खेर इतना बड़ा नहीं बनता ही है एक basically कितने चीजें होती है तीन चीजें होती है न labor overhead material इसके बाद चेक करेंगे कितना output निकला फिर particular फिर कितना input निकला फिर ये इतना ज़्यादा मैं complicated इसलिए करना थोड़ा असान पड़ता है थोड़ा अच्छे सजागे करके देंगे इस दमना से उपर लिखेंगे equivalent production सर यहाँ पे डालेंगे input ये होगा particular क्या क्या डाला ये होगा output कितना माल बनाया ये होगा material ये होगा labor और ये होगा अरशर अब इसके अंदर हम ये देखेंगे कि कितने unit material के बने और कितने percentage बने कितने unit labor के लगे और कितने percentage कितने unit overhead के हिसाब से और कितने percentage ये फ़र हम एक एक करके column को पहले समझ लेते हैं input input के अंदर आप क्या लगा सकते हो input की बात करें तो दो ही चीज़े input हो सकती है एक तो opening stock लगाओगे एक लगाओगे जो आप introduce कर रहे हो दो ही चीज़े input लग सकते हैं एक तो पुराने वाला माल और एक आपने और लाके material लाग दिया ये input हो जाएगा और इस दोनों को अगर जोड़ दे मालो मैं बोलता हूँ ये 500 unit और ये मैंने बोला 1000 लगाया तो दोनों को जोड़ दे तो इससे बोला जाता है total input total input जैसे suppose कितना होगा total input अब अगर मैं बोलू ना normal loss तो sir normal loss इस पे निकलेगा total input अगर बोलता है कि normal loss 5% है तो अब इस पे निकालोगे बोलता है कि introduce का 5% है तो इस पे निकालोगे कुछ नहीं बोला हो तो total पे निकालना है और introduce बोला हो तो इस पे निकालना है ये अजम्शन देगे चलते है आपको लेकिन इस सवाल के अंदर normal loss के साथ साथ आपको पता है क्या देगा scrap देगा scrap unit scrap unit का मतलब क्या होता है scrap unit का मतलब होता है total unit यानि scrap unit का मतलब total unit का मतलब क्या normal loss प्लस abnormal loss अगर मैं कहूं के मेरा scrap unit 200 है और normal loss 10% है तो मुझे कौन बच्चा यहाँ पे abnormal loss बता सकता है abnormal loss बताईए abnormal loss पूछ रहा हूं तो सर लाइव क्लास वाले बच्चों ने तो कुछ ने जवाब भी दे दिया सर यह 200 तो total है ना अब इसके अंदर से normal loss तो आप निकाली सकते हो 150 है तो abnormal भी निकाली लोगे अब तो अब तो कहानी असान है यह हमेशा हम मान के चलते हैं क्योंकि यह ना costing का ही पार्ट होता है यह हमको ही customer bear करता है इसको हमेशा percentage completion में zero मानना है इसको हमेशा percentage completion में zero मानना है किसको सर normal loss को पचास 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 बागे बच्चे भी जवाब दो गुनगुन आपका 180 गलत था यह 50 है ठीक है अब सर abnormal loss कितना 50 unit हुआ है अगर आपका तो abnormal loss में कितना material लगा कितना labor लगा और कितना इन सभी का percentage आपको given होगा मैं question किस हिसाब से build up किया जाता है उस सब बताऊं यानि सर opening stock का आपको percentage गीवन भी हो सकता है और नहीं भी अगर बोलता है opening stock पूरा तयार है तो परसेंटेज का क्या करना है सम में यहां unit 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 अगर मैंने बोला abnormal loss scrap इतना है नॉर्मल तो आपको नॉर्मल लॉस का percentage ना जानना है और ना ही कोई मतलब रखता है हमें किसका लेंगे सरिफ abnormal को ठीक है ना मैं इसी format को करने से बहतर है कि मैं एक सवाल आपके सामने रखूं इस सवाल के हिसाब से इसको फिल कर ले तो मेरा सवाल भी हो जाएगा और format भी समझ में आ जाएगा है में चीज़े एक बार फिर देख लेते हैं सर इस सवाल के अंदर क्या के हमें पता करना पड़ेगा पांच चार पांच चीज़े नंबर वन आपको एक opening stock लेना है जिसका आपको percentage गीवन हो भी सकता है और नहीं भी नंबर दो आपका होगा finished goods यानि एक introduce introduce कितना किया है यानि इसको हम input बोलेंगे नंबर तीन पे होगा आपका कि आपने कितना complete किया है तो जो complete करोगे न always कितने percent होगा ये और ये हमेशा आपको कितने unit complete किया इसे find करना होगा सर समझानी समझानी कैसे find करना होगा एक्जामबल मेरा ओपनिंग स्टॉक है 400 मैंने input डाला 1600 टोटल स्क्रैप है टोटल स्क्रैप है 250 नॉर्मल लॉस है 10% क्लोजिंग स्टॉक है 300 unit मुझे जवाब चाहिए के next process में कितना जाएगा यानि complete कितना किया आपने दो सवाल है मेरे यहां पर next process में क्या जाएगा पहला है सवाल next process में क्या जाएगा देखते हैं सबसे फास्ट कौन सा बच्चा गुन-गुन सर यह वो गलती लिख दिया था ओके बास पचास माल तयार किया है तयार माल सिंपल पूछ रहाँ चलिए एक बार देखें करके लगता है मुस्किल कुश्चन पूछ लिया मैंने देखिए सर देखिए देखो ओपनिंग स्टॉक कितना सा सा चार सो और इंपुट आपने डाल दिया कितना इसका मतलब आप 2000 यूनिट बेचने के लिए लाइक हो आप 2000 यूनिट बेच सकते हो लेकिन उसने का भीया 2500 यूनिट तो स्क्राप ही चले गए मैंने बोला ओहो 200 यूनिट चले गए तो इसका मतलब आप कितने यूनिट बेच सकते हो तो यानि 1450 यूनिट आप लेके जा सकते हो नेक्स प्रॉसस में देखो समझ में आए नहीं है बिल्कुल साधारन भासा में है कि भाईया शुरू में मेरे पास इतना था इतने डाले तो 1400 और 1600 और 2000 हो गए और आपने बताया सा 2500 तो बरबादी हो गए तो हटा दो इसको तो 1750 और आप बोल रहें बच भी गए तो भाईया माइनस कर दो तो 1450 आपके नेक्स प्रॉसस में जाने को तयार सक्षम का सोनल का खुश्बू का पिंकी का दिया का इन सभी बच्चों का सही जवाब आ गया था समझ मैं अब मेरे दूसरा कोश्चन है कि भीया जो नेक्स प्रॉसस में आपने भेजा है वो तो बड़े आराम से आपने बता दिया कि 1450 सल अग्रे प्रॉसस में जाएगा मेरा सवाल है कि ताजा माल कितना है और पुराना माल कितना है हमारा मेथट कौन सा चल रहा है फीफो का मतलब जो भी हम आगे इशू करते हैं पुराना प्लस में अगर पुराने से नहीं भर पाई हो पारी तो नया जोड के कर देते हैं यही होता है जैसे फीफो का मतलब क्या है आपके पास 200 यूनिट है और 300 यूनिट है मैंने बोला भ जो मट्रील में सीखा है तो अब अगले प्रोसस में 1450 भेज रहे हूं तो जरूरी थोड़ी सारा ताजा बना हुआ हो तो कौन-कौन सा होगा इसके अंदर दो चीजे होंगी एक ओपनिंग स्टॉक और एक न्यू जो न्यू बनाया है आपने मेहनत करके इस साल तो ओपनिं अब इसी को मैं इसमें भर के दिखा हूं आपको सार इन्पुट लगा ओपनिंग स्टॉक ओपनिंग स्टॉक लगा 400 और आपने इन्पुट कम मतलब इंटर्डियूस किया है इंटर्डियूस किया 1600 सार टोटल हो गए हमारे कितने सर 2000 इसके बाद अब इसमें से हम क्या-क्य अब इसका मैंने परसंटेज और संटेज कुछ नहीं दिया मैंने पूरा तयार माल आया है तो भाइया ओपनिंग में तो कोई मेहनती नहीं लगा वो तो बनके ही आया है रेट पता होगा इसके बाद हमने कम्प्लीट कितने किये एक हजार पचास नहीं यहाँ पर तो आएगा ओपनिंग में ओपनिंग में कितना आएगा यह अरे आउटपुट में गलत लिख दिया मैंने एक मिनट थोड़ा सा नहीं पॉलम इधर उदर हो गया है यह इधर नहीं लिखके यह तो आउटपुट में तो यूनिट आता है न है इसलिए थोड़ा सा इंधर लिख दिया चलिए ओबनिंग के कितने लगे थे सार चार सो अब आपने कंप्लीट कितने किए सर एक हजार पचास कंप्लीट किए closing stock कितने है sir 300 normal loss कितने है sir 10% that is 200 abnormal loss कितने है sir 50 तो अब देखो न total करके आपका यही आ जाएगा अब बच्चे ये पूछेंगे कि sir complete में 1050 क्या से लिखा क्योंकि आपने बताया था कि total 1450 है तो मैंने opening अलग कर दिया ये तो ये total एक तरीके से next process में गया समझ में आ रही है बता है यहाँ तक किसी बच्चे को कोई doubt है तो बताईए यहाँ तक समझ में आ रहा है तो हम क्या करें कि अरे बच्चे कर लिया जाए कि यह तो पूरा हटता जा रहे है अब मिटाई लेते हैं यहाँ तरी यहाँ पर बताया बोलू कि ओपनिंग स्टॉक का यह परसंटेज है तो इसका मतलब अभी लास्ट में सिखा था कि सर ओपनिंग स्टॉक परसंटेज अगर दे रहा है तो वह कंप्लीट वारा दे रहा है हम यहाँ पर माल बनाने जा रहे है तो हमें कौन सा लेना है जो कंप्लीट नहीं हुआ है सर नॉर्मल लॉस टोटल इंपुट पे होगा बिल्कुल नॉर्मल लॉस ना टोटल इंपुट पे लेंगे अगर सवाल नहीं कहता और सवाल कह दे तो वहीं लेंगे भाई फिर तो कोई समस्क्या ही नहीं आपके सामने एक बहुत ही सिंपल सा सवाल क्या कहता है सवाल में कहता है with the following process given working note opening stock work in progress 1000 unit है और उसकी कीमत कितनी हजार ही है degree of completion इस opening stock में material तो 100% लग गया labor लगा हमारा कितना 50 और overhead लगा हमारा मतलब कहने का मतलब है भाई साब के अब हम material opening stock जो आया है वो पका पका आया है कच्चा पका आया है अगर आप कह रहे हो कि opening stock में labor पचास ही लगा है तो कहां से तयार हुआ होगा हो इसका मतलब अब हम उसके अंदर और तयारी करेंगे तो labor में कितनी तयारी कर देंगे और 50 और overhead में कितनी तयारी 60% लेकिन 50 और 60 किसका इस input unit का अभी समझ में आ जाएगा कहता है introduce हमने नया माल लगाया है जो कि कितने का था ये जिसकी कीमत कितना था ये और ये कीमत ऐसे बना होगा जिसमें wages है ये और overhead हम आ रहा है तो ये तो material का है ये दे रखा introduce ये that is material जिसमें से labor ये लगा और overhead लगा है यानि हजार unit और मैंने उसमें लगाए तो टोटल 11,000 होगा है हजार नहीं 10,000 है ठीक है ना और उसके खर्चे ये है कहता है scrap जो हो गया 15 सो तो सर ये scrap का मतलब क्या होगा normal होगा abnormal होगा दोनों होगा कहता है degree of completion material तो सर ये किसका percentage माने नॉर्मल ये abnormal नॉर्मल का तो percentage ही नहीं होता उसे zero मानना होता है डैस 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 तो ये किसका होगा abnormal का ये समझना होगा आपको जो question देगा न तो उसको पढ़़ के एक बार आपको समझ में आना चाहिए इसके बात कहता है closing stock का degree कि कमप्लीशन दे रखा है 160 और पचास नॉर्मल लॉस कितना होगा सर दस रूप परसेंट के हिजाब से होगा और स्क्रैब वेल्यू कितना है दो रूपे पर यूनिट बनाना क्या है process account process account तो वही दो कॉलम खीचो इधर उधर बन गया लेकिन पहले हमें ये तो पता करें कि इसको use कैसे करेंगा तो सबसे पहले हमने unit निकालेंगे फिर rate निकालेंगे फिर total cost निकालेंगे तो पीछे unit में देखा जाए तो opening stock में जो लगा है ना input में मैं यहीं पर सीधा कर रहा हूँ और यह सारी बाते इधर थोड़ा सा घिचपिच है लेकिन उसको ध्यान ना देखे आप इस पर focus करें इंपुट में लगा सबसे पहले ओपनिंग इस टॉक ओपनिंग इस टॉक सर कितने एक हज़ार और हमने इंटर्ड्यूस किया अब देखो यहां पर ना मैंने बोला production unit है यह तो यहां कितने रुपए का लगा उससे मतलब थोड़ी में हम सिर्फ unit के उपर काम करेंगे वहां पर लिखा था 37,000 और कुछ 18,888 कुछ कुछ लिखा था तो भाईया वो तो हमारा दूसरी पार्ट है हम सिर्फ यहां unit की बात करेंगे यानि सर हम total unit लगा चुके हैं जिसमें question में क्या कहता है कि हमारा closing stock है भाई साब पूछ तो सर अगर आपका closing stock है तो लिख देते हैं अच्छा यहां नहीं लिखना इधर लिखना है closing stock कितने closing stock सवाल ने कहा है देखें सवाल कहता है हमारा closing stock कितना है 1000 लोजी 1000 सवाल ने कहा कि हमारा जो है वो normal total scrap 1500 है लेकिन हम 1500 को detail में लिखना चाहेंगे 1500 है तो 10% बोलता है normal loss है तो normal loss कितना है 1100 abnormal loss कितना है 400 हाँ 1100 यहां पहले यह बताओ यहां तक कुछ-कुछ समझ में आ रहे है ओपनिंग stock कितना था हमारा इस question को ना एक बार में करने में थोड़ा हो सकता है बच्चों को लेंदी लगे लेकिन एक बार मैं ज्यादा नहीं करा हूंगा इसी question को homework देने वाला हूं ताकि आपका एक smoothly क्योंकि जब कई बार column बन जाता है न तो हमें दिमाग में एक पिट करना पड़ता है इस column को यहां बच ड्रो पहले तो format दिमाग में इसका यह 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 एक बार आप practice करोगे तो definitely है अभी आपको बस समझना है सिस समझ समझ में आ रहा है अब अगर सर देखा जाए तो complete कितना होगा सर complete निकाल के बताते हैं अभी आप सर complete हमने आपने बोला 1000 था और 10,000 लगाए मतलब सर 11,000 लगा दिये न और आप कहे रहे हो 1500 रुपे का नुकसान हो गया तो 1500 युनिट का तो कितने बचे 10-500 यु बचे न दस पांसो युनिट नहीं 95 आप आपका मतलब 95 और आप बोलोगे closing stock भी बना लिया तो इसका मतलब आपका 85 युनिट तैयार है लेकिन तैयार में दो बाते होंगी opening भी होगा और complete भी होगा तो opening अगर 1000 है तो complete कितना होगा तो यानि मैं complete लिखूँ तो total हो गया ठीक है अब completion पर आएंगे opening stock 100% पहले ही लगा चुका था तो युनिट क्या आएगा कुछ लगाना ही नहीं इसमें opening पहले material लगा चुके तो अब कुछ लगाना ही नहीं है कहता है labor में भाया हमने लगाए है 50% तो 50% भाया labor और लगेगा और 40% लगाए है तो 60 ये लगेगा जो हमारा introduce तो इधर जाये है नि complete हमेशा complete का मतलब तयार कर दिया तो complete में लगाया आपने क्या материal भी लगाया labor भी लगाया overhead material बताओ कितना पर्संड लगाया होगा यानि labor कितना लगाया होगा यानि overhead कितना लगाया होगा बताओ 100 ये सब 100% होता है सर क्योंकि complete का मतलब ही है कि तयार हो गया वो माल अब बात करते हैं abnormal, abnormal का भी percentage नहीं देगा तो आप माल लेना 100% है कहां चले गए हम abnormal का percentage दे रखा, यह देखो, scrap की degree है मतलब material 180 और 60, तो यह अभी हुआ an abnormal loss, तो यही percentage रहेगा, material का रहेगा 100, 100 का मतलब that is 100% यानी 400, उसके बाद क्या था 80% मतलब 400 का 80% 8.32 320 और वह किताब में भी सवाल है निकाल लो पताओ, हाँ, नहीं है अभी डूंड देंगा आपकी किताब में रखाओ 60 अब नॉर्मल का होता नहीं, तो इसका सबसे आसान ये रहा अब क्लोजिंग का दे रखा है, तो ठीक नहीं, तो 100 मान लो, देख लेते हैं दे रखा है क्लोजिंग का क्लोजिंग का कितना है, 160, 50 तो क्लोजिंग का क्या रहेगा percentage, 100 60 50, तो 100 मतलब 1000 का 100, पूरे 1000 60 मतलब 600, 500 अब हम ये देखेंगे के material में total material आपको बता दिया के 20 लाक रुपए का material लगा है, तो आपको एक unit का cost निकालना पड़ेगा तो अगर 20 लाक रुपए का material लगा है तो कितने unit बनाए डिवाइड दर के निकाल लेगा है, जो की अगला statement है हमारा, तो अब यहाँ पर total अगर देखा जाए, तो कितने कितने लगे वो लिख लेते हैं, तो total यह लगा हमारा 75 और आप देखोगे इसको material में कितना लगा 75 और 85 कितने होगे बताओ हाँ, 75 400 प्लस कहाँ तो यह तो अब चल रहा है भाई, अभी पुराना थोड़ी है, सिर्फ opening stop के अंदर ना हम difference ले लेते हैं, percentage का, क्योंकि पुराना लग चुका है, अब और लगाना है closing में तो अभी लगाया है ना, तो वो same percentage रहेगा, 8000 इसके बाद यह कितने, वो तो आप बताओगे, मैं तो आपके, मैं आपके उपर विश्वास कर रहा हूँ, बस 8000 भाई, सभी देख लेना, मैंने कुछ नहीं किया, इनको totaling किया यह क्या है, यह working note है ठीक है, यहां तक समझ मैं है अब मैंने क्या बोला था, तीन चीज़े बनाएंगे working note, सर एक यह बन चुका, done, अब एक बनाएंगे cost, cost बहला बहुत आसान है, सर, cost का मतलब क्या है, एक simple सा, हम क्या बना रहे है cost per unit statement है, ना यह तो इतना आसान है, कि पूछो मत पूछो सर, यहाँ पे ले लेंगे हम unit कितने लगे, यहाँ पे ले लेंगे cost रुपीज में, यहाँ पे unit, यानि इसको इससे डिवाइड करके निकाल सकते हैं, यहाँ पर्टिकुलर, यहाँ गया statement of cost per unit statement of cost per unit तर, 88, 449, बच्चे ने गलत बता दिया अंकित कह रहा है, कुश्चन मार्क किस बात पर कुश्चन मार्क नॉर्मल लॉस का क्या क्यों नहीं होता नॉर्मल लॉस तो ग्राहां की देता है ना नॉर्मल लॉस तो ग्राहां की देता है तो हम क्यों उसकी costing करें वो तो total में जुड जाता है एबनॉर्मल लॉस हमें bear करना पड़ता है, separate दिखाना पड़ता है इसलिए नॉर्मल लॉस जो भी होगा ना उसको dash छोड़ना है, उसके लिए कुछ निकरना बच्चे कह रहें सर, नॉर्मल लॉस में आपने blank छोड़ा, तो मैंने आपको देखो पहले बताया था ना, कि नॉर्मल लॉस का percentage, completion, 0 मानना है तो अगर आप 0 मानोगे तो सब 0, 0, 0 रहता है यह मान के चलते हैं कि यह customer bear करेगा, हमारे पल्ले का कोई चीज नहीं है तो नॉर्मल लॉस की costing क्यों निकालेंगे ठीक है, हाँ नॉर्मल लॉस का amount, दूसरी बात नॉर्मल लॉस का amount आपको पहले ही सवाल में दे देता है कि इस crap को इस rate में बेचेंगे जिसका costing से मतलब नहीं है, वो एक tentative rate होता है, वो चीज़े है चलिए सर अब हम निकालेंगे सबसे पहले material का सर material का निकालोगे मतलब material कितना रूपय खर्चा किया ये भी बताऊ material सर material में आपने जो खर्चा किया ना, वो खर्चा किया है, purchase किया आपने material और purchase पता है कितना किया ये रहा 37,000 और सर बेच भी दिया, नॉर्मल लॉस स्क्रैप भी बेच दिया और नॉर्मल लॉस स्क्रैप क्या बेचा, नॉर्मल एबनॉर्मल दोनों ही बेचा होगा यानि आपने ग्यारा सो का स्क्रैप और दो रुपे के हिसाब से बाइस सो का बेच दिया होगा तो देखा जाए, इसका जो खर्चा आया होगा, माइनस कर दो, कर ना माइनस, 35, इसका मतलब material का आपके pocket से जो खर्चा बना ना, वो 35-600 का ही बना, कैसे सर 35-600, भाई, 37-800 था, ये खरीदा, और 37-800 में, 22-200 का तो खूडे का बाड़े में बेची दिया material, कहा लिखा है अपने 22-200, सवाल कहता है, 2 रुपे पर यूनिट इसक्रैप को बेच किया हो, तो 22-200 का तो खूड में बेच बिया था, आपके pocket से कितने लगे नेट में, 35-600, देखिए बेरी, 35-600, किसी को डाउट इसमें? हाँ, 22-200 कुछ बच्चे पूछेंगे, बार-बार मैं लिख देता हूँ, हमने 1100 यूनिट बेचें, 2 रुपे के भाव से, सर, अब 2 रुपे कैसे आया? लिख रहा है, एक बार question देखो, ठीक है, हम आगे बढ़ रहे हैं जरूर, और एक बार पिछला production unit भी मन में calculate करो, फटा-फट से मन में एक बार calculate करो, दो मिनट मैं दे रहा हूँ, revision के लिए, मन में calculate मारो यह, कैसे बनाया हमने statement, यह ऐसे गया, यह ऐसे गया, इसके बाद मैं अगला भी बता दूँ, मन में calculation मारो कि यह ऐसे था, यहां से यहां आया, यहां से यहां है, मन के अंदर, झाल यहां से यह बता है, यहां से अंदर, दिया ओपनिंग डबलू आईपी जो एड होगा वो दूसरे वाले मेथड में होगा देट इस हमारा होगा वेटेड एवरेज में हम अभी जो कर रहे हैं न वो कर रहे हैं हम PFO मेथड से एक बार कोशन वाले स्लाइड दिखा दो एक बच्चा पूछा सर अबनॉर्मल लॉज कर दो कह रहा है कि एक अबनॉर्मल लॉज कैसे है आईए बता दो तो सबसे पहले देखो स्क्रैप तो आपका पंद्रा सो यूनिट था हम यहाँ पे एबनॉर्मल वाले को तो अलग ही निकाल रहे हैं देखो किसको आप आपकी कॉस्टिंग जो मानोगे न तो आप देखो यहाँ पे कोशन में कहता था कि आपका जो नॉर्मल लॉस है न नॉर्मल लॉस दस परतीशत है तो सर दस परतीशत किसका टोटल इंपुट का जैसे यहाँ पे आपने निकाल के दिखाये था नॉर्मल लॉस किसका निकाला था इसका निकाला था टोटल इंपुट का आ गया तो सर ये ग्यारा सो रुपए आए टोटल इंपुट का अब नॉर्मल लॉस को बेचने के लिए बोला है दो रुपए के साब से बेचो तो मैं पूरा ही कर देता हूं नहीं तो बाद में बच्चे देखेंगे तो फिर परिसान होंगे नोट करने में आपका पूरा ही लिख द ठीक है यह लो मैंने यहां पूरा डिटेल ही कर दिया फिर कंफ्यूजन लग रही है मुझे यहां भी इस ब्रैकेट को बंद कर देते हैं ठीक है फिर इसका जो आंसर आया वह यहां आ गया ठीक है अब थोड़ी समझदारी बढ़ जाएगी चलो इसको लेके चलते नीचे त अब सर यह तो हो गया मटीरियल का रुट अब हमें लेबर का भी तो निकालना होगा आप पर लेवर के बारे में अरे यही है आप लेवर के बारे में बोल रहे बोलता है सत्रा आट सो और और ओवर हेड़ अ तो sir आपने total costing निकाल लिए जी sir total costing निकाल लिए कई बारना examiner में स्रिफ बोलेगा statement equivalent बना दो 6 number में तो बस वो ही पीछे हाला ही बनाना आगे नहीं बनाना अब आपका जो material unit है ना जो आपका ये लगा है ना तो कितने unit material use कियें आपने तो आप पीछे देखोगे तो आपने 3900 unit use किये material कितने और आपने इसका कितना use किया है 8920 और sir labor 17840 है अच्छा एक जीरो लगाना भूल गया यहां तक clear है तो अब आप मुझे बताइए कि भाई आप per unit cost क्या होगा तो हम इसको क्या करेंगे यह तो simple पता है ना आपको इसका 4 इसका 8 2 और इसका 8 1 point में भी आ सकता है तो उसमें कोई attention वाली बात नहीं है ठीक है sir 7500 कैसे आया introduce complete है 7500 नहीं है introduce complete कैसे है 7500 निकाला था ना total हमारा जो बना वो इसके साथ साथ हमेरा एक और बनाना पड़ेगा कि total cost कितना लग रहा है ठीक है ना इसके साथ एक और बनाना पड़ेगा क्या कि total cost अरे क्या लग रहा है यहीं बना लेते हैं जिसको हम total cost बोल लें या cost अपोर्समेंट बोल लें आपकी इच्छा है यहां लिख लेंगे पर्टिकुलर cost अलिमेंट यूनिट पार यूनिट रेट टोटल पास्ट यह कोई ऐसा पर्टिकुलर फॉर्मेट नहीं है यह जनरल केलकुलेशन को एक सजा के करने का तरीका है आप जैसे मर्जी करिए वो चलेगा सर यह बनेगा टोटल कॉस्ट या फिर cost अपोर्समेंट भी लिख सकते हैं अपोर्समेंट सबसे पहले पर्टिकुलर पर्टिकुलर के बाद क्या आएगा सर पर्टिकुलर के बाद आएगा हमारा एलिमेंट एलिमेंट का मतलब पथा ही क्या हुता है कितना माटीरियल है लेबर है क्योंकि एक प्रड़क्ट बना तीन एलिमेंट लग रहे नमबर बन माटीज नमबर टू लेबर नमबर तीन ओवर खीक है ना element मैंने लिख दिया या फिर आप यहां पर और कुछ भी word लिख सकते हो कि कुछ भी और इससे मिलता जुलता नाम element से आप यहां पर लिख सकते हो उसमें कोई दिक्कत नहीं है खीक है ना चलिए इसके बाद क्या आएगा सर element के बाद आएगा हमारा unit कितने लगे उस ओपनिंग से ओपनिंग में क्या क्या लगा था सर ओपनिंग में element लग सकता है material सर लग सकता है labor सर लग सकता है overhead material देखो कितना लगा था ओपनिंग में आप ध्यान से देखो ओपनिंग में material अब हमें ऐसे चलना पड़ेगा यह लेके चलना होगा तो material तो 0 लगा है material कितना लगा 0 unit क्योंकि पहले ही तैयार होके आये था labor कितने यूनिट लगे तर labor लगे 500 और 600 तो सर यह लगे 500 और यह लगे 600 इसका rate है 2 रुपए इसका 1 रुपए इसका 1000 और यह 600 मतलब opening stock लग किया हमारा पहले का तो लगा ही लगा था 10,000 रुपए और नया मतलब उसको तैयार करने में 1600 अगर मेरे से कोई पूछे के opening stock बताईए कितने का लग गया total इसके अंदर पूरा कितना खर्चा आ गया है इस 1000 में तो भहिया यह तो 10 और यह 11,600 तो अब हमने complete भी किया complete का लग निकलेगा complete में क्या लगा material labor overhead तो सर material कितना लगा देखो complete की बात कर रहे हैं यह रहा complete पिचातर सो, 75, 75, 75, 75, 75 क्योंकि complete है भाई साथ सो, 75, 75, 75 तो ये भी बिचातर सो, ये भी भी पिचातर सो, ये भी पिचातर सो, इसका 4 रूपे, 2 रूपे, 1 रूपे, तो पिचातर सो इंटू 4 का, 2 1 कि तो बावन थेक है और क्या है बाई साब element कूरते हैं और क्या है सर element में सर element में opening भी हो गया complete भी हो गया abnormal का भी हो गया normal का निकालेंगे क्या नहीं यह तो zero है और closing यानि abnormal और closing का और निकालना होगा तो सर चलिए abnormal क्या क्या लगा material labor अबर अबर है सर माटीरियल कितना लगा चलिए माटीरियल लगा भाई साथ चार सो तीन सो बीस दो सो चालोग चार सो तीन सो बीज और यह चार रुपए दो रुपए और एक रुपए सोला सो के सो चालेस टोटल बताओ इसके बाद क्लोजिंग इसके बाद क्लोजिंग सर क्लोजिंग में भी क्या क्या लगा होगा इसको और उपर ले जाए चलो उपर वालै तो अभी देखना नहीं है मैं सिर्फ करवा देता हूं नोट में तो मिली जाए रहा मटीरियल कितना लगा क्लोजिंग में अब देखे क्लोजिंग में कितना हजार चेसो फांसो देख रहोगे कितने काम काई यह हजार चार आपने बताया पांच हजार अब प्रोसेस अकांट बनाएंगे यह सब वर्किंग नोट कर रहे थे अब हम करेंगे क्या प्रोसेस अकांट इसको मिठा देता अरे मिठ जाओ प्रोसेस अकांट कितने बनाने हैं एक तो सरकाम तो असान हो गया अटे लेकिन अब बस आपको यह देखना है कि इस जो हमने निकाला है उसको यूज कैसे करें तर प्रोसेस अकांट ठीक है फ्रोसेस अकांट क्या क्या है करेंगे थोड़ा नीचे करेंगे को सवाल दिखना जरूरी है ठीक है सबसे पहले सर ओपनिंग स्टॉक ओपनिंग स्टॉक कौन सा है जो पहले आया ओपनिंग स्टॉक तो यह था एक हजार यूनिट और उसका था दस हजार सर यह ओपनिंग स्टॉक नहीं लगेगा भई यह तो पुराना माल है जब कंप्लीट हुआ उसमें लगाऊओ ओपनिंग स्टॉक का तो वह वहां चोड़ेंगे अभी देखते जाईएगा इसके बाद माटीरियल कितना लगाया सर माटीरियल लगाया 3700 सर लेबर कितना लगाया 17840 सर ओवर हैड कितना लगाया 88840 और आपने इंपुट भी डाला था ना मैं यहां इंपुट लिख देता हूं कैसे एंपुट यूनित जो यह है ना माटीरियल यहीं इंपुट और यह था हमारा 10जा समूंग बाइ साइड में अब नॉर्मल लॉस्स था कितना विका कितने और लेकिन अभी यह कितने का विका यह यह यहां से लेंगे कितने का बेचा होगा यह कितने का हमारा बेचा नहीं मतलब कि कितना कॉस्टिंग गया होगा 2480 इसमें rate निकली नहीं रहा देई नहीं रहा हमें rate इसके अंदर हमें total cost ही नहीं दे रहा हूँ तो वहां निकालना थोड़ा सा मुझ्किल है डबलू क्योंकि इसके अंदर ना ऐसा पिछला जो प्रोसेस था न सब एकदम तयार मालका हो रहा था यहां पर कच्छा पक्का के विए से यह नुक्स हो गया है अब वाई क्लोजिंग स्टॉक लिख लें सर क्लोजिंग स्टॉक कितना था हजार अब नेक्स प्रोसेस में गया इसको समझिएगा जो नेक्स प्रोसेस में जाएगा सर वो जाएगा हमारा 85 85 सो में से ओपनिंग भी जाएगा और कुछ निउव वाला जो हमने बनाया है ओपनिंग स्टॉक में जो समान लगा है वो 10,000 तो पहले ही लगा चुके है और 1600 रुपे और लगा चुके हैं एक तो ये बनाने में टोटल खर्चा जो हम next process में भेज रहे हैं तो total costing भेजेंगे न तो opening का total costing आ रहा था हमारा 2600 और complete करने का भी हमारा कुछ unit निकल के आ रहा था that is हमारा 75,000 यानी 52,000 आप समझिएगा हमने total जो next process में भेजाना या finished goods के FG के एलू कितने हैं हमारे 85 अब 85 का total costing कैसे निकलेगा एक तो आपने 75,000 का तो पहले ही निकाला हुआ है 500 तो सर ये होगा हमारा कैसे ये 52,500 और सर opening stock भी तो था तभी तो 85 बना तो opening stock को बनाने में total खर्चा क्या आया एक तो 1600 इस बार लगा दिए आपने और पिछली बार तो टोटल खर्चा जो निकल के आया वो कितना आया प्लस 26 तो इसका मतलब इसको आप टोटल करेंगे तो क्या आएगा बताएगा अब इसके मज़ेदार एक बात बताओं इसके अंदर आपने जब सब कुछ विद लॉजिकल किया है तो अब यहां कोई बैलेंसिंग फिकर निकले गई है इसका इसका टोटल करेंगे तर यह भी यह आएगा आप चेक कर लिए अगर यह नहीं आ रहा तो फिर गड़बर कर दिया आपने कहीं न कहीं element कहीं न कहीं गड़बर कर दिया हुआ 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 है कितना हुआ हाँ यह ग्यारा से छेसो यह नहीं ग्यारा छेसो होगा ठीक है ठीक है यह मैंने 2600 गलत लिख दिया यह होगा ग्यारा छेसो क्योंकि क्योंकि 10,000 प्लस 111,600 तो यहां पर यह मत जोड़ो यह आएगा 11,600 अब कितना रहा बताओ 52,500,11,600 ग्यारा बाबन 34,100 तो वह हो जाएगा आप देखो मैच कर लो तो मैंने बताई दिया यह से आंसर भी चेक हो जाएगा आपका कि आप सब चीजे डाल रहे हो सब कुछ अभी देखो नहीं मैच हुआ तो इसका मतलब कहीं गड़बडी तो कर दिया 26 वह मैंने मिटा दिया अक्षत मैंने हटा दिया वह गल्ती से मेरे से लिखा गया था क्लियर चलिए एक बार लास्ट क्लास वाला पॉइंट रिवाइस कर लेते हैं देखे हमने एक यह सवाल देखा था जहां पर हमें तीन चीजे बनाना था एक तो बनाना था स्टेट्मेंट इक्विलेंट यूनिट एक बनाना था हमें क्या पर यूनिट कॉस्ट और एक टोटल कॉस्ट का अपॉर्समेंट उसके बाद प्रोसेस अकाउंट इसके अंदर दो मैथर्ड देखें थे कौन से एक था हमारा कौन से आला फीफो और एक वेटेड एवेश ठीक है ना तो हम एक और सवाल आज करते हैं अराम से करेंगे कोई बात ने काफी बच्चों को मैंने कहा पहले थोड़ा सा ये लेंडी लगता है लेकिन आज समझ में आ जाएगा चलिए से अश्चार पर ना चलिए अच्छार पर देखें ना श्राइब देखें क्या कहता है ओपनिंग वर्किन प्रोग्रेस चार हजार यूनिट जिसमें से माटीरियल सौ परसेंट कंप्लीट हो गया लेवर सार्ट ओवरहेड सार्ट रिसीव दूरिंग दा मन्स प्रॉम प्रॉसेस पी अब यहां पे कहता है कि भाईया कहीं पीछे से चला रहा था प्रॉसेस पी से आया है जिसमें हमारा लेबर का परसेंटेज एकटा दे दिया है तो आप एकटा भी लिख सकते ओल दो क्योंकि यहां अलग-अलग है तो मैं अलग-अलग करना पड़ेगा इस क्रैप में कहता है कि हमारे बहीं चार अजार यूनिट खराब हुए हैं जिसमें से डिग्री ओफ कंप्लीशन दे लाउस मतलब पूरा चले जाएगा आपको इक्वलेंट स्टेटमेंट बनाना स्टेटमेंट पर यूनिट बनाना है टोटल कॉस्ट बनाना है प्रोसस क्यों अकाउंट बनाना है सवाल बिल्कुल वही है मैं इसको एक बार मिटा भी दूँ कि मैं दुबारा-दुबारा आप भले ही देख के बनाईए क्योंकि ना इसमें फॉर्मेट भी थोड़ा कॉंप्लिकेटिड है ना कई बार तो ऐसा होता है कि फॉर्मेट ही भूल जाते हैं बच्चे तो फिर फॉर्मेट याद नहीं होता तो फिर लगता है कि कैसे करेंगा एक तो यह लाइन खीचते है हम बना रहे हैं क्या इकुलेंट यूनिट स्टेट्मेंट यह हो गया सबसे पहले आता है इंपुट इंपुट के बाद यहां पर्टिकुलर लिख लेते हैं पर्टिकुलर के बाद जो आउट्पुट आएगा वो लिखेंगे उसके बाद सर मटीरियल आ गया उसके अरे उसके बाद सर लेबर आ गया उसके बाद सर ओवरहेड आ गया यह तीन हो गया अब इसके अंदर भी देखा जाए तो percentage category था ना अब इसके अंदर भी देखा जाए तो percentage divide हो गया था percentage का थोड़ा छोटा चलिए यहाँ पे input यहाँ particular यहाँ पे output यहाँ पे क्या हैगा सर बताओ यहाँ पे material यहाँ labor यहाँ यहाँ पे आएगा आपका unit और percentage फिर से unit जिसने यह वाला बता दी आज आप से पूच पूच के ही करूआ समझो उसका ना आधी प्रेंशन दूर बाकी में दिक्कत नहीं है जो दिक्कत होती ना आपको यहाँ पे ज्यादा दिक्कत होती आप से पूच पूच के करूआ ठीक है सवाल आपके सामने हैं सभी पढ़ रहे हैं सवाल को ब्लॉक है कुश्चन में बुक में कुश्चन है हाँ बुक में भी कुश्चन है अब ऑनर्स प्रोग्राम का कहनी सकते किताब में है कुश्चन आपके देखेंगे तो ठीक है चलिए सबसे पहले हम क्या करेंगे ओपनिंग स्टॉक लिखते हैं न सबसे पहले लिखते हैं ओपनिंग स्टॉक मैं यहां लिख रहा हूँ ओपनिंग ओपनिंग स्टॉक चार हजार था उसके बाद क्या करते हैं इन्पुट डाल देते हैं उसके बाद input आपना last वाला रजिस्टर ना open करके रखिएगा अपना जो थे ना जो last class में करा था तके आप compare भी करते जाए पहले ये था फिर ये था फिर ये था ठीक है एक बार open करिए रजिस्टर चलिए अब input की बात करें तो input का मतलब क्या होता है या तो पीछे process से आया है वो या लगाया है हमने तो कौन बच्चा बचाएगा इसमें input में क्या डाले आप से पूछ पूछ के करूँ है सबस्ट बताइए कितना आएगा नहीं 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 चालिस परसेंट परसेंट नहीं पूछ रहा है मैं यह पूछ रहा हूँ कि input में कितना आएगा input में मैंने एक होता है हमारा output वो तो बाद में आएगा पहले input की बात करी है कि कितना opening था और भी कुछ लगाया नहीं लगाया तो है हमारा चालिस हजार बच्चों ने जवाब दिया अभी शेक ने और आर्टी ने चालिस हजार कौन सा चालिस हजार ले लिया सर आपने सर ये वाला चालिस हजार कहता है न receive चालिस हजार unit जिसकी कीमत है 81 जार समझ बारे हो तो अब कितना लेगे हम और इसके अंदर रुपए का कोई काम है क्या रुपए का कोई काम नहीं है यहां तो किस पे काम चल रहा है यह हमारा equivalent unit statement है यहां तो सरिफ और सरिफ unit का ही काम है तो सर यहां पे आजाएगा हमारा 40 हजार ठीक है यानि सर टोटल जो input डाल दिया ना आपने चवाले सजार डाला यहां तक किसी को दिक्कत है कि point पूँच पूच के चलूँआ यह वाला अगर आपने बना लिया तो सब कुछ समझ में आ जाएगा आगे चलते हैं सर आगे चलते हैं आगे क्या दे रख था है आगे अब कहता है हमें क्या चाहिए यहां पर opening है तो opening output में भी जाएगा output में कितना जाएगा हमारा same जाएगा सर 4000 completion की बात करें तो यह वाला 0 हो जाएगा क्यूंकि 100% पहले हो चुका है opening में पता ही क्या करते हैं जितना हो चुका है वो minus करके बचा हुआ लिखते हैं तो 100 हो चुका है तो अगर 100 में से 100 minus करोगा तो 0 बचेगा अब इसका कितना होगा सर इसका 40 हो जाएगा और 40% का मतलब इसका 40 that is आपका 1600 और दूसरे का कितना होगा 40 होगा कितने हो गए 1600 कई बारना एक्जामनर देखता है भाईया यहाँ पे भी percentage सेम आ रहा है और यहाँ पे भी percentage दोनों का सेम दे रखता है तो वो क्या करते हैं labor और overhead का combine बना देते हैं लेकिन हम अलग-अलग लेके चल रहे हैं ठीक हैं अब बात करते हैं कुछ calculation की closing का लेक लेते हैं चलो closing closing कितने unit बताए 3000 completion की बात करते है कहता है material 100% है तो 3000 ही आएगा इसमें तो closing वाले में क्या होता है भाई साब जितना दे रखा है वही percentage मानेना पड़ता है क्योंकि यह तो अभी बन रहा है समझे रहे हो compare कर पा रहे हैं नो opening से इसको इसके बाद आगे आजाते हैं सर आगे क्या दे रखा है मैं closing के बाद अब बात करते हैं loss का scrap का कहता है कि loss अच्छा हाँ यह तो भूली गए 80-80 है ना तो यह भी 80 यह अच्छा उपर है उपर है समझ में आई बात आपको चलिए scrap की बात करते हैं इसने कहा कि scrap है और unit के terms में 4000 और सवाल कहता है हमारा 5% ना normal loss होगा तो सर normal loss हमेशा किसका निकालते हैं हम total input का याद होगा पिछले वाले सवाल के अंदर हमाने किस पे निकाला था 11,000 पे दस और एक था तो total करके निकालेंगे हम तो इस पे अगर हम total करके निकालते हैं 5% तो कितना आता है तो यानि सर 22,000 का normal loss है सर कैसे निकाल लिया आपने तो 44,000 का 5% तो यह 22,000 का क्या है हमारा normal loss तो सर अगर 4,000 में 22,000 normal loss है तो बाकी का कहां से आया abnormal loss से आया कितना आया सर पताईए कोई दिखते थे यहां तक समझ में आ रहा है अब आगे चलते है सर आगे अगर हम आते हैं तो अब हम यहां पे normal loss लिख ले पहले सर normal loss में मैंने क्या कहा था zero डेस डाल दिया अब abnormal loss लिख लेते हैं abnormal loss आपने बोला ठारा सो है सर ओके material कितने परसेंट है abnormal loss का 100% मतलब ठारा सो ही होगा और बाकी का 80-80 तो ठारा सो का 80% निकालो कितना है का ठारा सो का 80% 1440 और 1440 समझ में आया यहां तक समझ में आया अब एक रह गया complete के अगले process में कितना जाने वाला है तो एक बार क्या हुआ हाँ बिल्कुल लिखेंगे तभी तो match होगा हमारा दोनो तभी तो match होगा कि क्या हिसाब किताब है बस लिखेंगे बागे यहां नहीं लिखेंगे desk अरे यहां लिखा नहीं अच्छा लिखा नहीं आप यह पूछ रहे ते मैंने बोला लिखेंगे और मैंने लिखा ही नहीं बताओ कितने 22 तभी तो total match कर पाएंगे चलिए अब complete कैसे निकालेंगे भाई साब शुरू में थे 4000 unit इसके बाद हमने और लगा दिया 40,000 unit हमारा 44,000 हो जाना चाहिए जिसमें खराब हो गए हमारे कितने 4000 unit तो मतलब भाईया 40,000 तो अगले process में जाना ही चाहिए लेकिन बच भी गए हमारे कितने 3000 unit तो इसका मतलब भाईया अगले process में जाएगा 37,000 unit और 37,000 total unit है तो इसमें opening वाला होगा भईया 4,000 तो new जो complete किया है new वो कितने होंगे 33,000 new वाले होंगे तो भईया new वाले के अंदर अगर मैं लिखू ना complete तो 33,000 और ये पूरा रहता है हमेशा 100 क्योंकि complete का तो मतलब ही यही हुआ अब इसको total करिए इधर वाला total, इधर वाला total कितना होना चाहिए 44,000 unit बता दिजिए 30, 33, नहीं तीन हो तो 37,000 8, क्या से यह गलत बता है 33, 540 ये भी तो वही आएगा क्योंकि unit एक ही है भाई साब किसी को इतना सा भी doubt है अगर इस statement में तो पूछ लो मैं अभी cost की बात नहीं कर रहा है किसी को थोड़ा सा भी doubt है तो पूछ लो क्योंकि काफी बच्चे कह रहे थे सर ये doubt आ रहा है ये doubt आ रहा है किसी को थोड़ा सा भी doubt है तो बिलकुल पूछिए प्रिया क्लियर है सर हर्स क्लियर है सर आदिती क्लियर है और जो नए बच्चे होंगे ना उनको तो देखो नहीं समझ में आएगा उसको ये तो मैं बोलूँगा उनको पहले first of all पहले और काम कर लेना चाहिए अब इसके अंदर एक गलती हो गई कौन बच्चा गलती पकड़ेगा फटा फट पकड़ करके दिखाओ गलती है एक चीज़ गलत करा है बस पढ़ने में थोड़ी से mistake करिये बताओ क्या गलत होगे हैं पढ़ने में कि देखो यह काम आपको दे रहा हूं है ढूंड़ने की ढूंड रहे हैं नहीं वो तो भाई रुपी का तो इसमें बात ही नहीं यहां तो यूनिट का बात चल रहा है एक छोटी सी गलती है बिलकुल एक सोनल ने बोला है सर नॉर्मल लॉस जो है ना वो इन्पुट का 5 पर्टेंट वो भी करेंट इन्पुट की बात कर रहा है अब करेंट इन्पुट क्या होता है और अभी क्या इंटर्डियूस किया दो चालेश चालेश अब जो हमने यहां पर करा था यह गड़बड हो गया ना थोड़ा सा हमने क्या करा गलत निकाल लिया इससे अब यह स्टेट्मेंट क्या होगे आपका गलत अब इसके बाद अगला भी क्या बनेगा और उससे अगला भी और प्रॉसेस भी तो नंबर ग पॉइंट ध्यान से पढ़ना एक्जाम में ठीक है ना तो यह गलत हो गया तो अच्छी बात है कि आपको एक रिलाइज हो गया एक सीख मिल गया कि अच्छा यह चीज हमें ध्यान देना है ठीक है कलिए यह सब हटा देते हैं सब हटा देते हैं दुबारा करते हैं दुबारा कैसे करेंगे तो यह पूरा ही गलत हो गया सर चलिए सर हमारा स्क्रैप निकालते हैं स्क्रैप कितने दे रखें सर आपको 4000, 4000 में से करेंट इंपुट का 5% यह नी तो पायसाब 2000 यह 2000 कैसे आया 40000 का 5% ठीक है 2000 अब बात हम करते हैं अगर इधर यहां तो वो सही था मैने गलती मिटा दिया तोटल कितना था भीया हमारा स्टार्टिंग में 4000 यूनिट था ओपनिंग और फिर और लगा दिये मैंने 40 तोटल 44 बन गए लेकिन इस में से तो 4000 यूनिट खराबी हो गए तो बचे 43,000 बच गए तो बचे 37,000 का आपका देखा जाए तो 4000 पुराना है 37,000 तो ये तो ठीक है इसमें तो कोई परवाव नहीं पड़ा बस नॉर्मल एबनॉर्मल में फरक पड़ गया तो ये तो आजाएगा हमारा 2000 और ये आजाएगा हमारा अगेन 2000 क्योंकि ये 100 परसेंट था और ये आजाएगा 1600 ठीक है ना अब भी ठीक है गलत है टोटल कर ये और ये और ये भी एगी कोई दिकत अगले पर चले यहां तक सब को समझ में आ गया अब इस वाले सवाल में और पिछले सवाल में एक छोटा सा कैच पॉइंट क्योंका अब यूनि जो मैं निकाल हूंने यही निकालू पर यूनिट क्या इसके नीचे निकल सकता है पर यूनिट को सिक योंत नकालना है एक निन देन कोई बच्चा डाउट पूछ रहा है पिंकी का डाउट येस पिंकी बताईए क्या डाउट निकालियो लसुन का है अरे बच्चे हैंड रेस करते हैं येस जीवा अब इसमें चोटा सा पॉइंट एक कैच है अभी देखते हैं करते हैं और मैं मान के चल रहा हूँ इस ट्राइप का कोश्चन आपका पंदरा नंबर का आना तैह है चलिए पर यूनिट कॉस्ट निकालेगा ना सबसे पहले ये टोटल आ जाएगा टोटल के बाद ये क्या आजाएगा हमारा ये पर यूनिट कॉस्ट आ जाएगा ये यूनिट आ जाएगा ये क्या आ जाएगा coronavirus और इधर के लागा लिखते हैं पर्टिकुलर, कॉस्ट, एलिमेंट आएगा ना, अच्छा अच्छा, चलिए, फिर भी हमें एक जौरत पड़ेगी एक्स्टा, जब पड़ेगी तब ले लेंगे, देखें, सबसे पहले हम बात करेंगे माटीरियल की, तो भाई साब, माटीरियल का टोटल कॉस्ट कैसे निकालते हैं, जो भी कॉस्ट था, नॉर्मल लॉस हुआ, उसमें सो जितने का विकाव का माइनस कर लिया, लास्ट वाला रेजिस्टर निकाल के रखना, तरह है तो, ठीक है न, यही करा था, तो भाई यह टोटल कॉस्ट देखना ऐसा नहीं था, मैं दिखाता हूँ, पिछले वाले सवाल में इसने बोला था, इंटेड्यूज यह करा, उसका कीमत यह और यह और यह, यानि अलग से बता रहा था, इस वाले सवाल में क्या कह रहा है, लेको जिसने पिछली क्लास लियोगी, वो मेरी बातों को समझ जिसने नहीं लियोगी, तो कोई फायदा नहीं है वह यह उसका, जो चार हजार करा उसका तो देही रहा है, साथ के साथ माटीरियल फिर आ गया, जबकि पिछली वाले मैं ऐसा, यानि यहां दो-दो माटीरियल, अब यहां पे दो रेट निकलेंगे, दोनों माटीरियल के, अलग-अलग, यह तो हमारा पुराना है, यह तो हमारा कौन से है, पुराना, तो पुराने का मैं यहां लिख दूँ, ओल्ड, ओल्ड वाले का खर्चा था सार, 171, कॉस्ट, और यूनिट जो हमारे थे, माटीरियल, माटीरियल का 38,000, यह जमसन है कि सिर्फ माटीरियल रहा होगा, और इंफेक्ट माटीरियल होगा भी, तो यह पर यूनिट कॉस्ट क्या आएगा, डिवाइड कर लीजिए, और एक माटीरियल होगा, निउ, डिवाइड करि 79 अब जो नॉर्मल लॉस स्क्रैब वगरा बेचते हो माइनस करते हैं वो पुराने में से नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो तो बना बनाया है तो आपको किसमें से करना है जो नया आपने डाला है नये वाले में कितने का लॉच बिक जाएगा तो कहता है या डेडर रुपए के शाथ से बेच दिया हमनें तो डेड रुपए के शाब से अगर देखा जाये तो हम 2000 व्यूनिट क्या है नॉर्मल लॉस और इसको डेड़ रुपे के हिसाब से बेचे तो कितने का बिकेगा डैट इस तीन हजार तो तीन हजार का लॉस को यहां माइनस कर लेंगे नॉर्मल लॉस रिलाइज तो बचा हमारा सेवेंटी सिक्स सेवेंटी सिक्स थाउजेंड और यूनिट ही चल रहा है मटीरिल अर्टिस कितने बने दो रुपे अब क्या जाएगा सर लेवर बगर है में तो जंजटी नहीं है एक ही है लेवर तो वन थर्टी एट तू थर्टी और इसका है सैंतेश साथ सो उसके बाद ओवर हेड़ सर ओवर हेड है हमारा 3.6 ओवर हेड क्या है 691 जिरो यह भी सैंतेश साथ सो एट या पहले यहां तक देख लिजए रेट में अरे यार बच्चे यह जब पूछते हैं चप्टर कब खतम होगा इसका मतलब पढ़ने का मन्हीं है उसका हर दिन नई चीज़े ही तो सीख रहे हैं हम अगर मैं इंटेटेन्मेंट कर रहा हूं तो बात अलग है आप सीखी ते रहे हैं अभी देखो पिछला सवाल आनी रहा हमें टेंसन है चेप्टर भागना नहीं है हमें अगर भागोगे तो कोई फायदा नहीं नौकरी आपके नंबर पर नहीं मिलेगा इस बात को ध्यान दखना नौ नौकरी आपको लर्णिंग के बाद ही मिलेगा आपको काम आता है तो नौकरी मिलेगा चाहे आपके 10 सीजीपी आजाए चाहे कुछ भी आजाए इस नंबर की वैल्यू सरिफ एक जगह से दूसरे जगह कॉलेज या स्कूल में आता है रियल लाइफ में ये नंबर किसी काम करने है चलिए यहां तक में बताईए कोई समस्या मटीरियल एक बार रिपीट कर रहे है नौर्मा कैसे आया तीन हजार कैसे आया 38,000 अभी शेक का कहना है 38,000 दिया मटीरियल देखिए अब यहां पे ना हमारे पास दो टाइप के मटीरियल हो गया समझिए एक तो हमने क्या करा हमारे पास एक पुराना प्रोसेस चला रहा था जैसे पी था यहां कह रहा है कुशन में कि एक हमारा पुराना प्रोसेस से आया है अभी जो पिछला सवाल हमने किया था उसमें क्या था अभी प्रोसेस स्टार्ट ही हुआ था और उसी का प्रोसेस बना क गर्टीरियल खुरी चुका है कितने का यह तो पीछे जो ख़रचा लगा है हम अजमसन ले चलते हैं सर जो पीछे खरचा लगा है रहना वो सबकुछ है सबकुछ का मतलब क्या सर सबकुछ का मतलब material ले बर सब we get आप्णा तो हमारा material का खर्चा यह हो गया और एक material अब और लगाया हमने अभी नए वाले प्रोसेस में पुराने वाला तो लग के आच चुका है एक नए और लगाया तो दो टाइप के material लोगे पहले ये तो clear कर लो हाँ 40,000 unit यहाँ पे हमने unit में लिखा है लेकिन अब amount की बारी आई इसका कोई unit थोड़ी ना है तो अब amount के terms में दो तरीके का हो गया number one जिसमें पूरा total दे रखा था number two bifurcation है तो मैंने एक material old वाला ले लिया जो कि हमारा किस process से आया था पी से आया था तो सर उसकी कीमत यह और यह इसका rate यह आ गया दूसरे वाला कि normal loss minus करना एक बच्चा कहता है सर normal loss कैसे आया आपका normal loss कितने unit है भाई साब 2000 unit है ना और आपको spoilers कितने unit per का करना है सवाल में दे रखा है कि आपको जो बेचना है ना इस अपना जो है वो डेड़ रुपे पर unit के साब तो यह देखिए सवाल में दे रखा है डेड़ रुपे पर unit के साब से तो मैंने इसी को multiply कर दिया अब 1.5 से तो जब मैंने 1.5 से multiply किया ना इस normal loss को इस normal loss को तो मेरा जवाब आ गया तीन हजार तो लास्ट वाले पेज खोल के देखिए तो तीन हजार माइनस किया तो यह 76 आया और इसका रेट आ गया हमारा अब बताईए सर माटीरियल में 171 एड मैं अभी माटीरियल टोटल कॉस्ट थोड़ी निकाल रहा हूं मैं कॉस्ट निकाल लूँँआ तब एड करूँगा अभी पर unit कॉस्ट निकाल रहा हूं माइनस हर बार नहीं पीफो सिस्टम में जब हम दूसरे आले सिस्टम पहेंगे तो उसका अलग होगा अभी वेटेट तो हमने किया ही नहीं अभी तो फीफो चल रहा हमारा क्लियर है क्लियर आगे बढ़ जाए जाए अब क्या बनाना है टोटल प्रोडक्शन जो टोटल कॉस्ट आया है अब हमें निकाल के दिखाना है टोटल अपोर्समेंट कॉस्ट कितने का पड़ा उसके अंदर आपका अलग-अलग आएगा सर बेकार 3.6 unit कैसे आया बता दो सर एक बार 3.6 कैसे आया अब जैसे यह आया इसको डिवाइड करकर के आ रहा है ना अब डिवाइड कर लीजे हो सकता उपर नीचे पॉइंट में आ जाए मैंने राउंड फिगर करके ले लिया हूं है ना और 1040,000 है भाई साब जब हम यह वाला unit निकालते हैं तो unit यहां कितना है उससे लेना देना नहीं है यह unit कामगार होगा अब आगे चल के यह भी याद रखना है हमें जो यहां unit दे रखा है पिछले register को open करके देखो पहले भी तो 10,000 unit था तो क्या मैंने material को 10,000 से divide किया था पहला भी देखो आप चलिए अगले statement पर चले कौन सा statement बनेगा total cost उसके लिए मुझे अगले पेज पर जाना पड़ेगा total cost इसमें क्या-क्या बनाया था हमने sequence बनाया था पर पहला बनाया था पहले particular फिर रखा था element फिर रखा था हमने unit unit के बाद क्या रखा था cost per unit और फिर total cost यह याद है अब material जो होगा सब का निकालेगे ना किस-किस का निकाला था एक opening का निकलेगा सर complete का निकलेगा सर closing का निकलेगा सर और abnormal loss का निकलेगा यह क्या था total cost total cost सबसे पहले हम opening stock का निकाल लेते हैं अब opening stock की हम बात करें तो हमें पीछे चेक करना पड़ेगा material कॉलम में क्या opening stock है सर नहीं है तर ओपनिंग स्टॉक तो बहिया जीरो हो गया एलिमेंट ओपनिंग स्टॉक यानि material एंड लेबर एंड ओवरहेड तीन एलिमेंट लगे थे इसमें material यूनिट के टम्स में अगर देखा जाए तो जीरो लेबर यूनिट के टम्स में देखा जाए तो और ओवरहेड भी देखा जाए तो और लेबर का रेट जो है अब मैं यह कह सकता हूं कि यह फ्रेक्शन में है तो उपर नीचे हो सकता है टूटल करना इसका 3.6 और 1.8 कितना रहे है हां तो पॉइंट का थोड़ा बहुत इदर उदर हो सकता है तो उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए तो 3 पर यूनिट यह था 3.6 और वन पॉइंट बताईए त्टावन सो अगला हां हां तो एट एट जिरो चलिए मैं लाइन भी डाल देता हूं यह लेजिए यह ओपनिंग स्टॉक की कहान है अब ओपनिंग स्टॉक के बाद क्या निकाल लें कम्प्लीट अब कम्प्लीट में देखा जाए तो कितने हैं सर कम्प्लीट के अंदर है हमारे टोटल 38,000 ठीक है न कम्प्लीट में कितने हैं हमारे 38,000 यूनिट नहीं 33,000 है complete में 33,000 मैंने totally देख लिया कितने हैं हमारे 33,000 और जिसमें से opening कितना था हमारा opening था complete में 33 opening 40 अब opening के अंदर opening के हिसाफ से ले लोगे क्योंकि complete में 2 components लग गए ना आपके पहले ये वाला देख लो पुराने वाला पहले ये वाला देखो एक एक करके चलेंगे जल्द बाजी कोई नहीं करना पहले इसमें किसी बच्चे को doubt है तो पूछ लो पहले ये वाला मैं complete बाद में कर लूँँगा थोड़ा बहुत आपको आपको आप ही जाएगा complete से पहले मैं ये वाला कर लेता हूँ क्लोजिंग वाला वो करके दिखाओ क्लोजिंग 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 वाला करते हैं क्लोजिंग में माटीरियल labor and overhead सर माटीरियल कितना लगा था क्लोजिंग में 100% जो कि 3000 था है न 3000 और ये कितना लगा था ये 50 था 1500 और 1500 इसका rate क्या है था material नए वाला माटीरियल है क्लोजिंग में कौन सा material लगाओगा नए वाला तो नए वाले का rate क्या था हमारा दो रुपए नए वाले का था दो रुपए तो और इसका था 31 कितने 3.6 और 1.8 यह छे हजार कि चाववन सो इसको भी टूटल कर दीजिए आप इसको भी टूटल कर दीजिए कितने आगे उपर वाले का च्छी आसी सो चालेश इसका 14,100 14,102 में देखे फिर मैं आगे बढ़ूँगा अब पहले फिर मैं abnormal लिखा दूँगा फिर complete पर आऊँगा तर ओपनिंग वाला दुबारा समझा देजिए ये देखे पहले भाले दो भाले समुगा दूट전 दूबने हैं यह कल दूटन दूजप हनदा मिर उताब पर दॉआँगा परहे टूबंचा पदूआखिंगा ile वे आपनी बचम्झा unto दूट झाल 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 के रहे हैं सर फीफो यूज़ हुआ है फीफो जाल ये अब एक बार ना जो मटीर वाला है ना हमारा यूज़ क्या हुआ अब यहाँ पर फीफो का थोड़ा इंपेक्ट देखने को मिलेगा आपको सबसे पहले कितने यूनिट थे फिर 40,000 जब फीफो का मतलब क्या होता है फॉस्ट हिन तो हमने पहले ये वाला बेच दिया होगा या कुछ भी जो भी हुआ होगा ये चले गया होगा बचेगा किसमें से यानि क्लोजिंग स्टॉक किसमें से बचेगा और जो क्लोजिंग स्टॉक यानि अगर इसमें से बचता है तो यहाँ पे इस वाले यूनिट का दो-दो रेट है एक old वाला rate है और एक new वाला rate है ओल्ड वाला rate कितना था और new वाला तो अब मुझे आप बताईएगा कि जो closing का stock बचा होगा वो इसी में से बचा होगा ठीक है तो वहाँ पर rate में न किसी ने बताया मुझे तो रेट में ना यह दो नहीं होगा दो की जगह पर कैसे करें कैसे करें कैसे करें 3000 उनित था है मटी यल कितने थे पहले आप यह समझाओ यहां बद्ध्यान दो यह वाला बताओ यह कितने थे गलोजिंग तीन अजासा आप तीन हजार किस में से बचा होगा उस चालिस अजार में से और चालिस हजार के लिए हमारे कितने रेट बने थे दो रेट बन गये थे न एक चार और एक दो तो अगर देखा जाए यहां पे यह वाला यूनिट आएगा हमारा छे रुपए चार और दो पचास परसे कि इसका रेट में का मैं कि 19 कि इतने आगे टोपन कि 27 छे सो तर यहां पे मटीरियल था ही नहीं और अगर मटीरियल होता भी तो ओपनिंग में सिर्फ ओपनिंग का रेट जो लगता वो लग जाता वो देख लेते हैं तो पहले यह दोनों को आप बोलिए सर डन हो गया यह वाला अगर कोई बच्चा बोलता है सर छे रुपे आपने स्टेटमेंट भी है और यह है आगे पीछे करना पढ़ रहा है बाकि आप देखे एक आप अबनॉर्मल का निकाले अबनॉर्मल का कौन बच्चा बताएगा मैं देखता हूँ सबका जवाब आएगा उसके इसाब से लिखूँगा आपनॉर्मल लॉस अपनॉर्मल लॉस भी सी में से बचा होगा तो मटिरियल मटिरियल कितने यूनिट दोहजाद लेबर 60 ओवर हैड तो सर मटिरियल कितने का यह कितने का और यह वन पॉइंट तो कितने होगे यह बता हूं पाइप पॉइंट और यह तू डबल एड एकश्च छे सो नहीं इसका बता हो क्या है बताईए हाँ ले सकते हो च्टनियर मुझे डाउट बताईए देखे पिछले कुस्चन में काफी बच्चे बोलते हैं सर बहुत कॉंप्लिकेटिड लग रहा है अभी मैं दीरे-दीरे कर रहा हूं एकदम कोई मुझे जल्द वाजिये नहीं है बताईए पहले सीखना है आपक को आइडिया हो जाएगा कि किसी को डाउट है आगे बढ़ जाओ मैं बताईए आपको क्लियर हो रहा है अब किसका रहे गया हमारा कम्प्लीट तो कम्प्लीट जो होगा उसके अंदर ओपनिंग वाला भी पार्ट होगा और दूसरा कोन से अला पार्ट होगा हमारा नियू तो ओपनिंग वाला तो हमने अलग से ले ही रखा है अब हम सिर्फ कोईसे वाला जो कि न्यू वाला पार्ट सा उसको ले ले हैं और न्यू वाले पार्ट में भी ले मटीरिल दोनों लगाओगा क्यू़ कुए पुराना भी लगा होगा तभी तो कंप्लीट हुआ होगा वो चलिए सर अब आएगा हमारा माटीरियल लेबर ओवरहेड सर माटीरियल कितना ओवरहेड कितना सबतेंट और यह 6.5 3.1.8 इसका दोट इतने 59 अब टूटल कर लेते हैं ठीक है तीन लाक बानवे हजार थी लाक नाइटी टू थाउजन सेवन अंडड़ सब कुछ हो गया आप क्या बनाना है प्रोसेस आप पिछला वाला प्रोसेस देखिए कैसे बना था वहां पर ओपनिंग स्टॉक जुड गया था मेरा मन कर रहा है कि मैं आपको पांच मिनट इसको बनाने के लिए दुख हो दो फिर मैं बनाओं ठीक है अभी अभी ये वाला ये सरफ ये प्रोसेस क्यू अकाउंट आपको मैं दे रहा हूं पांच मिनट का टाइम ज्यादा नहीं पांच मिनट का बना पाओगे पिछला करा बिल्कुल सेम ही लगना है तर तीन हजार इंटू 6.5 उननिस पांच सो होगा तीन हजार इंटू में 6.5 किसने गरबर कड़ा ये उननिस पांच सो ही है आपको दिया जाता है मात्र पांच मिनट बना के दिखा दीजिए फटा फट आपको दिया जाता है नेक्स प्रोसेस में कितना आएगा किसी का आए तो बताना बुक का और मेरा अलग होगा है बुक किस देखके बिलकुल मत बताना क्योंकि हमने फ्रेक्शन में आंसर चेंज होगा फिर मत्रियल अकाउंट में कितने लगेंगे फिर मत्रियल अकाउंट में कितने लगेंगे प्रोसेस बनाने के लिए फिर मत्रियल अकाउंट में कितने लगेंगे पीछे कुश्चन देखना है मेरे इसाब से पीछे कुश्चन थोड़ा जूरत पड़ेगा आप अमाउंट देखने के लिए खुश्बू ने बताया 49,000 क्या बताया यूनिट नहीं जानना चाहता मैं जानना चाहता हूं रुपए खुश्बू मुझे रुपए बताईए कि नेक्स प्रोसेस में कितना जाएगा प्रोसे में कि लिए खुश्बू ने कि लिए के लिए बताया यृट फ्टाएगा जार जाएगा ये जाएगा ये जाएगा जाएगागा एक बार कुश्चन सो कर दें ये लिजिए यूनिट नहीं चाहिए मुझे यूनिट नहीं चाहिए फिनिस गुट्स में मुझे ये चाहिए कि भीया अमाउंट नहा मुझे अमाउंट बताओ फिनिस गुट्स का कितना आएगा मैं थोड़ा सजा लेता हूं इतने तू ओपनिंग तू प्रॉसेस पी तू माटीरियल तू लेबर तू ओवरहेड बाई नॉर्मल लॉस बाई अबनॉर्मल लॉस बाई क्लोजिंग स्टॉक बाई फिनिस गुट्स ये लो मैंने थोड़ा काम और असान कर दिया बस अमाउंट भरना है आपको नेहा का आया चार पचास साथ सो दस बाई नेहा का आया चार पचास साथ सो दस अभाणे लाणे उनवाणे बाई दूप बाई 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 ये कि अज़िए ओपनिंग इस्टॉक कितना एगा धीरे धीरे करके लिखता हूं कि अज़िए ओपनिंग इस्टॉक का जो था ना मटीरियल का चौवेस हजार सरी चौवेस हजार नहीं यहां निकाला था नहीं कि निकाला था यहां कि इतना एगा च्छ्यासी चालिस प्रोसेस से आया हमारे पास यह थे हमारे चार हजार क्यासी आया और यह था चालिस और चालिस का लगाने का दे रखा था कितना दे रखा था चालिस का एक लाख एक अतर रखा मटीरियल कितने का था सेवेंटी लेवर था हमारा एक बत्तिस अड़तिस और यह सड़सट इस नाइन यह लोग आधा मैंने काम कर दिया अब में काम तो नॉर्मल लॉस में निकाल देते हैं नॉर्मल लॉस दो हजार और आपने बताए था एक सो बीस है एक सोबीस चलो एबनॉर्मल भी कहानी खतम करते हैं अबनॉर्मल यह रहा 26 एकिस छेसोचालिस कि चलो क्लोजिंग भी खतम कर देता हैं क्लोजिंग यह रहा कितने आगे कौन सा पंद्रा पंद्र तीन हजार है मैं पंद्रा लिख दिया यह तीन हजार है यह तीन हजार इसको सही से लिख देता है में काम जो मुझे करवाना है आपसे ओपनिंग स्टॉक में फुराना भी था ना यह तो यह है ओपनिंग में पुराना था क्या ओहो चार हजार कहां से चार हजार के समझ में कैसे नहीं आए यह सब बुड़ो ओपनिंग में यह भी तो लगा था जो पीछे से लगके आया था इसको जोड़िये कितना है ओपनिंग में यह है और यह वाला जो है यह तो करेंट कहां गया यार यह चार हजार क्या पूछ रहे है यह ओपनिंग है ना चार हजार अच्छा अब यह बता दो एफ जी एफ जी का बताएं चेक करिएगा एफ जी कैसे आएगा सर एफ जी का हमारे दो चीज़े हैं ओपनिंग और ओपनिंग में सिर्फ इतना ही लगा होगा ना और क्लोजिंग में यह तो यह च्छासी सो चालेस और नाइन ट्री नाइन टू सेवन हंड़ेड कुछ बच्चों को तो सही आंसर आ गया था बताएं चार लाग तेरा सो चालेस चार लाग तेरा सो चालेस देख रही जैंगार एक बच्चे ने तो बोलत था तेरा सो तास सो पचास बता रहे हैं कुछ बच्चे तो सही से टोटल किया है अज मेरा केल्कूलेटर की इदर पीछे हो गया है अब टोटल कर लेते हैं 44 दोनों साइट बराबर आना चाहिए चेक करिए प्रेक्शन के वेश्चे से शायद फरकाज़ेश आएगा नहीं कि पचास कि उनत्यस पचास कि परक आजाएगा थोड़ा से अच्छा कि अच्छा कि यह पांच लाग कैसे आगया थैंटार लिस इसका टोटल कर यह भाई मैंने फिर करा फिर टोटल चेंज होगे यह सही टोटल देखना है एक बर पचास उनक्तिस पचास एक बर करके देखो यह आना है टोटल नहीं इस साइट को तो करेंगे पहले इधर कर देखो टोटल तो करेंगे अधिने के एक प्रेंगे अधिने के अधिने के अधिन स्यारा है ना यह वाला टोटल सभी करना है ना चोंहारे फिनिस गुट्स आया है ना जो फिनिस गुट सा है जगे नहीं है नहीं कर 37,000 है रही है तो ओपनिंग का प्लस ये वाला भी लगेगा और प्लस हमारा नए वाला कितना था 3,92,700 अब जाए लास वाला चेक करवा ये आगया हमारा इस साइड का 4,99 180, फरक कितने का आगया सर 37,000 तो जितना भी फरक आगया ना उसे कंपनसेट यहीं करवाँ यानि हम इसको ऐसा कर सकते हैं क्योंकि क्यों फरक आया क्योंकि हमने यहां पर 66666 नहीं लिया यहां पर 888 नहीं लिया अगर पूरी डिजिट लोगे तो वही आ जाएगा तो इंस्टेड आफ यह लिखने के ऐसे सवाल जब आपके सामने आए तो आप बैलेंसिंग फिगर कर लिजिए इसका और बैलेंसिंग फिगर ऐसे नहीं आख बंद करके आपको पता ही कि यह इतने का फरक तो चली सकता है 2500 का आ जाएगा क्योंकि अमाउंट लाखों में है माइनस चार पचास देखिए यह ओपनिंग का सवाल में गीवन था पीछे वाला देखिए आपने लास क्लास में किया था मेरे साब से उन बच्चों को देखो दिक्कत जैन्वेन आएगा ही आएगा जिन्होंने लास वाला कोशन नहीं किया था फिर उसके लिए आज वाली ग्लास और कल वाली ग्लास दोनों सेम है यहाँ पे देखो यहाँ पे हमने फिनिस गूर्ट में कितने अरे अमाउंट नहीं लिखा था है यहाँ अच्छा है यह रहाँ यह कैसे आये था देखो यह हमारा था क्या ग्यारा च्छेसो कैसे आया था यह तो नए वाला था और यह कौन सा था यह वाला है ना देख लो आपके सामने ठीक है सर 17100 कैसे आया 17100 कहां पे लिखा है मैंने यह कुश्चन में गीवन है एक लाक इकत्तर है जा रही है एक इकत्तर है तीन जीरो है वो कुश्चन में गीवन है देखिया आप यह रहा अभी भी बता लीजे डाउट झार कि अ डार यह जिया अभूँ कि अभी लाऑ ले में गीवने झाल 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 क्लियर तो ओनर्स की जिनके पास book है आप इसके बुक में मैं देख पा रहा हूं और कुछ कोशन मैं इंसर्ट भी करूँगा। मैंने दो कोशन लगाता हूं आप इसके आगे कोशन बीस के वाइस मैं भेजूगा। इसके पाइस तीन सवाल मैं इंसर्ट कर दूँगा कल मॉर्निंग तक कुशन चाहे बच्चा किसी भी स्ट्रीम से कहीं से भी हो ये कॉंसेप्ट अगर समझ में आए तो वो तीनों सवाल अगर आपने कर लिए थोड़ा सा आपको ध्यान रख्यों तीनों सवाल कर लो पर नहीं लेते ओपनिंग लेते ही नहीं है चोड़ देते हैं क्योंकि एवरेज हर बार होके आते हैं तो कुछ छोटे से पॉइंट्स बताओं एक कोशन बताओं आप कैच कर जाओं है नेक्स्ट क्लास सेम टाइम पर और अगली क्लास में ये चेप्टर खतम करेंगे ये चाहिए था लेकिन यहां पर देखोगे तो कुछ फ़रक है फ़रक यहां फ्रेक्शन की वज़े से आ रहा है तो मैंने क्या कर रहा है यहां बैलेंसिंग फिगर निकाल लिया एक्च्वल होना यह चाहिए था लेकिन अगर यह वाला फ्रेक्शन वाला पॉइंट नहीं होता ना तो हम यहीं लेते हैं आप जो भी कभी भी थोड़ा बह है कि यह लिखा है हां इन दो इनको माइनस कर दिया फिर यह आ दिया बैलेंसिंगा हां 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 है तैनी आएगा है अब चालिस तो यहां चालिस पचास में से माइनस होगा तो दस ही बचेगा है थोड़ा सा डिफ्रेंस से पहले फीफो जब तक नहीं सीखोगे तो नहीं होगा हां हां है इसी कॉलम में किया और किस कॉलम में कर रहा है यह यह तो दे रखा था कॉश्चन में एफजी दो यूनिट को मिला के था ना बनाया 33 चार ओपनिंग हां यह साज मॉर्णिंग में हुई थी क्लास अपलोड हो गई है आपके पास और कल भी मॉर्णिंग में है बस कल-कल के लिए यह यह गुट नाइट हम प्राइट आपके साजम के लिए साजम के लागार के लिए था जाइट